नमस्कार आप सभी का मोटिवेशन टू रीड में स्वागत है आज हम जिस पुस्तक का सास्वार पठन करने वाले हैं वो शिव रचनात्रई की पहली पुस्तक मेलूहा के मृतिंजय है शिव रचनात्रई की ये पहली पुस्तक शिव को एक साधारन मनिश्य के रूप में प्रतिबादित करती है जिसके कर्म उसे देवों के देव महादेव में परिवर्तित कर देते हैं अपने प्रारब्द एवं कर्तव्यों की और खिच जाने वाले एवं साथी प्रेम से प्रेरित शिव क्या सूर्वन्शियों के प्रतिशोध में उनका नीतरत्व करेंगे और बुराईयों का नाश कर पाएंगे आईए जानते हैं कि शिव क्या सचमुछ ही महानायक है और क्या वे महानायक बनना भी चाहते है या नहीं शिव रचना त्रई की प्रथम पुस्तक मिलूहा के मृत्विंजे लेखक अमीश त्रिपाठी अनुवादक विश्वजीत सपन अध्याए एक वे आ गए हैं उननी सो ईश्वी पूर्व मानसरोवर जील तिबत के कैलाश परवत की तलहटी में शिव ने नरंगी छटा बिखेरते आकाश को देखा मानसरोवर के उपर मचलते बादलों के छटते ही सूर्यास्त का संकेत हो चुका था एक बार फिर उस तेजस्वी जीवनदाता ने दिन समापती की घोषना कर दी थी शिव ने अपने 21 सालों में कुछ ही सूर्योदे देखे थे किन्तु सूर्यास्त उसने प्रियास किया था कि वो सूर्यास्त देखना कभी न भूले कोई और दिन होता तो हिमाले की प्रिष्ट भूमी में जहां तक दृष्टी जाती वहां तक स जील के निर्मल जल से परावर्तित होते चमकीले प्रकाश में उसे लगे युग युगांतर के अनेक घावों के दाक चमक उठे ये देख शिव को अपने उन्मुक्त बालपन की याद हो आई वो तो तब ही से कई कलाव में दक्ष हो गया था उसने जील में पत्थर के टु आज उसके मुख पर उल्लास का कोई भाव नहीं था वो उस्छण का आनंद लिये बिना ही अपने गाउं की और लौट पड़ा था गाउं के मुखे प्रवेश द्वार के पहरे पर भद्र चौकरना खड़ा था किन्तो उसके सहायक चौकरने नहीं थे शिव ने अपनी आँ पुना मुड़ गया उसने मन ही मन कहा ईश और भद्र का कल्यान करें कम से कम ये कुछ जिम्मेदारियों का निर्वाह तो करता है जील पर पहुँचकर शिव ने याक की हड़ी से बनी चिलम को अपने होटों से लगा कर एक लंबा कश लगाया कोई और दिन होता तो गांजे शिव के 20 सेनिकों के पहरे में होने से इसकी संभावना बहुत ही कम थी कि वे चकित कर देने वाला कोई आकरमन कर पाते शिव के मन में विचार पनपा उन्होंने अपने हधियार बड़ी आसानी से दे दिये ये लोग हमारे देश के रक्त पिपासु दुष्टू की भाती न संपन और शक्तिशाली सामराज है यहीं नहीं पूरे विश में वो सबसे संपन और शक्तिशाली है आप रवासियों को हमारी सरकार सुविधाय प्रदान करती है आपको जाओ भूमी इविम कृशी के लिए संसाधन दिये जाएंगे आज आपका कभीला इस पत्रीली उजार करें और देश की विधियों का पालन करें शिव ने चिंतन कर लिया था कि उस नए देश में वो निश्चित रूप से मुख्या नहीं होगा क्या सच में मुझे इसकी कमी खलेगी उसके कभीले वालों को विदेश्यों की विधियों के अधीन जीवन यापन करना पड़ेगा उन्हें अपनी जीविका के लिए प्रते दिन काम करना होगा जीवित रहने के लिए प्रते दिन लड़ने की तुलना में तो यहीं बहतर होगा शिव को ये विचार उत्तम प्रतीत हुआ उसने अपनी चिलम से एक और कश लिया जब धूए के बादल छटे तो उसने गाओं के बीच बनी उस जोपड़ी को मुड़ कर देखा जहां उन विदेश्यों को रखा गया था यह उसकी जोपड़ी के ठीक बगल में थी शिव को सूचित किया गया था कि उन्हें आराम दायक नींद नसीब नहीं हुई थी वास्तों में शिव उन्हें बंदी बना कर नहीं रखना चाता था किन्तु वो कोई जोखिम भी मोल नहीं लेना चाता था हम प्रकृति कभीले वालों से लगभव प्रतेक महीने लड़ाई लड़ते रहते हैं, ताकि पवित्र जील के निकट हमारा अस्तित्व अक्षरून रहे, नैने कभीलों के साथ मित्रता करके वो प्रतिवर्ष और अधिक शक्तिशाली बनते जा रहे हैं, हम प्रकृति कभीले इस सचमुझ कितना अच्छा प्रतित होता है, राख को जालने के लिए चिलम को एक चटान पर उलटने से पहले शिव ने अंतिम कश लिया और अपने आसन से उठ खड़ा हुआ, अपने नंगे सीने पर राख के कुछ कड़ों को मसल कर उसने अपने भगचाल के घागरे में हाथ पोचा, चिलम उठाई और तेज कदमों से गाउं की ओर चल पड़ा, जब शिव गाउं के प्रवेश द्वार के निकट से गुजरा तो भद्र और उसके सहयोगी सावधान की मुद्रा में खड़े हो गए, शिव ने तेवरी चड़ाई और अपनी मुद्रा से भद्र क करने के लिए आश्वस्त किया, यह हमेशा क्यों भूल जाता है कि बचपन से ही वो मेरा परम प्रिय मित्र रहा है, एरे मुख्या बन जाने से वास्तों में कुछ नहीं वदला, उसे अन्य के सामने अनवश्य गड़गडानी की आशकता नहीं है, शिव ने मन ही मन सोचा, उ उनकी उचाई इतनी थी कि एक युवक सचमुच में उनके अंदर सीधा खड़ा हो सकता था, वे जोपडिया मजबूत थी, और ये शरान इस्थली उन कठोर परवतिय हवाओं के प्रहार सहते हुए तीन मर्शों तक अडिक खड़ी रह सकते थी, जोपडिक अंदर प्रवे वेवहार ही अच्छे वेवहार को जिन में देता है, शिव के मन में फिचार कौन था, शिव को अपने चाजा जी का वचन याद था, जो उनके गुरू भी थे, पेकसर कहा करते थे, कि लोग वही करते हैं जिसके लिए समाज उनको प्रोथसाहित करता है, यदि समाज विश् तो लोग विश्वासी होते हैं, यदि वे अपने सैनिकों के सिक्षा देते हैं, कि किसी अजनबी से भी उत्तम वेवहार क्या पेक्षा करे, तो मेलूहा अवश ही है एक विश्वासी समाज होगा, शिव ने अपनी वैभभीन दाड़ी को खुजलाते हुए उस आगंतु को गहरी दृष्टे से देखा तो उसे स्मरण हुआ, उसने कहा था कि उसका नाम नंदी था, उस मेलूहा वासी का भारी भरकम शरीर और विशाल लग रहा था, क्योंकि वो अपनी गहन निद्रा में भूमी पर ही पसर गया था, और उसका विशाल काय पेट प्रतेक सांस के मुझे मेरे प्रारब्द कियो ले जाएगा? क्या सचमुष ही मेरा ऐसा कोई प्रारब्ध है जिसके बारे मेरे काका ने कहा था, शिब की वैचारी क यातरा अन्वरत चल रही थी, इन विशाल परवतों की तुलना में तुम्हारा प्रारब्द कहीं विशाल काया है, किन्तो उसे सच करने के लिए तुम्हें इन्ही विशाल परवतों को पार करना होगा चाचा जी ने कहा था क्या मैं अच्छी नियती का पात रहूं मेरे लिए मेरे लोग पहले आते हैं क्या वे मेलूहा में खुश रह सकेंगे शिव के मन में वैचारी द्वन्द छिड़ने लगा था वो सोते हुए नंदी को निरंदर घूर रहा था तब ही उसने शंक ध्वनी सुनी प्रकरती वाले अपना अपना स्थान लो तलवार निकालते हुए शिव चिलाया अपनी बगल में रखी रोएदार लबादे में छुपाई हुए तलवार को निकाल कर नंदी ततकाल ही खड़ा हो गया वे दोनों तेजी से गाउं के और दौर पड़े पूर्व नियोजित रंड़नीत एक अंतरगत महिलाएं अपने बाल बच्चों को लेकर गाउं के बीच त्वरिद गती से खटा होने लगी उनके विपरित पूरुष अपनी तलवारे निकालते हुए बाहर के और दौर पड़े भद्र जील पर हमारे सैनिक प्रवेश द्वार पर पहुँचते हुए शिव चिलाया भद्र ने उस आदेश को अगरसारित किया और गुर कबीले के सैनिकों ने थतकाल ही उस आदेश का पालन किया गुर कबीले वाले तब आश्चर चकीत रहे गए जब उन्हों ने देखा कि मेलूहा वासियों ने अपने लबादें में छुपाए हुए हथियार निकाले और गाउं की और तेजी से दौर पड़े थे कुछी छड़ों में प्रकरती वाले उनके निकटा पहुचे थे जो भी दिन बिना किसी मुड़ भेड के बीच जाता तो शाम के दुदलके में सामानता गुड कबीले के सैनिक उस दिन के लिए ईश्वर का धनिवात करते थे महिलाए जील के किनारे अपने घरेलू कामकाच करती है यदि उन चमतावान गुड़ वालों के लिए कोई दुरबलता के छण होते जब वे आकरामक कबीले वाले नहीं बलकि मात्र ऐसे परवती कबीले होते जो उस दुरगम एवं विपरीद भूमी पर जैसे तैसे जीवन यापन करने में प्रयासरत होते तो वे छण यहीं थे ऐसे छड़ों में प्रकरती कबीले वालों की ओर से ये एक सुनोयोजित घात लगा कर किया गया हमला था लेकिन एक बार पुना प्रकरती वालों का भाग ये उनके विरुद्ध था सुबहाग इसे विदेशियों की उपस्थिती के कारण शिवने गुण कबीले वालों को चोकरना रहने के लिए कहा था और इस प्रकार वे पहले से ही सचेत थे और प्रकरती कबीले वालों के लिए अचानक हमला करके उन्हें चोका देने वाली बात नहीं हो पाई थी ने घातक चोट लगने के कारण दम तोड़ दिया था उन कबीले के वीर पुरुश्व का सम्मान दिया जाए किन्तों जो इससे भी अधिक बुरा हुआ वो था कि गुड कबीले की दस महिलाओं और बच्चों के लिए ये चेतावनी देर से आई थी जील के किनारे उनके अंग भंग किये शरीर पाए गए नुकसान कुछ अधिक ही हुआ था कैसे नीच लोग हैं जो हमसे मुकाबला नहीं कर सकते तो औरतों और बच्चों की हत्या करते हैं अत्यदि कुरुद शिव ने कबीले के समस्त लोगों को गाउं के मद्ध में बुलाया उसने अपना मन बना लिया था शिव ने कहा ये भूमी बरबर लोगों के योग्य है हम बिना कारण के युद्ध किये हैं जिसका अंत दिखाई नहीं दे रहा आप लोग जानते ही हैं कि मेरे काका ने शान्ती के प्रियास किये थे यहां तक कि जील के किनारे तक परवदिय कभीलों की पहुँच को भी जुईकारा किन्तु इन नीच लोगों ने हमारी शान्ती की इच्छा को हमारी कमजोरी समझा हम सब को पता है कि उसके बाद क्या हुआ युद्ध की बरबरता के आदी होनी के बावजूद गुड कभीले वाले औरतों एवं बच्चों पर इस निर्दैता पूर्ण आक्रमण से पूरी तरह स्तंभित थे शिव बोलता रहा मैंने आप से कभी कुछ भी नहीं चुपाया आप सबको विदेश्यों दौरा दिये गए आमंतरण की जानकारी है नदी एवं मुलूहा वासियों की ओर सक्केत करते हुए शिव ने वक्तवे जारी रखा उन्होंने आज हमारे साथ कंधे से कंधा मिला कर लड़ाई की उन्होंने मेरे विश्वास को जीत लिया है मैं उनके साथ मिलूहा जाना चाहता हूँ किन्तु ये मेरे अकेले का निर्णय नहीं हो सकता आप हमारे मुख्या हो शिव भाद्र ने कहा आपका निर्णय हमारा निर्णय है यही हमारी परंपरा रही है लेकिन इस बार नहीं शिव ने अपने हाथ से इशारा करके कहा ये हमारे जीवन को पूरी तरह परिवर्तित कर देगा मेरा विश्वास है कि ये परिवर्तन हमारे भले के लिए ही होगा वो जो कुछ भी होगा प्रते दिन की इस उद्देश शिहीन हिंसा की तुलना में अच्छा ही होगा मैंने आपको बता दिया है कि मैं क्या करना चाहता हूँ किन्तु जाने या नहीं जाने की इच्छा आपकी अपनी है गुर्वालों को बोलने दे इस बार मैं आपका अनुसरान करूंगा गुर्व कबीले वाले अपनी परंपरा के बारे में पूरी तरह इस पष्ट थे किन्तु शिव के लिए आदर के वल परिपार्टी पर ही नहीं बलकि उसके चरितर पर भी आदारित था उसने अपनी बुद्धिमत्ता और बहादुरी से ही गुर्वालों के लिए अनेक महान सैन ने विजए अभियानों का नेतरत किया था उन्होंने एक स्वर में कहा आपका निर्णे हमारा निर्णे है कबीले को अपनी भूमी छोड़े पांच दिन बीच चुके थे मिलुहा जाने वाले मार्ग में एक बहुत बड़ी घाटी के तल के किनारे उनका कार्मा रुका था शिव ने तीन गोल गेरों में अपने पड़ाओ को विवस्थित किया सबसे बाहरी गेरे में याको को बांधा गया ताकि गुस्पैट की दिशा में वे सच्चे तक कि सास्त रक्षक अवच कभी काम कर सके और उसके बाद भी यदि किसी प्रकार का संग्राम होता है तो मद्द गेरे में पुरुष को लड़ाई करने के लिए रखा गया था और सबसे भीतर औरतों एवं बच्चों को आग के पास गोल गेरे में रखा गया था शूर वीरो को सबसे पहले प्रतिरक्षक उसके बाद और सबसे भीतरी गेरे में आगात योग्ये को रखा गया था शिव बुरी से बुरी परिस्थितियों के लिए तयार था उसका मानना था कि घात लगाकर आगरमन अवश्य होगा केवल ये देखना है कि वो कब तक होगा जील के सामने के स्थल पर धखल के साथ साथ उस महातवपूर्ण भूबाग पर पहुंच से प्रकृति कबीले वाले को खुश होना चाहिए था कि दिश्यूव को पता था कि प्रकृति कबीले का मुख्या यख्य उन्हें शान्ति पूर्ण तरीके से जाने देने वाला नहीं था यख्य इस से कुछ कम नहीं चाहेगा कि वो एक्ख्याती प्राप्त व्यक्ति के तरह स्थापित हो जो ये दावा कर सके कि उसने शिव के गुण कबीले को पराजित किया और प्रकृति कबीले को वो भूभाग जीत कर दिया निश्यत रूप से ये एक अजीबो गरीब कबीलाई तर्क था जो शिव को ना पसंद था शिव जानता था कि इस प्रकार की परिस्थितियों में कभी शान्ति की आशा नहीं की जा सकती शिव को संग्राम अच्छा लगता था और वो युदिकला से आनंदित होता था किंदू से ये भी पता था कि उनके प्रदेश में ये संग्राम निरर्थक थे उसने नंदि के और घूम कर देखा जो कुछ दूरी पर चौकरना बैठा हुआ था पड़ाओ के दूसरे घेरे के चारों और मेलूहा के पचीस सैनिक बैठे थे इसने गुड कभीले को भी देशांतर वास के लिए क्यों चुना प्रकृती कभीले को क्यों नहीं चुना शिव की विचारदारा बीच में ही भंग हो गई क्योंकि उसने कुछ दूरी पर एक साय को हिलते डूलते देख लिया था उसने पुना उस और ध्यान से देखा किन्तु सब कुछ सामाने प्रतीत हुआ ऐसी जगों में कई बर प्रकाश इस प्रकार के भ्रम उत्पन्र कर देते हैं शिव ने अपनी मुद्रा शिथिल कर ली किन्तु कुछ छणों के बाद उसने पुना उस साय को देखा सभी अपने अपने हथियार उठा लो शिव जोर से चिलाया गुड कभीले वालो और मेलूहा वासियों ने अपने हथियार बाहर निकाल ले और संगर्श करने के लिए अपने अपने स्थान ग्रहन कर लिये क्योंकि प्रकरती कभीले के लगभग 50 सैनिकों ने धावा बोल दिया था बिना सोचे विचारे धावा बोलने की कारण उनको बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ा क्योंकि सबसे पहले आतंकित पश्वों की दिवार उनके सामने थी याकों ने अन्यंत्रित हो चोट लगाना और दुलती माना प्रारम कर दिया था इससे पहले ही कि वो जड़ब शुरू कर पाते अनेक प्रकरती वाले बुरी तरह घायल हो चुके थे कुछ इन से बचकर अंदर घुसी आये और हत्यारों के बीच टकराहट शुरू हो गई प्रकरती कबीले के एक नौसुखिये ने तलवार लहराते हुए शिव पर धावा बोल दिया उसके आकरमर से बचते हुए शिव पीछे हड़ गया उसके बाद शिव ने अपनी तलवार को वलाया कार घुमाते हुए प्रकरती कबीले के उस आकरमलकारी के सीने पर हलका घाव लगाया उस युवा योधा ने शिव को कोसा और फिर वो अपने शरी के कुछ हिस्से को खुला छोड़ते हुए बिना अधिक सावधानी के शिव पर जपट पड़ा शिव को बस इतना ही आफसार चाहिए था उसने बरबरता से शत्रु की आथ को काड़ते हुए अपनी तलवार उसके पेट में घुस्रेड़ दी फिर ततकाल ही उस तलवार को अंदर ही घुमाते हुए बाहर निकाल लिया और उस प्रकरती कबीले के नवीवक को शनय शनय दर्गदांक मृत्यों के लिए वहीं छोड़ दिया शिव ने पीछे पलट कर देखा तो एक प्रकरती वाला एक गुड़ कबीले वाले पर आकरम्रा करने के लिए तत्पर था उसने दतकाल ही उची छलांग लगाई और उस प्रकरती वाले के तलवार लिये हाथ पर वार कर उसका विच्छेदन कर दिया इसी दोरान शिव समान युद कला में निपूर भदर भी अपने दोनों हाथों में तलवार लिये दो प्रकरती वालों के लिए एक साथ लड़ रहा था उसका कूबर उसकी तलवार बाजी में बाधा नहीं डाल रहा था क्योंकि वो अपना भार एक और से दूसरी और सरलता से ले जा रहा था उसने अपनी तलवार की धार से एक प्रकरती वाले के गले पर बाई और वार किया वो वहीं गिरकर तरपने लगा उसने धीरे धीरे मरने के लिए छोड़ भदर ने अपने दाएं हाथ को हवा में लहरा कर दूसरे सैनिक के चेहरे को बीचो बीच काटते हुए वार किया जिसके कारण उसकी आँख बाहर निकल गई जैसे ही वो सैनिक गिरा भदर ने अपने बाएं हाथ की तलवार से बड़ी निर्ममता से उस पर वार कर दिया और उस विवश शत्रू के दुखों का अंत कर दिया मेलूहा वासियों के और से संगर्श का स्वरूप बिलकुल ही अलग था वे अत्यधिक दक्ष और प्रसिक्षत सैनिक थे किन्तो हिंसक कदाप ही नहीं थे वे युद्र के नियमों का पालन कर रहे थे और किसी के भी प्राण हरने से हर संभव बच रहे थे प्रकृति वालों के सैनिकों की कम संख्या एमों कमजोर नित्रत्व के कारण कुछ ही समय में उन्हें मूँ की खानी पड़ी लगबग आदे से अधिक लोग मारे गये थे और जो बच गये थे वे अपने घुटनों के बल गिरे च्छमा प्रार्थी बने हुए थे उन्हें मेंसे एक था प्रकृति कबीले का मुख्या यक्ख्या जिस कंधे पर नंदी ने गहरी चोड़ पहुचाई थी और इसी कारण वो तलवार चला पाने में अक्षम हो चुका था प्रकृति के मुख्या यक्ख्य के ठीक पीछे भद्र अपनी तलवार उठाए उस पर वार करने के लिए तयार खड़ा था शिव बताईए शीग्र अत्वा सरल अत्वा धीरे एवं पीड़ा दायक इससे पहले कि शिव कुछ बोल पाता नंदी ने बीच में ही कहा श्रीमान शिव ने मेलूहा वासी के और मुण कर देखा ये अनुचित है वे छमा की भीग मांग रहे हैं उनके प्राण हरना युद्र के नियमों के विरुद्ध है तुम लोग प्रकृति वालों को नहीं जानते शिव ने कहा वे बरबर हैं वे हम पर आक्रमार करते ही रहेंगे उन्हें कोई लाब ना हो तब भी इससे समाप्त करना ही होगा हमेशा के लिए ये तो समाप्त होने ही वाला है आप अब यहां नहीं रहने वाले आप बहुत शीगर ही मेलूहा में होंगे शिव शान्त मुद्रा में खड़ा था नंदी ने कहना जारी रखा आप इसे किस प्रकार समाप्त करना चाहते हैं ये आप पर निर्भर करता है वैसा ही जैसा कि वो करते आए हैं अथ्वा उनसे प्रथक भद्र ने शिव के ओर देखा वो प्रतीक्षा में था आप प्रकरती वालों को दिखा सकते हैं कि आप उनसे बहतर हैं नंदी ने कहा शिव ने छिटिज में दूर उन विशाल परवतों को देखा प्रारब्द एक बहतर जीवन की संभावना शिव के मन में अचाना के विचार कौन था वो भद्र के और मुड़ा और उससे कहा इनके हथियार ले लो रस्रदादी ले लो और इन्हें छोड़ दो जदि प्रकरती वाले इतने मूर्ख हैं कि अपने गाउं जा हथियार बद्ध हो वापस आएंगे तो भी उस समय तक हम बहुत दूर निकल चुके होंगे नंदी ने शिव की और ध्यान से देखा उसे एक आशा की कीरण दिखाई दी उसके मन में एक ही विचार गुंजाय मान था कि शिव के पास दिल है उनमें संभावना है क्रिपा कर उसे वही रहने दे हे भगवान राम मैं आपसे प्रातना करता हूँ कि उन्हें वैसा ही रहने दे शिव उस नव्युवक सैनी के पास गया जिसे उसने अपनी तलवार से घायल कर दिया था वो भूमी पर पड़ा वो छटटपटा रहा था पीड़ा के कारण उसका मुख विक्रत था उसकी आथ से रक्त निरंतर रिस रहा था पहली बार शिव को प्रकृति वालों के उपर दया आई उसने प्री तलवार निकाली और सैनी को को पीड़ा से मुखती प्रदान कर दी निरंतर चार सप्ताओं के प्रयान के बाद आमंतर आप्रवासियों का कारवा अंतिम परवत की चड़ाई चड़ कश्मीर घाटी की राजधानी श्री नगर की बाहरी सीमा में पहुचा नंदी ने उस उत्तम भूमी की कीरती के बारे में बड़े जोश से बाते बताई थी शिव ने कुछ और अक्तुले द्रश्यों को देखने के लिए स्वयम को तयार कर लिया था जिनके बारे में वो अपनी साधहरान मातर भूमी में कलपना भी नहीं कर सकता था उन विशुद एवं वर्नाती द्रश्यों से वो सम्मोहित हो गया वो सचमुच स्वर्ग था मिलूहा विशुद जीवन दाई भूमी परवतों में गर्जना करती सिन्हनी जैसी वेगवान जहिलम नदी ने जब घाटी में प्रवेश किया तो उसकी गती किसी सुस्त गाय सी मंतर होती चली गई थी शिवने कश्मीर की धरती को बड़े प्रेम सिस पर्श किया और गुमावदार मार्ग से विशाल काई डल जहिल की और आगे बढ़ गया उसके बाद भी उसकी यातरा रुकी नहीं उसमें डल जहिल से भी आगे समुद्र तक की यातरा जो समाई थी उस व्रहत विस्तारित घाटी में हरी घास की चादर सी बिच्छी हुई थी जिस पर एक स्रेश्ट कृती चित्रित की गई थी और वो कृती थी कश्मीर की एक के बाद एक बिची फूलों की क्यारियों की प्रभावशाली श्रंखलाएं इश्वरी रंग बिखेर रही थी मातर आकाश छुते हुलस कर स्वागत करते भव चिनार के वरक्ष उनकी दीपती के वलय को कहीं कहीं भंग करने का दुसाहस कर रहे थे शिव के कबीलों के लोगों के ठके कानों को चिडियों की मधुर स्वर लहरी से आत्मिक शान्ती मिली जो केवल परवती बरफीली हवाओं की उज़ड चिलाहट क्या दी थे यदि ये सीमान्त प्रांत है तो देश का शेश भा कितना उत्तम होगा शिव विसमे में हुस्फसाया डल जील मिलुहा वासियों का एक प्राचीन सैने पढ़ा हो था जेलम के बगल में जील के पश्चिमी कीनारे पर ये सीमान्ती नगर था जो सामान इस शिविर से एक वैभावशाली श्री नगर वस्तुता एक सम्मानित नगर की रूप में विक्सित हो चुका था श्री नगर को लगभग 100 हेक्टियर की भूमी की एक विशालकाय वेदिका पर स्थापित किया गया था ये वेदिका मिट्टी से निर्मित थी जिसकी उचाई लगभग 5 मीटर थी उस वेदिका के परवत पर नगर की बाहरी दिवार बनाई गई थी जो 20 मीटर उची और 4 मीटर मोटी थी पूरा का पूरा शहर एक वेदिका पर स्थापित करने की साधगी और उसकी भवेता ने गुडवालों को बहुचका कर दिया था ये शत्रों से सुरक्षा का एक ठोस उपाय था उन्हें दुरक्य की दीवार से लड़ना होगा जो अवश ही बहुत उत्क्रिष्ट एवं मिस्तिर भूमी थी इस वेदिका से एक अन्य लाब भी था इसने नगर की भूमी के स्तर को उचा उठा दिया था जिससे बारंबार आती बार से प्रभावशाली ढंग से सुरक्षा हो जाती थी उस प्रदेश में बहुदा बार के कारण तबाई हुआ करती थी दुरक्य के अंदर सणकों की जालदार विवस्ता से नगर को अनेक छेतरों में विभाजित किया गया था उन्होंने विशेशकर बाजार छेतर मंदिर बाग बगीचे सभागार और उन सभी प्रकार की विवस्ताओं का निर्मार किया जो किसी सून योजित नगरी जीवन के लिए आवश्यक थे आरंब में तो बहुमंजली सनरश्टना वाले भवन खंड ही दिख रहे थे धनी विक्ति के भवन का अंतर केवल इस बात से पता चलता था कि उनका भवन खंड थोड़ा बड़ा था कश्मीर घाटी के विशुद प्राकरतिक भूद रश्यों से विशमता केवल इतनी थी कि श्री नगर पूर में रिधारित भूरे नीले एवं सफेद रंगों में चित्रे था समस्त नगर स्वच्छता व्यवस्था एवं गामभीरे का दियो तक था लगभ बीस हजार लोग श्री नगर को अपना निवास कहते थे अब उनमें शामिल होने केलाश परवज से दो सो अधरित लोग आ गए थे और उनके नेता ने हलकापन महसूस किया जैसा कि उसने कई सालों पहले उस भायानक दिन के बाद से कभी अनुबव नहीं किया था जब वो गुड कभीले का नेता बना था शिव ने अपने मन में कहा मैं बचकर निकल आया हूँ मैं अब एक नई शुरुआत कर सकता हूँ मैं पुरानी बातों को सदा के लिए भूल सकता हूँ उस काफिले ने श्री नगर के बाहरी आप्रवासी शिविर तक की यात्रा की वो शिविर एक प्रथक वेदिका पर नगर के दक्षन की और निर्मित किया गया था नंदी निर्शिव एवं उनके कभीले वालों की अगवाई करके उनको शिविर के बाहर इसित विदेश्यों के कारेले तक पहुचाया नंदी निर्शिव को बाहर ये प्रतिक्षा करने के लिए कहा और सोयम कारेले के अंदर चला गया थोड़ी ही देर बाद वो एक युवा अधिकारी के साथ वापस आया उस अधिकारी ने अभ्यस्त मुस्कान के साथ जोड़कर आपचारी एक रुप से नमस्ते करते हुए कहा मिलूहा मैं आपका स्वागत है मैं चित्रांगद हूँ मैं आपका अनुकूलन प्रबंधक हो आप जब तक क्या हां रहें मुझे अपना एक मातर संपर्क सूत्र समझे जैसा मुझे पता चला है क्या आपकी नीता का नाम शिव है क्या वे कृपा करके आगे आने का कश्ट करेंगे शिव ने एक कदम आगे बढ़ाया और कहा मैं ही शिव हूँ बहुत अच्छा चित्रांगद ने कहा क्या आप क्रपा करके पंजी करण मेश तक मेरे साथ आने का कश्ट करेंगे आपको अपने कबीली के प्रभारी के रुप में पंजी करत किया जाएगा उनसे संबंदिक जो भी चिंताएं या समस्याएं होंगी वो सभी आपके माध्यम से उन तक पहुचाई जाएंगी चुकि आप नामित नेता है अता आपके कबीले के अंतरगत सभी प्रकार के निर्दोशों के पालन का अत्तरदाइत वह आपका होगा नन्दी ने चितरांगत के अधिकारिक भाषण को बीच में ही रोकते हुए शिव से कहा श्रीमान यदि आप मुझे अनुमती दे तो मैं आप रवासी शिविर निवास में जाता हूँ और आपकी कभीले के लिए जीवन यापन की आस्थाई व्यवस्था का प्रबंद करता हूँ शिव ने अनुभव किया कि जब नन्दी ने उसके भाषण के मद्ध हस्तक शेव किया तो चितरांगत की चिर परिचित मुस्कान कुछ चान के लिए विलीन हो गई किन्तु वो शीगर ही समल गया और मुस्कुराहट उसके मुख पर तुरंत लोट आई शिव मुड़ा और नन्दी की ओर देखा निसंदे तुम जा सकते हो तुमें मेरी आग्या लेने की आवशकता नहीं है नन्दी शिव ने कहा किन्तु इसके बदले में मुझे एक वचन दे रहा होगा मेरी मित्र निसंदे श्रीमान नन्दी ने सम्मान में थोड़ा जुकते हुए उत्तर दिया तुम मुझे शिव कहकर पुकारो ना कि श्रीमान मैं तुमारा मित्र हूँ ना कि ब्रमुख चकित नन्दी ने ऊपर देखा पुना जुका और कहा जी हाँ श्रीमान मेरा मतलब है शिव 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 श्तरांगत की ओर पुना मुणा जिसकी मुस्कराहट किसी कारण से अब वास्तविक प्रतीत हो रही थी चितरांगत ने कहा अच्छा तो शिव यदि आप मेरे साथ पंजीकरण मेश तक चलेंगे तो हम आपचारिकताओं को शीगरता से निपटालेंगे अप्रवासी शिवर के आवासी निवासस्तलों में जब नव पंजीकरण कबीला पहुचा तो देखा कि मुख्य द्वार से बाहर नंदी उनके प्रतिकिशा कर रहा था वो उनकी अगवानी करके भीतर ले गया शिवर की सडके भी श्रीनगर की सडकों की तरह ही थी वे उत्तर दक्षणयम पूर प्रश्रिम दिशाओं में सलीके से निर्मित की गई थी सवधानी पूरवक निर्मित पकडंडिया शिव के देश में बने धूल भरे पत्मार्ग के ठीक विप्रित थी उसने उन सडकों पर एक अजीब सी वस्तुगावलोगन किया नंदी सडक के बीचों बीच अलग प्रकार के पत्त्रों से ये क्या बना हुआ है शिव ने पूछा ये भूमिगत नालियों को ढखने के लिए लगाए गये हैं शिव ये नालिया शिवर से गंदे पानी को बाहर ले जाती है ये सुनिशित करता है कि शिवर स्वच्छेंट स्वस्त रहे मेलूहा वासियों की अत्यधिक कुशलता पूर्वक योजनाओ को देखकर शिव अचंबित रहे गया कुछ समय बाद गुड कभीले वाले उनके लिए नियत किये गए एक बहुत बड़े मकान में पहुंचे उन्होंने अपनी नेता की बुद्धिमत्ता पर उन्हें बारंबार धन्यवाद दिया जो उन्होंने मेलुहा आने का निरने लिया उस तीन तलवाले मकान में प्रतेक परिवार के लिए एक प्रथक आरामदायक निवास अस्थान दिया गया था प्रतेक कमरे में आराम देह समस्त आवशक सामान सज्जित थे साथ ही एक अत्यनती परिश्क्रत तामे की धाली भी दिवार पर लटकी हुई थी जिसमें अपना प्रतिविम्ब देखा जा सकता था कमरों में सन की बनी हुई स्वच्छ चादरे तौलिय और यहां तक की कुछ कपड़े भी थे उस कपड़े को छूकर किम करतब वी विमोर शिव ने पूछा ये किस पस्तु से बना है चितरांगत ने उत्साह पूर्व कुत्तर दिया ये सूती कपड़ा है शिव इसके पौदे खेतों में उगाए जाते हैं और उनसे ऐसे कपड़े बनाये जाते हैं जैसे आपके हाथों में हैं सूरज के प्रकाश और गर्माहट के लिए प्रतेक दिवार पर एक बड़ी सी खिड़की बनी हुई थी प्रतेक दिवार पर खाचें में धातु का बना डंडा लगा हुआ था जिसके उपरी हिस्से में प्रकाश ये तो ज्वाला को निरंतरत करने वाले जंत्र लगे हुए थे प्रतेक कमरे से एक इसनान घर सनलगन था जिसका फर्ज ढ़लांदार था ताकि पानी एक छिदर के माद्यम से निकास लली में चला जाए प्रतेक इसनान घर के अंदर दाई और अंत में एक खड़ंजेदा नाद थी जिसके नीचे बहुत बड़ा सा गड़ा बना हुआ था इस प्रकार के जुगत का क्या उद्देश्य था ये इन कबीले वालों के लिए एक रहसे था उसकी बगल की दीवार पर एक यंद्र लगा हुआ था जिसे खोलने पर उसमें से पानी बहने लगता था जादू भद्र की माताजी फुस-फुसाई मकान के मुख्यद्वार से सटकर एक घर बना हुआ था शिव से मिलने के लिए उस घर से निकल कर एक वैद्द और परिचारी का आई चोटी कदकाठी की एक श्वेत वर्णी वैद्व अपनी कमर से पाव तक श्वेत वस्तर बांधे हुए थी जिसे मेलुहावासी धोती कहते थे ये एक अपेक्षाकरत छोटा श्वेत वस्तर चोली की तरह सीने के चारो और बना हुआ था जबकि एक अन्यवस्तर जिसे अंगरखा कहा जाता था कंधे पर आच्छा दित था उस इस्तरी के मस्तक के बीचों बीच एक श्वेत बिंदू बना हुआ था उसके सिर के बाल बड़ी सुच्छता से साफ किये हुए थे और केवल एक गुच्छा पीछे की ओर लटका हुआ था जिसे चोटी कहा जाता था उसने बाएक अंधे से डाल कर दाहिनी कमर तक का एक धागा पहना हुआ था जिसे जनेउ कहा जाता था वास्तों में नंदी उसे देखकर आश्चरे चकित था अभ्यस्त प्रकार से नमस्ते करते हुए उसने कहा देवी आयुर्वती मैंने आपके समान उच्छ पदस्त वैदि के यहां होनी की आशा नहीं की थी आयुर्वती ने नंदी की ओर नम्रता से नमस्ते करते हुए देखा और मुस्कुराते हुए कहा शेत्रकार ये अनुभव कारक्रम में मेरा अटूट विश्वास है सेनापती मेरा दल कडाई से इसका अनुसरान करता है परन तु मुझे छमा करें मैंने आपको पहचाना नहीं क्या हम पहले मिले हैं मेरा नाम अधिपती नंदी है देवी नंदी ने उत्तर दिया हम पहले तो नहीं मिले किन्दू आपको कौन नहीं जानता आप इस देश की महानतम वैद्दे हैं धन्यवात अधिपती नंदी प्रकट रूप से जहबते हुए आयुर्वती ने कहा किन्दू मेरे विचार से आप बढ़ा चड़ा कर कह रहे हैं कई ऐसे वैद्दे हैं जो मुझसे कहीं बहतर हैं ये कहे कर आयुर्वती शिव की और मुड़ती हुई बोली मिलू हो मैं आपका स्वागत है मैं आयुर्वती हूँ आपकी नामित वैद्दे मैं और मेरी परिचारिकाएं आपके सहयोग के लिए होगी जब तक आप लोग यहां निवास करेंगे शिव की और से कोई प्रतिक्रिया ना पकर चित्रांगद ने अपने गंभीर स्वर में कहा ये आस थाई निवास है शिव जो निवास आपके कबीले वालों को इस्थाई तोर पर रहने के लिए दे जाएंगे वो इनसे कहीं अधिक आरामदायक और सुविधा संपन्न होंगे यहां आप लोगों को संग्रोधन की अवधी तक ही रहना होगा जो साथ दिन से अधिक नहीं होगा नहीं नहीं बंदू यह निवास आवशिक्ता से अधिक आरामदायक है यह हमारी कलपनाओं से कहीं अधिक अच्छे और सुविधा जनक है आपका क्या विचार है मौसी भद्र की माताजी की और उपहास से मुस्कुराते हुए शिव ने कहा श्याद दिनों की अवदी में वयद उनकी जाच परक करते हैं और यदि ऐसी किसी बीमारी का पता चलता है तो उसको उप्चार कर देते हैं और इन बीमारी ओं के नियंत्रल के लिए जिन दिशा निर्देशों का आपको अनुसराण करना होता है वो है स्वास्थ मानकों का पालन करना आयूर्वती ने कहा शिव ने मू बनाकर नंदी की और देखा और फुसपुसाया स्वास्थ मानकों का पालन हम नंदी ने रोश पूरवक मस्तक पर बल देते हुए खेद परकट किया जबकि हाथों से मौन सहमती दे दी वो बुदबुदाया शिव कृपिया ये जैसा कहें वैसा ही आप करें ये उन बहुत से कारियों में से एक है जिने हम मेलुहावास्यों को करना पड़ता है देवी आयुरुवदी को इस देश का सर्वोत्तम वैद माना जाता है यदि आपके पास अभी समय है तो मैं आपको आपके लिए जो निर्देश हैं वो बताना चाहती हूँ आयुरुवदी ने कहा मैं अभी बिल्कुल खाली हूँ शिव ने सपार्ट भाव से कहा किन्तु बाद मैं आपको छटी पूरती करनी पड़ सकती है भद्र के मूँ से असफुठ हासी निकली जिबकि आयुरुवदी ने शिव को भावहीन चेहरे से घूर कर देखा इससे इस परश्ट था कि वो शिव की शलेशोक्ती को समझ नहीं पाई थी मैं समझ नहीं पाई कि आप कहना क्या चाहते हैं आयुरुवदी ने रूखेपन से खा खैर जो कुछ भी हो सबसे पहले हम इसनान घर से आरंब करते हैं ये असब्ध अप्रवासी आयुरुवदी ने मन ही मन बड़ा बड़ाते हुए विश्राम ग्रह में प्रवेश किया शिव ने अपनी भौहें उचका कर भद्र के और शरारत भरी नुस्कान के साथ देखा देर शाम बहुत ही शांदार भोजन के बाद गुर कबीले के लोगों को कमरों में एक औशदिये पेये पीने के लिए दिया गया चीह भद्र ने मू बना कर कहा उसका चहरा विक्रत हो गया था इसका सुआप तो याग के पेशाप की तरह है तुमें कैसे पता कि याग का पेशाप कैसा होता है शिव ने ठाहा का मार कर हसते हुए और अपने मित्र की पीठ पर बल पूरवा के एक धौल जमाते हुए कहा अब तुम अपने कमरे में जाओ, मुझे सोना है आपने बिस्तर देखा है, मुझे लगता है कि ये मेरे जीवन के सबसे सुन्दर नीद होने वाली है मैंने बिस्तर देखा है बेकूफ, शिव ने मू बना कर कहा और अब मुझे उसका आनंद लेना है, तुम बाहर निकलो, अभी, इसी समय जोर से हसते हुए भदर शिव के कमरे से बाहर निकल गया उस आप राक्रतिक रूप से नरम बिस्तर को लेकर वो अकेरा है उससाहित नहीं था उस कबीले के सभी लोग अपने अपने कमरों की और रुख कर चुके थे क्योंकि उन्हें ऐसा मैसूस हो रहा था क्यूंकि जीवन की वो सबसे अच्छी नीद होने वाली थी वे चंबे के लिए तयार थे शिवने बिस्तर पर लगातार इधर से उधर करवटे बदल रहा था उसे नीद नहीं आ रही थी इसलिए छटपटा हट थी उसने नारंगी रंग की धोती पहन रखी थी उसका बगचाला दुलने के लिए चला गया था सच्छता की कारणों से उसका सूती अंगवस्तरम दीवार के बगल में रखी एक छोटी कुरसी पर रखा हुआ था अधिचली बेदम चिलम पास की मेज पर पड़ी हुई थी ये शापित बिस्तर तो कुछ अधिक ही नर्म है इस पर सोना तो संभव है उसके बाद शिव ने एक जटके में विस्तर के गदे पर बिच्छी हुई चादर को खीच लिया उसे फर्श पर बिचाया और लेड़ गया ये थोड़ा बहतर था नेंद चोरी चोरी उसे आगोश में लेती जा रही थी किन्तु उस तरह नहीं जिस तरह अपने घर में लिया करती थी उसे अपनी जोपड़ी के खुर्दरे ठंडे फर्श की कमी खल रही थी उसे कहलाश परवत की कनकनाती हवाओं की कमी खल रही थी जिनकी उपेक्षा करने का कितना भी द्रण प्रयास करे वो अपना एसास दिला ही जाती थी उसे अपने बगचाले की आराम पहुचाने वाले दुर्गंद की कमी खल रही थी इसमें कोई संदेह नहीं था कि वरतमान में उसके आसपास की परिस्थितियां अत्यंती आराम दायक थी कि दुवे अपरिचित एवम अन्य देशिये थी हमेशा की तरह उसकी सहच प्रवरती ने सच का बोथ कराया ये कमरे के संबंद में नहीं है ये तो तुम्हारे स्वयम से संबंदित है उसके बाद ही शिव को ध्यान आया कि वो पसीने से तर हो रहा था थंडी मंध हवा उसके शरीर को चू रही थी फिर भी वो पसीने से तर्बतर होता जा रहा था ऐसा प्रतीत हो रहा था जैसे वो कमरा घूम रहा हो उसने अनुबह किया जैसे उसके शरीर से कोई उसे निशकासित कर रहा हो उसे ऐसा प्रतीत हो रहा था जैसे उसके शीत दंश्युक्त दाए पाउं का अंगूठा आग में दहक रहा हो संग्राम में लगे घावों के दाग वाला बाया घुटना जैसे खिशता चला जा रहा हो उसके ठकी हुई पीडित मानस्पेशियों को जैसे किसी के अद्रशात पुना पुराना स्वरू प्रदान कर रहे हो उसके गंधे की हड़ी जो कुछ दिनों पहले जोड से उखड गई थी और फिर कभी सही तरीके से जुड नहीं पाई थी ऐसा लग रहा था कि जैसे मानस्पेशियों को एक और ढखेल कर पुना अपने सही इस्तान में जुडने का प्रयास कर रही हो साथी मानस्पेशियों भी जैसे उसे इस्तान दे रही हो ताकि वो हड़ी अपना काम पूरा कर सके उसे सांस लेने में विशेश प्रियास करना पड़ा रहा था फेपड़ी की सहायता करने के उद्देश से उसना अपना मूँ खोला किन्तो परियापत हवा अंदर नहीं जा सकी शिव ने अपना मूँ खोला और पूरी शक्ती लगा कर जितनी हवा खीच सकता था उतनी खीची उसी समय बगल की खड़की का परदा सरसराया और क्रपालू हवा अंदर घुसाई सहसा आए हवा के जोके ने शिव के शरीर को थोड़ा आराम अवश्य पहुचाया लेकिन उसके बाद पुना संगर्श प्रारंब हो गया उसने ध्यान केंदरित किया और हापते हुए सास लेने लगा ठक ठक दौर पर हल्की खटखटाहट ने शिव को चौकना कर दिया इस समय वो अपने आपे में नहीं था वो गहरी गहरी सास ले रहा था उसका कंधा फड़क रहा था किन्तु वो चिर परिशित पीड़ा अब नहीं थी उसने अपने घुटने को देखा उसमें अब कोई पीड़ा नहीं हो रही थी घाओ के दाग लुप्त हो चुके थे अब भी वो सास लेने के प्रयास में हाफ रहा था उसने जुक कर अपने अंगूठे को देखा शीत दंश का प्रभाव समाथ हो चुका था वो अंगूठा पूर की भातिय पूर्ण था उसका परिक्षर करने के लिए वो जुका तो चटकने का एक स्वर कमरे में गुझाय मान हुआ क्योंकि सालों के बाद उसके अंगूठे में गतविधी हुई थी अब भी वो गहरी सांस ले रहा था साथ ही अपरचित सिरहन पैदा करती ठंड उसके गले में थी अत्यधिक ठंड ठक ठक अब ये खटकटा हट आग रही थी शिव किम करतब विविमूर था उसे कुछ भी नहीं सूज रहा था कि वो क्या करे फिर भी वो लड़कडाते हुए अपने पैरों पर खड़ा हुआ अंगवस्त्रम को उठा कर उसने गले में लपेटा ताकि उसमें गर्माहाट आ सके और द्वार खोल दिया अंधेरे ने उसके चहरे को ढखा हुआ था किन्तु शिव ने भद्र को पहचान ही लिया हर बड़ा हर्ट में भद्र फुस्पुसाया शिव देर रात तक परिशान करने के लिए मुझे छमा करें किन्तु मेरी माता जी को अचानक ही तीवर जोर हो गया है मुझे क्या करना चाहिए शिव ने सहजिता से भद्र के मस्तक को चुआ और बोला तुम्हें भी जोर है तुम अपने कमरे में जाओ मैं वैदे को बुला कर लाता हूँ जब शिव गलियारे से होते हुए वैदे को बुलाने के लिए जाने लगा तो कई और कमरे के दोर खुलने लगे और वही परिचे संदेश उसे मिलने लगे अचानक ही जोर आ गया सहायता करे शिव लगभग दोड़ते हुए उस मकान की और भागा जहां बैदे निवास कर रहे थे वहां पहुचकर उसने उनके दोर को जोर से खटकटाया आयूर्वती ने तोयंत दोर खोल दिया जैसे वो उनके आने की प्रतीक्षा ही कर रहे थे शिव ने शान्त स्वर में कहा आयूर्वती मेरे कबीले के लगभग सभी लोगों को जोर आ रहा है आप शीगरी चले उनको सहायता क्या आउशकता है आयूर्वती ने शिव के मस्तव को छुआ और पूछा आपको जोर नहीं है शिव ने इंकार करते हुए सिर हिलाया और कहा नहीं आयूर्वती की भ्रकुटी तन गई पश्टता हो चकित थी वो मुड़ी और अपनी परिचारिकाओं से कहा आप लोग आईए प्रवहाओ प्रारंभ हो चुका है चलो चले जैसे ही आयूर्वती और परिचारिकाओं तेजी से उस भवन की और बढ़ें तो चित्रांगत ना जाने कहां से आटपका उसने शिव से पूचा क्या हुआ मुझे नहीं पता कि क्या हुआ है लेकिन मेरे कभीले के लगभग सभी लोगों को जवर हो गया है आपको भी तो बहुत पसीना आ रहा है आप मेरी चिंता ना करें मुझे जवर नहीं है देखिए मैं उस भवन में वापस जा रहा हूँ मैं जाकर देखना चाहता हूँ कि कितने लोग इसकी चपेट में है चित्रांगत ने सहमती में सीर हिलाया और कहा मैं नंदी को बलाता हूँ चित्रांगत नंदी की खोच में तेजी से बाहर निकला और शिव लगभग दोड़ते हुए उसी भवन में प्रवेश कर गया जब वो भवन प्रवेश्थ हुआ तो चकित रह गया जितनी भी प्रकाश है तो डंडिया लगाई गई थी वे सब प्रकाशित हो चुगी थी परिचारिकां प्रतेक कमरे में क्रमबद ढंग से जाकर आउशदियां दे रही थी और भैभीत रोग्यों को समझा रही थी कि उन्हें क्या करना था प्रतेक परिचारिका के साथ एक लेखक चल रहा था जो ताड़ पत्र से बनी पुस्तिका पर प्रतेक रोगी का विवरन लिख रहा था सपष्ट था कि मिलुहा वासी इस प्रकार की आपात स्थिती के लिए पूरी तरह से तयार थे आयुर्वती गलियारे के अंत में अपने कूलों पर हात रखे खड़ी हुई थी ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार एक सेना पती अपनी अत्यंत दक्ष एमंप्रसिक्षित टुकडी का परिवेक्षन करता है शिव तेजी से उसके पास गया और उसने पूछा दूसरे और तीसरे तल पर लोगों का क्या होगा बिना उसकी और मुड़े ही आयुर्वती ने उत्तर दिया परिचारी काएं मकान में सभी इस्थानों में पहुँच चुकी है मैं उपर के माले पर तब जाऊंगी जब इस तल पर सब कुछ सामाने हो जाएगा अगले आदे गंटे में हम सभी बीमारों का परिक्षन कर लेंगे आप लोग आसाधरान रूप से प्रभावी हैं कि तो मैं इश्वर से प्रातना करता हूँ कि सभी लोग भले चंगे हो जाएं चिंतिच शिव ने कहा अपकी बार आयुरुवती शिव के और मुड़ी उसकी बाहें तनिक उपर हुई और उसके गंबीर चेहरे पर विज़ई मुसकान के संकेत दिखाई दिए उसमें कहा आप चिंता ना करें हम मेलुहा वासी हैं हम लोग किसी भी प्रकार की आपात इस्थिती से निपटने में सक्षम हैं सभी लोग स्वस्थ हो जाएंगे क्या मैं आपकी साहता करने के लिए कुछ कर सकता हूँ शिव का स्वर गंभीर था जी हां कृप्या जाकर स्वर में कहा क्या शिव चौंक पड़ा कृप्या जाकर स्वर अभी इसी समय आईुर्वति नहीं ये कहते हुए पुना अपनी तोली की ओर ध्यान दिया कृपया सब लोग याद रखें कि 15 वर्ष से कम आयू के सभी बच्चों के मुंडन होने हैं मस्तरक आप कृपया उपर जाएं और दुतियक आउशदी की खुराग देने का कारे प्रारंब करें मैं पांच मिनट में वहाँ पहुँच जाओंगी जैसी आपके आज्यादेवी उस नविवक ने कहा और तेजी से पक धरता आगे बढ़ गया उसके पास कपड़े का एक बड़ा सा थैला था संभवता उसी में आउशदी थी आप अभी भी यहीं खड़े हैं आईर्वती ने पूछा क्योंकि उसने देखा कि शिव वहाँ से नहीं गया था शिव ने अपने बढ़ते क्रोध पर नियंतरा रखते हुए नर्मी से कहा मेरे स्नान करने से क्या अंतर पड़ जाएगा मेरे लोग मुश्किल में हैं मैं उनकी मदद करना चाहता हूँ मेरे पास ना तो समय है और ना ही धैरे की आपसे बहस कर सकूँ आप अभी जाएंगे और स्नान करेंगे सपश रूप से आईर्वती ने अपने क्रोध को छुपाने की कोई चेश्टा नहीं की थी शिव ने घूर कर आईर्वती को देखा उसे अपने मूँ से निकलने वाले शापित वचन को ना बोलने के लिए अत्यधिक चेश्टा करने पड़ी उसकी भीची हुई मुठियां आईर्वती से बहस करने का संकेत दे रही थी परन्तु वो एक इस्त्री थी आईर्वती ने भी शिव को घूर कर देखा उसके निर्देश का पालन अक्छरशा किया जाता था वो एक वैद थी यदि उसने किसी बीमार को कुछ करने के लिए कहा तो उसे आशा थी कि वो बिना किसी प्रश्ण के उसकी बात पर अमल करेगा परंतो अपने सुदीरक अनुभव में उसे शिव जैसे रोगियों से भी वास्ता पड़ा था विशेशकर आबेजात तिवर्गों से ऐसे रोगियों को कारण बता कर संतुष्ट करना पड़ता था उन्हें निर्देश देने से काम नहीं चलता और ये तो एक साधारान आप्रवासी था ना कि कोई कूलीन बेक थी अपने आप उख़िनाय से नियंतरित करते हुए आयुर्वती ने कहा शिव आप पसीने से तर हो यदि आप इसे धोएंगे नहीं तो ये प्राण हारक सिद्ध हो सकता है कृपिया मुझ पर भरोसा रखे यदि आप स्वयम ही जीवित ना रहे तो अपने कबीलों के लोगों की मदद नहीं कर सकेंगे चित्रांगत ने जोर से दर्वादा खटकटाया बुरा भला कहते हुए अलसाई आखों के साथ नंदी उठा उसने जटके के साथ द्वार खोला और गुराया ये अवश्य है मातपूर्ध होना चाहिए वर्ना शीग राई है शीव के कबीले वाले बीमार पड़ गए है अभी सही किन्तु ये तो पहली ही रातरी है नंदी ने चिला कर अपना अंगवस्तरम उठाते हुए कहा चलो चले स्नान करने के लिए स्नान घर एक अचनबी स्थल प्रतीत हुआ शीव को सर्द मान सरूवर जील में डुपकी लगा कर नहाने की आदत थी और वो भी महीने में केवल दो बार वो इसनान घर उसे आसाधरन रोसे संकीर्ण अनुभूत हुआ उसने दिवार पर लगे जादोई यंतर को गुमाया ताकि पानी का बहाओ तेज हो जाए उसने उस अंजानी टिकिया को अपने शरीर पर मला ताकि शरीर स्वच्छ हो जाए जिसे मेलूहा वासी साबून कहते थे आयरुवती ने इस पश्ट कर दिया था कि साबून लगाना आवश्यक था उसने इसनान करने के बाद उस यंतर को बंद किया और तॉलिया उठा लिया जब वो तॉलिया से अपने शरीर को रगड़ रगड़ कर साफ करने लगा तो उसे पुनह बड़ी तीवरता से वही रह स्यात्मक अनुभूती होने लगी जो कुछ घंटे पहले हुई थी जिसकी उस समय उसने उपेक्षा कर दी थी उसके कंदे अब नवीन से कहीं स्रेश्ट अनुभूत हो रहे थे उसने विसमे से जुक कर अपने घुटने को देखा कोई पीड़ा नहीं थी, कोई दाग नहीं था उसने आश्चर चकित हो अपने पैर के अंगूठे को देखा जो पूरी तरह स्वस्थ हो चुका था इतना ही नहीं बल्कि उसके बाद उसे एहसास हुआ कि उसके शरीर के कुछ अंगी नहीं बल्कि उसका समस्त शरीर ही नवजीवन का अनुभव कर रहा था पुनाह युवा हो चुका था और पहले से भी अधिक शक्तिशाली महसूस कर रहा था यदिपी उसका गला अभी असरह रूप से ठंडा था ये क्या तमाशा हो रहा है उसका मन चंचल था वो तेजी से स्नान घर से बाहर आया और शीगर एक नई धोती पहन ली आयरुवती का कड़ा निर्देश था कि कोई अपने पुराने वस्तर को धारा ना करे जो पसीने से गंदे हो चुके थे वो जब अंगवस्तरम को अपने गले में लपेट रहा था था कि उसको गर्मी प्रदान कर सके तब ही किसी ने दौर खट खटाया ये आयरुवती थी और उसने बाहर से पुकारा शिव क्या आप दौर खोलने की क्रपा करेंगे मैं परिक्षण करना चाहती हूँ कि आप ठीक थाक हैं शिव ने दौर खोल दिया आयरुवती ने अंदर प्रवेश किया और शिव के शरीर के ताप का परिक्षण किया को बहुत बहुत धनिवार मुझे सच मुझ में बहुत खेद ही कि मैंने आपसे अनावश्यक ही तरक विदर किया वास्तों में वो अनावश्यक था क्योंकि आप हमारे भले के लिए ही सब कुछ कर रही थी आयरुवती ने तार पत्र की पुस्तक से द्रिश्टी हटा कर हलके से मुस्करा कर उपर की और देखा और अपनी भौहें उचका कर कहा शालीन के हम ऐसे हैं मैं उतना भी अखर नहीं हूं जितना आप समझ रही हैं शिव ने हलकी मुस्कान के साथ कहा आप लोग कुछ अधिक ही सौम में हैं आयरुवती ने जैसे ही शिव को देखा तो वो उन्ह देखती ही रह गई उसका चैरा भावहीन हो चुका था और सहसा उसे कुछ सुनाई भी नहीं दे रहा था वो इससे पहले इस बात पर गौर क्यों नहीं कर सकी उसने कभी भी लोग कथा पर विश्वास नहीं किया था क्या वो मानव जाती में प्रथम होगी जो इस सच्थे क शिव ने अपने अंगवस्त्रम को हटाते हुए पूछा उस शांत कमरे में आहिर्वती की चीख गुंजायमान हो गई चीखते ही सहसा उचल कर वो पीछे हो गई बड़ा सदमा लगे किसी मनश्य की भादी उसके हाथ मूपर थे जैसे उसे विश्वास नहीं हो रहा हो और से ताड़ पत्र छूट कर कमरे के अंदर बिखर गये थे उसके घुटने इतने निर्बल हो गये थे कि उसके लिए खड़ा होना कठिन जान पड़ रहा था वो अपनी पीठ के सहारे पीछे दिवार पर धंब से टिक गई कि दूसकी आँखे अब भी शिव पर टिकी हुई उसकी गरवीली आँखों से अश्रुधारा बहने लगी वो लगातार इनी शब्दों का उच्चारान करती जा रही थी ओम ब्रह्माहिनमा ओम ब्रह्माहिनमा क्या हुआ क्या कोई गंबीर बात है चिंतित शिव ने पूछा आप आ गए हैं मेरे प्रभू आप आ गए हैं इ उनके नैनों से अविरल अश्रुधारा प्रवाहित हो रही है हे देवी क्या हुआ कृपया बताईए चकित नंदी ने पूछा आयर्वती ने कुछ नहीं कहा केवल शिव के गले की ओर संकेत किया नंदी ने उपर देखा शिव का गला रहसमई तेजस्वी नीला दिख रहा पूर्वक नीचे जुका और नेनकंट और नीलकंट के चरणों में भक्ती पूर्वक से नवाते हुए इस पर्श करने को हुआ तो उसके प्रार्थनिये पीछे हट गए वह संभ्रमित और उद्विग्न था उसे समझ में नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है आखिर ये सब क् प्रतिविम्भी को देखा तो स्वयम उस अचंभे से स्थब्द रह गया द्वार की चोखट को सहारे के लिए पकड़े चित्रांगत एक बच्चे की भाती ये कहते हुए रोने लगा हम लोग बच गए वे आ गए हैं अध्याय दो पवित्र जीवन की भूमी कश्मीर का रा रजधानी अर्थाद देवताओं के निवार स्थल देवगीरी से संदेश वहाग पक्षी ने तत्काल ही आगमन कर लिया था आदेश अत्यंत ही सपष्ट था जब तक कि समराट नीलकंठ को स्वयम नहीं देख लेते उनके आगमन के इस समाचार को गुप्त रखा जाएगा चेनरद्वच को आदेश मिला कि वो मार्गदर्श को के साथ नीलकंठ को देवगीरी तक पहुचवाने की कारवाही तत्काल करे इसके साथ ही शिव को भी पौरानी कथा सुनाने या बताने की आवशकता नहीं है समराट नीलकंठ को उप्युक्त समय में इसके संबंद में पताएंगे संदेश में ये शब्द कहे गए थे शिव को इस यात्रा के बारे में बताने का सौभागे चेनरद्वच को प्राप्त हुआ किन्तो शिव सहज अनुगामी मनुवर्ति में नहीं था जबसे वो गवर्नर के आलिशान महल में विलासिता पूर्ण निवास कर रहा था हे प्रभू हम लोग आपका हमारी राजधानी देवगरी तक मार्ग दरशन करेंगे वह यहां से लगबग एक सप्ताह की दूरी पर इस्थित है चेनरद्वच ने अपनी विशाल काय काया एवं मांतर शरीर को जितना जुका सकता था उतना जुकाते हुए बड़ी कठि नहीं जा रहा निलकंठ की ये क्या पौरानिक गाथा है शिव ने कुरुध होकर कहा हे प्रभू हम पर विश्वास रखें आपको सच का पता शीगरी चल जाएगा आप देवगरी पहुचेंगे तो समराठ स्वयम आपका इस सच से परिचे करवाएंगे और मेरे कभीलों व ना कर रखा जा रहा है नहीं नहीं प्रभू प्रकट रूप से थोड़े परिशान चेनर ध्वच ने कहा वे आपके कभीले वाले हैं प्रभू जिदी मेरा बस चलता तो वो जीवन परियंत कुलीनों की भाती जीवन यापन करते किन्तु विधी विवस्था को तोड़ा नह हम पर विश्वास रखें नंदी नि प्रातना की आप संभवता इसकी कलपणा भी नहीं कर सकते कि आप मेलूहा के लिए कितने विशिष्ट हैं हम लोग बहुत लंबे समय से आपके प्रतिक्शा में थे हमें आपकी सहायता की आशक्ता है कृपा कर सहायता करें हम पर कृपा कुछ वर्षो पूर्व की एक अन्य निराशा जनक मनोख्षिप्त महिला की प्रात्ना की याद उसे सताने लगी तो वो चुपी के आगोश में समा गया तुम्हारा प्रारब्द इन विशाल परवतों से भी विशाल है ये सब भकवास है मैं किसी प्रारब्द का पातर नहीं हूँ यदि इन लोगों को मेरे पापों का पता होता तो ये तक्षण ही ये सब बंद कर देते शिव ने मन ही मन सुचा और भधर से कहा भधर मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूँ शिव अपने मित्र के साथ डलजील के किनारे राजसी बाग में बैठा हुआ था उसका मित्र उसकी बगल में बैठ कर बड़ी ही सावधानी से गांजे को चिलम में भर रहा था जब भधर जान फूकने के लिए आग जलाने वाली तेली को चिलम के पास ले जा रहा था तो शिव ने अपना धैर खो दिया कि तुम्हारे बोलने के लिए इशारा था बेवकूफ नहीं दर असल ये मेरे लिए इशारा था कि मैं आपको चिलम देदो शिव तुम मुझे परामर्ष क्यों नहीं देते शिव ने व्यथित होकर पूछा हम लोग अभी भी वही पुराने मित्र हैं जिनोंने कभी भी वि प्रभाव से भ्रष्ट नहीं किया जा सकता है हम लोग प्रकृति वालों की तरह नहीं हैं जहां परिशत के सबसे मुखर वक्ता की बात उनके मुख्या को भी सुननी पड़ती है हम गुड़वालों के मध्ध केवल हमारे प्रमुक की बुद्धिमत्ता ही सर्वोत्तम है यह नीलकंठ की पौरानिक कथा के बारे में केवल एक पंक्ती सुनी है भदर ने कहा ऐसा प्रतीत होता है कि मेलुहा बहुत गहरे संकट में है और केवल नीलकंठ ही उसे इस संकट से उबार सकते हैं लेकिन मुझे ऐसा कोई संकट दिखाए नहीं पड़ता है सब कुछ बहुत ऐसा विश्वास है कि आप इने संकट से उबार सकते हैं काश मुझे पता होता ये लोग हमसे बहुत ही अधिक विक्सित हैं और इसके बावजूत ये लोग मेरी पूजा कर रहे हैं जैसे मैं कोई भगवान हूँ केवल इस धन्य निले गले के कारण जो भी कहिए मुझे ऐस शिव ने भद्र को चिलम वापस देते हुए पूचा हां लेकिन ब्रामण केवल लोगों को रोगों से छुटकारा ही नहीं दिलाते वे सिक्षप, वकील, पुजारी भी होते हैं बलकि यूं कहा जाए कि वे सभी प्रकार के बुद्धी जीवी व्यवसाय में होते हैं प्रत चत्रिये कहा जाता है जो योद्धा और शाशक होते हैं यहां तक कि औरते भी चत्रिये हो सकती हैं वह कई यह लोग सेना में औरतों को रखने की अनुमती देते हैं वैसे देखने पर चत्रिये औरते कम ही दिखाई पड़ती हैं लेकिन हां यह लोग औरतों को सेना में रख और उसके बाद आते हैं वैश जो कारीगरर वैपारी और उद्दियोफ्झास से जुड़े लोग होते हैं और अंतमे आते हैं शूद्र जो किसान और मजदूर होते हैं और एक बात ये भी अजिव है कि एक जाति के लोग दूसरी जाति के काम नहीं कर सकते जरा रुकना शिव ने भद्र को मध्ध में ही रोकते हुए पूछा इसका मतलब ये है कि चुकि तुम यो धा हो तो तुम्हें बाजार में व्यापार करनी के अनुमती नहीं होगी जी हाँ ये तो बड़ी बेवकुफी है तुम मेरा गांजा कैसे ला पाओगे आखिरकार यही तो एक वस्तु है जिसके लिए तुम उप्योगी हो ये कहकर शिव भद्र के मजाग भरे मुक्चे से बचने के लिए एक और जुग गया ठीक है ठीक है आराम से वो हसा और उसने हाथ बढ़ा कर भद्र से चिलम ले लिया और एक गहरा कश्टी चाप हम लोग वो सब बाते कर रहे हैं उस एक बात को छोड़कर जिसके बारे में हमें बात करनी चाहिए शिव एक बार पुना गमधीर हो गया इनके तरीके सही में विचित रहें लेकिन अब मुझे क्या करना चाहिए आप क्या करने की सोच रहे है शिव ने दूर उस बाग में अपनी दृष्टी घुमाई जैसे कोने में खिले गुलाब के फूल को देख रहा हूँ मैं एक बार फिर से भागना नहीं चाहता क्या? भदर ने शिव की उस संतब्त फुसफसाहट वाले स्वर को ना सुनने की कारार पूछा मैंने कहा शिव ने दुबारा थोड़ा उचे स्वर में बोलकर कहा कि मैं दुबारा भागने की अपराद बोद को सहन नहीं कर पाऊंगा वो आपका दोश नहीं था हाँ वो मेरा ही दोश था भदर चुपपी लगा गया इसके बाद कुछ भी नहीं था जो कहा जा सकता था अपनी आखों को डखते हुए शिव ने गहरी सास लेते हुए पुना दुहराया हाँ वो मेरा ही दोश था भादर ने अपने मितर के कंधे पर हाथ रखकर बड़ी ही नम्रता से दबाया ताकि वो दुखताई च्छड निकल जाए शिव ने अपना मूँ उसकी और घुमा कर पूछा मैं सला मांग रहा हूँ मेरे दोस्त मुझे क्या करना चाहिए यदि इन्हें मेरी सहायता की आवशिकता है तो मैं इससे मुकर नहीं सकता साथ ही मैं अपने कभीले को अपने भरोसे पर रहने के लिए कैसे चोड़ सकता हूँ मैं क्या करूँ भद्र शिव के कंदे को लगातार पकड़े हुए था उसने गहरी सांस ली वो इस प्रशने का उत्तर पा चुका था वो उत्तर उसके मित्र शिव के लिए तो उचित हो सकता था लेकिन क्या वो उत्तर शिव के लिए उचित था जो एक नीता था प्रमुक था इस बारे में आपको ही सोचना है शिव यही परंपरा है तुम भौड में जाओ शिव ने चिलम भदर की और उचाल दिया और वहां से तीवरता से निकल गया इसके कुछ दिनों के बाद ही शिव नंदी और तीन सैनिको के एक छोटे काफिले को श्रीनगर छोड़ना था छोटे दल का अर्थ था कि वे उस छेतर से शीगरता से निकल पाएंगे और जितनी जल्दी हो सके देवगिरी पहुँच पाएंगे राजपाल चेनर ध्वच इस बारे में चिंते था कि शिव को जल्द से जल्द समराट द्वारा निलकंट के रूप में सुक्रत कर लिया जाए वो चाहता था कि इतिहास में ईश्वर को ढूरने वाले के रूप में उसका नाम सदा के लिया मर हो जाए समराट के लिए शिव को प्रस्तुत करने योग बनाया गया था उनके सिर के बालों में तेल लगा कर नरम करके समारा गया था उसके हश्ट पुष्ट शरीर के श्रंगार के लिए तरह तरह के कपड़े, आकरशक कुंडल, हार और अन्य आभूशनों को लाया गया था उसके श्वेत वर्णिय मुख को विशिष्ट आयुवेदिक जड़ी बूटियों से रगड़ रगड़ कर साफ किया गया था ताकि वर्षों से म्रत एव मुर्जाई तोचा को दीप्तिमान बनाया जा सके सूती कपड़े से बना एक गुलूबंद बनवाया गया था ताकि उसके दीप्तिमान कंट को ढखा जा सके उसके उपर मोतियों के अनेक दाने जड़े गए थे ताकि वो गुलूबंद मेलूहा वासियों के प्रापरागत हार की तरह लगे जिनें वे धार्मी कौसरों पर धारान करते थे वो गुलूबंद उसके गले को आवश्यक गरमाहण भी प्रदान कर रहा था मैं शीगर ही वापस जाऊंगा शीव ने भद्र की माता जी को आलिंगन बद करते हुए कहा वो इस बात पर भी चकित था कि मौसी का लंगलाना अब बहुत ही कम दिखाई देने लगा था इनकी अवशदियां वास्तों में जादूई है जैसे ही दुखी भद्र ने उसकी ओर देखा तो शीव ने फुसफसागर कहा कभीले वालों को ध्यान रखना जब तक मैं वापस नहीं आता तुम प्रभारी हो भद्र चकित होकर एक अदम पीछे चला गया शीव आपको ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि मैं आपका मित्र हूँ मुझे ऐसा अवश्य करना चाहिए मूर्ग और ऐसा करने का कारण ये है कि तुम मुझसे भी अधिक योग्य हो भद्र ने आगे बढ़कर शीव को गले लगा लिया मुझे नहीं लगता कि गुड़ कबीले वालों पर यहां कोई संकट होगा कम से कम उतना तो नहीं होगा जितना कैलाश परवत पर होता था लेकिन इसके बावजूद देते तुम्हें लगता है कि तुम्हें सहायता क्या अवशकता है तो बिना जिजग के आयुरुवती के पास जाना जब हम कबीले वाले बीमार हो गए थे तो मैंने उन्हें समीप से देखा है उसने हम लोगों को बचाने में अतिधिक निष्ठा का परिचे दिया था वो हमारे विश्वास करने योग गया है भदर ने सहमती में सीरह लाया शिव को पुना आलिंगन बद किया और कमरे से बाहर चला गया आयुरुवती ने बड़ी विनम्रता से द्वार खटखटाया और पूछा मैं अंदर आ सकती हूं प्रबू साथ दिनों पहले उस घटना के घटित होने के बाद आज पहली बार वो शिव के सामने आई थी उसके लिए ये अवधी एक युग बीद जाने के समान थी यद्देपी पूरु की भात ही वो आत्मे उश्वास से भरी हुई लग रही थी तथा भी उसके सोरूप में कुछ भिन्नता आवश्य दिखाई दे रही थी उसके वेक्तित्व में कुछ ऐसा जान पढ़ रहा था जैसे उसे किसी दिविशक्ति ने इस पर्ष कर लिया हूँ आईए हायुर्वती और कृपिया ये प्रभु कहना छोड़ दीजे मैं अब भी वही असभ्य अप्रवासी हूँ जिससे आपकी भेंड कुछ दिनों पहले हुई थी उस टिपड़ी के लिए मुझे चामा करें परो वैसा कहना मेरी गलती थी और उसके लिए आप जो भी दंड मुझे देना चाहें मुझे वो सिकार है ये आपको क्या हो गया है मैं आपको सच बोलने के लिए क्यों दंड दूँगा क्यों इस अर्थ ही नीले गले से सब कुछ परिवर्टित हो जाना चाहिए आप इसका कारान अवश्य जान पाएंगे प्रभू अपना सिर जुकाय हुए आहरुवती ने खुसफसाण भड़े स्वर में कहा हमने सदियों आपके आने के प्रतिक्षा की है सदियों? क्रिपा कर उस पवित्र जील के नाम पर मुझे बताएं लेकिन क्यों? वो मैं क्या कर सकता हूँ जो आप लोगों जैसे सक्षम लोग नहीं कर सकते समराठ आपको बता देंगे प्रभू आपको संतुष्ट करने के लिए बस इतना ही कहा जा सकता है कि आपके कभीले वालों से जो कुछ भी मैंने सुना है उससे तो यही कहा जा सकता है कि कोई व्यक्ति निलकंट बनने के सुपात रहें तो वो केवल आप है मेरे कभीले वालों से मुझे याद आया देने के लिए जुकी अधित्तर मेलू हावासियों द्वारा किये जाने वाले इस प्रकार के भाव अभिनयों को स्विकार करने में शिव ने लगभब आत्म समरपड कर दिया था किन्तु जब आयुरुवती जुकी तो शिव ततकाल ही पीछे हड़ गया यह आप क्या तमाशा हो रही थी यही विव्यक्ति हैं जो निश्चित रूप से निलकंट होने योग हैं उसने मन ही मन कहा नंदी ने शिव के कमरे में एक केसरिया रंग के कपड़े के साथ प्रवेश किया जिस पर प्रते एक इंच पर राम नाम लिखा हुआ था उसने शिव से अनरोध किया कि वे इसे कंधे के उपर धारान कर ले शिव ने जैसे ही उससे पहना नंदी ने देवगिरी की सुरक्षिच यात्रा के लिए मंत्र पढ़ते हुए बुदबदा कर एक चोटी सी प्रात्ना की हमारे अश्व बाहर प्रतिक्षा रहतें प्रभू जब भी आप कहें हम अपनी य कैसे ले सकता हूं शिव ने जुझलाहट में अपनी आखें तरेरी अपनी गर्दन को धीरे से इंकार के मुद्रा में हुमाया और दौर की और मुड कर कहा मैं आत्म समर्बड करता हूं कि हम अभी यात्रा प्रारंब कर सकते हैं अवश्य प्रभू वे बाहर आये तो उन्हो अश्वा रोही सैनिक धैर से प्रतिक्षा रख थे और उनके बगल में तीन और भी अश्ववद्य हुए थे एक शिव के लिए एक नंदी के लिए और एक रसद आदी के लिए नियत किये गए थे सुवेवस्थित मेलूहा सामराजे में सभी प्रमुक यात्रा मार्गो पर विश्रामस्तल एवं रसद आदी के बंडारे की विवस्था थी यदि किसी आत्री के पास एक दिन की भी सामगरी होती और उसके पास मेलूहा के सिक्के होते तो वो ताजे रसद आदी खरीड कर अपनी यात्रा महीनों तक कर सकता था नंदी के अश्व को एक छोटी वेदि उसके बाद उसने उस दुर्भा के शाली अश्व को देखा और उसके बाद पुना नंदी के और मुड कर देखा क्या मेलूहा में पश्वों के विरुद अत्याचार के लिए कोई विधान नहीं है अत्यदि गंभीर भाव से शिव ने पूछा जी हां ऐसे विधान है की विंग्योकती समझने की धीमी छमता में छिद्र कर ही दिया शिव ने जोर से नंदी की पीट पर थपकी मारी तो दोनों की हसी एक साथ फूट पड़ी शिव के सवारी वाले दल ने जहिलम नदी की धारा का अनुगमन किया जिसने गरजना करने वाले शोर का दावन पुन लगी थी वो इतनी सुकम हो चले थी कि इस दल के सदस से एक यात्री जल्यान से उसे पार कर रहतेश पुरम नामक नगर में पहुंच गये उसके बाद से वो एक सड़क मार्ग से सामराज के उत्तरी विस्तार के हरदय पंजाब के रास्ते से होते हुए पूर्व की दिशा म पंजाब पांच नदियों वाला प्रांत था ये नदिया थी सिंदू जेलम चेनाब रावी और ब्यास चार नदियों ने मिलकर आकांगशा की कि वे उस सर्वस्रेश्ट सिंदू का दामन थामले जो पश्चिब में सुदूर तक बहती चली गई थी पंजाब के उस शांदा के अंतिम गंतव्य के रहस्ते पर परदा डला हुआ था कि आखिरकार उसका विस्तार कहां तक था ये राम क्या है अपने केसरिया रंग के कपड़े की प्रतेक इंच पर उस शब्दों को देखने के बाद शिव ने जानना चाहा शिव और नंदी के साथ तीन सैनिक एक नियमावलियों के अनुरूप था भगवान श्री राम वो सम्राट थे जिन्होंने हमारी जीवन शैली की स्थापना की थी प्रभू नंदी ने उत्तर दिया वे लगभग 1200 साल पहले हुए थे उन्होंने हमारी सभी प्रकार की व्यवस्ताओं की स्थापना की हमारे नियम हम सम्राट शब्द एक स्वर्णि मानक की तरह माना जाता है मेलूहा अभी भी उन्हीं के सिध्धान्तों पर आधारित होकर चल रहा है जै श्री राम वे अवश्य अद्भुत मानव रहे होंगे क्योंकि उन्होंने इस धर्ती पर ही स्वर्ग की स्थापना कर दी है शिवने ज साहित प्रतेग नागरिक जिसके अधीनस्त थे सामराज जी की जनसंख्या लगब असी लाग थी और बिना अपवाद के उस पूरी जनसंख्या के खाने पीने और रहने की उत्कृष्ट व्यवस्ता थी वे स्वस्त और साधन संपन्य थे लोगों का उसत ग्यान आसाधरान रूप से बहुत अधिक था वे तनिक गंभीर किस्म के लोग थे किन्तु हमेशा ही विनम्र और सब्य थे ऐसा प्रतीत होता था कि वह एक तुरूटी रहित समाज था जहां सब अपने करतव्यों के प्रृति सचेत था तो किसी ःधिकार के लिए लड़ने जहगरने के आवश्च्ता ही नहीं थी इस प्रकार प्रत उरुक्ति की खरक्ति और के नगर के निगट उन्होंने रावी नदी को पार किया रावी नदी को पार करने के बाद दूसरी और के पार गमन इस थर से प्राप्त नए अश्वप पर बैटकर शिव ने रुक कर कुछ दूरी पर बसे हर्यूप को प्रशंसा पुरवक्त दृष्टी से देखा जबकि उस की अर्थ होता कि देवगिरी की उनकी यात्रा में विलम्ब होता अधवाफि स्वपार्व की बगल में ही शिव्व ने देखा कि एक इस्थल के अधिपती जट्टा नंदी से बात कर रहा जो नए अश्व पर चढ़ने के लिए वेदिका पर चढ़ने के लिए तयार हो रहा था जरतक गिरी से जाने वाले मार्क से दूर रहें जट्टा ने सलाह दी कल रात उस मार्क पर आतंकियों दोरा हमला किया गया था सभी ब्राहमणों के हत्या कर दी गई और गाव को नश्ट कर दिया गया जब तक कि राहत एवं युद्ध करने वाले सैनिक वहां पहुँच पाते आतंकी भाग चुके थे अगरी देव की सोगंद हम कब तक प्रतिकार करेंगे हमें उनके सामराज पर हमला कर देना चाहिए प्रकट रुप से क्रोधित नंदी ने गुरा कर कहा मैं भगवान इंद्र के प्रतिग्या लेकर कहता हूँ कि यदि मुझे इन चंद्रवन्शी आतंकियों में से कोई भी मिला तो मैं उसके छोटे छोटे चुकड़े करके कुट्तों को खिला दूँगा अपनी मुठियां भीचते हुए जट्टा ने कहा जट्टा हम लोग सूरवन्शीयों के अन्याई है इस प्रकार की भरबरता पूर्ण युद्ध की हम सोच भी नहीं सकते हैं नंदी ने कहा क्या वे आतंकि युद्ध के नियमों का पालन करते हैं जब वे हम पर हमला करते हैं क्या बिना शस्त्र वाले लोगों की हत्या नहीं करते हैं इसका ये अर्थ नहीं होता कि हम भी उनकी तरह ही वेवहार करें अदिपती हम मेलुहावासी हैं नंदी ने सेर हिलाते हुए कहा इस बार जट्टा ने नंदी का प्रतिकार नहीं किया कुछ दूरी पर प्रतिक शारत शिव को देखकर उसका ध्यान उनकी ओर चला गया उसने पूछा क्या वो आपके साथ हैं? हाँ उसने जाती वर्ग संबंधी बाजुबंद नहीं पहन रखा है क्या वो नया आवप्रवासी है? हाँ शिव के बारे में प्रश्णों के उत्तर देने में असाहज होते हुए नंदी ने उत्तर दिया और आप लोग देवगीरी जा रहे हैं? शिव के गले की और गहरी दृष्टी से देखते हुए संदी हातमक जट्टा ने पूछा मैंने श्रीनगर से आती हुई कुछ अफवाहें सुनी है नंदी ने अचानक ही जट्टा की बात को बीच में काड़ते हुए कहा हमारी साहता करने गले धनिवाद अधिपत्ती जट्टा इससे पहले की जट्टा अपने संदेह के समधान पर कोई कारवाही करता नंदी शीगरता से वेदिका पर चड़कर घोड़े पर चड़ बैटा और शीव के ओर चल पड़ा उनके पास शीगरता से पहुँचकर उसने कहा हमें निकल लेना चाहिए ब्रभू शीव इसकी बात नहीं सुन रहा था वो एक बार फिर हैरान था क्योंकि उसने देखा कि वो गर्वीला अधिपती जट्टा अपने घुटनों पर था वो अपने दोनों हाथ जोड़कर आदर पूरवग नमस्ते की मुद्रा में शीव को अपलग देख रहा था ऐसा लग रहा था जैसे वो कुछ बुदबुदा कर कह रहा हो अतनी दूरी से शीव को पता नहीं चाथ पा रहा था कि उसने क्या कहा था कि दू ऐसा प्रतीत हो रहा था कि वो रो रहा था उसने अपना सिर हिलाया और फिर फुस फसाया क्यों? हमें चलना चाहिए प्रभू थोड़े तेज सुर में नंदी ने दुराया शीव उसकी और मुड़ा उसने सहमती में सिर हिलाया और एड लगाकर उसने अपने अश्व को आगे बढ़ाया उस सीधी सड़क पर चलते शीव ने बाई और देखा कि नंदी अपने दिलेर घुड़े को उकसाते हुए उसके साथ साथ चल रहा था उसने पीछे मुड़कर देखा तो उसे आश्चर नहीं हुआ कि उसके तीनों अंगरक्षक पूर्व की भाते बिल्कुल उतनी ही दूरी पर घुर सवारी करते हुए पीछे चल रहे थे वे बहुत निकट भी नहीं थे और उतनी दूर भी नहीं थे उसने एक बार फिर नंदी की और देखा तो महसूस किया है कि उसने जो आभुशर पहन रखे थे वे केवल सजावट के लिए नहीं थे उसने अपने दाहिने चोड़े हाथ पर दो बाजुबंद पहन रखे थे पहले बाजुबंद पर प्रतिकात्माग लकीडे बनी हुई थी जिसके बारे में शिव को कुछ अता पता नहीं था दूसरे पर पशु का चित्र उकेरा हुआ था संभवता बैल का उसके सीने की एक जंजीर में सूर्याकार जूमर लटका हुआ था जिससे किर्णे बाहर की और निकल रही थी दूसरा जूमर भूरे रंग का था वो एक दीर घृपताकार बीच जैसे आकार की कोई वस्त हुथी जिसमें सब और छोटे छोटे दाद बने हुए थे क्या तुम अपने आबूशनों के महत्र के बारे में बता सकते हो या ये भी गोपनी है शिव ने शरारत से कहा निसंदे बता सकता हूँ प्रभू नंदी ने गंभीरता से कहा उसने अपने विशाल हात में रेशम के धागे से बंधे हुए पहले बाजुबंद के और संकेत किया और कहा ये बाजुबंद मेरी जादी का प्रतिनित्व करता है इसके ओपर जो लकीरे बनी हुई है वे परमपिता परमात्मा के कंधे के प्रतीक है इसका आर्थ है कि मैं छत्री हूँ मुझे विश्वास से कि अन्य जातियों के बारे में भी अवश्य ही सनहिता बद्ध इस पश्ट निर्देश होंगे आपने बिल्कुल सही का प्रभू आप आपवादिक रूप से बुद्धिमान है नहीं ऐसा नहीं है तुम लोग आपवादिक रूप से पूर्व में ही अनुमान लगाने योग्य हो नन्दी मुस्कुराया तो शिव ने पूछा तो वे क्या है वे क्या है प्रभू ब्रामण वैश और शूद्र के प्रतीक बनाई गई लकीरे यदि परमात्मा की सिर का प्रतिन दित्व करती है तो इसका अर्थे की पहनने वाला ब्रामण है वैश के लिए बनाई गई प्रतीक में लकीरे परमात्मा के जंगाओं का प्रतिन दित्व करती है और परमात्मा के पैरों से बने बाजोबंद बताते हैं कि पहने वाला शूद्र है मन और अंचक शिव ने हलकी तेवरी चड़ा कर कहा मैं कलपना कर सकता हूँ कि अधिकतर शूद्र अपनी स्थिती को लेकर खुश नहीं होंगे शिव की इस तिपड़ी पर नंदी चकित रह गया वो इस बात को समझ नहीं सका कि क्यों शूद्र लोगों को इतने लंबे समय से चली आ रही इस अभीशे की करण से कोई समस्या होगी कि तो वो कुछ नहीं बोला क्योंकि वो प्रभू की असहमती पर भैवीत था और वो दूसरा बाजबन शिव ने पूछा चैनित जाती वर्ग का निमत्तन करती है आपको उन चैनित जाती वर्ग के लिए आवशेक रूप से योग्य होना पड़ता है और वो आपके लक्ष एवं दक्षता का प्रतेंज़त तो करता है यदि आप ऐसे जाती वर्ग का चैन करते हैं बहुत अधिक अपेक्षा करता है और यदि आप उसके कारे उस जाती वर्ग के मानत तक नहीं हो पाते हैं तो वो आपको जीवन भर लज्जित करता रहता है यदि आप नीचे की श्रिणी के जाती वर्ग का चैन करते हैं तो आप अपनी दक्षता के साथ नयाए नहीं करते मेरा चैनी जाती वर्ग बैल है उसी पशु का प्रतेंज़त वे बाजुबंद करता है बुरा ना मानन तो क्या तुम बता सकते हो कि छहत्रिय के इस चैनी जाती वर्ग में बैल का क्या स्तर होता है यह उतना उचित नहीं है जितना कि सिंग बाग या फिर हाती किन्तो यह चूहा या सुवर जैसा निम्न भी नहीं है वैसे जहां तक मीरा मानना है कि बैल किसी सिंग या हाती को परास्त कर सकता है शिव मुस्कुराया और वो तुमारी जंजीर पर लटके हुए जूमर के बारे में तुमारा क्या कहना है यह भूरा दाना अंति महादेव भगवान रुद्र का प्रतिनी दित्व करता है कि जीवन के संरक्षण एवं पुनरजनन का प्रतिक है यहां तक कि दिव अस्तर भी ऐसे जीवन को नश्ट नहीं कर सकते जिन्हें यह सुरक्षण देते है और यह सूरे हे प्रभू यह सूरे इस बात का देव तक है कि मैं सूरे वंशी राजाओं का अनुयाई हूँ ऐसे राजाओं का जो सूरे के वंशाज है क्या? सूरे धर्ती पर आये और किसी राणी को शक्की शिम ने छिरखानी की निसंदे हर्गिज नहीं प्रभू नंदी ने हसते हुए का इसका किवल इतना ही अर्थ होता है कि हम सूरे पांचांग का अनुसराण करते हैं इसलिए आप ऐसा कह सकते हैं कि हम लोग सूरे के मारग के अनुयाई है विवहारिक दिश्टिकोंड से ये इस बात का देवता के हैं कि हम लोग शक्तिशाली और अडिग है हम अपने दिये हुए वचलों का सम्मान करते हैं और उनका पालन करने के लिए प्राण भी दे सकते हैं हम कभी भी विधियों का उनलंगर नहीं करते हैं जो सम्मान नहीं होते हैं हम उनके साथ भी सम्मान ये तरीके से विवहार करते हैं सूरी के तरह हैं हम कभी किसी से कुछ नहीं लेते बल्कि दूसरों को देते हैं हम अपने कतव्यों का पालन अपनी सचेतनता में करते हैं ताकि हम उन्हें कभी भी बुलाना सके सूर्य वंशी होने का ये भी अर्थ है कि हम हमेशा साधना करते हैं कि हम इमानदार रहें बहादूर रहें और सबसे बड़ी बात कि हम सच के प्रती निश्ठावान रहें बड़ा ही कठिन प्रतीत होता है मेरा ऐसा मानना है कि भगवान श्री राम एक सूरिवन्शी राजा थे आवश निसंदे नंदी ने उत्तर दिया उसका सीना गर्व से फूल गया उसने फिर कहा वे सूरिवन्शी राजा थे जैश्री राम जैश्री राम शिव ने भी दोहराया नंदी और शिव ब्यास नदी को नाव से पार कर रहे थे उनके सैनिक बाद वाली दूसरी नाव से नदी पार करने के प्रतिक्शा कर रहे थे ब्यास वो अंतिम नदी थी जिसे पार करना था और उसके बाद देवगिरी जाने वाला मार्क सीधा देवगिरी तक जादा था बीती रात्री को हुई बेमौसम बरसात के कारण पारगमन स्थल के अधिपती द्वारा नदी पार करना ना निलंबित किया जाने वाला था कि दुप्राता मौसम के अपेक्षाक्रत खुल जाने के कारण अधिपती ने सेवाओं को पूर्व की भाति संचालित करने का निर्णे लिया था शिव और नंदी के साथ नाविक के अलावा दो और भी आत्री थे जो इस नाव से नदी को पार कर रहे थे उन लोगों ने अपने अश्वों को इस पार ही छोड़ दिया था और दूसरी और पहुचने के बाद उन्हें नए अश्वों पर सवार होकर आगे बढ़ना था वे अभी दूसरे किनारे से थोड़ी दूरी पर ही थे कि अचानक उन्हें मूसलादार भारिश का सामना करना पड़ गया हावा अचानक ही तीवर गती से बहने लगी थी ऐसा प्रतीत हो रहा था जैसे इंद्र का प्रोध फूट पड़ा हो नाविक ने बहुत ही साहसी प्रियास किया कि नाव को नदी के उस पार पहुचा दे किन्दू तेज बहाव और हवा के कारण वो नाव बड़े ही उग्र तरीके से उपर के और उचल गई नंदी ने शिव को तेज स्वर में कहा सुरक्षा के दृष्टी से वो जितना जुक कर रह सकता था उतना नीचे के और रहे किन्दू तो स्वैम अपने आपर काबू नहीं रख सका उसके भारी भरकम शरीर ने नाव को एक और खतरनाक तरीके से जुका दिया और वो मू के बल पानी में गिर गया नाविक अभी भी अपनी पतवार से नाव को दूसरे पार के किनारे की और ले जाने का प्रयास कर रहा था ताकि अन्यात्री सुरक्षित घार पर पहुँच जाए ऐसा करते हुए और संकट में होते हुए भी उसने अपनी सचेतनता का परिशत देते हुए अपना शंक निकाला और दूसरी और के पारगमन इस्थल के लिए संकट है तो शंक धुनी कर दी जो दो अन्यात्री थे उन्हें नंदी को बचाने के प्रयास में नदी में चलांग लगा देनी चाहिए थे कि तो उसके उस भारी भरकम शरीच को देकर वे जिजग गए थे उन्हें पता था कि यदि वे उसे बचाने का प्रयास करेंगे तो बहुत संबहा है कि वे स्वयम ही डूप सकते थे शिव को ऐसी कोई जिजग नहीं हुई उसने अपने अंगवस्तरम को एक और रखा अपने जूते उतारे और उस फंती नदी में छलांग लगा दी शिव ने उस शक्तिशाली बहाओ को चीरते हुए तैरना प्रारम बिकिया और शीग रही बहुत तेजी से डूपते हुए नंदी के पास पहुँच गया उसे नंदी को घार तक लाने में अपनी भरपूर तकत का प्रियोप करना पड़ा पानी में भार के कम महसूस होने पर भी एक सामान विक्ति की दृष्टि से नंदी का भार बहुत अधिक था यस वहागी की बात थी कि शिव अपने आपको श्रीनगर की पहली रात्री के बात से ही और अधिक शक्तिशाली महसूस कर रहा था शिव ने स्वयम को नंदी की पीट की और स्थित किया और एक हाथ से उसके सीने के पास सिप उसको पकड़ लिया फिर और दूसरे हाथ से तैरते हुए किनारे पहुँच गया नंदी के अतिदिक भार ने ये काम बहुत ही ठकाने वाला बना दिया था किन्तुश शिव ने इसके बाद भी मेलुहा के अधिपती को किनारे पहुचा ही दिया तब तक आपात कालीन रक्षक भी तेजी से वहां पहुँच चुके थे शिव ने सहायता करके नंदी के उस भारी भरकम शरीर को पानी के बाहर निकाल दिया नंदी अचेत था उसके बाद आपात कालीन रक्षकों ने एक विज्यतर प्रक्रिया प्रारंब इकी पांच की गिंती के साथ एक बहुँच ही लेबद तरीके से एक रक्षक ने नंदी के सीने को बार बार दबाना प्रारंब कर दिया। जब वो अपना काम बंद करता तो एक अन्य आपात कालिन रक्षक अपने होटों से नंदी के होट ढगता और पूरी जोर से इसके उमों में हवा भरता था। और इसके बाद वे इस पिक्रिया को बार बार दोराते चले जा रहे थे। शिव को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर वे क्या कर रहे थे। किन्तु उसे मेलुहा के स्वास्ते कार्मिको के ग्यान और उनकी निष्ठा पर पूरा भरुसा था। कई चिंतिक छड़ों के बीच जाने के बाद नंदी ने अचाना की खासने के साथ साथ अत्यदिक मात्रा में पानी की उल्टी कर दी और चकित होता हुआ चेतना में आया। पहले तो कुछ देर उसे कुछ समझ नहीं आया कि वो कहा था और उसे क्या हुआ था। किंदु शीगरी उसे परस्थिती की समझ हुई तो वो तेजी से शिव की और मुड़ा और चिचियाने वाले स्वर में कहा। प्रभू आपने मुझे बचाने के लिए छलान क्यों लगाई आपका जीवन बहुत मुलिवान है आप मेरे लिए उसे जोकि में कभी न डाले प्रभू। जैसा कि उसके बाजूबन से प्रतीत हो रहा था। फिर भी वो इस श्वेत जाते चिन विहिन विक्ति को अपना प्रभू कह रहा था। खैर जो सबसे महातपूर्ण बात थी वो ये थी कि उस सैने की जान बच गई थी। जब शिव ने स्वास्त कर्मियों का अनुसरन विश्राम गर्क्योर किया तो वे भी अपने रास्ते चले गए। नंदी अर्थ चेतनता की अवस्था में कई घंटों तक पड़ा रहा जबकि वैद्यों द्वारा दी गई और शदियां उसके शरीर पर असर करने लगी थी। शिव उसकी बगल में बैठा लगातार भीगे कपड़े को उसके माथे पर डालता जा रहा था ताकि उसका जुर नियंत्रण में रहे। नंदी सुस्पता वस्था में ही बड़बडाता जा रहा था और बार बार इधर से उधर करवट लेता जा रहा था जिसके कारण शिव का कारे और कठिन होता जाता था। द्वारा सुनी गई एक बात अटक सी गई थी यह सौ साल से ढूंड रहा है शिव की तेवरिया चड़ गई यह ज्वर इस बेवकूफ के दिमाग को भी प्रवावित कर रहा है यह तो बीस साल से एक दिन भी बड़ा नहीं दिखाई देता है मैं सौ सालों से ढूंड रहा शिव एक छान के लिए रुका और उसने बहुत ही गहराई से नंदी को भूरा उसके बाद उसने असहमती में सिर हिलाते हुए अपनी परिचर्या जारी रखी ब्यास नदी के साथ साथ बने हुए खड़ंजेदार संकेत आक्शरों वाले मार्क पर शिव लगभग एक घंट ना पढ़ा था ताकि अधिपती में इतनी शक्ति हो जाए कि वह आगे की यात्रा आराम से कर सके श लिए विश्ञामग्रह में करने को अधिक नहीं थह इसलिए उसे वहां अच्छा नहीं महसूस हो रहा था तीन सैनिकों ने च्छाया की तरह उसके साथ रहने का प्रयास किया किन्तु उसने करोधित होकर उन्हें चलता कर दिया कृपा करके आप लोग लीच की तरह मुझसे चिपकना छोड़ेंगे ब्यास नदी के विनम रजाल के संगीत में स्रोत वाले स्वर शिव को सुखत प्रतीत हो रहे थे शीतल मंद बयार उसके घने बाल के जूड़े से छिड़खानी कर रहे थे उसने अपने म्यान की मूट पर अपना हाथ रखा जबकि उसका मन बार बार उसी एक प्रश्न से युद्रत था क्यार नंदी सच में ही सो साल से अधिकिया युवाला है किन्तों ये तो असंभा है और वो क्या काम है जितके कारणी ये विच्छिप्त मिलुहावासी मुझ से साहता चाते है और उस पवित्र जील की सोगंद ऐसा क्यों है कि ये उन्नू का बट्टा मेरा गला अभी तक इतना ठंटा क्यों मैसूस हो रहा है अपने विचारों में खोया हुआ शिव कब सडक से दूर एक खुले प्रांगड में आ चुका था उसे पता ही नहीं था उसके सामने उसी को निहारता हुआ एक अत्यंती सुंदर भवन उसके सामने खड़ा हुआ था उसने इससे सुन्दर भवन अपने जीवन में अब तक नहीं देखा था वो पूरा का पूरा मकान सफेद और गुलाबी रंग के संग मरमर से बना हुआ था एक उची वेदिका पर जाने के लिए बहुत ही शोभायमान सीड़ियां बनी हुई थी उस वेदिका के समस्त परिदी में अतिसंदर सजावट देते हुए स्तंब लगे हुए थे उस मकान की आलांकारी छट पर एक विशाल त्रिकोर्णिये मीनार उचाई में उठा हुआ था जैसे ईश्वर को विशाल नमस्ते किया जा रहा हो उस संदरशना के समस्त उपलग्द स्थलो पर विस्तरट ढंक से विभी ने प्रकार की शिल्पकलाओं की नकाशिया की हुई थी शिव ने मेलूहा में बहुत दिन बिता लिये थे और जो भी मकान उसने देखे थे विकार साधक एवं प्रभावशाली लगे थे जबकि ये मकान वास्तों में आश्चर जनक रूप से तड़क भड़क वाला और आलिशान था उसके प्रवेश द्वार पर संकेत सूचक पट लगा हुआ था जिस पर लिखा था भगवान ब्रह्मा का मंदिर ऐसा प्रतीत होता था कि मेलुहा वासी धार्मे के स्थलों के लिए अपनी रचनात मकताब बचा कर रखते थे आंगन के खुले छेतर में फेरी वालों और खोमचे वालों के एक छोटी सी भीड़ खटी थी कुछ फल बेच रहे थे और दूसरे अन्य खान पान की वस्तों है कुछ ऐसे भी थे जो विभिन प्रकार की पूजा की सामगरियों का मिश्रण बेच रहे थे एक ऐसी भी दुकान थी जहां उपासा कत्वा पूजा करने वाले लोग अपने जूते चपलादी मंदिर में प्रवेश से पूर्व उतार कर रख रहे थे शिव ने भी अपने जूते भाँ उतार दिये और मंदिर की उपर की और चला गया मुख्य मंदिर में प्रवेश करने पर उसने विभिन प्रकार की बनावटों एमं वास्तु विद्याओं को गहराई से देखना प्रारंब किया तो उन अत्यन थी वैभापूर्ण, इस्थापत्य और वास्तु कलाओं को देखकर आश्चरे चकित रह गया आप यहां क्या कर रहे हैं? पंडित ही वास्तों में एक पहला ऐसा व्रद्वेक्ति था जिसे उसने अब तक मेलूहा में देखा था मुझे च्छमा कीजिए क्या मुझे अंदर आने के अनुमती नहीं है? शिव ने विनमबरता से पूछा निसन्दे आपको यहां आने के अनुमती है? इश्वर की घर में सबको आने के अनुमती है? शिव मुस्कुराया और इससे पहले कि वो कुछ बोल पाता पंडित ने पुना प्रश्न किया किन्तो आप तो इश्वर में आस्था नहीं रखते शिव की मुस्कुराहट जितनी शीगरता से आई थी उतनी शीगरता से छीन हो गए कमाल है? इसको कैसे पता? पंडित ने शिव को आँखों में ही उत्तर दे दिया इस पूजा अस्थल में जो कोई भी प्रवेश करता है वो परमपिता ब्रह्मा की मूर्ती के दर्शन करता है इस इस्थापत्ती की वैभवता और उसमें लगे प्रियास को इन में से लगबग ना के बरावर ही लोग देखते हैं जिबके आपके पास केवल इस थापत्त कला को देखने वाली ही आँखे हैं आपने इश्वर की मूर्ती की और एक बर जहाका तक नहीं है शिब ने जेपते हुए एक खेद पूर्ण भाव से कहा आपने सही अनुमान लगाया मैं पृतिका आत्मक इश्वर में आस्था नहीं रखता मेरा मानना है कि असली इश्वर हमारे आसपास हर जगह निवास करते हैं नदी के बहाव में, पेड़ों की लहराहट में, हवा की सरसराहट में वो हमेशा हमसे बाते करते रहते हैं आवशक्ता इस बात की है कि हम उनकी बाते सुन सके फिर भी यदि मैंने आपके इश्वर को उचित समान नहीं देने का अपराद किया है तो मुझे इस बात के लिए खेद है आपको खेद जिताने की कोई आवशक्ता नहीं है मित्र वो पंडित मुस्कुराया मेरा इश्वर या तुम्हारा इश्वर ऐसा कुछ भी नहीं होता सभी प्रकार की इश्वरियता एक ही सरोथ से आती है मात्र उसके अवतार अलग-अलग होते हैं तो मेरा मन कहता है कि एक दिन आपको एक ऐसा मंदिर अवश्य मिलेगा जिसमें आपका प्रवेश मात्र पूजा अर्चना के लिए होगा ना कि उसकी सुन्दर्ता नहीं हारने के लिए कि असच में वो कौन सा मंदिर होगा आप उसे पालोगे मित्र जब आप उसके लिए तयार हो जाओगे ये मिलुहा वासी ऐसी अनोखी पहली वाली भाशा में ही क्यों गोलते हैं शिव ने विनुम्रता में सहमती में सिरह लाया उसके भाव ऐसे थे जैसे कि वो उस पंडित की बात को सच में ही सरा रहा था जबकि वास्तविक्ता ये नहीं थी उसे सोचा कि उसे शीगर ही उस मंदिर से निकल जाना चाहिए इससे पूर भी कि उसका ये स्वागत अनावश्य ग्रूप से लंबा खिच जाए विश्राम ग्रह जाने का समय हो गया है पंडित जी कि दो मैं मेरे प्रारब्धवाले मंदिर को पाने की प्रदीक्षा बहुत बेसबरी से करूँगा आप से मिलकर मुझे बड़ी खुशी हुई शीव ने जुकर पंडित के पाऊं चूते हुए कहा पंडित ने शीव के सिर पर हाथ रखते हुए धीरे से कहा जै गुरु वश्वामित्र, जै गुरु वशिष्ट शीव उट खड़ा हुआ, मुड़ा और तेजी से सीडियों से नीचे उतर गया अपने से दूर जाते ना सुन सकने की दूरी तक पहुँच चुके शीव को प्रशंसा भरी दृष्टी से देखते हुए उस पंडित ने धीमे सुर में कहा क्योंकि उसने अपने कर्म के संगी यात्री की पहचान कर ली थी खुशी तो मुझी हुई है मेरे कर्म संगी शीव जूते की दुकान पर गया उसने अपने जूते पहने और इस सेवा के लिए एक सिक्का देने लगा तो जूते रखने वाले ने विरम्रता से सिक्का लेने से मना कर दिया धन्यवाद श्रीमान किन्तु ये एक सेवा है जो मेलुभा के शासन की ओर से है इसके लिए कोई कीमत नहीं ली जाती है श्रीम मुस्कुराया और बोला निसंदे आप लोगों के पास हर चीज़ के लिए विवस्ता है धन्यवाद मुझूते रखने वाला भी मुस्कुराया और बोला हम लोग केवल अपने करतवे का पालन कर रहे हैं श्रीमान कात्मा अपने पूर्व जीवन की विशुधियाद की कामना करता है दूसरे ये कि इश्वरों के शड्यंतर के बावजूद मातर कुछी भागशाली विक्ति इसका अनुभाव कर पारते हैं वो पल जब वो उसकी जीवन में प्रवेश करती है गोड़ों को दक्षता से चलाते हुए वो एक रत पर सवार होकर उस आंगन में आई जबकि उसकी साथ ही जंगले की च्छणों को उसके बगल में पकड़े हुए खड़ी थी यदे पे उसके काले बाल जूड़े में शालेंता से बधेते तथा पी कुछ धृष्ट लटे वायू के थपड़ों से मंत्रमुग्द करने वाला कथक नृत्ते कर रही थी उसकी भेदनी ये चुम्बकिये नेली आखें और कांस से कलाकरती सी तुचा देवियों को इरुष्या हेदुआ मंत्रन देने वाली थी उसका बदन यद्यपी गंबीरता पूरवक लंबे अंगवस्तरम से ढखा हुआ था उसके बाद भी वो शिव की कलपना को जुलंद कर गया कि उसके नीचे छुपा हुआ आलेख और सौंदरे कैसा होगा जब उसने अत्यन्ती दक्षिता से पैतरे बाजी करके रत को वाहन पड़ाओं में खड़ा किया तो उसका तुरुटी रहित मुख ध्यान के इंदर का चित्रा था वो पूर्ण रूप से आत्म विश्वास से भरी रत से उतरी यह प्रशान्त आत्म विश्वास था जिसमें अहंकार की और चलने वाली कुरूब दूरी नहीं चली थी उसका चलना मर्यादित था जो देखने वाले को सीधे तोर पर बता रहा था कि वो विलगने थी कि तो शीतल नहीं शिव ने उसे इस प्रकार घूर कर देखा जैसे कि बरसात करने वाले बादलों को मरुस्थरी भूमी देखती रहती है मुझ पर दया करो हे देवी मेरा अब भी मानना है कि अपने शेश अनुगामियों को छोड़ कर इस प्रकार अलग घूमना बुद्धमानी नहीं है उसके सहयातरी ने कहा हूँ उसने उत्तर दिया क्रितिका क्योंकि यदि दूसरों को विधी विवस्था के बारे में नहीं पता है तो इसका ये अर्थ नहीं होता है कि हम भी उसकी उपेक्षा कर सकते है भगवान राम ने इस पश्ट रूप से कहा था कि एक पवितर इस्तरी को वर्ष में एक बार आवश्य भगवान ब्रह्मा के दर्शन करने चाहिए मैं उस विधी का उलंगन नहीं करूंगी चाहे अंगरक्षकों को इस से कितनी भी असुविधा क्यों नहो उस स्तरी ने इस बात पर गौर कर लिया था कि जब वो शिव के बगल से गुजर रही थी तो शिव से घूर रहा था उसकी सुकमार भौहे आश्चर और जुझलाहर भरे गुसे में वरत्ताकार होकर उपर कियो और उड़ गई शिव ने अपना पूरा बल लगा कर अपनी दरिश्टी उससे हटाने की चेश्टा की किन्तो उसने महसूस किया कि उसके आखे अब भी उसके नियंतरण में नहीं थी वो उपर चड़ती चली गई और कृतिका उसके पीछे थी मंदिर के सबसे उपर की सीड़ी पर पहुँचने के बाद वो मुड़ी तो उसने देखा कि वो बिना जाती सूचक चिन्ध वाला आप्रवासी अभी भी उसे निरलज्ज की भाती घूर रहा था मुख्य मंदिर के ओर चलने के लिए मुड़ने से पूर्व उसने कृतिका से कहा यह सब भी आप्रवासी इन बरबर लोगों में से जैसे सचमुच ही कोई हमारा रक्षक मिल पाएगा जब वो शिव की दृष्टी से पूरी तरह ओजहल हो गई जब तक कि उसे दुबारा नहीं देख लेगा वो उन सीडियों पर पुना बैड़ गया जब उसकी सांसे और दिल की धड़कन सामान हो गई तो अंतता वो अपने आसपास के परिवेश का अलोकन करने लगा जो उसस्त्री की उस हाल की अपस्तिती से प्रतिश्चित हो चुका था उस बाईई और उस मार्क को पुना देखा जहां से वो मुड कर आई थी वो पीपल के पेर के निकट खड़े खीराबेशने वाले के पास से गुज़री थी अकसमा थी उस खीरा बेचलेवाने ने आवाज लगाना बंद क्यों कर दिया था वो केवल मंदर के और टक्टकी लगा कर घूरता हुआ प्रतीत हो रहा है चाहे कुछ भी हो इसे मेरा क्या लेना देना है उसने रत के आने वाले मार्क का अनुकरण किया जहां से वो बाई और मुडा था जो उस प्रांगर में फवारे के पास था उसके बाद उसने दाई और एक तीवर मोड लिया था जहां उस बाग के प्रवेश द्वार पर एक गरड़िया ख़डा हुआ था आश्चरे इस गर्णरिये की भीड़े कहां थी शिव उस मार्क को देखता चला गया जहां से वो रत वाहन पड़ाओ तक गया था रत के बगल में एक दूसरा वेक्ति भी खड़ा था जो अभी अभी मंदिर के प्रांगर में घुजा था किन्तो उसके मंदिर में प्रवेश का कोई स्पष्टी करा नहीं दिख रहा था वो वेक्ति गर्डिये की और मुड़ा और उसने हलके से सिर हिलाया इसे पूर्व की शिव इन समस्त प्रकार की सूचनाओं का आगलन कर पाता उसे पुना उस इस्तरी की उपस्थिति का आभास हुआ जिसके लिए वो प्रतीक्षारत था वो ततकाली पीछी मुड़ा और उसने देखा कि वो सिलिया उतर कर चली आ रही थी प्रती का शान्त होकर उससे थोड़ा पीछे चल रही थी उस स्त्री ने देखा कि वो असब बिना जाती चिन्ह वाला स्पष्ट रूप से विदेशी वेक्ती अभी भी उसे घूर रहा था वो उसके पास चलती हुई गई और उसने द्रण किंतु विनम्र स्वर में पूछा शमा कीजिए कि आपको कोई समस्या है? नहीं नहीं कोई समस्या नहीं है मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको मैंने पहले कहीं देखा है गबरायवे शिव ने उत्तर दिया उस इस्त्री की समझ में नहीं आया कि वो इस पर अपनी क्या प्रतिक्रिया दे ये इस पश्ट रूप से एक सफेद जूट था कि दो इसके पीछे जो स्वर था वो वास्तों में बहुत ही गंभीर प्रतीत हुआ था इससे पहले कि वो कुछ कह पाती कृतिका ने अशिश्टिसा से बीच में ही कहा यही आपका सबसे अच्छा वाकिया है जो आप बोल सकते हैं शिव इसके उत्तर में कुछ बोलने ही वाला था कि खीरा बेशने वाले की शीगरता से की गई गतिविदी ने उसे सचेत कर दिया शिव ने मुड कर देखा तो उसने अपने दुशाला फेक कर अपनी तलवार बाहर निकाल ले थी उधर उस गडरीय और रथ के पास खड़े विक्ति ने भी अपनी तलवारे खीचकर परमपरागा जुद्धक की शैली अपना ली थी शिव ने अपनी तलवार निकाल लिया और उसने अपने हाथ को रक्षात्मक रूपे फैलाया ताकि वो अपनी आसकती वाली वस्तु को अपने पीछे संरक्षण में रख सके किन्तु वो बड़ी ही कुशलता पुरवक उसके संरक्षात्मक हाथ से बगल में निकल आई उसने अपने अंगवस्तरम की पड़तों में टडोला और उसने अपनी तलवार निकाल लिए शिव ने उसकी ओर एक पल देखा आश्चारे चकित होकर उसने शीगरता से और सराहना में एक चोटी सी मुसकान जमकाई उस इस्तरी की आँखों में एक चमक उभरी जिसमें असंभावित किंदू अनपेक्षित साज़ेदारी की सुईकरती थी उसने अपनी सांज भीतर रखते हुए फुसपुसा कर कृतिका से कहा तुम मंदिर में वापस भाग जाओ वही रहो जबता कि ये समापत नहीं हो जाता कृतिका ने विरोध किया किंदू देवी अभी उसने आग गया दी कृतिका मुडी और मंदिर की सीड़ियों के और भागती चली गई शिव और वो इस्तरी एक दूसरे की पीट के पीछे मान किये सुरक्षात्मक साजेदारी की शैली में खड़े हो गए उन्होंने आक्रमण की दशा में प्रतेग दिशा पर अपनी दरश्टी रखने की स्थिती बना ली थी वे तीनों आक्रमण कारी आक्रमण के उदेशे से उनकी और बढ़े इसमद इन तीनों के दो और साथी पीडों के पीछे से निकल कर उनके साथ हो गए शिव ने सुरक्षात्मक शैली में तलवार को उठाया क्योंकि वो गरडिया उसके काफी निकटा चुका था एक और चलते हुए गरडियों को आक्रमण करने के लिए उकसाने के लिए शिव ने अपनी तलवार नीचे कर दी गरडियों को ऐसा प्रतीत होना चाहिए था कि वो आक्रमण करे तो वो शिव को प्रानगा तक घाव लगा सकता था और उसके बदले में शिव तुरंत अपनी तलवार को उठा कर ऐसा आकरमण करता कि घाव गहराई से उसके हरदे को चीर कर रख देता इसके बावजुद उस गरडिये ने अनपेक्षित रूप से कोई अन्य गतविधी कर दी शिव द्वारा दी गई खुली जगा के आमंतरन के बज़ाए उसने शिव के कंधे पर आकरमण करने का प्रयास किया शिव ने फुर्ती से अपने दाहिने हाथ को उपर उठाया और गरडिये की धड़ पर गहरा घाव लगाते हुए तलवार को कुरूरता पूरवक लहराया जैसे ही गरडिया पीछे हटा तो एक अन्य आकरमण कारी दाहिनी ओर से उस पर जपटा उसने कुछ दूरी से अपनी तलवार लहराई ये कोई अच्छी चाल नहीं थी क्योंकि वो किवल एक सतही खरूच ही लगा सकता था शिव ने एक कदम पीछे हट कर अपना बचाओ कर लिया और उसके बाद उसने अपनी तलवार को नीचे रखते हुए एक गहरा घाओ उस आकरमण कारी की जांग में लगा दिया अतिपीडा में चीकते हुए वो आकरमण कारी भी पीछे हट गया जैसे ही एक और आकरमण कारी बाई और से आकरमण करने के लिए आया तो तब तक शिव ने ये समझ लिया था कि ये आपरिशित एवं अनोखे प्रकार का आकरमण था ऐसा प्रदीत हो रहा था कि आकरमण कारी को पता था कि वे क्या कर रहे थे वे एक मज़े हुए युद्धा लग रहे थे वे विचितर तरीके से टालमटोल करने वालों की तरह संगर्श कर रहे थे ऐसा नहीं लग रहा था कि वे किसी को जान से मारने का प्यास कर रहे थे बलकि केवल गायल करना चाहते थे वे पीछे हट कर संभल कर लड़ाई कर रहे थे और अपने आप पर काबू भी रख रहे थे क्योंकि बड़ी ही आसानी से मात खा रहे थे इस बीच शिव ने बाई और से हुए एक और वार को बचाया और उसने अपनी तलवार को उस वेक्ति के कंदों में बड़ी निर्ममता से घुसिर दिया जैसे ही शिव ने अपने बाई हाथ से उसे धका देते हुए अपनी तलवार निकाली तो वेक्ति दर्द से चिला उठा धीरे धीरे किन तु निश्चित रूप से अकरमला कारी ठकने के साथ ही घायल भी होते जा रहे थे वेकुछ अधिक ही घायल होते जा रहे थे और उनके लिए अधिक समय तक ये धावा चलाय रखना मुम्किन नहीं लग रहा था अचानक दैत समान विशालकाई वेक्ति एक रक्ष के पीछे से अपने दोनों हाथों में तलवार लिए दोड़ता हुआया वेक्ति सिर से पाउं तक काले रंगे के फरदार लबादे में वेश्चित था और उसका चहरा एक काले रंगे के मुखोटे के अंदर छिपा हुआ था जो मुखोटा इंसानी चहरे जैसे आकार का बना हुआ था उसकी बड़ी बड़ी भावशों ने बादाम के आकार जैसी आखे और शक्तिशाली मानसल हाथ ही उसके शरीर के ऐसे अंग थे जो दिखाई दे रहे थे वो अपने लोगों को चिला कर आदेश देता हुआ शिव और उसस्त्री पर आकरमना करने के लिए तेजी से आगे बड़ा अपने इतने बड़े आकार के कारण वो बहुत फूर्ती से लड़ाई करने में असमर्थ था किन्तु वो उसकी भरपाई अपने असाधरन रूप से दक्ष हातों से कर पा रहा था शिव ने कनक्खियों से देखा कि अन्य आकरमना कारी घायलों को उठा रहे थे और वापस जा रहे थे वो फंडार विक्ती लोटती सेना की अंतिम पंक्ती की सुरक्षा हे तो भीजी गई सेना की भाती बिढ़ंत कर रहा था शिव ने देख लिया था कि उस विक्ती की टोपी जो फंके जैसी दिख रही थी उसके कारण उसके बगल की देखने की च्छमता बादित हो रही थी कि उसकी दुरबलता थी जिसका लाव उठाया जा सकता था बाई और जाते हुए शिव ने उगर रूप से तलवार को लहराया इस आशा में कि उसे वही इस्तिर कर दे और वो इस्तिरी दूसरी और से उसका काम तमाम कर दे किन्तो उसका प्रतिदंदू इस चुनोती के लिए तयार था उसने पीछे हटते हुए शिव के तलवार की लहर को बड़ी ही दक्षता से अपने दाहिने हाथ से मोड़ दिया शिव ने देखा कि उस फंदार विक्ति की दाई कलाई पर चमड़े का एक कड़ा बंधा हुआ था उसके उपर एक तीश और प्रतीक बना हुआ था शिव ने दुपारा अपनी तलवार को दूसरी ओर से लहराया किन्तो उस फंदार विक्ति ने बड़े ही सहे जरू से पीछे हट कर पुना हवार को बचा लिया साथ ही उसने उस इस्त्री की एक कठोर वार को भी अपने बाएं हाथ से बचा लिया था वो शिव और उस इस्त्री से एक रक्षात्मक दूरी बना कर रख रहा था ताकि अपनी सुरक्षा कर सके और साथ ही वो इन लोगों को इस भिरंद में उलजाए भी रख रहा था फिर अचाना कि उस फरदार वेक्ति ने भिरंद करना छोड़ दिया और पीछे हड़ गया वो अप पीछे हड़ता जा रहा था जबकि वो अपनी दोनों तलवारे उनकी ओर दिखा रहा था एक शिव की ओर दूसरी उस इस्त्री की ओर उसके सबी आदमी पेड़ों की जुर्मुटों में गायब हो चुके थे जब वो अभी एक रक्षातमक दूरी पर पहुँच गया तो वो तेजी से मुड़ा और अपने आदमियों के पीछे भाग गया पहले तो शिव ने उसका पीछा करना चाहा किन्तु तत्काल ही उसने ये इरादा छोड़ दिया उसे लगा कहीं वो पुना घात लगा कर आक्रमना की तैयारी में ना बैठे हो ये जोकिम भरा काम हो सबता था शिव उस इस्त्री लड़ाका की ओर मुड़ा और पूछा आप ठीक है? हाँ मैं ठीक हूँ गंभीर और विशाद युक्त भाव से पूछने से पहले उसने सिर्ह लाया क्या आप घायल है? कोई गंभीर बात नहीं है मैं जीवी तरहूंगा बनावटी हजी के साथ वो बोला इस मद्धि कृतिका मंदिर की सीले से भागती हुई आयरो हाफते पे पूछा हे दीवी क्या आप ठीक है? हाँ मैं ठीक हूँ उसने उत्तर दिया इन विदेशी की क्रपा से क्रितिका शिव की और मुडी और उसने कहा आपको बहुत बहुत धन्यवाद आपने एक बहुत ही विशिष्ट महिला की साहता की है शिव उसकी बात नहीं सुन रहा था वो क्रितिका की महोदया को निरंतर घूर रहा था जैसे की भूद गरस्त हो चुका हूँ क्रितिका को अपनी हसी रोकने में किठनाई हो रही थी उसको लीन इस्तरी ने उलजहन में अपनी आखें हटा ले किन्तु विनमरता से कहा मुझे च्छमा कीजिए किन्तु मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि हम पहले कभी नहीं मिले हैं नहीं ऐसी बात नहीं है मुस्कुराते शिव ने कहा ऐसा है कि हमारे समाज में इस्तरियां युद्ध नहीं करती एकिस्त्री होने के लिहाज से आप अपनी तलवार का संचानल बहुत अच्छा करती है अबे यार ये तो मूँ से सब गलत बात ही निकल रही है ख्शमा कीजे उसे थोड़ा युद्धक शैली वाले स्वर में कहा स्पष्ट था कि वो एकिस्त्री होने के लिहाज से वाली टिपड़ी से आप रसने थी एक गवार होने के नाते आप भी काफी अच्छी लड़ाई कर लेते हैं काफी अच्छी? अजी मैं तो एक आसाधरान तलवार का लड़ाका हूँ क्या आप कोशिश करना चाहेंगी? अभी यार यह क्या हो रहा है? मैं क्या बके जा रहा हूँ? इस प्रकार तो मैं उसे प्रभावित कभी नहीं कर पाऊंगा उसका वाही असामंदित एवं उपेक्षा पॉन भाव उसके मुख पर उभराया मेरा आपके साथ दून दो युद्ध करने का कोई रादा नहीं है विदेशी नहीं नहीं मुझे गलत मत समझे है मेरा भी आपसे दून दो युद्ध करने का कोई रादा नहीं है आप एक बहुत ही निपुर तलवारबाज है मेरे कहने का मतलब है कि तलवारबाजी नहीं है वास्तों में आप बहुत ही अच्छी इस्तरी है मुही मुह में बढ़ बढ़ाते हुए शिव ने कहा वो उस समय निर्ने लेने का अपना विवेक हो चुका था जब उसे इसकी सबसे अधिकाव शक्ता थी कृतिका इस बढ़ते हुए याचना भरे आकरशक संबाद विनिमय पर सिर जुका कर मुस्कुरा रही थी हाला कि उसकी महोदिया इसके विप्रित उस विदेशी को इस प्रकार के अनुपयुक्त शब्दावली के लिए प्रताणा देना चाहते थी किन्तो उसने उसके प्राण की रक्षा की थी वो अपने मेलूहा के वेभार की विधी से बंधी हुई थी उसने कहा सहायता करने के लिए आपका धन्यवाद है विदेशी मेरा जीवन आपका रिणी है और आप मुझे कृतगन नहीं पाएंगे यदि आपको मेरी सहायता की आवशकता हो तो आप मुझे आवशक है क्या मैं आपसे मिल सकता हूँ यदि मुझे आपके साहता कि अफशक्ता ना हो तो भी ये भगवान ये मेरे मूँ से क्या अनप शराप निकल रहा है उस इस्तरी ने बिना जाती सूचक चिन्ध वाले विदेशी को आखे तरेयर कर देखा जिसे उसकी आवकात का पता नहीं था उसने बड़े ही अमानवी प्रिया से स्वयम पर नियंदरा रखा हुआ था उसने विनम्रता से से हिलाया और बोली नमस्ते इसके साथ ही वो राजिसी महिला वहां से जाने के लिए मुड़ गई करितिका अभी भी प्रिशन सा भरी दृष्टी से शिव को देखे जा रही थे किन्तु जब उसने देखा कि उसकी महोदया जाने लगी तो वो भी मुड़ी और तेजी सुनके पीछे जाने लगी कम से कम अपना नाम तो बता दीजे उसके कदम से कदम मिला कर चलते हुए शिव ने पूचा वो मुड़ी और अब वो और भी अदि गंभीरता से शिव को घूरने लगी देखिए मेरे कहने का ताथ पर यह है कि यदि मुझे आपकी सहायता के अफशकता पड़े तो मैं आपके पास कैसे आपाऊंगा शिव ने गंभीरता से पूचा एक पल के लिए वो शब्द वहीन और दीपत वहीन हो गई उसका अनुरोध उचित जान पड़ रहा था वो कृतिका की और मुड़ी और उसने सिरह लाया आप हमें देवगिरी में मिल सकते हैं कृतिका ने उच्तर दिया नगर में किसी से भी देवी सती के लिए पूच सकते हैं सती शिव ने उस निराकार नाम को अपनी जिवा पर उतार कर दो राया और कहा मेरा नाम शिव है नमस्ते शिव और मैं वचन देते हूँ कि यदियाब को कभी भी मेरी सहायता की आवशकता पड़ती है तो मैं अपने वचन का पालन करूंगी यह कहते हुए वो मुड़ी और अपने रत में सवार हो गई कृतिका भी उसके साथ पीछे पीछे रत में सवार हो गई कुशलता से रत को मोड़ते हुए वो अश्वों को दुलकी चाल में चलाने लगी उसके बाद वो बिना पीछे मुड़े ही उस मंदिर के प्रांगर से बाहर निकल गई शिव उस अद्रश होते रत की छवी को देर तक देखता रहा जब वो अद्रश हो गया तो उसके पीछे उड़ने वारी धूल को उश्या भरी नजरों से देखने लगा जो इतने भागशाली थे कि उसे इसपर्श कर पा रहे थे मुझे लगता है कि यह देश मुझे पसंद आने वाला है इस यात्रा के दोरान ऐसा पहली बार हुआ था जब शिव को मेलुहा की राजधानी पहुचने के उस्पता हुई थी वो मुस्कुराया और विश्राम ग्रहकी और चल पड़ा देवगिरी शीगर पहुचना है अध्याय चार देवताओं का निवास स्थान क्या आप पर किसने आकरमण किया शिव के घावों को देखने के लिए तेजी से भागते हुए चिंतित नंदी ने चीक कर कहा आराम से नंदी आराम से शिव ने उतर दिया पानी में तुम्हारी सासिक यात्रा करने के बाद से तुम्हारी हादत मुझसे अधिक पत्ती है ये ऐसे ही कुछ सतही खरोच है कुछ भी गंभीर नहीं है वैद्यों ने मरहम पट्टी लगा दी है मैं बिल्कुल ठीक हो मुझे शमा करे प्रभू ये पूर्टा मेरे ही दोश है मुझे आपको किसी भी दशा में अकेले नहीं छोड़ना चाहिए था ऐसा फिर कभी नहीं होगा कृपा कर मुझे शमा करें प्रभू नंदी को पुना विस्तर पर आहिस्ता से ठेलते हुए शिव ने कहा शमा की कोई बात ही नहीं है मेरे मित्र कि तुम्हारा दोस्ट कैसे हो सकता है आवशक्ता से अधिक काम तुम्हारे स्वास्ति के लिए अच्छा नहीं होगा एक बार जब नंदी पूरी तरह से शान तेवं सहज हो गया तो शिव ने पुना कहना प्रारम्ब किया परिशान कर देने वाली सोच उबरी क्या वे अकरमणकारी नवचंद्राकार जुमर पहने हुए थे शिव ने तेवरी चड़ाई नहीं किन्तु एक बहुत ही विचित्र वैक्ती था उनमें से वो सबसे अच्छा तलवार बास था उनमें से वो सबसे अच्छा तलवार बास था वो सिर से लेकर पाउं तक एक फणदार लबादे में था उसका चेहरा भी मुखोटे से ढखा हुआ था वैसा ही जैसा तुम लोग रंगों वाले तेवहार पर पहनते हो वो कौन सा तेवहार है? वो होली का तेवहार है प्रभू? हाँ वही होली जैसे मुखटे ही थे जो भी हो? मैं केवल उसके हाथ और उसकी आँखे ही देख पा रहा था उसे भिन्न करने वाला लक्षन उसका एक चमड़े का कड़ा था जिस पर एक विशितर प्रतीक चिन बना हुआ था किन्तु कौन लोग हो सकते हैं जो इस प्रतीक चिन का अप प्रियोग कर सकते हैं ओम शिव ने पूछा प्रभू ओम हमारे धर्म में सबसे पवित्र शब्द है ये प्रकृति का प्रथम एवं मौलिक स्वार माना जाता है ये ब्रहमांड का इस्तुति गीत है ये इतना पवित्र था कि सहस्त्राब्दियों तक लोग इसको लिखित रूप में आकार देकर इसका अपमान नहीं करना चाते थे तो फिर ये प्रतीक चिन ने कैसे उत्पन हुआ इसका आविशकार समराड भरत ने किया था जो एक महान शास्त थे और जिन्होंने सहस्त्रों वर्षों पहले लगबख समूचे भारत वर्ष को जीत कर उस पर शासन किया था वे एक विरले चंदरवर्षी थे जो सम्मान योगे थे और यहां तकि उन्होंने चंदरवंशी राजकुमारे से विवाहा भी किया था ताकि सूरवंशियों और चंदरवंशियों के मध्य अन्वरत चलने वाले युद्ध को समाप्त किया जा सके यह चंदरवंशी कौन लोग है प्रभू इसे इस प्रकार जानिये कि वे हमारे विलोम है वे उन राजाओं के अन्याई हैं जो चंदरमा के वन्शज हैं यह चंदरवंशी मानावता के उपर एक धब्बा हैं किन्तु इससे ओम के प्रतीक चिन्न का क्या लेना देना है दरसल राजा भरत ने सूर्यवंशियों एम चंदरवंशियों के मध्य एकता के लिए इस प्रतीक चिन्न का प्रारूप बनाया था इसका उपरी हिस्सा जो सफेद है वो चंदरवंशियों का प्रतीन दित्व करता है इसके नीचे का आधा हिस्सा जो लाल रंग में है वो सूर्यवंशियों का प्रतीन दित्व करता है यह दोनों हिस्से जहां मिलते हैं उससे जो नारंगी रंग का हिस्सा निकलता है वो एक समान मार्ग का प्रतिने जित्व करता है दूज का चांद जो प्रतीक चिन्ने की दाहिनी और बना हुआ है वो चंदरवंशियों का ततकालिन प्रतीक चिन्ने था और उसके उपर जो सूर्य बना हुआ है वो सूर्य वंशियों का तत्कालिन प्रतीक चिन्य था इस बात के महत्ता के लिए कि ये समझोता ईश्वरदारा अनुमंत्रित था राजा भरत ने इस बारे में जनादेश प्रात किया कि इस प्रतीक चिन्य का उच्चारर पवित्र शब्द ओम की तरह किया जाएगा और उसके बाद क्या हुआ जिसकी की आशा थी वो समझोता भी अच्छे राजा के साथ ही मृत हो गया एक बर जब राजा भरत का प्रभाव समात हो गया तो चंदरवंशी पुनह अपने पुराने तरीकों में रम गये और एक बर पुनह यो दिछड गया प्रतीक चिन्न को भूला दिया गया और ओम शब्द एक बार पुनह अपने पुराने मौलिक स्वरूप में आगया अर्थाद बिना किसी लिखित रूप में किन्तु फरदार विक्ती की कलाई के कड़े में जो प्रतीक चिन्न था वो रंगीन नहीं था वो पूरा काला था और उस प्रतीक चिन्ने के हिस्से लकीरों की तरह नहीं दिख रहे थे ऐसा लग रहा था कि वे तीन सापों के रेखा चित्र थे नागा लोग एक सौम में प्रातना से पहले चकेतेवं सदमे से चिल्दा कर नंदी ने कहा और उसके बाद उसने अपने रुद्र के जूमर को संरक्षन प्रदान करने के लिए चुआ अब ये गधे नागा लोग कौन है शिव ने पूछा ये शापित लोग है प्रभू नंदी ने एक लंबी सांस भरी अपने पूर्व जन्म के पापों के कारण वे जन्म से ही घ्रणित विद्रूपित होते हैं विद्रूपता जैसे की अत्रिक्त हात या अत्यधिक भायानक चहरे किन्तु उनके पास अत्यधिक शक्ति और कुशलता है नागा का मातर नाम है किसी नागरी के लिए आतंक का परियाय है यहां तक कि उन्हें सब्ट सिंदू में रहने की अनुमती भी नहीं है सब्ट सिंदू हमारा देश प्रभू साथ नदियों का प्रांत है सिंदू, सरस्वती, यमुना, गंगा, सरियू, ब्रह्मपुत्र एवं नर्मदा की भूमी वाला प्रांत है यह वही देश है जहां हम सभी सूर्यवंशियों एवं चंद्रवंशियों के निवास का जनादेश रिशियमुनी ने दिया था शिव ने सिर हिलाया जबकि नंदी ने बोलना जारी रखा हमारी सीमा के बाद नर्मदा के दक्ष्डे में नागाओ का नगर बसा हुआ है दरसल उनके बारे में कुछ बोलना भी दूर भागे को लाता है प्रभू किन्तु एक नागा मुझ पर आकरमन क्यों करेगा पापो को आमंतर दे रहे हैं शिव ने तिवरी चड़ाए उसे आकरमन के दौरान ऐसा कभी नहीं लगा था कि नागा लोगों को किसी अन्य सेना के दलद्वारा प्रियोग मिलाया जा रहा था बलके ऐसा लग रहा था कि वो नागा ही उसका सरदार था देवगरी पहुचने में उन्हें एक और सब्ता लग गया मिल हुआ कि राजदानी सरस्वती के बाएं तट पर बसी हुई थी जिस सतलज और यमुना के संगम से निकली थी ये खेदपूर बात थी कि कभी विशाल आकार में रहा सरस्वती का प्रवाह अब अपेक्शाकरत बहुत कम हो चुका था किन्तु अभी भी अपने इस लगुस रूप में भी वो काफी विशाल और वैभावशाली थी पंजाब की अन्य तूफाने नदियों से विलक सरस्वती पीड़ा प्रद रूप से शान्त थी ऐसा प्रतीत हो रहा था कि नदी को अनुभा हो चुका था कि उसका अंत निकड़ था इसके बाद भी आकरमक रूप से उत्तर जीवता के लिए बल नहीं लगा रही थी बलकि जो भी उसके पास उपलब्द उसके खजाने को लेने की इच्छा रखता था उन्हें वो निस्वारत साथ से प्रदान करती जा रही थी उधर उड़ान भरता देवगिरी सौम में सरस्वती के पूर्टा विरोधा भासी था मेलुहा के अन्यनागरिकों की तरह ही देवगिरी भी एक विशालकाई वेदिका पर निर्मित था जो बार से सुरक्षा का एक प्रभावशाली उपाये तो था ही साथ ही साथ शत्रूओं से प्रबल सुरक्षा का भी फिर भी अपने आकार के कारार वो मेलुगा के अन्य नगरों की तुलना से भिन था वो नगर तीन विशालकाई वेधिकाओं पर बना हुआ था और प्रतेग वेधिका 350 हेटेर से भी अधिक छेतर तक विस्तरत था जो कि अन्य नगरों की तुलना में अतिधिक विशाल कहा जा सकता था ये वेदिकाएं लगभग 8 मीटर उची और बीच बीच में सिखी हुई इटो के मिश्रण वाले विशाल काई कटे हुए पत्थरों से दुर्गी करत थी इन में से दो वेदिकाओं के नाम तामर और रजट थे जो सामान नागरिकों के लिए बने हुए थे जबकि तीसरी वेदिका स्वर्ण नामक थी जो राजसी नगर दुर्ग था ये वेदिकाओं एक दूसरे से उची पुलों से जुड़े हुए थे जो सिखी हुई इटों एमम पत्थरों से बनी हुई थी और जो नीचे के बाढ़ ग्रस्तर मैदानी छेत्रों के उपर बने हुए थे प्रतेग विशालकाई वेदिका की बाहर परिदी में बाहर की और निकले हुए बड़े बड़े खुटों सहित उची उची दिवारे बनी हुई थे उन दिवारों के साथ साथ एक निश्चित अंतरार पर बुर्ज बने हुए थे जहांसे बढ़ते हुए शत्रों का प्रतिरोद किया जा सकता था या श्चर जनक द्रिश्च शिव की कलपनाओं से भी अद्भुत था उसके विजार में ऐसे नगर का निर्मान वास्तों में माना जाते की अनुपम उपलब्दियों में से एक था शिव की सवारी तामर वेदिका के आर पार घूटों के मैदान से होते हुए कलदार पुल पर चड़ी उस कलदार पुल को नीचे की ओर से धातू की छोड़ों से सुद्रण बनाया गया था और खुरदरी सिकी हुई एटों को ऊपर लगाया गया था ताकि घोड़े और रट फिसले नहीं समस्त सामराज में लगाई गई उन इटों के बारे में कुछ ऐसा था जो शिव में कौतूहल उत्पन्य कर रहा था नंदी की ओर मुड़कर उसने पूछा क्या ये एटे किसी मानकी प्रक्रिया के अनुसार बनाई जाती है जी हाँ प्रभू चकित नंदी ने उत्तर दिया मेलुहा में समस्त इटे सामराज के मुख्य वास्तूविद द्वारा दिये गए विनिर्देशों एमम दिशा निर्देशों के अनुसार ही बनाई जाती है किन्तो आपने कैसे हरुमान लगाया ये सब ही वास्तों में एक ही परिमाप के है नंदी अपने सामराज की प्रभाविता पर और अपने प्रभू के अवलोकन की छमता पर गर्व से दमकने लगा कलदार पुल के अंत में वेदिका और उंची हो गई और एक सड़क घुमावदार तरीके से एक सौम में मोड के साथ शिखर तक चली गई थी जो घोडों एम रतों के चलने के लिए सुगम हो गई थी इसके अतरिक एक चौडी सीडियों की धाल दार उडान सीधे उपर की और पैदल चलने वाले यात्रियों की सुविधा के लिए बनी थी इस धाल के चारों और नगरी दीवारे में वेदिका की ये सलगन भाग अत्यदिक धाल वाले थे ताकि यदिश्यत्र उधर से आक्रमण करने के मुर्खता करे तो ये उसके लिए मृत्यों की घाटी बन जाए नगर के दौर धातु के बने हुए थे जिसे शिव ने इससे पहले कभी नहीं देखा था नंदी ने इसके बारे में बताया था कि वे लोहे के बने हुए थे जो एक नया धातु था और अभी कुछ समय पहले ही उसकी खोज हुई थी वो धातों में सबसे अधिक शक्तिशाली था किन्तु बहुत महेंगा था उसके लिए आयसक की आवशक्ता होती थी वो आसानी से उपलग्द नहीं थी वेदिका के प्रवेश पर नगर के प्रवेश द्वार के उपर सूरिबंशियों का प्रतीक चिन उकेरा हुआ था सभी दिशाओं में निकलती हुई किर्णों के साथ एक चमकीला लाल वरत्ताकार सूर्य उसके ठीक नीचे उनका घोश वाक के लिखा हुआ था जिसके नुसार वे अपना जीवन यापन करते थे सत्य, धर्म, मान नगर के इतने मातर को देखकर ही शिव विसमया भीबूत था और जब उसने वेदिका के शिखर पर नगरी द्वार के अंदर जो द्रिश्य देखा वो वास्ताओं में अपनी प्रभाविता एवं सरलता में आसाधारा था नगर वरकाकार खंडों में खरंजेदार मार्गों से विभगत था सड़क के साथ साथ पैदल चलने वालों के लिए पकडंडी बनी हुई थी विभने दिशाओं में यातायात की सुविधा के लिए सड़क पर संकेत चिन बने हुए थे और साथ ही सड़क के मध में जलमल निकासी हेतु ढकी हुई नालिया बनी हुई थी सभी मकान मानकिये ढंग से दो मंजिलों वाले खाने की तरह सिकी हुई इटों से बने हुई थे यदि आशक हो तो उनके उपर लकडी से अत्रिक्त पसार भी किया गया था नंदी ने शिव को बताया था कि मकान की भीदरी संरशना अलग-अलग आवशक्ताओं के अनुरूप अलग-अलग प्रकार की बनी हुई थी सभी मकानों के द्वार एवं उनकी खिडिकियां बगल की दीवारों की ओर बनी हुई थी अर्थात पे मुख्य मार्ग की ओर नहीं थी खाली दीवारे जो मुख्य मार्ग की ओर थी उन पर सूरिवंशियों के विभिन लोकप्रिये राजाओं के रेखा जितर चमकदार काली लकीरों से बने हुए थे जबकि उनकी प्रिष्ट भूमी भूरे हलके नीले हलके हरे और सफेल सो में रंगों से रंगी हुई थी यद्देपी प्रिष्ट भूमी में जो सबसे सामाने रंग का प्रियोग हुआ था वो था नीला मेलुहा वासियों के अनुसार नीला रंग सबसे पवित्र माना जाता था या काश का रंग था रंगों के वर्ण करम में ये पृत्वी के रंग हरे से थोड़ा उचा था मेलुहा वासि प्रकृति की हर सनरशना में एक महान अभिपराय देखने की इच्छा रखते थे वंशियों को पराजित करना और उनकी शासन कला एवं पांडिति की घटनाओं को प्रेम पूर्वक दर्शाया गया था भगवान राम अत्यंती सम्मान योग थे और बहुत से मिलोहा वासि उन्हें इश्वर की तरह पोचते थे वे उन्हें उस विश्वर की तरह उल्लखित करते थे जो सर्वोतम इश्वर के लिए एक पुरातन उपादी थी जिसका अर्थ था विश्वर का संरक्षक एवं अच्छाई का प्रचारक शिवर ने उस नगर के बारे में नंदी से जाना कि वो नगर चार से आठ खंडों वाले कई जन्पदों में विवाजित था प्रतेक जन्पद में अपना बाजार व्यापारिक एवं आवासिये छेतर मंदिर एवं मनुरंजन केंद्र था किसी भी वस्तु का उत्पादन अत्वा प्रदूशा पहलाने वाली गतिविदियां उन जन्पदों से दूर एक प्रथा के स्थल पर किये जाते थे जिस कारे कुशलता एवं सहजता से देवगीरी कारे कर रहा था वो इस तथे को मिथ्या प्रमाणित कर रहा था कि वो नगर में समस्त सामराज में सबसे अधिक जनसंख्या वारा था मात्र दो वर्ष पूर्व की गई जनगर्णा में नगर की जनसंख्या दो लाख बताई गई थे गोड़ों के रहने के लिए निया तिस्थल पर उन्हें बादने के बाद सबी लोग अपने अपने कमरे में जाने के लिए पंजी करण हेतु अंदर प्रविष्ट हुए विश्राम ग्रह की बनावट लगभग उसी प्रकार की थी जैसी कि शिव ने अपनी यात्रा के दोरान अन्य अस्तलों पर भी देखी थी केंद्री आंगन के चारों और भवन का निर्मार किया गया था कमरे अच्छे खासे बड़े और सभी प्रकार के साज सामानों सहीद बने थे प्रभू रात्री भोजन का समय होने ही वाला है नंदी ने कहा मैं विश्राम आले के प्रभारी से जाकर कहता हूँ कि भोजन की विवस्था कर दे हमें शीगरता से भोजन करके एक अच्छी नींद निकाल लेनी चाहिए क्योंकि समराट से मिलने का समय कल दुतिय प्रहर में नियत किया गया है ये बहुत ही उत्तम विचार प्रतीत होता है साथ ही यदि आप उचित समझे तो क्या मैं इन सैनिकों को विश्राम करने के लिए कह देता हूँ और फिर उन्हें श्रीनगर वापस भीज देता हूँ ये भी बहुत ही उत्तम विचार प्रतीत होता है मुस्कान के साथ शिव ने कहा वाह क्या बात है नंदी तुम तो लगभग शानदार विचारों के जर्नी की तरह हो शिव के साथ नंदी भी हसा वो हमेशा अपने प्रभू के मुख पर हसी लाने का कारण बनने पर अत्यंत प्रसन था मैं अभी वापस आता हूँ प्रभू शिव अपने बिस्तर पर लेड़ गया और शिव अन खयालों में खो गया जो उसके लिए माइने रखते थे मैं समराट के साथ होने वाली भीट को जितनी शिवरता से हो सके समाप्त कर दूँगा उन्ही जो भी मुझ से चाहिए वो दे दूँगा और सती के लिए नगर को चान मारूंगा शिव ने एक बार सती के ठिकाने के बारे में नंदी से पूछने का मन बना लिया था किन्तु अंतता उसने ऐसा ना करने का निर्ने लिया वो इस बात को जानता था कि पहली मुलाकात में वो उस पर कोई असाधारन प्रभाव नहीं चोड़ पाया था अताव वो इस बात पर भी दुखी था यदि उसने उसे ढूनने के सरल उपाय नहीं बताये थे तो इसका मातर इतना है अर्थ था कि वो उससे अधिक द्रवित नहीं हुई थी उसके बारे में आसाधानी से यू बात कर वो इस प्रक्रण को और कठे नहीं बनाना चाहता था उसके मुख की याद बारंबार उसके आँखों के समक्ष आने पर वो मुस्कुराया उसके युद्ध करने की अदा को याद कर उसने उसी प्रकार पुना पर दरशन किया उसके कबीले के अधिकतर लोगों के लिए ये अध्भुत दरशन नहीं था किंतो शिव के लिए ये स्वरगित था उसके कोमल एवं सुकुमार बदन की याद पर उसने आभरी जो आकरवन हो जाने की दशा में सहसा ही करूर एवं प्राणगा तक गुडों का बन गया था जब वो तलवार चलाने के लिए अपने बदन का भार एक और से दूसरी और ले जा रही थी तो उसके बदन का वक्र मंत्र मुग्द कर देने वाला था जो उसके बदन को एक अति सुन्दर लचक परदान कर रहा था सौमे रूप से बंधे हुए उसके केश एंदरिक रूप से उसकी प्रतेग गतिविदी पर हिल रहे थे उसने एक गहरी सांस ले प्रता काल का समय था जब शिव और नंदी ने राजसी नगर दुर्ग पहुचने के लिए तामर एवं सुन्द वेदिकाओं के मद निर्मित पुल को पार किया वो पुल मेलुहा की अभियांतरिकी का एक अन्य अचंबा था जिसके दोनों और बगलों में चोड़ी चोड़ी दीवारे बनी हुई थी उन दीवारों में छेत करके सुराग बनाए गए थे ताकि शत्रों पर तीर चलाए जा सके और गर्म तेल प्रवाहित किया जा सके पुल के मद्ध में उसको दुईभाजित करते हुए एक अंतिम सुरक्षा के रूप में विशाल कायद द्वार निर्मित था इस उदेश से कि यदि कभी शत्रों पुल तक पहुँच जाएं तो इस से एक अधरिक्त सुरक्षा उपाय किया जा सके जब इस स्वन वेदिका पर पहुँचे तो शिव पूर्था अचंबित रहे गया उस राजसी छेत्र की भविता के लिए नहीं बलकि वैसा कुछ नहीं होने की कारण वो इस बात से इस्तंबित रहे गया कि वहां कोई सम्रदी की निशानी नहीं दिख रही थी इतने विशालकाई एवं सम्रद सामराज पर शासन करने के बावजूद शाशक वर्ग विशिष्ट रूप से सरल धंग से रह रहे थी राजसी सनरशना भी ठीक उसी प्रकार की थी जैसी की अन्य वेदिकाओं पर थी अभिजात वर्ग के विक्तियों के लिए कोई रियायत नहीं थी उसी प्रकार की खंडी सनरशना राजसी नगर दुर्ग में भी निर्मित थी जैसे की समस्त मेलुहा में बनी थी दाई और एक मातर ऐसा एक अतुल्य भावन था जिस पर भावे सारवजनिक स्नानकुंड लिखा था उस स्नानकुंड में बाई और भगवान इंद्र का एक भावे मंदिर भी था सिकी हुई इटों की उची की हुई नीव पर खड़ावा मंदिर लकडी से निर्मित था जिसका गुंबत पूर्णता स्वन्ड मंदित था ऐसा प्रतीत हो रहा था कि विशिष्ट वास्तुकला को मातर ईश्वर के लिए निर्मित भावनों या उन भावनों के लिए बचा कर रखा गया था जो सब लोगों के प्रियोग के लिए होते थे संभवता भगवान श्री राम ऐसा ही पसंद करते होंगे शिव ने मन ही मन अनुमान लगाया समराट को जो एक मातर रियायत दी गई थी वो ये थी कि उनका भावन आम भावनों से बहुत बड़ा था वस्तुता बहुत ही विशाल शिव और नंदी राजिसी नीजी कारयाले में पहुचे तो देखा कि समराट दक्ष साधारान रूप से सज्जित कमरे के दूसरी चोर पर एक साधारान सिनासन पर एक इस्त्री एवा में पुरुष से घीरे हुए बैठे थे एक आपचारेक नमस्ते के साथ अभिवादन करते हुए दक्ष ने कहा मिरी आशा है कि आपकी यात्रा सुखद रही होगी इतने बड़े सामराट जी के समराट के तौर पर वे कुछ नव्युवग से दिख रहे थे वैसे तो वो आकार में शिव से थोड़े छोटे थे फिर भी उनके मद्ध में जो सबसे बड़ा अंतर था वो था शरीर की मांसल सुडॉलता जबकि विभिन प्रकार की धारियों वाले कपड़े पहना हुआ शिव अत्यधिक शक्तिशाली दिख रहा था वही दक्ष का शरीर बता रहा था कि उन्होंने अपने शरीर को कसरतों से तनावग्रस्त नहीं किया था तियाद एक मोटे भी नहीं थे बस एक सामान बनावट वाले थे उनके गेहुए रंग के चेहरे के लिए भी यही कहा जा सकता था और सताकार, काली आखें और सीधी नाख उनके बाल लंबे थे जैसे कि मिलुहावासी इस्त्री एवं पुरुष सामाने ता रखा करते थे उनके सिर पर एक रत्न जड़ित भव ताज था जिस पर मध्य में सूरिवंशियों का प्रतीक चिन सपष्ट दिख रहा था और जो चमकदार मड़ियों के पत्थरों से बना हुआ था एक अंगवस्त्रम था जो दाएं कंधे से नीचे की और लटक रहा था उसके साथ एक सुन्दर धोती और दो बाजुबंद थे प्रतीत हो रहा था कि समराट दक्ष अपने राज्य अधिकार को सरलता पूर्वक वहन कर रहे थे जी हां महराज शिव ने उत्तर दिया आपके सामराज में मोलभूत सुविधाय अद्भुत हैं आप एक आसाधारान समराट हैं धन्यवाद किन्तु मैं मात्र प्रतिविम्बित ख्याती का दिकारी हूं कारे तो मेरे लोगों किये हैं यह तो आपकी विनम्रता है महराज विनम्रता से मुस्कुराते हुए दक्ष ने पूछा क्या मैं अपने सबसे एक आपचारिक नमस्ते किया उसका सिर मुंडित था सिवाए पीछे की और बालों के एक चिकने गांट लगे हुए गुच्छे के उसके बाएं कंदे से लटक कर दाएं धर तक एक धागा लटका हुआ था जिसे जनेव कहा जाता था वो अधिकतर मिलू हावासियों की तरह ह पहने हुए थी जो दिखावा रहित एवं रूड़िवादी थे शिव ने देख लिया था कि कनकला की बाहा के दूसरे बाजुबंद पर एक कबूतर बना हुआ था ये ब्राहमणों के मद्दे बहुत अधिक प्रतिष्ठित जाती वर्ग नहीं था शिव नीचे जुके और प्रतीत हुआ कि यदि उसे मल युद्ध करना पड़े तो उसे कई बार सोचना पड़ेगा वो शिव के पेक्षा लंबा था और उसका डील डॉल अत्यंती सुगठित था जो आस पास काफी स्थान घेर कर खड़ा था उसके घुमराले एवं लंबे बाल भली प्रकार से कुल अलग था यह उन छट्रियों से भिन्न था जो अपने शरीर के बालों को मरदानगी की निशानी समझा करते थे संभवता इसी कारण परवतेश्वर ने इस कमी को चुपाने के लिए बड़ी एवं घनी मूचे रखी हुई थी जो किनारे पर उपर की और वक्र होकर मरण दूसरा बाजूबंद परवतेश्वर को बाग ही की श्रणी का बता रहा था जो च्छत्रियों में बहुत ही उच्चे जाती वर्ग का होता था उसने रुखाई से सिरह लाया नमस्ते नहीं किया अपने गर्वीले सिर से विस्तार पुर्वक जुकर सब्वेता नहीं दिखा खाला कि शिव मुस्कुराया और गर्मजोस्षी से उसका अभिवादन एक अपचारिक नवस्ते से किया कृपया बाहर प्रतीक्षा करें अधिपती नंदी को देखते हुए परवरतेश्वर ने उसे परामश दिया इसे पूर्व कि नंदी कुछ कह पाता शिव ने अपनी बात रखी मुझे च्छमा करें किन्तो यदि आपको कोई अतराज नहों तो नंदी को मेरे पास ही रहने दीजिए जबसे मैंने अपना देश छोड़ा है तबसे वो मेरे साथ निरंतर रहा है और मेरा प्रिय एवं विश्वास सी मित्र बन चुका है निसंदे वो रह सकता है दक्ष ने उत्तर दिया महराज इस मारतावलाप में एक अधिपती को सम्रित करना उचित नहीं होगा परवतेश्वर ने कहा वैसे भी इसके सेवा नियमा वलियां बताती हैं कि वो महमान को समराट की उपस्तिती तक लाने का मार्ग दर्शन करेगा और वहां नहीं जब समराज इसे सम्बंदित कोई बात की जा रही हो ओप शांत भी हो जाईए परवतेश्वर कभी कभी आप अपनी सेवा नियमा वलियों को अत्यदि गंभीरता से ले ले लेते हैं शिव के और मुरते हुए दक्ष ने पुना कहा यदि आपको कोई परिशानी नहो तो हम आपके गले को अभी इसी समय देखना चाहते हैं नंदी शिव के पीछे खिसक गया ताकि गुलूबंद को खोल सके गुलूबंद पर माला के दाने गूतने की विवस्था को देख कर कि वो ऐसा प्रतीत हो कि जैसे धार्मिक कारणों से उसे बांधा गया था दक्ष कि ताकि भली बाती दिखाई पड़ सके ऐसा प्रतीत हो रहा था कि जो दक्ष एवम कनखला ने देखा था उनसे वो पूर्ता अस्तंबित थे सम्राट ने गले को चूकर देखा और विसमे से फुस्पसा कर कहा रंग भीतर से आ रहा है यह रंग किया हुआ नहीं है यह सच ह और अकृतिम है दक्ष और कनखला ने एक दूसरे को देखा उनके विसमित आखों में आसू चमक रहे थे कनखला ने अपने दोनों हाथों को जोड़कर नमस्ते किया और बड़बडाते हुए मंत्रों चारण करने लगी अपने अति आहलात को अतिधिक प्रत्न से दबाते ह हुए दक्ष ने शिव के मुख्ष को देखा एक नियंतरित मुस्कान के साथ मेलूहा के समराट ने कहा मेरी आशा है कि जब से आप मेलूहा में पधारे हैं आपको हमारी और से किसी भी प्रकार की असुविधा नहीं होई होगी दक्ष की नियंतरित प्रतिक्रिया के बाद अभी शिव को आभास हो गया था कि समराट और उसकी प्रधानमंत्री इस नीले गले को देखकर आश्चर रचकित रह गये थे पता नहीं यह बगवास नीला गला इन मेलुहा वासियों के लिए इतना महत्वण कियों हैं बिल्कुल नहीं महाराज गुलूबंद को गले पर लगाने का प्रयतने करते हुए शिव ने उत्तर दिया दरसल यहां जो अधिती सस्कार हमें प्राप्त हुआ उससे मैं और मेरा कबीला अत्यधिक प्रसंद हैं यह सुनकर मुझे अत्यधिक प्रसंद अता हुई नम्रता से अपना सिर जुकाते हुए दक्ष ने कहा आप प्रस्ताव है महराज दक्ष नंदी की और मुड़े और पूछा अधिपती आपने अपना क्या नाम बताया था मेरा नाम नंदी है महराज आप भी यहां निवास कर सकते हैं आप अपने आदरनी अधितिकी देखभाल भली प्रकार से करना सुनिश्चित करें कनकला क्रिप् कुटनों के बल बैठकर अत्यंती धर्माचार से अपने सिर से उस स्थान को सपर्ष किया जहां शिव खड़ा हुआ था उसने बड़बड़ा कर धीमे स्वर में प्रातना की और आखों में आसूले कनकला की और देखा हाला कि कनकला की आखों ने धैर खोने एवं क्रोध का विश्वास घात कर लिया था मैं कुछ समझी नहीं महराज कनकला ने आके तरेरी नीला रंग अक्रतिम था आप ने उनसे बताया क्यों नहीं आप मुझसे क्या करने के आशा करती हैं आशर से भरे दक्ष ने कहा देवगिरी में उनका मात्र दूसरा दिन है आप चाहती है कि मैं उनको संबंदित करो और बताओं कि वे ही नीलकंट है हमारे मुक्तिदाता हमारे रक्षक और उने हमारी सभी समस्याओं के निदान के लिए भेजा गया है इसमें हर जी क्या है यदि उनका कंठ नीला है तो वे ही नीलकंट है क्या वे नहीं है और यदि वे ही नीलकंट ह तो वे ही हमारी रक्षक हैं उन्हें इस प्राणब्द को सुईकार करना होगा उत्तेजित प्रवतेश्वर ने मढ्ध में ही ठोका मुझे विश्वास नहीं हो रहा है कि हम इस प्रकार की बात कर रहे हैं हमेलू वासी हैं हम सूरिवन्शी है हमने मानवता की सबसे महान सब्यता का निर्मार किया है और कोई गवार जिसके पास कोई सिख्षा नहीं है कोई कौशल नहीं है कोई योगिदा नहीं है वो हमारा रक्षक होगा मातर इस कारण से कि उसका गला नीला है पौराणी कथा यही बताती है परवतेश्वर कनकला ने प्रतिकार किया दक्ष ने अपने दोनों मंत्रियों को रोकते हुए कहा परवतेश्वर मैं पौराणी कथा में विश्वास रखता हूँ मेरे लोग पौराणी कथा में विश्वास रखते हैं नीलकंठ ने मेरे शासनकाल में अव्तरित होने का चायन किया है वे समस्त भारत वर्ष को मेलुहा के आदर्ष पर चलने का नेतरत्व करेंगे सत्ति कर्तव एवं सम्मान की भूवी उनके नेतरत्व में हम चंदरवंशों के संकट का सदा के लिए निप्टारा कर सकते हैं वे सभी प्रकार के संताब जो वे हमें पहुचाते हैं समाप्त हो जाएंगे आतंकी हमले से लेकर सोमरस की कमी से लेकर सरस्वती के मरर तक सभी तब उन्हें बताने में ये देरी क्यों महराज कनकला ने पूचा जितने अधिक दिन हम नष्ट करेंगे उतना ही हमारे लोगों का समाधान निर्बल होता जाएगा आपको पता ही है कि अभी कुछ दिन पहले ही आतंक्यों का आकरमण एक गाउं में हुआ था जो हर्यूप से कुछ ही दूरी परस्थित था जब हमारी प्रतिक्रियत दूर्बल होती है तो हमारे शत्रों सबल होते जाते हैं महराज हमें प्रभू को शीग रही ये बता देना चाहिए और हमारे लोगों को उनके आगमन की घुशना कर देनी चाहिए ये हमें कुरूर शत्रों से लड़ाईक लड़ने में शक्ति प्रभावों का सामना किया है उन परिणामों की कलपना कीजिए यदि लोगों को ये पता चलता है कि असली निलकंट आ गये हैं किन्तों वे हमारी साहता करने से मना कर रहे हैं सर प्रथम हमें इस बात पर आश्वस्त होना चाहिए कि वे इस प्रारद को सुईकार करने को इच्छुक है उसके बाद ही हम लोगों को उनके आगमन की सूचना प्रदान करेंगे और मैं सोचता हूँ कि उनको मनबानी का सबसे उत्तम तरीका यही होगा कि हम उन्हें अपनी समस्त सचाईयों को बता दे एक बार जब वे हमारे द्वारा सामना किये जाने वले आक्रमन के अनोचित्त को देख लेंगे तो वो बुराई को नश्ट करने की युद्ध में हमारे साथ होंगे यदि इसमें समय लगता है तो कोई हर्ज नहीं है हमने सदियों से निलकंट के आने के प्रतिक्षा की है कुछ और सब्ता हमें नश्ट नहीं कर पाएंगे अध्याए पांच ब्रम्हा का जातिवर्ग शिव राजशाही विश्राम ग्रह के हरे भरे उद्ध्यान में विचरन कर रहा था उसका समस्ति सामान नंदी एवं कनकला के सहियोग्यों द्वारा राजशाही विश्राम ग्रह में लाया जा रहा था शिव एक आराम दायक तख्त पर सफेद और लाल रंग के गुलाबों की क्यारी की और मुखर के बैठा हुआ था उस खुले उद्ध्यान में सुहावनी मंध हावा ने उसके मुख पर मुसकान ला दी थी उस समय मध्यान का पूर्व प्रहर था और उद्ध्यान वीरान था शिव की सोच बार बर प्राता कल समराट से हुई वारतलाब के ओर घूम फिर कर चली जा रही थी दक्ष की नियंतरित प्रतिक्रिया के बावजूत शिव को ये बात समझ में आ चुके थी कि उसका नीला गला मेलुहा वासियों के लिए बहुत महत्वर रखता था यहां तक कि समराट के लिए भी इसका अर्थ था कि नीलकंठ की पौराणी कथा चाहे वो जो भी हो वो मात्र कश्मीर के एक छोटे से छेत्र तक ही सीमित नहीं थी यदि स्वयम समराट ने इसे गंभीरता से लिया था तो समस्त मेलुहा वासियों को आवज यही नीलकंठ की सहायता की आवशकता थी कि दो आखिर यह किस बेवकूफी के लिए सहायता चाहते हैं जी लोग हमसे आवशकता से अधिक विक्सित हैं उसकी सोच में ढोल की थाप एवं गुंगुरों के स्वर से विखन पड़ा ऐसा प्रतीत हुआ कि यह उस उद्यान में कोई निरत्य का अभ्यास कर रहा था उस निरत्य के रंगमंच और शेश उद्यान के मत्य एक बाड़ा बना हुआ था शेव स्वयम भी एक अत्यंत ही भावग नर्तक था वो सामनेता ढोल की थाप सुनकर उसकी और चला जाता ताकि उस लेपर थिरक सके पर उस समय उसका मन पूर्व के विचारों में तलीन था किन्दू भावी को कौन रोग सकता है उस नर्त्य सम्मू से आ रहे कुछ स्वर उड़कर शिव के कानों में गिर पड़े नहीं नहीं देवी आपको ये छोड़ देना चाहिए एक विलक्षर पुरुष स्वर ने कहा आपके लिए ये ऐसा काम नहीं है कि आपको करना ही होगा आप नर्त्य का आनंद लीजिए आप इसके समस्त नर्त्य पदों को याद करने का कुछ अधिक ही प्रयत्न कर रही है बजाए इसके कि नर्त्य के प्रवाह के भावों को अपने आप ही निकल जाने दे उसके बाद एक स्त्री का स्वर सुनाई दिया देवी गुरुजी उचित ही कह रहे है आप नर्त्य उचित प्रकार से कर रही है किन्то उसका आनंद नहीं ले रही है सघंता आपके मुक पर दिखाई दे रही है आपको थोड़ा आराम से नर्त्य करना होगा पहले मुझे नृत्य के पदों को सही कर लेने दीजिए उसके बाद मैं इसका आनंद लेना भी सीख जाऊंगी अंतिम सुर ने शिव के बदन के रोएं खड़े कर दिये ये सती थी वो शीगरता से उठा और जिधर से वे स्वर आ रहे थे उस वर चल पड़ा उस बाड़े के पीछे से आने पर उसने देखा कि सती एक छोटी सी वेदिका पर नृत्य कर रही थी उसके हाथ बगल में कड़ाई से उपर उठे हुए थे जब वो नृत्य की विभिन मुद्राओं का परदशन कर रही थी उसने थाप के अनुसार ही नृत्य किया पहले बाईयोर फिर दाईयोर उसने अपने आकारित कूलहे को एक और लचकाया और नृत्य के भाव को बताने के लिए अपने दोनों हाथ कमर पर रख लिये वो एक बार पुना मंत्र मुग्द था हाला कि उसने देखा कि यद्य भी वो निर्ट के पदों को सही उठा रही थी तथा भी गुरुजी सही थे वो एक यांतरिक तरीके से निर्ट कर रही थी स्वाभाविक आत्मसमरपन अर्थात एक स्वाभाविक नर्तकी के लक्षर उसके नर्त में परलक्षित नहीं हो रहे थे हर्ष एवं क्रोध के विभिन प्रकार के मनुभाव जो उस नर्तकी कथा के माध्यम से कहे जा रहे थे वे उसके निर्थे पदों में नहीं दिखाई दे रहे थे और एक कुशल नर्तिकी से भिन वो पून्ड वेधिका का प्रियोग नहीं कर पा रही थी उसके पद छोटे-छोटे थे जिसके कारण उसके निर्थे पद सिकुड कर वेधिका के केंदर तक ही सीमित थे निरते सिखाने वाले गुरुजी उसके सामने बैठे हुए थे और ढोल पर संगत दे रहे थे उसकी सहियोगी कृतिका उसकी दाई और बैठी हुई थी वे गुरुजी थे जिन्होंने सबसे पहले शिव को देखा और खड़े हो गए थे सती और कृतिका भी पीछे मुड़ गई और अपने सामने शिव को खड़ा देकर वे भी अचंबे में पड़ गई सती से भिन्न कृतिका अपने भावक और मियंत्र नहीं रख सकी और बिना कुछ समझे ही बोल पड़ी शिव? सती ने अपने सुभाव के अनुसार शांत एवं आपचारिक तरीके से गंभीरता से पूछा क्या सब कुछ ठीक है शिव? क्या आपको मेरी किसी सहायता क्या आफशकता है? आप कैसी है? मैं आपको बहुत याद करता रहा क्या आप कभी मुस्कुराती नहीं है? ये शिव के मन के उद्गार थे जो वो व्यक्त नहीं कर सकता था शिव अब भी उसे ही देख रहा था शब्द उसके मन में उमर गुमर रहे थे किन्तु जीवा पर नहीं आ रहे थे मुस्कान लिए कृतिका निर्ष सती की प्रितिक्रिया जानने के लिए उसकी ओर देखा अब उससे भी अधिक गंभीर सती ने विनमरता से दुबारा पूछा क्या मैं किसी प्रकार आपकी मदद कर सकती हूं शिव? नहीं नहीं मुझे किसी सायता कि आवशक्ता नहीं है जैसे ही वास्तविक्ता उसके संग्यान में पुना आई तो शिव ने उत्तर दिया मैं इस छेतर में आया हुआ था और मैंने आपकर निर्ष की ध्वनी सुनी मेरा मतलब है कि आप लोगों की बाते सुनी आपके निर्ष के पद इतने बलशाली नहीं थे कि मैं सुन सकता आप बिल्कुल सही डंग से निर्ष कर रही थी वास्तों में तकनी की रूप से ठीक था और बस उतना ही कृतिका ने बीच में ही बात काटी आपको निर्ष के बारे में कुछ पता है? आपको निर्ष के बारे में कुछ भी पता है या नहीं? ओ कुछ अधिक नहीं बस थोड़ा बहुत शिव ने मुस्कान के साथ कृतिका से कहा उसके बाद वो बहुत शेगरता से सदी की और मुड़ा और बोला मुझे शमा करें सदी किन्तु गुरुजी सही है आप कुछ अधिक ही नियमशील हो रही है जिस देश से मैं आया हूँ वहा के लोग इसके बारे में कुछ ऐसा कहेंगे कि मुद्राय और क्रियाय तो तकनी की रोप से पूर्दा सही है किन्तु भाव अनुपस्थित थे और नृत बिना भाव के उसी प्रकार का होता है जिस प्रकार आत्मा बिना शरीर जब नर्तकी के भाव उसमें सम्मलित हो जाते हैं उसे अपने नृत पद याद करने के आवशक्ता ही नहीं रह जाती है नर्त के पद तो स्वयम भी आते जाते हैं भाव एक ऐसी वस्तु है जिसे आप सीख नहीं सकते वो आपके पास आती है जब आप उसे अपने हिर्दय में स्थान देते हैं सतीना बिना कुछ भी बोले बड़े ही धैर से शिव की बात सुनी जब वो गवार बात कर रहा था तो उसकी भौएं थोड़ी ऊपर उड़ गई थी एक सुर्वन्शी से अधिक यविक्ति निर्थ के बारे में कैसे जान सकता है किन्तो उसने सुयम को याद दिलाया कि उसने उसके जीवन की रक्षा की थी वो उसे सम्मान देने के लिए करता वे बद्ध थी यद्देपि कृतिका ने इससे उसके अपराद के रूप में लिया कि एक बिना जाती सूचक चिन वाला विदेशी दम भर रहा है कि उसे निर्थ के बारे में उसकी महोदया से अधिक आता है उसने कृध द्रिष्टी से शिव को देखा और कहा आपका इतना दुसाहस कि आप सोचते हैं कि आपको इस राजजी की सबसे अच्छी नर्तकी से अधिक कियान है शिव को एहसास हो चुका था कि संभवता उसने कोई अपराद कर दिया था मैं अत्यदिक शमा प्रार्थी हूँ मैं किसी भी प्रकार से आपके अनादर की सोच भी नहीं सकता कई बार ऐसा होता है कि मुझे ये एहसास नहीं होता है कि मैं क्या बोल रहा हूँ और बीना कुछ सोचे समझे बोलता चला जाता हूँ नहीं, आपने मेरा अनधर नहीं किया सती ने उत्तर दिया संभावता आप आप सही है मैं निरति के भाव को उतना मैसूस नहीं करती जितना मुझे करना चाहिए किन्तु मुझे विश्वास है कि मैं गुरू जी के मार्गतर्षन में कुछ समय में अवश्य सीख जाऊंगे सती को प्रभावित करने के अवसर को भुनाते हुई शिव ने कहा यदि आपको बुरा ना लगे तो क्या मैं निर्तिका प्रदर्शन कर सकता हूँ मुझे अच्छी तरह से पता है कि मैं आपकी तरह तक्निकी रूप से सही नहीं हूँ किन्दू बहुत संभव है कि भाव में कुछ न कुछ अवश्य होगा जो मुझे मेरे निर्तिके पद सही लेने में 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 मार्दर्शन करेगा ये तो बहुत अच्छी तरह से मैं बोल गया अब वो ना नहीं कर सकती सती आश्चर चकित थी ये अप रत्याशित था हम ठीक है वो ना चाहते हुए भी जाने कैसे बोल पड़ी अत्यदिक परसन शिव ततकाल ही रंगमंच के मध्य में पहुँच गया उसने अंगवस्तरम को उचाल कर एक और फेक दिया जो उसके उपरी शरील को ढखे हुए था उसकी महोदया के अपमान प्रकृतिका का जो अर्थ लगाने वाला गुसा था वो काफूर हो चुका था क्योंकि उसकी उस समय गहरी सांस निकल गई थी जब उसने शिव की छोटी छोटी लहर वाली डिल डॉल को देखा उधर सती अचंबे में पढ़ती जा रही थी कि उसका वो शक्तिशाली मान स्पेशियों से सुगटिश शरीर कैसे निर्ति के लिए आवश्रक लचक कर पाएगा शक्ति की वेदी पर बहुदा लचीले पन की आउती दे दी जाती है धोल पर हलकी थाब देते हुए गुरू जी ने शिव से पूछा जिस ताल पर आप आराम से निर्ति कर सकते हैं वो बताईए है नव्यूवक शिव ने हाथ जुड़कर नमस्ते किया और विनमरता से जुक कर का गुरू जी क्या आप मुझे कुछ हन देने की किरपा करेंगे मुझे निर्ति के लिए तयार होने की आउशकता है निर्ति एक ऐसी विधा थी जिसे शिव उतनी ही अच्छी तरह से जानता था जितनी की युद्धकला फूर की और घूम कर पहले उसने अपनी आखें मुझे लिया और उसके बाद वो थोड़ा सा जुका उसके बाद वो अपने गुटने के बल हो गया और उसने भकती भाव से अपने सिर से भूमी को इस परश किया खड़ा होकर उस अपने दाहीने पाव को आगे बढ़ाया उसके बाद उसने अपने बाएं पाव को फर्श से बड़े ही सुन्दर ढंग से वक्र तरीके से तब तक उठाया जब तक कि वो घुटने की उचाई तक ना पहुँच गया और फिर उसने सुन्तुलन बनाने के लिए अपने दाएं पाव को थोड़ा जुका दिया उसका बाया पाव उसके दाएं पाव के लगाव एवं मुख के ठीक मध में आगे की योड चला गया दर्शागणों के मध्य एक मृत्य समान शांतता को मात्र शांत एवं मंद पवन की धोनी ही भंग कर रही थी गुरुजी सती एवं कृतिका ने शिव को आश्यर इसे देखा वो ये समझ नहीं पा रहे थे कि वो क्या कर रहा था किन्तु वे उस उर्जा का अनुभाव कर रहे थे जो शिव की उस मुद्रा से निकल रही थी शिव ने सुन्दर वृत्ताकार निर्तिपद लेने के साथ अपने दोनों हाथों को उठाया और उन्हें कंधे के बराबर दोनों और लेकर गया उसका दाहिना हाथ इस प्रकार से धाचा बना रहा था जैसे उसने डमरू हाथ में पकड़ रखा हूँ उसका बाया हाथ खुला था उसकी हथेली उपर के और मुख किये हुए थी जैसे वो कोई दैवी उर्जा प्राप्त कर रही हो उसने इस मुद्रा को कुछ देर तक यूँ ही बना कर रखा उसका दीबतिमान मुख बता रहा था कि शिव अपनी ही दुनिया में खोता चला जा रहा था उसके बाद उसका दाहिना हाथ आप प्रियास से ढगे की दिशा में चला जैसे उसके पास अपना ही मन हो उसकी हथेली अब खुली हुई थी और दर्शक की और देख रही थी वो मुद्रा कुछ इस प्रकार की थी जैसे वो सती को संदक्षर दे रही थी जो अचंबे से सब कुछ देख रही थी उसका बाया हाथ उसके कंधी के बराबर वाले स्थान से सामने की और आया जिसके हथेली नीचे की और मुख किये हुए थी बाया हाथ एक मुद्रा करने के बाद रुका जब वो इस इस्थिते में आया कि वो बाएं पाओं को दिखा रहा था शिव ने इस मुद्रा को भी थोड़ी देर तक रोके रखा और उसके बाद उसने निरत प्रारम कर दिया सती ने आशर से शिव को गूरा वो उसके ही निरत पद का परदर्शन कर रहा था इसके बावजूद वो पूरी तरह से एक भिन निरत लग रहा था उसके हाथों की मुद्राएं पूरी तरह से आप्रयासित थी जैसे जादूई हो कैसे इतने सुगठित शरीर में इतनी लचक हो सकते थी गुरू जी ने असहाय होकर ढोल से संगत देने का प्रयतन किया किन्तो इस पश्ट रूप से इसकी कोई आवशकता नहीं थी क्योंकि शिव के पाओं ही ढोल की थाप का गुंजन कर रहे थे निरत्र ने इस्त्री के विबिन भावों के प्रदर्शन को दिखाया प्रारंप में एक इस्त्री अपने पती के साथ हसी चिटोली करते उसकी प्रसनता एवं अनुराग को दर्शाया उसके बाद अपने साथी के अनुचित मृत्यों पर उसके क्रोद और पीड़ा को दर्शाया यहां तक कि शिव के इतने रूखे मरदाना शरीर होने पर भी एक शोग ग्रस्त इस्त्री के कोमल फिर भी सबल भावों का प्रदर्शन पोड़ता सहच दिख रहा था शिव के नेतर खुले हुए थे किन्तो दर्शक गड़ों ने संपादित किया कि वो उनके लिए अंजान थे शिव अपनी ही दुनिया में था वो दर्शकों के लिए निरत नहीं कर रहा था वो प्रशंसा पाने के लिए निरत नहीं कर रहा था वो संगीत के लिए निरत नहीं कर रहा था वो मातर स्वयम के लिए निरत कर रहा था बलकि ऐसा प्रतीत हो रहा था कि उसका निरत किसी दिवे शक्ती द्वारा निर्देशित हो रहा था सती को अनुभा हुआ कि शिव सही था उसने स्वयम को खुला छोड़ दिया और निरत्य स्वयमेव उसके पास आप पहुंचा था ऐसा प्रतीत हो रहा था जैसे वो निरत्य अनंतकाल तक चलने वाला था फिर अचाना कि शिव ने कडाई से आखें बंद किया और अंतता उसका निरत्य समाप्त हो गया उसने अपनी अंतिम मुद्रा को बहुत देर तक रोखे रखा और उसके दीपती उसे छोड़ कर चली गई ऐसा प्रतीत हो रहा था कि वो अब अपनी दुनिया में वापस लोड़ गया था शिव ने धीरे से अपनी आखें खोली तो उसने देखा कि सती कृतिका और गुरुजी पूर्ण विसमे में उसे निहार रहे थे गुरुजी वे पहले थे जिने अपने कंठ स्वर की सबसे पहले प्राप्ती हुई आप कौन है? मैं शिव हूँ नहीं नहीं आपका शरीर नहीं मेरा आर्थ है कि आप कौन है? शिव ने दोनों आखों को वक्र कर तेवरी चड़ाया और पुना दोराया मैं शिव हूँ गुरुजी क्या मैं एक प्रश्ण पूच सकती हूँ? सती ने पूचा निसंदे आप पूच सकती है शिव की और मुड़कर सती ने पूचा निर्थ से पहले वो आपने क्या किया था? क्या वो किसी प्रकार की प्रस्तावना थी? जी हाँ इसे नटराज मुद्रा कहा जाता है ये निर्थ के ईश्वर की मुद्रा है नटराज मुद्रा? वो क्या करती है? उसने मेरी उर्जा को सारवभौमिक उर्जा के साथ एक रेखित कर दिया ताकि नर्त स्वयम हूत्पन हो सके मैं कुछ समझी नहीं देखिए ये कुछ इस प्रकार है हमारे लोगों के मद्ध हमारा मानना है कि इस विश्व में सभी वस्तुएं किसी न किसी प्रकार की शक्ती या उर्जा की समभाहक है पेड पौधे पशु वस्तुएं हमारे शरीर सभी कुछ उर्जा के समभाहक है और उर्जा संचारित करते है किन्तों उर्जा की जो सबसे बड़ी समभाहक है जिसके हम संपर्क में होते हैं वो स्वयम माता पृत्वी है वो मैदान जिस पर हम चलते हैं उसका आपके निर्थ से क्या लेना देना है इसलिए क्योंकि आप जो कुछ भी करते हैं उसके लिए आपको उर्जा क्या वशक्ता होती है उर्जा लोगों से, वस्तूओं से, स्वय माता प्रत्वी से आती है आपको उस उर्जा के लिए सम्मान पूर्वक मांग करनी होती है और आपकी ये नट्राज मुद्रा आपको उस उर्जा को प्राफ्ट करने में सहायता करती है जिसके आप कामना करते हैं गुरु जी ने पूछा, ये इस बात पर निर्भर करता है कि मैं किस लिए उस उर्जा की कामना करना चाहता हूँ नट्राज के मुद्रा मुझे उस नर्टि के लिए आदर पूर्वक उर्जा मांगने में सहायता करती है जो मेरे पास आना चाहती है यदि मुझे मेरी सोच के लिए उर्जा की कामना करनी होती तो मुझे पालती मार कर बैठ कर ध्यान लगाना चाहिए ऐसा प्रतीत होता है कि उर्जा आप पर क्रपा रखती है नव्योग गुरु जी ने कहा आप नट्राज हैं नर्टि के इश्वर ओ नहीं शिव ने लगभग पुकार कर कहा मैं तो उस अनन्त नट्राज उर्जा का एक माध्यम मातर हूं कोई भी उसका माध्यम हो सकता है यदि ऐसा है नव्योग तो आप विशेश रूप से इसके प्रभावी माध्यम है गुरु जी ने कहा सती की और मुड़कर गुरु जी ने कहा यदि आपके इन जैसे मित्र हैं तो आपको मेरी आवशकता नहीं है पुत्री यदि आप चाहती है कि शिव आपको निरत सिखाए तो मुझे स्वयम को इस कारे से विलग करने में गर्वी एनुबूती होगी शिव ने सती को आशानवी दृष्टी से देखा ये सब उसकी आशा से बहुत ही अच्छा हो गया था हाँ बोल दो सुन्दी हाला कि ऐसा प्रतीत हुआ कि सती इससे प्रथक विचार रही थी आश्चर से भरे शिव ने उस इस्त्री के भेदे होने का पहला संकेत देखा उस इस्त्री ने अपना सिर जुकाया जो से गर्वीले वेभार अनुकूल नहीं था और धीरे से फुस्पसार भरे स्वर में बोली मैं किसी का नादर नहीं कर रही किन्तु संभवता मुझे में इतनी निपूरता नहीं कि मैं इस इस्तर का प्रसिक्शन प्राप्त कर सको किन्तु आपके पास निपूरता है शिव ने तर्क किया आपके पास आचरान है आपके पास हिरदे है आप बड़ी आसानी से उस इस तर तक बहुत सकती है सती ने सिर उठा कर शिव की ओर देखा उसकी आखों में हलकी नमी के संकेत दिख रहे थे उसने दुख के जिस महा समुद्र को दिखाया उसने शिव को विश्वे में डाल दिया यहां क्या बक्वास हो रहा है मैं किसी भी इस तर से बहुत दूर हो शिव सती बड़बड़ाई जब उसने यह कहा तो सती को स्वयम को पुना नियंतरित करने की शक्ती आ गई थी विनमर गरवीला आचराण उसके मुख पर वापस लोट आया था मुखोटा पुना आ चुका था यह मेरी पूजा का समय है गुरू जी आपके आग्या से मुझे यहां से चले जाना चाहिए वो शिव की और मुड़ी आप से दुबारा मिलकर बहुत प्रसनता हुई शिव इससे पहले की शिव कुछ बोल पाता सती मुड़ी और महां से चली गई कृतिका ने उसका अनुसरान किया गुरू जी पूर्टा भोचक के शिव को लगातार गहरी द्रिश्टी से देख रहे थे उन्होंने शिव की और जुक कर आपचारिक नमस्ते किया और कहा आपको निर्ति करते देख कर मैं कृतग्य हुआ उसके बाद वे भी मुड़े और महां से चले गए शिव मिलूहा वासियों के इन अगम में तरीकों को सोचकर आश्चरे चकित रहे गया दूसरे दिन प्राता काल के बाद बहुत समय बीच चुका था जब शिव और नंदी नीजी राजशा ही कारयाले में पहुचे थे और उन्होंने पाया कि दक्ष परवतेश्वर और कनखला उनके आगमन की प्रतीक्षा कर रहे थे आश्चरे चकित शिव ने कहा मुझे चमा करे महराज मैंने सुचा कि दितिये पहर में चार गंटे पर हमें मिलना था मुझे आशा है कि मैंने आपको अधिक प्रतीक्षा नहीं करवाई होगी दक्ष एक आपचारिक नमस्ते के साथ उठ खड़ा हुआ वो सासमान जुका और बोला नहीं operators आपको शमा मांगने के कोई आवशकता नहीं है हम ही थोड़ा समय से पूर आ गये थे ताकि आपको प्रतीक्षा ना करने पड़े ये गर्व की बात है कि हमें आपके प्रतीक्षा करने का सूअफ्सर प्राप्त हुआ अपने समराट और मानव जाती की सर्वोत्तम संभिता के शासक की एक गवार के प्रती इस अत्यंत ही दासत वाली मुद्रा को देकर परवतेश्वर ने अपनी आखे गुमाई समराट द्वारा प्रभु का संभोधन सुनने के बाद अपने आश्यर पर नियंतरा रखते हुए शिव ने समराट के और जुक कर नमस्ते किया और बैड़ गया प्रभु इस से पूर्व की में नीलकंट की पौराणी कथा का एकाला प्रारंब करो यदि आख कुछ प्रश्ण करने की इच्छा रखते हैं तो वो पोच सकते हैं दक्षन शिव की मन्शा को भापते हुए कहा जो एक सबसे पश्ट प्रश्ण शिव के मन में सरप्रथम आया वो था उस पवित्र जहिल के नाम पर मुझे कोई बताया कि ये पवित्र नीला गला इतना महत्ववपोण क्यों है किन्तु उसकी सौभाविक बुद्धी ने उससे कहा कि यद्दे पी यही सबसे प्रतेक्ष प्रश्ण प्रतीत होता था तथा पी ये तब तक उत्रित नहीं हो सकता था जब तक कि वो मिलूहा के समाज के बारे में और अधिक नहीं समझ लेता है ये एक आसामाने प्रश्ण प्रदीत हो सकता है माराज शिव ने कहा किन्तु कि मैं पूछ सकता हूं कि आपकी उम्र कितनी है आश्यर चकित दक्ष ने कनकला की और देखा उसके बाद शिव की और वापस मुलकर एक विस्वित मुस्पकान के साथ कहा आप अत्यंती बुद् विस्तब्द था दक्ष तीस वर्ष से एक दिन भी अधिक आयू का नहीं दिखता था असल में मेलूहा में कोई भी व्रद नहीं दिखाई देता था मात्र उस पंडित को छोड़कर जो से ब्रह्मा के मंदिर में मिला था तो इसका अर्थ यह हुआ कि नंदी सचमुची एक स दक्ष ने व्याक्या की असल में हमारे व्यग्यानी को द्वारा बनाया गया सोम्रस इसे संभव करता है वही सोम्रस जो देटा लोग पीते हैं उप्यूक्त समय पर सोम्रस का पान ना केवल हमारी मृतियों को बहुत अधिक स्थगित कर देता है बलकि यह हमें समस्त जीवन युवा बना कर जीने की शकती भी प्रदान करता है मांसी के ममशारीरी ग्रूप से किन्तु ये सोम्रस क्या है वो कहां से आता है इसका अविशकार किस ने किया बहुत सारे प्रशन प्रभू दक्ष मुस्कुराया किन्तु मैं प्रयात्न करूँगा कि एक करके अपके जानिकों में से एक निक कई सहस्त्रों वर्ष पहले किया था उनका नाम था भगवान ब्रह्मा मेरे विचार से मेरु नमक्स थल पर देवगिरी की यत्रा करते समय मैं एक मंदिर में गया था जो उनका ही था जी हाँ प्रभू ये वही स्थान है जहां कतीत रूप से उन्होंन लिए प्रयोग ठोण विष्ट के विस्तर प्रकार के नियंत्रनों की विवस्ता की थे किस प्रकार के नियंत्रनड वे सुम्रस सब को यूहीं उदारता से नहीं देते थे दक्ष ने कहना जाली रखा देश्व्यापी सक्षम सर्वेक्षनल करने के उपरांथ उन्होंने तुर्टहीन चरित्र वाले किशोरों के एक समूह का चायन किया प्राचीन भारतवर्ष के साथ परिछेत्रों में से प्रतेक किया गया चुकि इन बालकों को आउशदी देकर सुम्रस के कारण उन्हें एक अत्रिक्त जीवन प्रदान किया गया अता उन्हें दूज अर्था दो बार जन्म लेने वाला कहा गया भागवान ब्रह्मा के प्रसेक्षन उनके सामोहिक प्रियासों से किये गये अनेक ब्रह्मा ने जो व्यक्ति चुने थे वे साथ की संक्या में थे अता वे सब्तर्शी अत्वा सब्तरिशी कहलाए और इन सब्तरिश्यों ने अपना नैपुन्य समाज की भलाई के लिए किया जी हाँ प्रभू भगवान ब्रह्मा ने सब्तरिश्यों के आच्छरणों के कर सकते थे जैसे पंडित सिक्षक वैद तथा ऐसे ही अन्य बुद्धिशाली व्यसा है इसके बदले में उन्हें कुछ भी लेने की मना ही थी और उन्हें भिक्षा और दूसरों द्वारा दिये गए दान पर जीवित रहना था कड़े सेवानियम मस्खरी के साथ शिव ने पर जबका कर कहा पर वतिश्वर ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दे कि दुद्धक्ष कनकला इमुम नंदी ने जोरदार ठाहा का लगाया शिव ने खड़की के बाहर प्रहर कंदील को देखा लगबक तीसरे प्रहर का समय हो चला था यह वो समय था जब सती निरते के लिए बाहर लोगों को भी जोड़ लिया उनके अनुजाईयों ने उन्ही नियमों के पालन के प्रतिग्या ली जो सब्तुरिशी करते आ रहे थे और उन्हें भी सोमरस का पान करने का अफसर मिला उन्होंने अपने जीवन को ग्यान की खोज में तथा बिना किसी द्रवे के लाब के इसी कारण से समाज ने इन्हें लगबख भक्ति मैं आदर दिया बहुत समय के बाद सब्तुरिशी इमम उनके अनुजाई ब्रह्मा के जाती वर कत्वा ब्रहमण कहला है कितु जैसा की अकसर होता है एक लंबे समय के बाद सभी अच्छी व्यवस्थाओं की तरह ही कुछ ल ब्रहमण उन कड़े नियमों को भूल गए जो भगवान ब्रह्मा ने लागू किये थे और सब्त रिश्यों ने जिनके प्रचार प्रसार किये थे उन लोगों ने सोम्रस द्वारा प्रदान की गई विस्मेकारी शक्तियों का अपने नेजी लाप के लिए दुरूपयोग कर करना प्रारंब कर दिया कुछ ब्रहमणों ने एक बड़ी जनसंक्या पर प्रभाव डालकर सामराज्यों को जीतना एवं उन पर शासन करना प्रारंब कर दिया सब्त रिश्यों एवं भगवान ब्रह्मा के अनीक आविश्कारों का दुरूपयोग कर कुछ ब्रहमणों ने लिए अत्यदिक धन संचे कर लिया और तो और यहां तक कि कुछ ब्रामणों ने कनकला ने भैवीत होने वाले भाव से बीच मेहीं अपनी राय दी तो सब्तरिशी उत्तराधिकारीं के विरुद विद्रोह भी कर दिया सब्तरिशी उत्तराधिकारी शीव ने जानना जाहा वे किसी सब्तृष्षी को यह पता चल जाता था कि उसके नश्वरक शरीर का अंध swallow आ था तो वे अपने गुरुकुल से ही अपना उत्राधिकारी नोख करते थे वे उत्तृषी ठीक उसी प्रकार से अहधर्थ हमान पाते हैं जो उनके पूरवच सब्तर्यशी प्राप्त किया करते थे इसका अर्थ यह ूंचे चैनित ब्रहम्र जाती वर्ग के के हाथ में था जैसे गरुल मोर और राजहंस दरसल उनके उंचे ओहदे के कारण इन चैनित जाती वर्ग वालों को छत्री एम वैश्यों के अधीन कारे करने की अनुमती नहीं थी जब तक कि विवस्त वादी दुनिया के प्रलोभन में लोब वश्वस्त नहीं जाते थे इस पर भी वे बुराई की प्रलोभन पर सबसे पहले वश्य भूत हुए और आपके जैसे चैनित जाती वर्गर्था कबूतर अपने प्राशीन नियमों पर डटे रहें इसके बावजूत के वेच छत्रियों के लिए काम करते थे शिव ने पूछा जी हाँ प्रभू कनक्ला न उसी समय एक शूदर आया उसने प्रहार कंदील को पुनातायार किया और जितनी शीगरता से वहां आया था उतनी शीगरता से वहां से चला गया शिव ने स्वयम को इसमरण दिलाया कि अब किसी भी छण सती उस उद्ध्यान में अपना निर्थे प्राराम बकर सकती थी इस किस क्रांती ने परिवर्तन किया महराज दक्ष की ओर मुणते हुए शिव ने पूछा आप परवतेश्वर और नंदी छत्री हैं और आपने इस पश्ट्रूप से सुम्रस का पान किया है दरसल मैंने देखा है कि आपके समराज में चारों ही जाती के लोग युवा और स्व जैश्री राम जैश्री राम उस कमरे में सभी लोगों ने जैगोश किया उनके विचारों नेत्रत्व ने मिलूहा के सामाज को नाटके ढंग से परिवर्तित कर दिया दक्ष ने कहना जारी रखा असल में स्वयम इतिहास की दिशा ही मौलिक रूप से बदल गए किन्तु इ अब यह तीसरा प्रहर चल रहा है कि हम भोजन कख्षके और प्रस्थान कर सकते हैं और इस कथा के पूर्व कुछ भोजन करना कर सकते हैं मेरे विचार से मध्यान भोजन करने का विचार अति उत्तम है महाराज शिव ने कहा किन्तु क्या मुझे थोड़ी देर के लिए छमा पूर्ण खीस से भरा हुआ था हाला कि दक्ष ने अपने चेहरे पर मुस्कान कायम रखी थी निसंदे हम कल मिल सकते हैं प्रभू क्या दूसरे प्रहर कर दूसरे घंटे का प्रारम आपके लिए उचित रहेगा सर्वता उचित रहेगा महाराज इस असुईधा के लिए मैं चमा परार्थी हूँ बिल्कुल नहीं प्रभू हमेशा की तरह मुस्कान लिए दक्ष ने कहा क्या मेरा कोई रथ आपको अपने गंतवी तक छोड़ सकता है आप बड़े कृपालू है महाराज किन्तु मैं स्वयम ही वहाँ चला जाओंगा मैं पुना चमा परार्थी हूँ उस कक्ष में सबको नमस्ते करने के बाद शिव और नंदी शेगरता से बाहर निकल गए कनक्ष ने अभी योग आत्मक धंग से दक्ष को देखा समराट ने सेर हिलाया और हाथ से शांत रहने को कहा सब ठीक है हम कल मिल रहे हैं है कि नहीं महाराज हमारे पास समय बहुत कम है कनक्ष ने कहा नील कंठ को अपना उत्तरदायत वत्तकाल सुईकार कर लेना चाहिए उन्हें समय दीजे कनक्ष हमने इतने लंबे समय से प्रतीक्षा की है कुछ दिनों में सबकुछ नष्ट होने वाला नहीं है परवतेश्वर सहसा उठा उसे दक्ष को जुकर सम्मान दिय और बोला आपके आग्या से महराच क्या मैं जा सकता हूं एक गवार को सिक्षित करने की तुलना में बहुत सी ऐसी व्यवहारिक पस्तों हैं जिन पर ध्यान देना आवश्यक है आपको उनके बारे में आदर से बोलना चाहिए परवतेश्वर गुराहट के साथ कनक्ला ने क ये प्रभु राम का मौलिक नियम है मातर आपका कर्म ही महतपोर्ण है ना तो आपका जन्म ना ही लिंग और निश्चित रूप से किसी की गले का रंग तो बिलकुल नहीं हमारा समस्त समाज योगिता पर आधारित है या फिर आप लोग उसे भूल गए हैं बहुत हो चुक यदि आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए अपने मित्रों के साथ शेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अलविदा नमस्कार आप सभी का मोटिवेशन टू रीड में स्वागत है आज हम जिस पुस्तक का सास्वार पठन करने वाले हैं वो शिव रचनात्रई की पहली पुस्तक मेलूहा के मृत्यंजय है शिव रचनात्रई की ये पहली पुस्तक शिव को एक साधारन मनिश्य के रूप में प्रतिबादित करती है जिसके कर्म उसे देवों के देव महादेव में परिवर्तित कर देते हैं अपने प्रारब्द एवं कर्तव्यों की और खिच जाने वाले एवं साथ ही प्रेम से प्रेरित शिव क्या सूर्वंशियों के प्रतिशोध में उनका नीतरत्व करेंगे और बुराईयों का नाश कर पाएंगे आईए जानते हैं कि शिव क्या सचमुच ही महानायक है और क्या वे महानायक बनना भी चाहते हैं या नहीं शिव रचना त्रई की प्रथम पुस्तक मिलूहा के मृत्युंजे लेखक अमीश त्रिपाठी अनुवादक विश्वजीत सपन अध्याय छे बुरे भागे लाने वाले विकर्म नंदी उद्यान के बाहर प्रतीक्षा कर रहा था जैसा कि उससे कहा गया था जबकि शिव बाड़े की पीछे नृत्यमंडप छेतर में चला गया था शांत नृत्यमंडप ने पहले से ही नंदी को संकेत दिये दिया था कि उसके प्रभू को वहाँ कोई नहीं मिलेगा तथा पी शिव की उम्मीद बनी हुई थी और उसने आशा पूर्वक सती की प्रतीक्षा की लगबग एक घंटे तक प्रतीक्षा करने के बाद शिव को लगा कि आज निरत्य का अभ्यास नहीं होने वाला था अत्यधिक निराश होकर वो शांत मुद्रा में नंदी की ओर चल पड़ा क्या कोई है जिसे ढूणने में मैं आपकी सहायता कर सकता हूँ प्रभू उत्सुक नंदी ने पूछा कोई नहीं है नंदी भूल जाओ शिव का स्वर निराश्या भरा था नंदी समझ गया कि उसके प्रभू उसे इस विशे में बतानी की इच्छा नहीं रखते थे अता विशे बदलने का प्यास करते हुए नंदी ने कहा प्रभू आपको अवश्य ही भूख लगी होगी क्या हम विश्राम ग्रह में चले और भोजन कर ले नहीं अभी नहीं मैं इस नगर का थोड़ा चक्कर लगाना चाहता हूँ शिव ने इस आशा में कहा कि कहीं भागे उसका साथ दे और सती से उनकी मुलाकात हो जाए क्या हम राजत वेदिका पर किसी भोजनाले में जा सकते हैं ये बहुत ही अच्छा रहेगा नंदी मुस्कुराया जो राजशाही विश्टराम ग्रह के ब्राहमण प्रभावी सादे शाकाहारी भोजन से घ्रणा कर बैठा था छत्रियों के भोजलाने में मिलने वाले मसालेदार मांस की उसको कमी खटक रही थी हाँ क्या है परवदेश्वर दक्ष ने पूछा महराज मुझे इस तरह से अचाना काने का खेद है किन्तु अभी इसी समय मुझे कुछ परिशान करने वाले समाचार प्राप्त होए है और वो आपको व्यक्तिकत रूप में बताना है अच्छा वो क्या है शिव अभी से समस्य उत्पन कर रहा है आपको नीलकंठ के विशे में क्या कहना है शोप करते हुए दक्ष ने अपनी आखे उठा कर असहमती में पूछा आप इस बात को क्यो नहीं मान लेते कि नीलकंठ हमारी रक्षा करने के लिए आए है इसका शिव के बारे में विचार से कोई लेना देना नहीं है माराज गृपया मेरे समचार को तो सुन ले चेनर ध्वज ने शिव को कल उद्यान में देखा था चेनर ध्वज अभी से यहां है जी हां माराज उसकी आपके साथ समीक्षा का समय परसोनियत किया गया है चाहे जो भी हो तो चेनर ध्वज ने क्या देखा उसने भी शिव को घिनोनी हरकत करते देखा है इसका आर्थिस्पष्ट है कि हम इस बात को मान सकते हैं कि वो पूर्वा ग्रह से ग्रसित नहीं है ठीक है मैं आपकी बात मानता हूँ मगर उसने नीलकंट को क्या करते देखा उसने शिव को उद्यान में निरत्य करते देखा पर्वतेश्वर ने उत्तर दिया तो क्या ऐसा कोई कानून है जो निरत्य को परतिबंदित करता है और जिसकी जानकारी मुझे नहीं है कृपया मुझे बोलने दीजे महराज वो निरत्य कर रहा था जबकि सती उसे भाव विभोर होकर देख रही थी दक्ष की जिग्यासा सहसा आकरशित हो गई वो आगे जुपते हुए बोला और सती ने उचित व्यभार किया और जब शिव उसके करीब आने की चेश्टा कर रहा था तो वो वह वहाँ से चली गई किन्तो चेनर ध्वज ने शिव को फुसफुसाते हुए सुना जब सती चली गई अच्छा वे क्या फुसफुसाए उसने धीमे स्वर में कहा हे पवित्र जील मुझे इसे प्राप्त करने में सहायता करें मैं आप से इसके बाद फिर कभी कुछ नहीं मांगूँगा दक्ष अत्यंत प्रसन ने दिखा तुम ये कहना चाते हो कि निलकंठ को संभवता मेरी पुत्री से प्रेम हो गया है महराज आप समराजी के नियमों को भूल नहीं सकते अत्यंती परेशान प्रवतेश्वन ने संपादित किया आप जानते हैं कि सती विवाह नहीं कर सकती यही वो बात है जो हमें वैसा बनाती है जो हम है चंद्रवंशियों और नागाओं से बहतर यहां तक कि प्रभुश्री राम भी नियमों के उपर नहीं थे तो कैसी ये गवार इतना महतपूर्ण समझा जा सकता है क्या आप नहीं चाहते कि सती सुखी रहें दक्ष ने पोचा उसे पारवति किसी कारान से कहा जाता है क्योंकि वो आपकी इश्वर पुत्री है क्या आप नहीं चाहते कि वो पुना अपनी खुशी प्राप्त कर ले मैं सती को अपनी पुत्री की तरह से ही हमेशा प्रेम करता रहा हूं मैं सती को अपनी पुत्री की तरह से ही हमेशा प्रेम करता रहा हूं महराज परवतेश्वर ने अपनी आखों के भावों का दुरलब प्रदर्शन किया मैं उसके लिए कुछ भी करूँगा नियम भंग करने के अलावा आप में और मुझे में यहीं अंतर है सती के लिए मैं नियम भंग करने में भी नहीं हिचकूँगा यह वो मेरी पुत्री है मेरा रखता है और शरीर का अंग है उसने अभी तक बहुत दुख जील लिये है यदि मुझे कोई ऐसा मार्क मिलता है जिससे वो प्रसन हो सके तो मैं उस मार्क पर चलूँगा चाहे उसका परिणाम कुछ भी क्यों नहो शिव और नंदी ने अपने घोडों को रजत वेदिका के मुखे बाजार के निकट मियत इस्थान पर बांध दिया आगे बढ़ते हुए नंदी ने अपने पसंदीदा भोजनाले के लिए शिव का मारदर्शन किया ताजा ताजा पकाय गए मांस की आवंत्रा देने वाली मीठी सुगंदर नंदी की मिट गई भूब को पूरी तरह से जगा दिया था जिसकी शांती पिछले दो दिनों से राजिसी विश्राम ग्रह में नहीं हो पाई थे परंदु भोजनाले के स्वामी ने प्रवेश पर शिव को रोग दिया क्या वात है भाई? नंदी ने पूछा मुझे अत्यंत खेद है भाईयों क्यूंति मैं भी इस समय धार्मिक संकल्प कर रहा हूँ बोजनाले के मालिक ने शिव के गले की और संकेत करते हुए नम्रता से कहा और आप तो जानते हैं कि एक संकल्प ये भी है कि साथी संकल्प लेने वालों को मैं मानसाहार नहीं परोज सकता नंदी ने आश्र में बिना कुछ समझे बूजे ही कहा लेकिन किसने धार्मिक संकल्प शिव दौरा उसे बोलने से रोक दिया गया जिसने उसे अपनी आखों के इशारे से मालाओ से गूते हुए अपने गले के गलूबंद को दिखाया नंदी ने सहमती में सिर हिलाया और शिव के साथ ही बोजनाले से बाहर चला गया ये वर्ष का ऐसा समय है जब धार्मिक संकल्प लिये जाते हैं प्रभू नंदी ने विरंडिया आप क्यों नहीं यहीं बगल में प्रतीक्षा कर लेते हैं उस दूसरी दिशा में दाहिनी और कुछ अच्छे बोजनाले हैं मैं वहाँ जाकर देखता हूँ कि कोई ऐसा बोजनाले है जिसके मालिक ने संकल्प नहीं लिया हो शिव ने सहमती में सिर हिलाया रंदी शीगरता से उस ओर चला गया और अपनी वस्तों के विग्यापन नहीं कर रहा था ग्राहक बीना असफल हुए विनम्रता से बोल रहे थे यहां तक कि मोल भाव करने में भी ये इतने अच्छे विभार वाले मूर्क व्यापारी हमारे पहाडों के उपद्रवी बाजारों में एक धेली का विव्यापार नहीं कर पाएंगे शिव मेलूहा वासियों के विचितर व्यभारों की सोच में इतना गूम हो गया कि उसे नगरी धिलोरा पीटने वाले की पुकार तब तक नहीं सुनाई दी जब तक कि वो ठीक उसके पीछे नहीं आ पहुचा विकर मिस्तरियों की सवारी कृपया रास्ता दे आशर चकर शिव पीछे मुड़ा तो उसने देखा ये एक लंबा चोड़ा मेलुहा वासि छत्री उसे नीचे देख रहा था क्या आप थोड़ा बगल हटने की कृपा करेंगे महोदे विकर मिस्तरियों की सवारी अपनी पूजा के लिए यहां से यत्रा करने वाली है धिनोरा पीटने वाले का लहजा और आचरन निश्चित रूप से शालीन था किंतु शिव किसी ब्रहम में नहीं था धिनोरा पीटने वाला शिव को पूछ नहीं रहा था वो उसे बता रहा था शिव जैसे ही सवारी के गुजरने देने के लिए पीछे हड़ा तो नंदी ने धीरे से उसका हाथ इसपर्श किया मैंने एक बहुत ही अच्छा भोजनाले ढून लिया है प्रभू उल्लसित नंदी ने कहा मेरे पसंदीदा में से एक और उसका रसोई अगले कम से कम एक घंटे तक तो चालू रहने वाला है हमें खाने के लिए बहुत भोजन मिल जाने वाला है शिव ने ठाहा का लगाया ये बड़े आश्चरी की बात है कि केवल एक भोजनाले इतना भोजन बना सकेगा कि तुम्हारी भूग को शांत कर दे नंदी भी साथ में हासने लगा जफ शिव ने उसकी पीट पर थपकी लगाई जैसे ही वो मुड़े और गली में जाने लगे तो शिव ने पूछा ये विकर्म स्त्रिया कौन है विकर्म लोग प्रभू नंदी ने गहरी सांस ले कर कहा ये ऐसे लोग हैं जिने अपने पूर्व जन्म के पाप के लिए इस जन्म में दंड मिला है इसलिए उन्हें ये जीवन मर्यादा के साथ जीना होता है और उन्हें अपने दुख को गरिमा के साथ सहन करना होता है यही एक उपाय हैं जिससे वे अपने पूर्व जन्म के पापों को अच्छे कर्म से स्वच्च बना सकते हैं विकर्म पुरुशों के लिए उनके अपने अलग प्रकार के प्रायश्चित हैं और इस्तरियों के लिए अलग आदेश हैं हम जिस मार्ग से अभी आएं हैं वहाँ पर विकर्म इस्तरियों के एक सतवारी जा रही थी क्या उनकी पूजा भी एक आदेश है sécurité शिव ने पूछा जी हाँ प्रभू विकर्म इस्त्रियों को बहुत सारे नियमों के पालन करने होते हैं उनको मुक्ति के लिए पवित्र करने वाले अगनी देव की पूजा प्रतेक महीने एक विशेश अधिदेश के अनुसार की करनी होती है उन्हें विवाह करने के अरुमती नहीं होती क्योंकि वे अपने बुरे भागे के कारण उनके जीवन को विश्युक्त कर सकते हैं जिनसे वे विवाह करते हैं उन्हें ऐसे किसी को स्पर्ष करनी के अरुमती नहीं होती जो उनके निकट के संबंधी अर्थात परिवार वाले नहीं है अथवा जिने वे अपने सामाने करतव्यों के कारण स्पर्ष ना कर रहे हो इसके अतरिक्त भी कई अन्य प्रावधान हैं जिनके बारे में पूरी जरा से मुझे पता नहीं है यदि आपको उत्सुपता है तो हम अगनी मंदिर के पंडित से मिल सकते हैं जो विकर्म लोगों के बारे में आपको सब कुछ बता सकते हैं नहीं मैं इस समय पंडित से नहीं मिलना चाहता शीब ने एक हलकी मुसकान के साथ कहा वो अपने ब्रामक और गूर दर्शनों से मुझे निश्चे ही तंग करेगा लेकिन एक बात बताओ कि नने कौन लेता है कि विकर्म लोगों ने पूर्व जन्मे पाप किया है उनकी अपने कर्म प्रभू नन्दी ने कहा तो उसकी आँखे इस प्रकार संकेत दे रही थी जैसे ये तो बहुत ही इस पश्च था उधारन के लिए यदि एक इस तरी मरत बच्चे को जन्म देती है तो उसे ये दंड उसके अपने पूर्व जन्मे में किया गया कोई पाप होता है या फिर यदि किसी वेक्ति को ऐसी बीमारी पकर लेती है जिसके कारण उसे लकवा मार जाता है तो ये उसके साथ क्यों होगा यदि प्रकरती में उसे उसके पूर्व जन्म के लिए दंडित ना किया हो ये मुझे बहुत ही बेहुदा प्रतीत होता है एक इस तरी किसी मरत बच्चे को जन्म देती है उसका कारण ये हो सकता है जिसके की गर्बावस्ता के दौरान उसने परियाप्त रूप से देखभाल ना की हो या फिर ये किसी बीमारी के कारण भी हो सकता है ये कोई कैसे कह सकता है कि उसके पूर्व जन्म के पापों के कारण उसे दंडित किया गया है शिव के विचारों से नंदी इस्तब्द था उससे कुछ भी कहते नहीं बन पा रहा था वो एक मेलूहा वासी था और गम भीरता से कर्म की अवधारना को मानता था जो कई जन्मों तक चला करता था वो धीरे से बढ़बढ़ा है यही नियम है प्रभू देखो इमानदारी से एक बात कहूं ये नियम वस्तुता मुझे अनुचित लगता है नंदी के निराश मुक से प्रतीत हुआ कि वो पूरी तरह से हताश था कि मेलूहा के बारे में इतनी मूलभूत अवधारना को शिव समझ नहीं पाए थे किन्तु शिव ने जो कहा था उसका विरोध ना करने के डर से उसने अपना परामर्श अपने पास ही रखा आखिरकार शिव उसके प्रभू थे नंदी को उदास देकर शिव ने उसकी पीट धीमे से थप थपाई और कहा नंदी वो मेरा अपना विचार मातर था यदि ये नियम तुम्हारे लोगों के लिए काम करता है तो मुझे विश्वास है कि इसके पीछे कोई ना कोई तरक अवश्य होगा तुम्हारा समाच कभी कभी कुछ विचितरताओं से भरा लगता है लेकिन इसमें ऐसे लोग हैं जो बहुत ही सब है एवं इमानदार हैं ये सुनते ही नंदी के मुख पर मुसकान तुरंत ही लोटाई और उसका पूरा ध्यान उस समय की सबसे गंभीर समस्या पर चला गया उसकी व्रहद भूक वो बोजनाले में जैसे घुसा जैसे जंग जीतने जा रहा हो दबी हुई हसी हसते हुए पीछे पीछे शिव भी इसके साथ बोजनाले में प्रवेश कर गया थोड़ी सी दूरी पर मुख ये मारक पर विकर्म इस्त्रियों की सवारी शान्ती से चली जा रही थी वे सभी लंबे अंगवस्त्रम से आच्छादी थी जो पवितर नीले रंग में रंगे हुए थे उनके सिर्फ पशाताप में नीचे जुके हुए थे उनकी पूजा की थालियों में तरह तरह की पूजा सामगरियां भरी हुई थी सामानी रूप से शान्त बाजार की गलियां म्रत्किय शान्ती का अनुभाव दे रही थी जब विदैनी इस्त्रिया वहां से बेकार में संकलित किये हुए बस्तों के समान गुजर रही थी उस सवारी के ठीक मद में अपना सिर नीचे जुकाय हुए नीले अंगवस्त्रम पहने हुए जिसने उसके सिर से पाउं तक के शरीर को पूरी तरह सा ढख रखा था जिससे शिव देख नहीं पा रहा था वो कोई और नहीं सती थी जिसका मुख निराशा पूर्ण गरिमा का चित्र बना हुआ था इस प्रकार हम कहा थे प्रभू दूसरे दिन जैसे ही शिव और नंदी उनके नीजी कारयाले में आराम से बैठ गए तो दक्ष ने कहा प्रभू श्री राम जो परिवरतन लाए थे हम उस विशे पर बाचीत कर रहे थे माराज और उन्होंने कैसे स्वधर्म त्यागी ब्रामणों के विद्रों को पराजित किया था शिव ने उत्तर दिया आप बिलकुल सही है दक्ष ने कहा प्रभू श्री राम ने स्वधर्म त्यागी ब्रामणों को निश्य ही पराजित किया था किन्तों उनके विचार में जो मूल कारण था वो और भी गहरा था ये प्रश्ण मातर कुछ ब्रामणों के बारे में नहीं था जिन्नोंने नियमों का पालन नहीं किया था असल समस्य थी कि किसी विक्ति के अपने प्राकरदे कर्म एवं समाज जो उसे करने पर मजबूर करता था ये उनके मधिका एक संगर्ष था मैं कुछ समझा नहीं महराज यदि आप विचार करें कि स्वधर्म त्यागी ब्रामणों के साथ वो क्या अधारबूत समस्या थी कुछ ब्रामण छत्री बनना चाहते थे और शासन करना चाहते थे कुछ ब्रामण वैश ही बनना चाहते थे ताकि धन कमा सके और अपना जीवन विलासिता में बिता सके जबकि उनका जिन्म उन्हें ब्रामण के रूप में स्थापित कर देता था लेकिन मैंने सोचा था कि भगवान ब्रामा ने विधान बनाया था कि प्रतियोगीत आत्मक परिक्षाओं के बाद ही कोई ब्रामण बन सकता था शिव ने कहा ये सही है प्रभू किन्तु समय के साथ इस चैन प्रक्रिया ने निस्पक्षता खो दी थी ब्रामण के संतती ब्रामण बनने लगी शत्री के संतती शत्री बनने लगी और इसी प्रकार अन्यों की भी चैन की आपचारिक व्यवस्ता शीगरी समाप्त हो गई एक पिता ये सुनिशित करने लगा कि वो अपने पुत्र एवं पुत्री को सभी संसाधन एवं सहायता उपलब्द कराए जिससे कि वे उनकी ही जाती में बना रहे और इस प्रकार जाती व्यवस्ता सखत हो गई तो इसका अर्थ ये भी हुआ कि ऐसा भी व्यक्ति हुआ होगा जो कि ब्रामण बनने के लिए परियापत रूप से गुड़वान होगा किन्तु यदि उसने शूद्र माता पिता के घर में जन्म लिया होगा तो उसे ब्रामण बनने का आउसर नहीं मिलेगा शीव ने वस्तों पर आधारी ताचार विवहार करता है तो वो समाज स्थिर नहीं रह सकता उनका विचार था कि एक विक्ति की जाती कर्म के आधार पर ही किया जा सकता है उसके जन्म से नहीं उसके लिंग से नहीं इसमें कोई अन्यकारान हस्तक शेप नहीं कर सकता है ये एक कद्येविक नतर होगा इसलियwydd ब्राम्बर का बच्चा कम योगिता होने पर भी ब्राम्बर बन जाएगा जब की शूदर बच्चा नहीं sti बच्ची के लिए हिस्वेवस्था में योगिता कहा है यही भगवान श्री राम की सहज योगिता थिश्यव परवतेश्वर मुस्कुराया निसंदे वे एक दीर सेनपती एक प्रतिभाशाली प्रशासक और न्याय प्रिय निरनाय कुशल वेक्ति थे किन्तों उनकी सबसे बड़ी देन इस वेवस्था को बनाने में है जो ये सुनिश्चित करता है कि एक वेक्ति का कर्म केवल उसकी योगिता पर आधारित होता है किसी अन्य बात पर नहीं वही वेवस्था है जिसने आज मेलूहा को बनाया है जो वो आज है इतिहास में सबसे महान सामराज है आप सोमरस की भूमिका को अंदेखा नहीं कर सकते परवतेश्वर दक्ष ने कहा प्रभुश्री राम का सबसे बड़ा योगदान था सबको सोमरस प्रदान करना ये अम् प्रवतेश्वर की और मुड़ने से पहले शिव ने कहा लेकिन वह व्यवस्था क्या थी जो प्रभुश्री राम ने स्थापित की थी व्यवस्था बहुत सरल है प्रवतेश्वर ने कहा जैसा कि हम सहमत है कि सर्वोत्तम समाज वह है जहां किसी व्यक्ति की जाती उसकी यो सब्सक्राइब करता है यह विवस्था ढंग से संचालेथ हो इसके लिए मैंका नामक एक महान और शधाले नगर की स्थापना नर्मदा नदी के उत्तर में सुदूर दक्षिण में की गई सबी गर्भणी इस्तरी को जनन के लिए वहां की यातरा करनी पड़ती है उस नगर में केवल गर्भणी इस्तरी को ही जाने की अनुमती दी जाती है किसी अन्नी को नहीं किसी अन्य को नहीं? उसके पती उसके माता पिता को भी नहीं? शिव ने पूछा नहीं, इस नियम का कोई अपवाद नहीं है, मातर एक को छोड़कर इस अपवाद को लगबग 300 वर्ष पहले लागू किया गया था कुलीन परिवारों के पती एवं माता पिता को उस नगर में प्रवेश दिया गया था परवतेश्वर ने उत्तर लिया, उसके भाव कह रहे थे कि प्रभुश्री राम की वैस्ता में इस भ्रष्टचार से वो पूर्टा असेहमत था तब गर्भिणी इस्तरियों की देखभाल मैका में कौन करता है और शिधाले के कर्मचारी वैसकार में दक्षिता से प्रसिक्षित है परवतेश्वर ने कहना जारी रखा एक बार जब बच्चे का जन्म होता है तो उस बच्चे को स्वास्त कारणों से मैका में ही रखा जाता है जबकि माता अपने नगर लौट आती है बीना बच्चे के ही? स्पष्ट रूप से आश्चर चकित शिव ने पोचा हाँ परवतेश्वर ने थोड़ी तेवरी चड़ा कर कहा जैसे कि संसार में इससे अधिक इस पष्ट तथे हो ही नहीं सकता था उसके बाद बच्चे को मेलूहा के गुरुकुल में भीजा जाता है जो की एक विशालकाए गुरुकुल है और मैका के निकट ही है प्रतेग बच्चे को पोड़ता एक प्रकार की सिक्षा का लाभ प्राप्त होता है सामराजी के उपलब्द संसादनों के साथ वे बड़े होते हैं क्या वे माता पिता एवं बच्चे से संबन्द आकड़े रखते हैं निसंदेव रखते हैं कि दुवे आकड़े अत्यधिक गोपनी रखे जाते हैं और वेमेका के आकड़ा अधिकारी के पास ही होते हैं इसका सालहारान सा अर्थ ये होगा कि गुरुकुल एवं शेश सामराज्ज में किसी को भी ये नहीं पता होगा कि उस बच्चे को जन्म देने वाले माता-पिता कौन है शिव ने तरक दिया क्योंकि जो वो सुन रहा था वो उसके परिणामों के बारे में सोच रहा था इस प्रकार प्रतेग बच्चा चाहे वो ब्राहमर परिवार में जन्मा हो अत्वा शूद्र परिवार में उनको एक समान मानकर गुरुकुल में रखा जाएगा हाँ, परवतेश्वर मुस्कुराया प्रकर ट्रूप से वो इस व्यवस्था पर गर्वित था जब बच्चा किश्योर हो जाता है तो उसे सोमरस भी दिया जाता है इस प्रकार प्रतेग बच्चे को सफल होने के लिए पूर्टा एक समान असर प्रदान किये जाते हैं 15 वर्ष के आयू होने पर जब बच्चे वयस्कता को प्राप्त कर लेते हैं तो सभी बच्चों की एक व्यापक परिक्षा ली जाती है इस पर इक्षा के प्रेणाम ये निरने देते हैं कि वे बच्चे क्या होंगे ब्रामण, छत्री, वैश या शूद्र कनकला ने बीच में ही कहना प्रारम कर दिया और उसके बाद बच्चों को एक वर्ष तक उस जाती से संबंदित विशेश प्रसिक्षन दिप्रदान किया जाता है वे अपने वर्ण के रंग के फीते पहनते हैं शुद ब्रामण के लिए, लाल छत्री के लिए, हरा वैश के लिए और काला शूद्र के लिए और अपने अपने जाती गुरुकुल में शेश पढ़ाई के पूरी करने के लिए वापस चले जाते हैं और इसी कारण से आपकी जाती व्यवस्था को वर्ण व्यवस्था कहा जाता है शिव ने कहा वर्ण कार्थ रंग है क्या मैं सही हूँ जी हाँ प्रभू मुस्कान लिये कनखला ने कहा आप अत्यंत ही चौकनने हैं कनखला की ओर तिरसकार पूर्ण दृष्टी से देखती हु तब उनका आवंटन उनकी जाती के आविय तक माता पिता को कर दिया जाता है उधारन के लिए यह किसी ब्राहमन शिव ने आशर से कहा क्योंकि इस अत्यंती ही सुन्दर सरल व्यवस्था ने उसके मन को अभीभूत कर लिया था प्रतेक व्यक्ति को उसकी योगिता के अनुसार हिस्थान दिया जाता है इस विवस्था की प्रभाविता और इसका आउचित विसमे कारक है समय के साथ प्रभू दक्ष ने बीच मही टोका हमने पाया कि उची जाती का प्रतिशत पूर्ण जन्संक्या में दिन बढ़ता ही जा रहा है इसका अर्थ है कि इस जगत में सब में प्रगर्टि करने की योगिता है करना मातर इतना है कि सभी बालकों को उची तवसर प्रदान किये जाए तो फिर नीची जाती वाले प्रभु श्री राम को इसके लिए अवशी ही बहुत अधिक प्रेम करते होंगे शिव ने पूछा उन्होंने सफल होने के लिए उन्हें वास्तविक आउसर प्रदान किये हैं हाँ वे सही में उन्हें बहुत प्रेम करते हैं परवतेश्वर ने उतर दिया वे इनके सबसे अधेक निष्ठावान अनुयाई है जैश्री राम लेकिन मेरा अनुमान है कि बहुत सी माताएं इससे प्रसन नहीं होंगी मैं इसकी कलपना भी नहीं कर सकता कि एक इस्तरी अपने बच्चे के जन्व के तुरंद बाद ही उसे त्यागने के लिए सुएक्षा से एक्चुक होती होगी ये जानते हुए कि वो अब उसे फिर कभी नहीं मिलेगा परंद ये व्रहद अच्छाई के लिए है परवतेश्वर ने इस मुर्खता से भरे प्रतीत होते प्रशन पर नागभौ सी कोड़ करका और फिर प्रतेक माता जिसे संतान चाहिए आविदन कर सकती है और उसे उसके इस तर एवम चाहत के अनुरूप संतान का आवंडन भी हो सकता है एक माता के लिए इससे बुरा कुछ नहीं हो सकता है कि उसकी संतान उसकी अपेक्शाओं पर खरी न उतरे शिव ने परवतेश्वर के इस विवरार पर तियोरी चड़ाई लेकिन तरको को चलने दिया और बोला मैं इसका भी अनुमान लगा सकता हूं कि बहुत तेरे उची जाती वाले जैसे ब्रामण इसलिए प्रभुश्री राम से खुश नहीं होंगे आखिरकार उन्होंने सत्ता पर अपनी पकड़ खो दी थी जी हाँ दक्ष ने आगे का बहुत सी उची जातियों ने प्रभुश्री राम के इस सुधार का विरोध किया था केवल ब्रामण उने ही नहीं बलकि यहां तक कि छत्त्रियों एम वैश्यों ने भी प्रभुश्री राम ने उन्हें पराजित करने के लिए बड़े बड़े युद्र लड़े पराजित होने वाले जो बच गए वे ही आज चंद्रवंशियों के रूप में हमारे समक्ष है तो आपके बीच का जगड़ा इतना पुरा ना है जी हां दक्ष ने कहा चंद्रवंशी भरष्ट एवं घिनोने लोग है कोई नतिक्ता नहीं कोई धर्माचार नहीं वे हमारी समस्याओं के सुरोत है हम में से कुछ लोगों का मानना है कि प्रभुश्री राम बहुत दयालू थे उन्हें इनको पूरी तरह से नश्ट कर देना चाहिए था किन्तु उन्होंने इन्हें छमा कर दिया और जीवीत रहने दिया वास्तविक्ता तो ये है कि हमें प्रभुश्री राम की जन्मभूमी आयूद्या में चंदरवन्शियों के शासन का संताब जहिलना पड़ रहा है इससे पहले कि शिव इस सूचना पर कोई प्रतिक्रिया व्यक्त कर पाता नए प्रहार का घंटा बजगया था सभी लोगों ने नए आने वाले घंटे के लिए छोटी सी प्रातना की शिव ने ततकाल है खड़की के ओर देखा उसके मुख पर प्रत्याशा के छवी उबरी शिव के भावो को देखकर दक्ष मुस्कुराया हम लोग मध्यान भोजन के लिए प्रस्थान कर सकते हैं प्रभू किन्तु यदि आपको कोई अन्य अनुबंध है जिसे आप पूरा करना चाहते हैं तो हम लोग इस परिचर्चा को कल पुना प्रारंब कर सकते हैं पर वतेश्वा ने दक्ष को तीछन द्रश्टी से असहमती पूर्ण रूप से घूरा उसे पता था कि समराण आखिरकार क्या करना चाह रहे थे ये बहुत ही अच्छा रहेगा महराज शिव मुस्कुराया क्या मेरा चेहरा इतना पारदर्शी है जी हाँ प्रभू किन्तु ये तो आपके पास उपहार स्वरूप है मिलुहा में इमानदारी से बढ़कर कोई भी वस्तु मुलिवान नहीं है आप अपने अनुबंदी के लिए क्यों नहीं प्रस्थान करते हैं और हम लोग इस मुलाकात को कल प्राता पुना आयोजित करेंगे दक्ष को बहुत-बहुत धन्यवाद ग्यापित करते हुए शिव कमरे से नंदी के साथ बाहर निकल गया शिव उत्तेजना एवं कपकपी के साथ बाड़े की और बढ़ रहा था जैसे ही उसने उस उद्ध्यान से ढोल की थापो की आवास सुनी तो उसने नंदी को विश्राम ग्रह में जाकर मध्यान भूजन करने के लिए भेज दिया वो अकेला रहना चाहता था उसने आनंदा तिरेक की एक घहरी सांस ली और बाड़े की पीछे पहुँचा तो उसने पाया कि गुरुजी एम कृतिका की सावधान दरश्टी के अंतरगर सती निरत्य का अभ्यास कर रही थी इस समय आपको देखकर प्रसनता हुई शिव गुरुजी ने आपचारिक नमस्ते करते हुए खड़े उकर कहा खुशी तो मुझे हो रही है गुरुजी शिव ने जुकते हुए उनका आदर प्रदान करते हुए उनके पाउं का इसपर्श किया सती फर्श की और टक्टकी लगाये देख रही थे कृतिका ने उत्साह पूर्वा कहा आपके निरत्य को मैं अपने मन से निकाल ही नहीं पा रही हूँ इस प्रशंसा पर शिव का मुख सुर्ख हो गया था ओ वो इतना वी अच्छा नहीं था अब आप प्रशंसा सुनने के लिए बेताव हो रहे हैं कृतिका ने चिरखानी के मैं सोच रहाता है कि हम वहीं से शिरुवात कर सकते हैं जहां पिछली बार हमने अपनी बात छोड़ी थी शिव ने सती की और मुड़कर कहा मुझे नहीं लगता कि मैं आपको निरत सिखाने वाला या उस तरह का कोई बन सकता हूँ मैं तो केवल आपका निरत देखना चाहता था सती ने अनुभाव किया कि उसका वो विचितर सा असहल भाव दुबारा आ रहा था ये शिव के बारे में ऐसा क्या है जो मुझे अनुभाव करा रहा है कि उससे बात करने में मैं नियम का उलंगन कर रही हूँ उसे पुरुषों से बात करने के अरुमती थी जब तक कि वो एक निश्चित आदर पूर दूरी बनाये रखें मैं स्वयम को दोशी क्यों महसूस करूं मैं अपनी ओर से पूरा प्रयतने करूंगी सती ने आपचारित्ता के साथ कहा मैं कैसे सुधार कर सकती हूँ उसके बारे में आपके विचार से मुझे लाभानवित होना है मैं सच में ही आपके निरत्ति की कुशलता का आदर करती हूँ आदर? आदर क्यो? प्यार क्यों नहीं? शिव नम्रता से मुस्कुराया उसके अंतरमन ने कहा कि अभी समय कुछ भी कहना उसे पूरे च्छड को नश्ट कर देना होगा सती ने एक गहरी सास ली अपने अंगवस्तरम को कमर के चारो और लपेट कर बांध लिया और नट्राच की मुद्रा बना ली शिव मस्कुराया जैसे ही उसने महसूस किया कि धर्ती माता उसकी शक्ती एवा मूर्जा को सती में प्रचेपित कर रही है पृत्वी से उरजा प्राप्त करके वो खड़ी हो गई और सती ने निरत्य शुरू कर दिया और सचमुछ में ही उसके निरत्य में सुलहार हो चुका था ऐसा प्रतीत हो रहा था कि भाव उससे प्रस्पृतित हो रहे थे वो हमेशा सही तकनी की रूप से सही थी किन्तु उसके मनों भावों के सची लगन ने उसके निर्टे को अलग स्थरवर पहुचा दिया था शिव ने महसूस किया कि आवास्तविक्ता का एक स्वपन मैबूद उसे पुना वशिभूत कर रहा था सती ने जब अपने फुर्तीले शरीर से निर्टे के अलग अलग परदों का प्रदर्शिन करना शुरू किया तो उसका चुम्बकी आकरशन शिव को खीच रहा था कुछ छड़ के लिए शिव को ऐसा प्रतीत हुआ जैसे कि निर्टे में जिस पुरूश की वो कामरा कर रही थी वो और कोई नहीं स्वेम शिव है था अंतता जब उसने निर्ट समाप्त किया तो दर्शक गणों ने सतकाल ही तालियों की गढ़गढाहर से उसकी निर्ट की प्रशनसा की ये आपके द्वारा किया गया अब तक का सर्वोतम निर्त था गुरुजी ने गर्व के साथ कहा धनेवाद गुरुजी सती ने जुकते हुए कहा उसके बाद आशापूरक दृष्टे से शिव की ओर देखा ये आती सुन्दर था शिव ने लगवग चिला कर कहा सर्वता उत्करष्ट मैंने आपसे कहा था ना कि आप में योगिता है मैंने सोचा कि आकरमण करने वाले द्रश्य में मैंने निर्त पद ठीक नहीं किये थे सती ने आलोचनात्माग धंग से बात कही आप स्वयम पर कुछ अधीखीट दावाव डाल रही है शिव ने दिलासा दिया वो एक बहुत छोटी भूल थी वो भूल मातर इसलिए हुई क्योंकि आप अपनी कोहनी का एक कोण भूल गई जिस कारण आपका अगला निर्त पद थोड़ा अजीब लगा बड़ शीगरता से उठते हुए शिव ने कहना जारी रखा चलिए मैं आपको दिखाता हूँ वो सती तक चल कर पहुचा और उसने सही कोण बनाने के लिए सती का हाथ पकड़ा सती भैभीत होकर तुरंत ही पीछे हट गई और गुरू जी एवं कृति का हैरान परशान दिखे शीव को ततकाल ही महसूस हो गया था कि कुछ बहुत ही बुरा हो गया था मुझे शमा करे शीव ने वास्ताओं में खेद से कहा मैं तो केवल ये दिखा रहा था कि कोहनी की स्थिदी कहा होनी चाहिए थी इस तब एवं जड़वत सती शीव को गूर रही थी गुरू जी पहले वेक्ति थे जिन्नोंने अपना विवेक पुना प्राप्ति किया और उन्हें बोध हाया कि शीव को आवशी ही शुद्धी करण पूजा के लिए जाना चाहिए अपने पंडित के पास जाईए शिव उनसे कहिए कि आपको शुद्धी करण के आवशकता है दिन के समाप्त होने से पहले ही जाईए क्या ये शुद्धी करण क्या है मुझे इसकी क्यों आवशकता है कृपया आप शुद्धी करण के लिए जाये शिव सती ने कहा तो उसकी गरवीली आँखों से अश्रुधारा प्रवाहित होने लगी थी यदि आपको कुछ भी होता है तो मैं स्वयम को कभी भी छमा नहीं कर पाऊंगी मुझे कुछ भी नहीं होगा देखिए मुझे बहुत है जिदि आपको इस पर्ष करके मैंने किसी नियम का उलंगन किया है मैं ऐसा दुबारा नहीं करूंगा कृपया इसको इतनी बड़ी बात ना बनाईए ये बड़ी बात है सती ने चीख कर रोते हुए कहा सती की इतनी कड़ी प्रतिक्रिया ने शिव को हिला दिया ऐसी कौन सी बड़ी बात हो गई है जो ये लोग इतनी बड़ी बात बनाते जा रहे हैं कृतिका सती के निकड़ गई कि इस प्रकार की इस पर्ष नहों और फुस्पसा कर कहा हमें घर चलना चाहिए देवी नहीं नहीं कृपा करके रुकिये शिव ने विंती कि मैं आपको इस पर्ष शुद्धी करण के लिए अवश्य जाये किरपिया भूलियेगा नहीं शिव के मुख पर ना समझने वाले विद्रों के भाव देखकर गुरू जी ने सलाह दी उसकी बात माने शिव वो आपके भले के लिए ही ऐसा कह रही है ये क्या बेवकूफी है उस मुख सुईकृती पर उसके हताशा भरे प्रयासों ने अंतता उसके शोक ग्रस्त सोचों को तोड़ दिया तो शिव चिलाया वो राजसी विश्राम ग्रह के सोने वाले कमरे में लेटा हुआ था वो शुद्धी करण के लिए नहीं गया था उसने इस बारे में जानने का प्रैत्न भी नहीं कि क्या था कि वो रस्म क्या थी सती को चूने पर मुझे शुद्धी करण की क्या शकता है मैं तो उसे हर संभव प्रकार से चूते हुए अपना शेज जीवन बिताने की इच्छा रखता हूं क्या मुझे प्रति दिन उसे चूने पर शुद्धी करण करवाना पड़ेगा पक् शीवने अपने ही मन में कहा सथी ऐसा कुछ नहीं सोचती है वह एक भली स्त्री है लेकिन अगर यह सच है हो सकता है कि वह जानती हो कि मैं नील कंठ हूं अध्याय साथ प्रभु श्री राम का अधूरा कार्या आप आज प्राता कुछ विचलित प्रतीत हो रहे हैं प्रभु क्या आप ठीक हैं चिंतित दक्ष ने पूछा हूं शिवने उपर देखा और कहा मुझे च्छमा करें महराज मैं थोड़ा अन्यमनस्क था दक्ष ने चिंतित भाव से कनकला को देखा उन्होंने पिछली रात्रे को भोजन के समय सती को भी इसी प्रकार के विशाद भरे चे ठीक है जैसा आप कहें चिंतित दक्ष ने कहा हम लोग प्रभू श्री राम द्वारा समाज में लाए गए परिवर्तनों के बारे में बात कर रहे थे जी हां शिवने अपने सिर को हलका हिला कर कहा ताकि वो सती द्वारा किये गए अंतिम अनुरोध के चित्र को मन से निकाल सके मैका विवस्था ने अत्यन थी अच्छी तरह से काम किया हमारा समाज तेजी से बढ़ने लगा इस प्रित्वी पर हमारी भूमी पहले से ही सबसे अधिक संपदा संपन रही है किन्तों पिछले 1200 सालों में हमने बड़े ही नाटकी धंग से अन्य लोगों की तुलना में आसाधाना प्रगतिकी आज मेलूहा समस्त विश्व में सबसे धनी एवं शक्तिशाली सामराज बन चुका है हमारे नागरिक एक आदर्ष जीवन जीते हैं कोई अपराद नहीं है लोग वही करते हैं जो उनके लिए सबसे अच्छा होता है ना कि उन्हें अनुचित सामाज अजिक आदेश द्वारा कुछ बुरा करने को विवश होना पड़ता है हम किसी अन्य देश पर जीत की मंशा से अत्वा कारण ही आकरमर नहीं करते असल में हमारा समाज एक आदर्ष समाज बन चुका है जी हां महराज शिवन वारतलाप में धीरे धीरे संबलित होते हुए स परवतेशवर ने आकरामक्ता से तर्क दिया आप सोचते हैं कि आदर्ष है परवतेशवर शिवने नम्रता से पूछा क्या मेलुहा में सब कुछ वैसा ही होता है जैसा प्रभु श्रीराम ने अध्देश दिया था परवतेशवर चुप हो गया चाहे वो इसके उत्तर को अ अद्भुत हैं यहां सब कुछ बहुत ही सुव्य वस्थित प्रतीत होता है एक बात मेरी समझ में नहीं आ रही है कि तब आप लोग अपने भविश्य को लेकर इतने चिंतित क्यों हैं आखिर समस्या क्या है नील कंट की क्यों आवशकता है मुझे ऐसा कुछ भी दिखाई नह से करें प्रभु नील कंट की आवशकता इस कारण से है कि हमारे सामने ऐसी चुनोतियां हैं जिनका हम मुकाबला नहीं कर सकते हैं हम अपने तक ही सीमित रहते हैं और दूसरे सामराज को उसके हिसाब से जीने देते हैं हम दूसरे समाजों से व्यापार करते हैं किन्तु कभ और महराज अनुमानता वे ऐसा नहीं चाहते नहीं वे ऐसा नहीं चाहते हैं क्यों एक साधारान सा शब्द है प्रभू दक्ष न उत्तर दिया इर्श्या वे हमारे बहतर तरीकों से घणा करते हैं हमारी प्रभाव शाली पारिवारिक व्यवस्था उनकी आँखों में खटकत सुधार करने के बजाए हमें नीचा रखकर अपने स्तर पर ले जाना चाहते हैं मैं समझ सकता हूं मीरा कबिला का इलाश परवत पर अत्यधिक इर्श्या के सामना करता था क्योंकि मान सरोवर जिल के किनारे पर हमारा नियंत्रा था और इस प्रकार हमारे पास सबसे उप्य संद्रवंशियों को यह पता चल गया कि यह सोम्रस ही था जिसने हमारी श्रिष्टता को प्रत्याभूत किया था हास्यपद बात यह है कि उन्हें सोम्रस का ग्यान है किन्तुवे पूंजीकत उत्पादन करना नहीं जान सके हैं जैसा कि हम लोग करते हैं और इस प्रकार वे उसके समस्त लाब नहीं उठा पा रहे हैं बीच में बोलने के लिए छवा महराज लेकिन इस सोम्रस का उत्पादन कहा होता है इसका उत्पादन एक गोपनी इस्थल पर होता है जिसका नाम मंदार परवत है सोम्रस का चूरन वहां बनाया जाता है और उसके बाद समस्त साम क्वाली नहीं हो सके क्योंकि उनके पास कभी भी परियाप्त मात्रा में सोमरस नहीं रहा है इर्षा के कारण उन्होंने सोमरस को नश्ट करने एक घुमावदार रास्ता अपनाया ताकि अंतता हमें नश्ट कर सके सोमरस का एक बहुत ही महतपूर्ण घटक है सरस्फती नदी का जल किसी और सुरोत का जल इसमें काम नहीं करता है सच में क्यों हमें इसका ग्यान नहीं है प्रभू हमारे वैग्यानिक इसकी व्याक्या नहीं कर पाए है इसी कारण से चंदरवशियों ने हमें नुकसान पहुचाने के लिए सरस्वती की हत्या करने का प्रयाष किया। नधी की हत्या ? शिव ने आविश्वास के साथ कहा जी हाँ प्रभू दक्ष ने कहा और उसकी बच्चों जैसी आंखे चंद्रवंशियों के इस विश्वाजगात पर जलने लगी सरस्वती नदी का उद्गम उत्तर में दो विशाल नदियों सतलज एवं यमुना के संगम से होता है प्राचीन समय में सतलज एवं यमुना नदियों की धाराएं तटस्त छेतर में हुआ करती थी हम दोनों ही अर्थात सूर्यवंशी एवं चंद्रवंशी वहां जाकर सोमरस के लिए जल लेकर आते थे लेकिन उन्होंने सरस्वती की हत्या कैसे करने का प्रयास किया था महराज उन्होंने यमुना थारा के मार को बदल दिया ताकि वो दक्षण की और नजाकर पूरू की दिशास से मुख्ये ऐसा कुछ करने से साफ इंकार कर दिया उन्होंने दावा किया कि किसी छोटे से भूकम के कारण समय के साथ नदी ने स्वयम ही अपनी धारा का प्रवाहा बदल लिया था और उससे भी बुरा यह कि उन्होंने अब दावा कर दिया कि चुकि नदी ने स्वयम ही अपनी धारा का करवादेश्वर ने कहा महराज के पिता समराग ब्रह्म नायक की निरत्त में की बूमी और उनके सासन को रहने दिया यहां तक हमने युद्ध की छतिपूर्ती या वार्षिक शुल्क भी नहीं मागा उस आत्मसामरपड समझोती कि एक मात्र शर्त थी यमुना की वापसी हमने यमुना को पुना उसके मौलिक धारा में प्रवाहित कर दिया ताकि वो सरस्वती से मिल सके आप उस युद्ध में लड़े थे परवतेश्वर हाँ परवतेश्वर ने कहा उसका सीना गर्व से फूला हुआ था उस समय में मात्र एक सिपाही था किन्तो मैंने वो युद्ध लड़ा था दक्ष की और मुर्टे हुए शिव ने पूछा तो फिर अब समस्थ्या क्या है आपके शत्र बहुत अच्छी तरह से पराजित हुए माहराज फिर भी सरस्वती मर क्यों नहीं है हमारा मानना है कि चंद्रवन्शी एक बार पुना कुछ कपट कर रहे है हम अभी तक कुछ भी अच्छी तरह समझ नहीं पाए है उनकी पराजय के बात हम दोनों सामराजियों के मत्ध के छेतर को किसी सामराजी की निजी भोमी से प्रतागोशित कर दिया गया और उस पर जंगल उग गए थे उस छेतर में यमुना की प्रारंभिक धारा भी सम्मले थे हमने उस समझोते का उनपालन किया और छेत्र को कभी भी छेडा नहीं ऐसा प्रतीत होता है कि उन्होंने जो वचन अपनी योर से दिया था उसका पालन नहीं किया क्या आप निश्यत रूप से ये कह सकते हैं महराज क्या उस छेत्र का निरीक्षन किया गया है क्या चंदरवंशियों के प्रतिनिदी से आपके सामराज में इसके बारे में विचार विमर्ष हुआ है क्या आप ये कहना चाह रहे हैं कि हम असत्य बोल रहे हैं परवतेश्वर ने प्रतिरोध किया एक सच्चा सूरिवंशी कभी असत्य वचन नहीं कहता परवतेश्वर दक्षर ने डाटते हुए क्रोध में कहा प्रभू के कहने का वैसा कोई तात्परे नहीं था मेरी बात ध्यान से सुनिये परवतेश्वर शिम ने नम्रता से कहा यदि मैंने अपने देश में आकारण युद्धों से कुछ भी सीखा है तो वो ये है कि युद्ध का आश्रे अंतिम होना चाहिए यदि कोई अन्य समाधान है तो इसमें कोई हानी नहीं है कि कुछ युवा सैनिकों की जीवन रक्षा की जा सके एक मा कही ना कही हमें दू आवाश्य देगी हम लोग युद्ध ना करें बहुत अच्छा क्या महान मुक्तिताता हमें मिला है परवतेश्वर ने मन ही मन में बुद्बुदाते हुए कहा क्या आपको अब भी कुछ कहना है परवतेश्वर कनकला ने चिल्ला कर कहा मैंने आपको पहले ही कहा था आप नीलकंट का अनादर मेरी उपस्तिती में नहीं करेंगे मैं आपसे आग्या नहीं लेता परवतेश्वर गुराया बहुत हुआ दक्ष ने आदेश दिया और शिव की ओर मुड़कर कहा मुझे शमा करे प्रभू आप सही है आश्वस्त हुए बिना हमें युद्ध की घोष्रा नहीं करनी चाहिए इसी कारवर से मैंने अब तक युद्ध को टाला हुआ है किन्तु इस विशे में तत्यों को देखिए पिछले 50 वर्षों में सरस्वती की धारा कम होती ही जा रही है और पिछले कुछ वर्ष तो सचमुची भयावा रहे हैं कनकला ने कहा वो धीमे धीमे मरती जा रही नदी के दुख में बड़ी ही मुश्किल से अपने आस्वों को बहने से रोक सकी जिसे अधिकतर मिलू हावासी माता स्वरूप आदर करते थे सरस्वती अब तो समुद्र तक भी नहीं पहुच पाती है और राजस्थान में भूमिगर डेलता तक जाकर समाप्त हो जाती है और सोम्रस बिना सरस्वती के जल के नहीं बनाया जा सकता दक्ष ने कहना जारी रख शंदरवंशियों को ये बात पता है इसी कारण से वे उसे मारने का प्रयास कर रहे है इसके बारे में स्वध्वीप के प्रतिनिदी का क्या कहना है क्या उससे पूछताच की गई है स्वध्वीप से हमारा कोई कूटनीतिक संबंद नहीं है प्रभू दक्ष ने कहा क्या सच मुच में मैंने सोचा कि दूसरे देशों के प्रतिनिदियों का होना आपकी एक नवीन विवस्था थी ये आपको उन्हें भली भाती जानने समझने का मौका देता है और युद्धु को टालने में मदद करता है मैंने सुना है कि दो दिनों के बाद मिसुपटामिया से एक राजनेक दल यहां आ रहा है तो फिर स्वध्वीप से भी कूटनीतिक संबंध क्यों नहीं हो सकता है आप उन्हें जानते नहीं है प्रभू वे आविश्वासी लोग हैं कोई भी सूर्वंशों की तरह जीने वाला सुएच्छा से चंद्रवंशों से बात करके अपनी आत्मा को गंदा नहीं करना चाहेगा शिम ने तेवरी चढ़ाई किन्तु कुछ कहा नहीं आप नहीं जानते कि वे किस इस्तर तक नीचे गीरे चुके हैं प्रभू पिछले कुछ वर्षों में तो उन्होंने आतंकी आक्रमण में शाप युक्त नागाओं का प्रियोग भी प्रानब कर दिया है कनखला ने घ्रणित भाव से कहा आतंकी हमले? जी हाँ प्रभू दक्ष ने कहा उनकी पराजय ने उन्हें कई दशकों तक शांत रखा पिछले युद्ध में हमारी अत्यथिक तीवर विजय के कारण उनका मानना है कि वे प्रत्यक्ष युद्ध में हमें पराजित नहीं कर सकते आता वे ऐसे धावे करने लगे हैं जो उनके जैसे घिनवने लोग ही कर सकते हैं आतंगी आक्रमण मैं कुछ समझा नहीं वे ऐसल में करते क्या हैं वे हत्यारों के छोटे छोटे दल भीजते हैं जो सहसा सारवजनिक किंतु असैन इस्थलों पर आक्रमण करते हैं उनकी मन्शा असैनिकों पर आक्रमण करना होता है जैसे ब्रामण वैश या शूद्र वे मंदिर एवं सारवजनिक इसनान घरों को उजारना चाते हैं रहसे इस्थल जहां संभवता उनका सामना करने के लिए सैनिक नहीं होंगे किन्तु उनका ये विनाश सामराजी के मनुबल का नाश करेगा और आतंग पहलाएगा ये तो घरनित है हमारे देश में पूरी तरह से जंगली प्रकृती वाले भी संभवता ऐसा ना करें शिव ने कहा परवतेश्वर ने कहा उनके देश पर हमला क्यों नहीं करते है इसे हमेशा के लिए समाप्त कर दिजिए हम ऐसा करना चाहते हैं प्रभू दक्ष ने कहा दक्ष के और मुडने से पहले शिव ने परवतेश्त के और देखा जो अपनी सेना के इस अपमान पर मन हिमन खौल रहा था क्यों माराज, आपके पास बहुत अच्छी प्रसिक्षित एवं प्रभावी सेना है मुझे विश्वास है कि आपकी सेना उन्हें पराजित कर सकती है दो कारण है प्रभू, प्रथमता हम लोग संख्या में बहुत कम है यहाँ तक हम सो वर्षों पहले भी उनसे संख्या में कम थे किन्तो उस समय हमारा अंतर उतना अधिक नहीं था जितना की अब है हमारा अनुमान है कि उनकी जनसंख्या 8 करोड है जबकि उनकी तुलना में हमारी जनसंख्या मात्र 80 लाक है वे हमारे विरुद एक बहुत बड़ी सेना खड़ी कर सकते हैं उनकी इतनी बड़ी संख्या ही हमारी तक्नीकी स्रेश्चता को शीन कर देगी लेकिन आपकी जनसंख्या कैसे कम हो सकती है आपके पास ऐसे लोग हैं जो 200 सालों से अधिक समय तक जी सकते हैं आपकी जनसंख्या तो उनसे कहीं अधिक होनी चाहिए थी समाज शास्त्री काराण प्रभू दक्ष ने कहा हमारा सामराज अमीर है अपने कर्तवियों से भी अधिक बच्चे केवल एक विकल्प की वस्तो है माइका विवस्ता से बच्चों का गोध लेना माता पिताओं द्वारा कम संख्या में होता है सामरेदा एक ये दो ही ताकि वे उनका लालन पालन उचीत प्रकार से कर सके मैका में कम संख्या में इस्तरी पहुच रही है स्वधवीप में गरीब लोगों के बच्चे उनके लिए आये के साधन के रूपे मजदूरी करते हैं जितनी संख्या में बच्चे होते हैं उतनी ही कम गरीबी होती है अता उस देश की जनसंख्या बहुत अधिक होती जा रही है और युद्ध टलने का दूसरा करण दूसरा करण ऐसा कुछ है जो हमारे नियंत्रण में है हम युद्ध के नियम के साथ युद्ध करते हैं मानक एवं आचार नीती के साथ चंद्रवंशी वैसा कुछ भी नहीं करते हैं मुझे डर है कि हम में से जो ये एक कमी है उसका लाव हमारे निर्दई शत्रू उठा सकते हैं युद्ध के नियम शिव ने पूचा जी हाँ उधारण के लिए हम बिना शस्त्रवालों पर आक्रमार नहीं करते एक बहतर शस्त्रवाला वैक्ति जैसे अश्वारोही सैनिक अपने से कमजोर शस्त्रवाले अहनिकों पर आक्रमार नहीं करता जैसे तलवार उठाये पैदल सैनिकों पर एक खड़क धारी किसी वैक्ति को उसकी कमर से नीचे बार नहीं करता क्योंकि ये आचार नीती के विरुद्ध है चंद्रबंशी इन बार्युक्यों की परवा नहीं करते हैं अपने जीत शीग्रता से सुनिश्चित करने के लिए वे किसी पर भी किसी पर भी कभी भी आक्रमन कर सकते हैं मुझे च्छमा करे महराज परवतेश्वर ने कहा किन्तु यही वो अंतर है जिसके कारण हम वो हैं जो कि आज हम हैं जैसा कि प्रभु श्री राम ने कहा था किसी विक्ति की आचार नीती एवम उसका चरितर उसके अच्छे समय में नहीं आका जा सकता केवल बुरे समय में ही पता चलता है कि कोई विक्ति अपने धर्म पर कितना अडिग रहता है किन्तु परवतेश्वर गहरी सांस लेते हुए दक्ष ने कहा हम लोगों पर ऐसे लोग आकरमण नहीं कर रहे हैं जो हमारी तरह नैती किवम शालीन है हमारी जीवन शाली पर आकरमण हो रहा है यदि हम अपने यसा संभव तरीके से युद नहीं करते हैं तो हम पराजित हो जाएंगे मुझे एक बार पुना शामा करें महराज परवतेश्वर ने कहा मैंने ये कभी नहीं कहा कि हमें युद का उत्तर युद से नहीं दिना चाहिए मैं तो बार-बार आपसे कहता आ रहा हूँ कि आप हमें चंदरवन्शियों के विरुद युद करने की घोषणा करने की अनुमती दीजे किन्तु यदि हम अपने नियमों आचार नेतियों विधी सनहिताओं के बिना युद करते हैं तो हमारी जीवन्शेली तो समझे कि विनिष्ट हो ही जाएगी और चंदरवन्शियों बिना हमसे युद किये ही जीत जाएगे नगरी प्रहर के घंडे के बचते ही बाचीत रुख गई और सभी ने छोटी पूजा की शिवने इस सोच के साथ खड़की के और देखा कि आज सती नरते करेगी या नहीं दक्षी ने आशा भरी दृष्टी से शिव को देखा क्या आप कहीं जाना चाहते हैं प्रभू नहीं महाराज शिवने अपने अंतर मन में चल रही पीड़ा एवं गडबड को चुपाते हुए कहा मुझे नहीं लगता कि इस समय कोई मेरी प्रतिक्षा कर रहा है इस पर दक्ष के मुख से मुस्कुराहट उसकी आशा के साथ ही अद्रश हो गई शिवने कहना जारी रखा है यदि आपको उचित लगे तो क्या हम ये प्रिचर्चा जारी रख सकते हैं महाराज संभवता मध्यान भोजन हम कुछ देर बाद भी कर सकते हैं मैंने अब तक की सारी कहानी समझ ली है महाराज जबकि मैं इस समय आपके द्वारा आकरमार नहीं करने के कारणों को समझ रहा हूँ साथ ही ये भी समझ रहा हूँ कि आपके पास इस पश्ट रूप से कोई योजना है जिसमें मेरे नीले गली को विचित रूप मिका निभानी है जी हाँ हमारे पास योजना है व्रभू मैं अनुभाव करता हूँ कि एक समराठ होने के इनाते यदि मैं भी हमारे कुछ लोगों के उचित क्रोध की धारणा बना लू तो वो हमारी विपत्ति का समधार नहीं कर पाएगा मेरा मानना है कि स्वाद्वीप के लोग स्वयम बुरे नहीं है उनके जो चंद्रवंशी शासक और जो उनकी जीवन शैली है उसने उन्हें बुरा बना दिया है हमारे लिए आगे बढ़ने का सबसे सरल एवं निश्चित मारग है कि हम स्वधीप वासियों की रक्षा करें स्वधीप वासियों की रक्षा शिव ने सच में आश्चरे से पूछा जी हाँ प्रभू उनकी उस दुष्ट दर्शन से रक्षा जो उनकी आत्माओं को संक्रमित कर रहा है अधर्मी शासकों से उनकी सुरक्षा उनके दुखी एवं अर्थहीन अस्तित्व से उनकी सुरक्षा और उन्हें उत्कृष्ट सूरिवंशियों के जीवन के उत्तम ढंग के लाब देकर हम ऐसा कर सकते हैं एक बार जब वे हमारी तरह हो जाएंगे तो युद्ध करने का कोई काराण ही नहीं रह पाएगा हम लोग भाईयों की तरह रहेंगे ये मेरे पृता ब्रह्मनायक का अधूरा कारे है असल में ये प्रहु श्री राम का अधूरा कारे है ये बहुत बड़ा कारे है महराज शिव ने कहा ये दया शीलता एवं तरको को अवश्य लहरा हरा है लेकिन ये बहुत ही भारी कारे है आपको उनकी सीना को पराजित करने के लिए सैनिकों के आशकता होगी और उन्हें अपनी योर करने के लिए धर्म प्रचारकों की भी ये कार आसान नहीं होगा मैं मानता हूँ यहां तक कि मेरे सामराज में बहुत से लोग हैं जो स्वधीब पर आक्रमण करने पर भी चिंतित हैं और मैं स्वधीब के दुरुस्ती करण की एक बगध बड़ी चुनौती उनके सामने रख रहा हूँ इसी कारण मैं इसे निलकंट के बिना आरम नहीं करना चाहता था प्रभू शिव को बहुत सालों पहले कही हुई अपने चाचा की बात याद हो आई जिसमें दूसरे जीवन के बारे में उन्होंने बताया था तुम्हारा प्रारब्द इन परवतों के बाद इस्थित है तुम उसे पूरा करोगे या फिर उससे भाग जाओगे ये तुम पर निर्भर करता है जैसे ही दक्ष ने पुना कहना आरंभ किया तो शिवन ने अपना ध्यान केंद्रित किया जिन विपत्तियों का सामना हम कर रहे हैं उसकी भाविश्वानी पहले ही कर दी गई थी प्रभू दक्ष ने कहना जारी रखा था प्रभु शिराम ने स्वयम कहा था कि कोई भी दर्शन चाहे कितना भी आदर्श क्यों ना हो वो मात्र एक सीमित समय तक ही प्रभावी रहता है ये प्रकृति का नियम है और इसे टाला नहीं जा सकता है किन्तु पावरानी कथाएं हमें ये भी बताती हैं कि जब ये विपतियां एक आम आदमी के लिए अलंग हो जाएंगी तो निलकंठ प्रकट होंगे और विदुष्ट चंदरवंशों का नाश करेंगे और अच्छाई की शक्तियों की पुना स्थापना करेंगे प्रभु आप ही निलकंठ है आप हमारी रक्षा कर सकते हैं आप प्रभु श्रीराम के अधूरे कारे को پूरा कर सकते हैं आप अवश्य हमारा नित्रत्व करें और चंदरवंशों को पराजित करने में हमारी सहायता करें आप स्वदवी प्वासियों को एक जगा पर बटोर कर उन्हें सच की राह पर अवश्य लाएं नहीं तो मुझे डर है कि ये जो सुन्दर सामराज आज हमारे पास है जो मेलूहा अदर्श के निकट का सामाज है वो वर्शों न समाप्त होने वाले युद्ध से नश्ट हो जाएगा क्या आप हमारी सहायता करेंगे प्रभू क्या आप हमारा नित्रत्व करेंगे शिव पूरी तरह से चक्राया हुआ था लेकिन मैं कुछ समझा नहीं महराज वास्तों में मुझे क्या करना होगा मैं नहीं जानता प्रभू हमें मात्र हमारा लक्ष पता है और ये कि आप हमारे मार दर्शक होंगे हमें कौन सा मार्ग लेना है ये आप पर निर्भर करता है ये चोहते हैं कि आट करोर लोगों के जीवन जीने के ढंगों को मैं अकेले ही बदल दूँ क्या ये लोग पागल हैं शिवने संभाई कर बोलना प्रारब किया मुझे आप लोगों से और आपके कश्टों से बहुत साहनुभूती है माराज लेकिन इमानदारी से कहूँ तो मुझे वास्तों में ये समझ में नहीं आ रहा कि कैसे मेरे जैसा एक आदमी ऐसा अंतर ला सकता है यदि वो व्यक्ति आप है प्रभू दक्ष ने कहा उसकी नम हुई आँखे भक्ति एवा मास्ता से बड़ी हो गई थी तो वे पूरे ब्रह्मानद को परवर्तित कर सकते हैं मैं इस बारे में पूरी तरह से असंदिक दू नहीं हूं महराज शिव ने एक दूर्वल मुस्कान के साथ कहा मेरी उपस्तिदी क्यों इतना बड़ा अंतर लाएगी मैं कोई चमतकार करने वाला आदमी नहीं हूं मैं चुटकी बजाकर बिजली गिराने वाले बान चंदरवन्शियों पर नहीं चला सकता आपके उपस्तिदी मात्र ही ये अंतर उत्पन्द कर देगी प्रभू मैं आपको सामराज में भ्रमण करने का आमंतर देता हूं आप नीले गले का प्रभाव लोगों पर देखिए एक बार हमारे लोग ये विश्वास कर लेंगे कि वे चाहें तो वे कुछ भी कर लेंगे आप नीलकंट हैं प्रभू कनकला ने भी कहा लोगों को नीले गले के वाहक पर आस्था है उनकी आस्था आप में है क्या आप हमारी साहता करेंगे प्रभू क्या तुम पुना भाग जाओगे लेकिन आपको कैसे पता कि मेरा नीला गला मुझे सच्चा नीलकंट बनाता है शिव ने पूछा आपको क्या पता कि नीले गले वाले कितने मेलुहावासी आविश्क्रत होने के लिए प्रभू नहीं प्रभू दक्ष ने कहा वो मेलुहावासी नहीं हो सकता पौराणी गाथा बताती है कि नीलकंट विदेशी होंगे वो सब्त सिंदू से नहीं हो सकते और सोमरस का पान करने के बाद उनका गला नीला हो जाएगा शिव ने कोई उत्तर नहीं दिया वो पूरी तरह से इस्तब्द लग रहा था क्योंकि सचाई उसके सामने प्रतेक्ष खड़ी थी श्री नगर प्रथम रात्री सोमरस इसी कारण से मेरा शरीर भला जंगा हो गया था इसी कारण से मैं पहले से भी अधिक शक्तिशाली महसूस कर रहा हूँ दक्ष और कनखला ने शिव को आशा भरी दृष्टी से देखा उन्हें शिव के निरने के प्रतीक्षा थी वे उसके उचित निरने के लिए पूजा रहत थे केवल मैं ही क्यों सभी गुड़वालों को सूमरस दिया गया था क्या मेरे चाचा जी सही थे क्या सचमुच मही मेरा कोई प्रारब्ध है परवतेश्वर ने संकुचित हुई आँखों से शिव को घूरा मैं किसी प्रारब्ध का पात्र नहीं हूँ लेकिन संभौता मेरे लिए प्रायश्चित करने का ये एक असर हो लेकिन सबसे पहले शिव ने नियंतरित विनम्रता से पूछा महराज इससे पहले कि मैं उत्तर दूँ चिया मैं एक प्रश्ण पूछ सकता हूँ क्या आप इस पर विश्वास करते हैं कि मित्रता के लिए इमानदारी आवश्च होती है इसके बावजूद की सच उसके मित्र को बुरा लगे जी हाँ निसंदे दक्ष ने ये सोचते हुए कहा ये पता नहीं शिव के कहने का क्या आश्य होगा पूरी इमानदारी केवल दो व्यक्तित्वों के संबंदी की आधार शिला ही नहीं बिल्कि किसी स्थिर समाज का भी आधार है पर वतेश्वर ने बीच में ही कहा मैं इससे सहमत हूँ शिव ने कहा लेकिन फिर भी मेलुहा मेरे प्रति इमानदार नहीं था किसी ने भी कुछ नहीं कहा शिव ने सभ्था कि दू द्रणता भरे स्वर में कहा जब हमारे कभीले को मेलुहा आने का नियंतरन दिया गया था तो हमें ऐसा प्रतीत करवाया गया था कि आप लोगों को आप्रवासी चाहिए क्योंकि आप लोगों को काम करने के लिए लोगों की आवशक्ता थी और मैं अपने पिछडे प्रदेश की भूमी से बचकर खुश था लेकिन अब मुझे आभास हुआ कि आप बड़े ही विवस्ते ढंक से निलकंट की तलाश कर रहे थे नंदी के और मुर्तेवर शिव ने कहा हमें ये नहीं बताया गया था कि जैसे ही हम मेलुहा में प्रवेश करेंगे तो सोमरस जैसी कोई आउशदी हमें पिलाई जाएगी हमें ये भी नहीं बताया गया था कि उस दवाई का ऐसा प्रभाव होगा नंदी ने दो श्युक्त द्रिश्टी से नीचे देखा उसके प्रभू का उस पर क्रोधित होना उचित था दक्ष की और मुर्तेवर शिव ने कहना जारी रखा था महराज आपको पता ही है कि मुझे बताय बिना ही श्री नगर में पहली रात ही मुझे सोमरस पिलाया गया था उस अधमता के लिए मैं शमा प्रार्थियों प्रभू दक्ष ने हाथ जोड़कर बिंती करते हुए कहा इसके लिए मैं हमेशा शर्मिंदा रहूँगा किन्तो हमारे लिए ये बहुत ही महतपोर्ण था प्रभू और फिर सोमरस ने आपके शरीर पर काफी सकरात्मा प्रभाव डाला है इसने किसी भी प्रकार से आपको हानी नहीं पहुचाई है मैं जानता हूँ मैं दिरगायो एमस्वस्त जीवन के लिए दुखी नहीं हूँ महराज शिव ने बात को घुखमा कर कहा क्या आप जानते हैं कि उस राज संभवता मेरे कबीले वालों को भी सोमरस दिया गया था और वे गंभीर रूप से बीमार हो गये थे संभवता सोमरस के काराँ वे किसी भी जोखिम में नहीं थे प्रभू कनखला ने चःमाप्रार्थी होते हुए कहा कुछ लोगों को पहले से ही कोई ना कोई बीमारी होती है जब सोमरस उनके शरीर में प्रवेश करता है तो वो उस बीमारी को जागर कर देता है जिसे ठीक कर देने के बाद वो बीमारी फिर कभी नहीं होती इसी कारण शरीर मृत्य परियंत स्वस्त रहता है असल में आपके कबीले वाले अब अधिक स्वस्त है प्रभू इसमें कोई संदे नहीं है कि अधिक स्वस्त है सकता है कहलाश परवत पर ही हमें सारा सच बता दिना चाहिए था तब आप हमें हमारी इच्छा के अनुसार चुनाओ का उसर देते ना कि आप ही हमारे लिए चुनाओ करते संभवता हम तब भी मिलूहा आते किन्तु तब वो हमारा चैन होता हमें इस कपट के लिए शमा करें प्रभू दक्ष ने दोशी होकर खेद में कहा ये सच में हमारे तरीके से काम करना नहीं है हम अपनी सच्चाई एमानदारी पर गर्व करते हैं किन्तु हमारे पास और कोई रास्ता नहीं था हम सच में बहुत बहुत छमा प्रार थी हैं प्रभू आपके लोगों की देखरे की जा रही है वह इतने स्वस्था जितना पहले कभी नहीं थे पर अपना जीवन लंबे समय तक अच्छा व्यतीत करेंगे पर वतेश्वर ने अंतता अपनी चुपी तोड कोते हैं आपको क्रोध करने का पूरा अधिकार है जूट बोलना हमारा तरीका नहीं है मेरी विचार से जो किया गया वो कुरूप था और प्रभू श्री राम ने इसके लिए कभी शमा नहीं किया होता हमारी विपतिया चाहे कितनी ही गंबीर के उना हो हमें कोई अधिकार नहीं कि हम किसी को अपनी सहायता के लिए धोखें में रखें मैं अत्यदिक शमा प्रारती हूँ शिव ने अपनी भौहें उपर उठाई प्रवतेश्वर अकीला है जो बहाने बनाने के बजाए खेट प्रकट कर रहा है वो महान समराज श्री राम के तरीकों को सच्चा अन संदेव नहीं है लेकिन फिर भी जितनी दुनिया अब तक मैंने देखी है मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि उन में से ये सबसे अच्छे समाजों में से एक हैं और इसके लिए युद्ध करना एक नेक कारे होगा लेकिन मेरी कुछ शर्ते हैं निसंदेव रभू दक्ष ने उन्हें प्रसन्न करने की इच्छा से कहा इस समय मैं ये नहीं कह सकता कि मैं एकारे कर पाऊंगा जिसकी आपको मुझसे आशा है और ये भी नहीं कह सकता कि मैं नहीं करूंगा मेरी कहने का ताथ पर ये है कि मैं अपनी और से पूरा प्रतन करूंगा लेकिन उससे पहले मैं आपके समाज को और अधिक समझना चाहता हूं ताकि मैं कैसे आपकी मज़द कर पाऊं उसके लिए असंदिक्ध हो जाओं मैं मान कर चल रहा हूं कि मुझसे कुछ भी छुपाया नहीं जाएगा और नहीं मुझे भ्रहमित किया जाएगा निसंदेव रहो दूसरी बात आपको आप उन्हें आमंत्रित ही ना करें क्या यह उचित है निसंदेव उचित है प्रभू दक्ष ने कहा कनकला की और सिर हिलाते हैं दक्ष ने कहा हम इस आगया का पालन ततकाल ही करेंगे साथ ही यह इस पश्ट है कि मैं वापस कश्मीर नहीं जा रहा हूं क्या मेरा कबीला मेर गुडवाले देवगिरी लाए जा सकते हैं मेरी इच्छा है कि वह मेरे साथ ही रहें निसंदेव प्रभु दक्ष ने एक छण करखला को देख कर का आज ही निरदेश भेज दिये जाएंगे कि उन्हें देवगिरी बुला लिया जाए और मैं उस इस्थान पर जाना चाता हूँ जहां सुम्रस का उत्पादन किया जाता है मैं देवताओ के इस प्रभु को समझना चाता हूँ ऐसा प्रतीत हो रहा है कि ऐसा करना महतपोर्ण है निसंदेव रभु दक्ष ने कहा उसका चेहरा धैरहीन मुस्काहर से भरता जा रहा था कनकला आपको वहां कल ही लेकर जाएगी असल में मेरा परिवार भी परसो ब्रह्मा मंदिर में पूझा करने के लिए जाने वाला है संभावता वहां हम मिल सकते हैं ये बहुत ही अच्छा रहेगा मुस्कराकर शिव ने कहा और उसके बाद एक गहरी सास लेकर बोला और अंत में मुझे लगता है कि आप अपने लोगों को नेलकंट के आगमन का समचार देने को उच्छोंगे दक्ष और कनकला ने सहमती में सिरह लाया मैं आप से अनुरोत करना चाहता हूँ कि आप अभी ऐसा ना करें दक्ष और कनकला के चेहरे तुरंत ही उतर गए नंदी के आखे फर्ष पर चिपकी हुई थी उसने वारतलाब को सुनना बंद कर दिया था उसके मिथ्या साक्ष के विशालता उसे अंदर ही अंदर तोड़े जा रही थी महराज मुझे ऐसा लगता है कि जब आपके लोगों को ये पता चलेगा कि मैं निलकंट हूँ तो मेरे लिए किया गया हर काम और मेरी कही हुई हर बात का अन्यर्थ लिया जाएगा उसके अतेधिक विशले शणोंगे शिव ने विवरान दिया मुझे डर है कि मुझे आपके समाज के बारे में कुछ अदिक जानकारी नहीं है या फिर यहु गहें कि मुझे अभी अपनी कारी के बारे में पता नहीं है कि मैं इसे कर पाऊंग या नहीं मैं समझ सकता हूँ क्रबू दक्ष ने कहा उसके चेहरे पर एक तूटी हुई मुस्कान आई आपको मैं वचन देता हूँ मेरे ततकाल अधीन करमचारी मेरे परिवार एवं लोग जिन्हें आप बताना चाहेंगे उन्हें ही नीलकंट के आगमन की जांकारी होगी इसके लाव कि आप जहेल रहे हैं उसमें एक आदमी क्या कर सकता है और पुना वही बात दोराओंगा प्रभू और मैं पुना वही बात दोराओंगा प्रभू दक्ष ने बच्चे जैसे मुस्कान के साथ कहा यदि वह व्यक्तियाप हैं तो इस ब्रह्मान को बदल कर रख सकते हैं अध तेरे स्वा प्रतियारोप में नीचे जुका हुआ था प्रभू मुझे शमा करें शिव मुड़ा और उसने नंदी को घूर कर देखा आप सही है प्रभू हम लोग अपनी समस्याओं में और नीलकंट की खोज में इतने व्यस्त थे कि हमें हमारे द्वारा किये जा रहे हैं प्रवासियों के लिए अनुचित व्यवहार का एहसास ही नहीं हुआ मैंने आपको बहकाया है प्रभू मैंने आपसे जूट कहा था शिव ने कुछ भी नहीं कहा वो नंदी की आँखों में गहरे जहां करा था मैं अत्यदिक शमा प्रार्थियों प्रभू मैंने आपके नंखों ने किस पश्ट संदेश भी दिया मुझसे कभी जूट नहीं बोलना मित्र नंदी ने सिर हिलाया और फुसपुसा कर कहा कभी नहीं प्रभू कभी भी नहीं मैं अत्यदिक शर्मिंदा हूं भूल जाओ नंदी शिव ने कहा उसकी मुस्कान अब और बड़ी हो गई अब वे अतीत की बाते हैं वो मुड़ा और उसने चलना पुना प्रारंब कर दिया अचाना की शिव ने सिर हिलाया और बहुत ये धीमे स्वर में कहा विचित्र लोग हैं आपने कुछ कहा प्रभू नंदी ने पूछा नहीं कुछ विशेश नहीं मैं तुमारे समाज की कु कुछ लोग ऐसा सोचते हैं कि मात्र मेरा नीला गला उन्हें उनके असंभाव कारे को पूरा करने में मदद करेगा कुछ लोग वास्ताओं में मानते हैं कि मेरा नाम इतना पवित्र हो चुका है कि वे उस नाम को बोल भी नहीं सकते नंदी थोड़ा सा मुश्कुराया उध शुद्धिकरण आपको इसकी क्यों आवशकता है प्रभू थोड़ा चिंतित होते हुए नंदी ने पूछा शिव ने अपने शब्दों को संभाल कर रखा ऐसा है कि मैंने किसी को असपर्ष किया और मुझसे कहा गया कि मुझे शुद्धिकरण करवाना आवश्क है क्या आ शुद्धिकरण के सामने से परदा उठ गया था उसे सहसा उस दिन की समस्त घटनाओं का महत्व समझ में आ गया था सपर्ष करने पर उसका तेजी से हटना गुरू जी और क्रितिका की आगहात लगने जैसी प्रितिकरिया तुम विश्राम ग्रह को जाओ नंदी मैं तुम् मैं वही मिलता हूँ शीब ने लगभक एक घंटे तक प्रतीक्षा की किन्तु वह व्यर्त रही क्योंकि सती वहां नहीं आई उस छण को कोस्ते हुए वह वहीं अकेला ही तक्त पर बैढ़ गया जिस छण वह भयानक विचार उसके मन में उपजा था मैंने आखिर यह कैसे सो स्वयम को कभी भी ख्यामा नहीं कर पाऊंगी उसने कहा था यह कहने का उसका तातपर ही क्या था क्या उसके मन में मेरे प्रती कुछ भावनात्मक लगाओ है या फिर वह एक ऐसी आधर्णिया इस्तरी है जो किसी दूसरे के दुर्भागय का कारण बना नहीं देख सकती है और उसे स्वयम को निकरिष्ट क्यों समझना चाहिए ये विकर्म की पूरी की पूरी अधर्णा ही मूर्ख प्रतीत होती है अब वो आने वाली नहीं थी इसका अहसास होते ही शिव उट खड़ा हुआ उसने तख्त को बहुत बल लगा कर ठोकर मारी तो से आभास हुआ कि के निकड़ गया वो मनियों का कंगन था उसने उसके दाएं हाथ पर उसे देखा था उसका धागा तूटा हुआ नहीं लग रहा था क्या उसने जान बुच्की गिराया होगा उसने पहले उसे सूंगा सांच के सूरज की चुमबन वाली पवित्र जहिल की उसमें महग थी उ कि दियावश्यक हुआ तो वो संसार के नश्ट होने तक उसे मनाएगा वो से पाने के लिए समस्त मानवजाती से युद्ध करेगा उसके बिना उसकी जीवन यात्रा अधूली थी उसका हिर्दय इसे जानता था उसकी आत्मा ये जानते थी अब और कितनी दूर है प्रदान वासी के लिए विशेश सम्मान की बात थी अधिकतर सूर्यवन्शियों के लिए मंदार परवत सामराजी की आत्मा था क्योंकि जब तक वो सुरक्षित था उनका सोम्रस भी सुरक्षित था देवगीरी को छोड़े हुए मात्र एक घंटा ही बीता है अधिपती मुसकान के स साथ कनखला ने कहा मंदार परवत तक एक दिन की यात्रा होती है दरसल सवारी की खिड़की पर जो यह जिलमिली लगी हुई है इसके कारण बाहर कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है और चुकि मैं सूरज को देख भी नहीं सकता तो मैं यह भी नहीं बता सकता कि कितना समय मैं बीच चुका है इसी कारण मैं पूछ रहा था प्रहर का कंदिल आपके ठीक पीछे है अधिपती यह जिलमिली आपकी सूरी की तीवरी किर्णों से सुरक्षा के लिए है कनखला के इस तरक पर शिव मुस्कुराया वह इस बात को अच्छी तरह से समझ रहा था कि वे जि लने वाले रहगीरों के लिए अरिष्टनेमी नामक सैनिकों का एक विशेश दस्ता लगाया गया था मंदार परवत के वैग्यानिकों अरिष्टनेमी दलों एक्वम उन वेक्तियों जिने समराट में प्राधिकरत किया हो उनके अलावा उस पहार पर जाने की अत्वा उसके एक पक्षि संदेश पहले ही हनके पास आपके आगमन का समाचार लेकर भीजा जा चुका है हम लोग इंसे कल प्राता भेट करेंगे शिव ने धीरे से आकर कनखला को देखते हुए कहा धन्यवाद नंदी ने प्रहर कंदील को पुना देखा और शिव अपनी पुस्तक पढ़ने लगा अत्यन्थी भयावा युद्ध के बारे में वो एक बहुत ही मनुरंजक हस्त लिखित कथा थी जो सहस्त्रो वर्ष पूर्व देवों एवं असुरों के मध्य लड़ा गया कनखला ने शिव से पूछा जब शिव एवं नंदी ब्रहस्पती के कार्याले में पहुचे थे ये प्रथम प्रहर के अंतिम घंटे का प्रारंब था मंदार परवत पर दिन का प्रारंब आती शिगरता से हो चुका था हाँ अच्छी नींद आई शिव ने कहा किन्तु एक दयात्मक धोनी रात भर सुनाई पड़ रही थी कनखला मुस्कुराई किन्तु उसने कुछ कहा नहीं उसने अपना सिर्थ जुकाया और द्वार खोलकर शिव को ब्रहस्पती के कार्याले में प्रवेश करने दिया शिव अंदर गया और उसके पीछे कनखला एवं नंदी भ बगल में रखा हुआ था जहां सपश्ट रूप से कुछ शोध हुए थे कमरा नियंत्रित रूप से नीले रंग में रंगा हुआ था एक किनारे पर एक विशाल खिड़की थी जिसमें से परवत की तलहटी में बसे उस सघंवन का आसाधरान द्रश्य दिखाई पड़ रहा था वो शिव से बहुत ही छोटा एक मध्यम उचाई का था गेहुए रंकी तुचा गहरी आंकें और सुंदर सिंगार की गई दाणी ब्रहस्पती को एक अलग ही व्यक्तित्व प्रदान कर रही थी सिवाए चोटी के पूरी तरह से मुड़ित सिर एवं प्रशांत भाव वा वाहन था ना कि छत्री एवं यूद्धाओं का मंदिर ब्रहस्पती ने लाक्षणिक रूप से एक श्वेद धोती पहन रखी थी और अंगवस्त्रम कंधे पर धीला रखा हुआ था उसने जन्यों भी लाक्षणिक रूप से धारान कर रखा था आप कैसी है कनकला बहुत सम इक चिन बना हुआ था ब्रहमणों में यह बहुत ही उत्तम जाती वर्ग माना जाता था यह प्रभु शिव हैं कनकला ने शिव की और संकेत करके कहा मात्र शिव से काम चल जाएगा धन्यवाद शिव ने नम्रता से ब्रहस्पती को नमस्ते करते हुए कहा फिर ठीक है केवल शिव ही रहेगा और आप कौन है नंदी के और मुट ब्रहस्पती ने पूचा यह अधिपथी नंदी है प्रभू शिव के सहायक कनकला ने उत्तर दिया आप से मिलकर प्रसनता हुई अधिपथी शिव की ओर मुलने से पूर्व ब्रहस्पती ने कहा मैं असभैता नहीं कर र वे देखा तो उसके चहरी की मुस्कराहट अद्रश्य हो गई ब्रहस्पति को समय के लिए मूख हो गया धीमे धीमे अपनी चीतना प्राप्त कर वो कनकला की और मुड़ा और बोला यह चल नहीं है रंग अंदर से प्रसफुटित हो रहा है यह कैसे संभव है इसका आर्थ है क जी हाँ कनकला ने ऐसी प्रसंदता के साथ धीमे सोर में कहा जो उसके अंतर मन से निकल रही थी इसका आर्थ है कि नीलकंठ आ गए है हमारे मुक्तिदाता हमारे रक्षक सच तो यह है कि मुझे नहीं पता कि मैं रक्षक हूँ अत्वा नहीं अपने गले में गुलूबंद क को पुना बांधते हुए असाहज शिव ने कहा लेकिन मैं आपके इस सुन्दर सामराज की मदद करने का पूरा प्रत्न अवश्य करूँगा असल में यही कारण है कि मैं आपके पास यहां आया हूँ मुझे ऐसा एहसा हो रहा है कि यह महात्पूर्ण है कि मैं जान सकूं कि सुम्रस कैसे काम करता है ऐसा प्रतीत हो रहा था कि अभी भी आखे चौंधिया जाने वाली स्थिती में था वो शिव को निरंतर देख रहा था लेकिन उसका ध्यान कहीं और था ऐसा प्रतीत हो रहा था कि वो उन परस्थितियों के परिणामों के बारे में विचार कर रहा जो नीलकंट के आगमन के बाद होने वाले थे ब्रहस्पति कनक्ला ने मुख्य वज्ञानी को वहां वर्तमान में लाने के प्रयतने के साथ पुकारा हम क्या बता सकते हैं कि ये सोम्रस कैसे काम करता है ब्रहस्पति शिव ने पूछा निसंदेह जैसे ही उसकी आखे पुना अपने सामने खड़े लोगों पर आट की ब्रहस्पति ने जट से कहा फिर नंदी का ध्यान आते ही उसने पूछा अधिपती के समक्ष बोलना क्या उचित होगा नंदी मेलुहा में हमेशा मेरे साथ रहा है शिव ने कहा, मैं आशा करता हूँ कि उसका रहना उचित ही होगा नंदी अत्यत द्रवित हो गया है कि उसके प्रभु अभी भी उस पर विश्वास करते थे और उसे प्रकड़ भी करते थे नंदी ने पुना प्रतिग्या की कि चाहे उसके प्राण चले जाएं वो प्रभु से कभी असत्य नहीं बोलेगा आप जो कहें शिव गर्म जोशी से मुस्कुराते हुए ब्रहस्पती ने कहा शिव ने महसूस किया कि ब्रहस्पती में अधीनता नहीं थी और ना ही उसे निलकंट की खोज पर अत्यतिक अंतर पड़ा था परवतिश्वर की तरह ही ब्रहस्पती ने भी उसे शिव का नाम लेकर ही संबोध्धित किया था नाकी प्रभु यदे भी शिव ने महसूस किया कि जबकि परवरती इश्वर का रुक अविश्वासी चिर्चेरोपन से चालित था वहीं ब्रहस्पती का रुक एक आत्म विश्वासी भद्रता से चालित था धन्यवाद शिव मुस्कुराया तो ये सोमरस कैसे काम करता है मंदार परवत की और जाने वाले मार्ग पर राजशाही सवारी दीरे दीरे आगे बढ़ रहे थी 108 अश्वारोहियों का मार्ग दर्शक दल 4 पंक्तियों में 5 राज़सी सवारीयों के पहले चल रहा था साथ ही 160 अश्वारोहिदल उनके पीछे भी उसी प्रकार की बनावट में चल रहा था अगल बगल दोनों और 40 सिपाहियों का पहरा चल रहा था प्रतेग बग्गी पर 10 सैनिक एवं 4 नौकरानिया भी चल रही थी ये सैनिक प्रसिद अरिष्ट नेमी थे जो समस्त भारतवर्ष में सबसे अधिक भैबीत करने वाली नागरिक सेना थी पांचों बग्गीया ठोस लकडी की बनी हुई थी जिन में कोई खिडकी नहीं थी केवल उपर क्योर निकली हुई दरार हवा के लिए बनी हुई थी चाला के ठीक पीछे जाफरी लगी हुई थी ताकि हवा एवं प्रकाश अंदर आ सके और यदि आकरमन होता है तो उसे तुरंत बंद किया जा सके सबी बगईयां एक प्रकार की माप वाली एवं देखने में एक गरूप वाली थी जिससे ये अनुमान लगाना कठिन था कि राजिसी परिवार किसी बगई में ले जाया जा रहा था यदि किसी के पास ऐसी दिवरिदरश्टी थी कि वो वो चीज़ें भी देख सकता था जिने एक आम आदमी की आखें नहीं देख सकती थी तो इस बात का संग्यान ले सकता था कि पहली तीसरी एम चौती बगईयां खाली थी दूसरी बगई में राजिसी परिवार के लोग थे दक्ष उसकी पत्नी वीरिनी और उनकी पुत्री सती अंतिम बगई में परवतेश्वर एवं उसके महतपूर्ण सेना पती थे सती ने पूझा, मैंने तुम्हें पहले भी बहुत बार कहा है, दक्ष ने सती के हाथ प्यार से थपकी देते हुए कहा, मेरी कोई भी पूझा पूर्ण नहीं होती जब तक कि मैं तुम्हारा मुखना देख लू, मैं इन बेकार के नियमों की परवार नहीं करता पीता जी, सती ने शर्मिंदिगी वाली मुसकान तथा थोड़ा उलाहना देने के लिए सिर हिला करका, वो जानते थी कि उसके पीता का इस तरह से विधियों का अनाधर करना उचित नहीं था सती की मा वीरिनी ने बड़ी ही अनुप्युक्त मुसकान के साथ दक्ष को देखा, उसके बाद एक छण सती को देखकर पुना अपनी पुस्तक में रब गई राजसी सवारी से कुछी दूरी पर सघनवन में पचास सैनिकों का एक दल लुक छिपकर बिना कोई ध्वनी किये चल रहे थे सैनिकों ने चम्डे से बने हलके कवच अपने धड़ पर पहन रखे थे और उनकी धोतिया सैनिकों शैली में बंधी हुई थी ताकि उनको चलने फिरने में असुविधा ना हो प्रतेक के पाल दो तलवारें एक लंबा चाकू और एक धातू तदा चम्डे से बनी ढाल थी जो उनकी पीठों पर लटकी हुई थी उनमें से एक सुन्दर नव्युवक जिसका चहरा युद्ध से लगे घाव से शोभायमान हो रहा था उसमें गहरे भूरे रंग की पगड़ी पहन रखी थी जो इस बात का संकेत कर रही थी कि वो अधिपती था उसके चम्रे का कवज बहुत ही डीला बना हुआ था और एक सोने का हार एवं एक बाजुबंद उसके उपर बाहर निकल कर जूल रहा था उस बाजुबंद पर श्वेत रंग का चैतरी अर्ध चंद्राकार चंद्रमा बना हुआ था अर्थात चंद्रवंशियों का प्रतीक चिन उसके बगल में एक दहत्याकार वेक्ती चल रहा था जो सिर से पाउं तक लबादे से ढखा हुआ था एक साप के फरदार सिर जैसा आकार उस लबादे पर सिर पर सिला हुआ था जबकि उसका चहरा काले मुखोटे से ढखा हुआ था उसकी शक्तिशाली बाहों एवं भावहीन बादाम जैसे दिखने वाली आखों के इलावा उसका और कोई रंग नहीं दिख रहा था उसके दाए हाथ की कलाई पर चमड़े का बना हुआ कड़ा भना हुआ था जिस पर कड़ाई किया हुआ नागो वाले ओम का प्रतीक चिन बना था उस फरदार लबादे वाले विक्ति ने अधिपती की और बिना मुड़े कहा विश्वद्यूम्न तुम्हारा प्रतीक चिन दिख रहा है उसे अंदर कर लो और अपने कवच को कस लो लज्जित विश्वद्यूम्न ने ततकाल ही अपना हार अंदर कर लिया और अपने कंधे की बगल में लगी डोरियों को खीच कर सीने पर लगे कवच को कस लिया सौमी शमा कीजिए विश्वद्यूम्न ने कहा कदाचित हमें आगे बढ़कर देख लेना चाहिए कि ये मंदार परवत की और जाने वाला मार्क है अथवा नहीं एक बार जब हम ये जान जाएंगे त विश्वद्यूम्न क्या मैंने आक्रमण का आदेश दिया है तब कहां से हमारी संक्या कम होने की बात आती है और हम लोग मंदार परवत की दिशा में जा रहे हैं कुछ घंटों का विलंब आसमान नहीं गिरा देगा अभी के लिए हमें केवल इनका पीछा करना है विश्व जिदन उन्हें जड़ से उखार फेकने को संभव करेगा और मेलुहा की आत्मा को नश्ट करेगा उसने धीरे से कहा लेकिन स्वामी आपको पता ही है कि रानी को विलंब पसंद नहीं है लोगों के मत अशानती फैलने की स्थिती बनती जा रही है उसे संभवता ध्यान नहीं खो रहा हूं यदि तुम जाना चाहते हो तो जा सकते हो तुम्हें तुम्हारा धन मिल जाएगा यदि मुझे करना पड़ा तो मैं अकेले ही करनूंगा अपने नेता की दुरलग भावना देखकर अस्तब्द विश्व द्युम्न ने तुरंत ही अपनी बात बदल ली नहीं स्वामी मैं वो नहीं कह रहा था मुझे शमा करें मैं आपके साथ तब तक रहूंगा जब तक कि आप मुझे जाने के लिए नहीं कहते हैं जब हमने शताब्दियों तक प्रतिक्षा किये तो कुछ घंटे से कुछ अंतर नहीं पड़ेगा वो पल्टन राजिसी सवार जैश्री ब्रम्भा शिव कनकला और नंदी ने एक साथ कहा इससे पहले कि हम यह समझे कि कैसे यह औशदी बढ़ती आयू की प्रिक्रिया को नाटकी धंग से धीमा कर देती है उससे पहले हैं यह समझना होगा कि हमें जीवित क्या रखता है ब्रहसपती ने कहा एक मौलिक ब्रहसपती को इस व्याख है करने की आशा में देखा और वह मौलिक वस्तु है उर्जा अशव हम ब्रहसपती करते नहीं सोचते हैं अर्था जब हम वह कुछ भी करते है जिससे हमें जीवित कहा जाता है तो हम ऊर्जा का उपयोग करते हैं हमारे लोगों के बीच में भी इसी प्रकार के अवधार्णा है शिवण ने कहा अंतर के वल इतना है कि हम उसे शक्ति कहते हैं शक्ति आश्यरै जब ब्रहस्पती ने कहा मन रंजक यह शब्द कई शताब्दियों से उर्जा को बताने के लिए प्रयक्त नहीं हुआ है कि पांड यह लोगों का शब्द था जो भारत वर्ष के सभी लोगों के पूरवर्ष थे क्या आपको पता है कि आपका कभीला कहां से आया है उनका संभावता हमें ऐसा करना चाहिए ब्रहस्पति मुस्कुराया चलिए पुना हम अपनी चर्चा पर वापस लौटते हैं कि हमारा शरीर बिना उर्जा के कुछ भी नहीं कर सकता तो यह उर्जा कहां से आती है जो हम भोजन करते हैं उससे नंदी ने भीरूता से सुझाव दिया अंतता उसे इतने महातपूर्ण वेक्तियों के मदे बोलने का आत्मविश्वास आता जा रहा था बिल्कुल ठीक जो भोजन हम करते हैं वो उर्जा का संचायन करता है जिसे बाद में हम उप्योग कर सकते हैं इसी कारण से जब हम भोजन नहीं करते हैं तो हम दुरबलता मह भोजन को उर्जा में बदलने का कारे हवा करती है जिससे हम स्वास लेते हैं ब्रहस पती ने कहना जारी रखा हवा में बहुत प्रकार के गैस होते हैं उनमें से एक को प्राणवायू कहा जाता है जो हमारे भोजन के साथ प्रतिक्रिया करके उर्जा मुक्त करता है यदि हम प्राड़ वायू प्राप्त ना तो हमारा शरीर उर्जा की कमी में भूखा गरस्त हो जाएगा और हमारी मृत्यु हो जाएगी लेकिन जी तू वह प्रक्रिया है जो हमें जीवी तरक्ती है शिव ने काऊ इससे औशधियों का क्या लेना देना है औशधि को तो उन कारणों के लिए काम करना है जो बढ़ा पर कमजोरी उन मृत्यू को लाता है प्रहस्पति मुस्कुराया जो मैंने आपको बताया उसका आपके व्रध होनों से अवश्य कुछ लेना देना है क्योंकि ऐसा प्रतीत होता है कि प्रकृति में समवेदना है वही वस्तु जो हमें जीवित रखती है हमें ब्रद बनाने एवं अन्तता मृत्यों तक ले जाने का कारण बनती है जब प्रान वायू भोजन के साथ प्रतिक्रिया करके उर्जा को मुख्त करती है तो साथ ही ये जारन करता नामक स्वतंतर स्वच्छंद तत्व भी मुख्त होता है ये जारन करता विशाक्त भी होते हैं जब आप किसी फल को बाहर रखते हैं और वो खराब हो जाता है तो इसका कारण है कि उसका जारण हो चुका है अत्वा जारण कर्तता ने उसके साथ प्रतिक्रिया करके उसे सड़ा दिया है इसी प्रकार की जारन प्रक्रिया धातूं के शही करण का भी कारण बनती है ये उस नई धातूं के साथ विशेश रूप से होता है जिसका हमने विशकार किया है लोहा प्राण वायू हमारे भोजन को उर्जा में परिवर्टित करती है किन्तों साथ ही ये हमारे शरीर में जारान कर्तताओं की भी मुक्ति करती है जो हमारे अंदर प्रतिक्रिया करने लगता है हम अंदर से ही जंग रोधित हो जाते हैं और इसी कारान व्रद्धा वस्ता और मृत्य को प्राप होते है अगनी देव भला करें नंदी आश्चरे में बोला वही वस्तों जो हमें जीवन देती है वही दीमे दीमे हमें मृत्यू भी देती है हाँ ब्रहास पती ने कहा इसके बारे में थोड़ा विचार करें हमारा शरीर उन सभी वस्तों का भंडार करता है जिनकी उसे बाहरी जगत से उत्तर जीविता के लिए अवशक्ता होती है वो पर्यापत भोजन संचित करता है ताकि यदि आप कुछ दिनों तक भोजन नहीं भी करते हैं तो आपके मृतियों नहीं होती है वो जल भी पर्यापत मात्रा में भंडार करता है ताकि कुछ दिनों की प्यास से आपके मृतियों नहीं होती है यदि आपके शरीर को किसी वस्तु की अवशक्ता होती है तो ये कुछ न कुछ इस हेतों भी रखा करता है ताकि इस कमी की पूर्ती कर सकें बिलकुल शिव सहमत हुआ उधर दूसरी ओर शरीर पर्याप्त प्राणवायू का भंडारन कुछ मिंटों से अधिक देर तक नहीं करता है जो हमें जीवित रखने के लिए सबसे अधिक महत्पुन तत्व है इसका आर्थ समझना कठेन है इसकी एक मातर व्याक्या यहीं हो सकती है कि शरीर इस प्राणवायू की सुद्ध को विश्ग के समान भी समझता है अता इसका भंडारन हानिकारक हो सकता है तो फिर भगवान ब्रह्मा ने क्या किया शिव ने पूछा बहुत शोद करने के पहशाद भगवान ब्रह्मा ने सुम्रस का आविशकार किया जिसका पान करने पर ये जारन करतता से प्रतिक्रिया करता है उसे सोख लेता है और सुएद तथा मूतर के जरीयर शरीर से बाहर निकाल देता है इस सोमरस के कारण शरीर में जारन करतता नहीं रह पाता है क्या इसी कारण जब सोमरस पीने के बाद पहली बार पसीना निकलता है तो वो विशाफ्त होता है हाँ सोमरस के पान के बाद जो सुएद बाहर निकलता है वो विशेश कर हानिकारक होता है इतना ही नहीं इस बात को भी याद रखे कि सोम्रस के पान के बाद स्वेद या मूत्र कई वर्षों तक विशागत रहता है अता इसे आपको अपने शरीर से बाहर तो निकालना है और साथ में ये भी सुनिशित करना है कि ये किसी अन्य पर प्रभाव ना करे अच्छा तो इसी काराण से मेलुहावासी स्वास्थ विज्ञान में आ सकते हैं हाँ इसी काराण से प्रतेग मेलुहावासी को दो वस्तों की सिख्षा शैश्वावस्था से ही दी जाती है जल इवं स्वास्थ विज्ञान जल उन सभी बहिस्त्रावियों का सबसे अच्छा सोक्तता है जो सोम्रस रजन करता है और विश्फ का उत्तरजन करता है मेलुहा वासियों को बताया जाता है कि आप बाल्टी भर भर कर जल का पान करें और जिन वस्तूओं को धोया जा सकता है उसे अवश्यद होएं मेलुहा वासी दिन में कम से कम दो बारसनान करते हैं प्रतेक अपमारजन एक विशेश कमरे में किया जाता है और विशाक्त एवं गंदे जल्मल को जल्मल निकासी ढगी हुई नालियों द्वारा सुरक्षित ढंग से नगर के बाहर पहुचा दिया जाता है स्वास्त विख्यान का कड़ा मानक शिव मुस्कुराया क्योंकि उसे कश्मीर के पहले ही दिन इस बारे में आयरुवती के वे कड़े वचन याद आ गये थे उसने पूचा सोम्रस का उतपादन कैसे होता है इसके उतपादन में बहुत कठिनाईयों का सामना करना पड़ता है इसके लिए डियर सारी आवशक सामगरियों की आवशकता होती है जो सरलता से उपलगद नहीं होती है उधारन के लिए संजीवनी वरक्ष इस सामराज में इस व्रक्ष का रोपन व्रहत इस्तर पर किया जाता है इसके उत्पादन की प्रिक्रिया के परिणाम सरुख अत्यधिक ताप निकलता है इस प्रिक्रिया के दोरान हमें अत्यधिक जल की आवशकता होती है ताकि मिश्रण को यथावत रखा जा सके प्रक्रिया प्रारंब करने के पूर्व संजीवनी व्रक्ष की शाखाओं का सरस्वती नदी के जल के साथ मन्थन किया जाता है अन्य स्रोतो का जल इस प्रक्रिया में प्रभावी नहीं हो सकता वो जो विजितर स्वर मुझे हमेशा सुनाई देता है क्या उसी मन्थन का है ये वास्तों में उसी की ध्वनी है हमारे पास विशाल का ये मन्थन उपकरण है जो इस परवत के आधार पर एक गुफा में इस्थित है सरस्वती का जल एक जलिल प्रिक्रिया वाली नहरों की विवस्था से यहां लाया जाता है जल को एक अत्यधिक विशाल कुंड में संचित किया जाता है जिसे हम प्रेम भाव से सागर कहते हैं सागर एक समुद्र आप एक कुंड के पानी को इस नाम से पुकारते हैं आश्चर चकिच शिव ने पूछा क्योंकि उसने इसके बारे में लोग कथा सुनी थी कि अत्यधिक विशाल एवम अंतहीन जल्पिंड को सागर कहा जाता है ये तोड़ी अत्युक्ती है ब्रहस्पती ने मुस्कुराहट के साथ सुईकार करते हुए कहा लेकिन यदि आप उसे देखेंगे तो उसके आकार को देखने के बाद अनुभाव करेंगे कि हमारा इस नाम से पुकारना उतना अनुचित भी नहीं है आच्छा तो ठीक है मैं अवश्य ही इन सभी सुविधाओं को देखना पसंद करूँगा कल रात जब हम आये थे तो बहुत देर हो चुकी थी इसलिए मैंने अभी तक इस पहाड का बहुत कम ही इससा देखा है मध्यान भोजन के उपरांत मैं आपको दिखाने ले चलूँगा ब्रहसपती ने कहा शिव उत्तर में धीमे से मुस्कुराया वो कुछ कहने ही वाला था लेकिन कनकला और नंदी को देखकर उसने सुयम को रोक लिया ब्रहसपती ने उस हिचकी चाहट को देख लिया उसने महसूस किया कि शिव कुछ पूछना चाहते हैं किन्तों नंदी एवं कनखला की उपस्थिती में वो पूछ नहीं पा रहे हैं। ब्रहस्पती उनकी और मुड़ा और बोला, मेरा विचार है कि शिव मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं। क्या मैं आप लोगों से बाहर प्रतिक्षा करने का अनुरोद कर सकता हूं। उनकी सामने आपसे ये प्रिश्ट नहीं पूछना चाहता था। उनकी आस्था बहुत अधिक है। एक वेंगिपूर्ण हसी के साथ शिव ने कहा। वो ब्रहस्पती को चाहने लगा था। उसे ऐसे वेक्तियों के साथ रहना अच्छा लगता था जो उसे अपने समकष समझते थे। ब्रहस्पती ने सहमती में सिरह लाया। मैं समझ सकता हूं मित्र आप क्या पूछना चाहते हैं। मैं ही क्यों। शिव ने पूछा। क्यों इस सूम्रस ने मेरे उपर ऐसा प्रभाव डाला। हो सकता है कि मेरा गला नीला हो। लेकिन मुझे नहीं पता कि कैसे सूर्वंश्यों का रक्षक बन सकता हूं। समराड मुझ से कहते हैं कि मैं वो व्यक्ति हो जो प्रभुश्री राम के अधूरे कारे को पूरा करूँगा और चंद्रवंश्यों का नाश करूँगा। उन्होंने आप से ये कहा, ब्रहस पती ने कहा, उसकी आँखे आश्चर में खुली रह गई। समराड कभी-कभी उबाओ हो सकते हैं, किन्तु संचेप में कहूं तो जो उन्होंने कहा वो पूर्ण सत्य नहीं है। पौराणिक गाथा ये नहीं कहती कि निलकंट सूर्वंश्यों की रक्षा करेंगे। पौराणिक गाथा दो बाते कहती हैं, प्रथम निलकंट सब्त सिंदु से नहीं होंगे, अर्दुतिये निलकंट बुराईयों के विनाशक होंगे। मिलगा वासी ये मानते हैं कि इसका अर्थ है कि निलकंट चंद्रवंश्यों का विनाश करेंगे क्योंकि वे सचमुछ ही दुष्ट हैं। किन्तु चंद्रवंश्यों के विनाश करने का अर्थ ये नहीं कि सूर्वंश्यों की रक्षा हो जाएगी। चंद्रबंशियों के अलावा भी अनेक समस्याएं हैं जिनका हमें समधान करना है किस तरीकी समस्याएं? जैसे नागा लोग ऐसा प्रदीत हुआ कि ब्रहस्पती एक शण के लिए हिचकिचाया उसने साफधानी पूर्वक उत्तर दिया कई समस्याएं हैं हम लोग उनके समाधान के लिए कठिन प्रयास कर रहे हैं किन्तु पुना उस प्रश्ण पर आते हैं कि सोम्रस का प्रभाव आप पर ऐसा क्यों हुआ? हाँ ऐसा क्यों हुआ? क्यों मेरा गला नीला हो गया? मेरे शरीर के अधापतन को रोकनी की बात भूल जाइए सोम्रस ने मेरे जोड उखड़े हुए कंधे और शीत दंश्वाले पाउं के अंगूठे को भी सही कर दिया इसने घाव को ठीक किया? आश्यर से भरे ब्रहस्पती ने कहा ये संभाव है? इसका कार मात्र, कालिक, छै, एवं, रोगों को रोकना है ना कि घावों को सही करना वो तो ठीक है लेकिन मेरे साथ ऐसा ही हुआ है ब्रहस्पती ने कुछ छड़ के लिए सोचा इसके लिए हमें प्रियोग करना होगा ताकि हम किसी निश्चित निश्कर्ष पर पहुँच सके यद्दे पी जितना मुझे ग्यान है उसके आधार पर इस समय के लिए मैं केवल इतनी ही व्याख्या कर सकता हूँ क्या आप हिमालय के इस पार उचे इस्थल से आए हैं क्या मैं सही हूँ शिव ने सिर हिला कर सहमति दी जब आप उचे परवतों की ओर जाते हैं तो हवा पतली होती जाती है ब्रहस्पती ने कहना जारी रखा था पतली हवा में प्राणवायू कम हो जाती है इसका अर्थ है कि आपका शरीर कम प्राणवायों में जीवित रहने का आदी था तथा जारान कर्थता से उसकी कम हानी होई थी अता जब सोमरस के प्रती जारान कर्थता का प्रभाव हुआ तो उसका प्रभाव आपके शरीर में कुछ अदिक हुआ होगा ये एक कारण हो सकता है शिव सहमत था लेकिन अगर ऐसा था तो मेरे समस्त कबीलों को ही ठंडा आयम नीला हो जाना चाहिए था केवल मैं ही क्यों ये बहुत ही उत्तम बिंदू है ब्रहस्पति ने वाना किन्तु एक बात बताईए क्या आपके कबीले वालों ने भी अपनी पूर्व इस्थिती एमशालीरिक इस्थितियों में परिवर्ता नर्बह किया है वास्तों में ये सही है तो संभाव है कि कम हवावाले प्रदेश में रहने का कारण इसमें कुछ न कुछ भूमी का अवश्य रखता है किन्तो आपके सभी कभीले वालों में नीला गला नहीं हुआ तो इस सपश्ट है कि पतली हवा वाला से धान संभवता एक आंशिक व्याक्या ही प्रसुत करता है हम इस पर और अधिक शोद कर सकते हैं मुझे विश्वास है कि इस नीले गले की कोई ना कोई व्याग्यानी क्याक्या अवश्य होगी शिव ने ब्रहस्पती को ध्यान से देखा क्योंकि उसने ब्रहस्पती के अंतिम कथन का आश्य समझते हुए पूछा आप नीलकंटी की पौरानी कथा में विश्वास नहीं करते क्या मैं सही हूँ ब्राजपती ने थोड़ा असाहज रोप से मुस्कुराते हुए शिव को देखा वो शिव को पसंद करने लग गया था और वो शिव को ऐसी कोई बात नहीं कहना चाहता था जिससे उसका अनादर हो किन्तु वो अस्यत्य भी नहीं बोल सकता था मैं विज्ञान में विश्वास करता हूँ ये सभी वस्तुओं के लिए एक समाधान एवं और और यदि ऐसा कुछ है जो चमतकार की तरह का प्रतीत होता है तो उसकी मातर यहीं व्याख्या है कि उसके लिए अभी तक किसी वैग्यानी कारण की खोज नहीं हो पाई है तो फिर मेलुहावासी अपनी समस्याओं के लिए विज्ञान की शरण क्यों नहीं लेते इस बारे में मैं कुछ निश्चित नहीं कह सकता ब्रातती ने सोच के मुद्रा में कहा संभावता ये इसलिए कि विज्ञान शमतावान है कि तो ठंडे दिल का स्वामी है निलकंट से भिन वो आपके लिए आपकी समस्या का समधान नहीं करता है ये मात्र ऐसे उकरण प्रदान करता है जो आपके लिए संगर्ष के लिए आवश्यक हो संभावता इसलिए भी कि अपने समस्याओं के स्वयम समधान ढूनने के तुल्डा में लोगों को ये मानना सरल परतीत होता है कि कोई आएगा जो उनकी समस्याओं का समधान कर देगा तो फिर आपको क्या लगता है मेलुहा में निलकंट को क्या भूमिका निबानी चाहिए ब्रहाजपति ने शिव को सहान भूती पूरवक देखा मैं सोचता हूँ कि एक सच्चे सूरिवन्शियों को अपने असुरों से स्वयम संगर्श करना चाहिए ना कि किसी और पर इस बात के लिए दबाव डालना चाहिए कि वो उनकी समस्या का समधान करे एक सच्चे सूरिवन्शिय का ये करतव्य है कि उसे स्वयम ही अपनी योगिता एवं शक्ति की सीमा तक कारे करना चाहिए नीलकंठ का आगमन केवल सूरिवन्शिय के प्रयासों को दोगना कर देगा क्योंकि ये इस पश्ट है कि बुनाईयों का संगार निकट है शिव ने सहमती में सिरह लाया क्या आप इस बात से चिंते थें कि आस्था के दबाओ के काराण आप एक उत्तरदायत वो ले रहे हैं जो आप नहीं लेना चाहते और ये आपके लिए बहुत तनाव वाला होगा ब्रहासपती ने पूछा नहीं मेरी चिंता का विशे वो नहीं है शिव ने उत्तर दिया ये एक बहुती सुन्दर सामराज है और मैं अवश इसकी मदद करना चाहता हूँ जितनी मैं कर सकता हूँ लेकिन तब क्या होगा जब आपके लोग जो मुझ पर अपनी सुरक्षा के लिए पूरी तरह से निर्भर है और वो सुरक्षा मैं नहीं कर सका इस समय में ये नहीं कह सकता कि मैं वो सब कर पाऊंगा जिनकी मुझसे आशा की जा रही है तो फिर मैं कैसे कह सकता हूँ ब्रहासपती मुस्कुराया उसकी अपनी नियमों की भाषा में कोई व्यक्ति यदि अपने वचन एवं कथन को गंभीरता से लेता है तो वो सम्मान की योग्य है आप एक भाले व्यक्ति प्रतीत हो शिव आप संभवता आने वाले दिनों में बहुत दबाव का सामना करेंगे सावधान रहे मित्र नीले गले के कारण एवं जो ये आस्था उत्पन्न करता है उसके कारण आपका निर्णे इस समस्त भूमी के लिए अत्यंती बड़े परिणाम वाला होगा याद रखिये एक व्यक्ति लोककथा का नायक है अत्वा नहीं उसका निर्णे इतिहास लेता है ना कि कोई भविश्यवानी शिव मुस्कुराया वो खुश था कि आखिरकार उसे एक ऐसा व्यक्ति मिल गया था जो उसकी विपिदा को समझ सकता था और उससे भी महतपूर बात थी कि वो कुछ सुधाव देने के लिए भी सहमत था संद्या हुए बहुत समय बीच चुका था ब्रासपती के साथ पूरी दोपहर मंदार परवत की बहुत प्रसंदे कर देने वाली यात्रा के बाद शिव अपने बिस्तर पर लेटा हुआ था एक पुस्तक पढ़ रहा था बगल की मेंस पर उसका समाप्त हो चुका चेलम रखा हुआ था असुरों के विरुद सचाई क्या युद्ध नामक पुस्तक के कुछ पहलू उससे सोचने पर विवश कर रहे थे असुर लोग राक्षस थे और देवों के प्रति उनकी शारीरी घ्रणा के कारण उनका असुरों की तरह विवहार करना अपेक्षित था वियावसर पाते ही देवों के नगरों पर आकरमार करते थे ताकि देवों को बलात अपनी तरह से जीने के लिए बाद कर सके ये शिव के लिए आश्यरी का विशय नहीं था जो से अनापेक्षित था वो था कुछ देवों के ऐसे विभार जो विजय के अंधे अनुसरण में अनैतिक्ता की सीमा तक लांग गये थे बगवान रुद्र स्वयम विक्तिगत रूप से महान थे लेकिन ऐसा प्रतीत होता था कि व्रहत सचाई को देखते हुए उन्होंने देवों के अविवेक की उपिक्षा कर दी थी इस सोच के मध्य में ही शिव ने विश्राम ग्रह के बाहर कुछ हलचल सुनी उसने प्रथम तल के छज्जे से बाहर देखा तो राजिसी काफिले का आगमन हो चुका था अरिश्टनेमी सैनिकों ने प्रवेश दौर पर अभिवादन हे तो एक बहुत ही सलीकेदार पंक्ती बना ली थी दूर दूसरी बग्गी से कुछ लोग उतरते हुए प्रतीत हुए शिव ने मान लिया था कि वो राजिसी परिवार ही होगा आश्चर इस बात का था कि ऐसा प्रतीत हो रहा था कि अरिश्टनेमी राजिसी परिवार के स्वागत में कोई अनावश्य खरबड़ी नहीं दिखा रहे थे वहाँ पर सेवक का कोई सामाने दासत्व का भाव नहीं दिख रहा था जो राजसी परिवार के समक्ष दिखना चाहिए था शिव को ऐसा लगा कि इसका कारण ये होगा क्योंकि मेलूहा वासियों में समकक्षिता की धुन सवार रहती है यद्दिपी शिव की इस समकक्षिता सिध्धान को उस समय चौनवते मिल गई जब उसने पांचवे बगई को देखा जिससे परवतेश्वर उत्रा यहां ऐसा प्रतीत हुआ कि अरिष्टनेमी घबराहट में थे वरिष्ट अधिपती परवतेश्वर के पास भागा भागा गया और उसने मेलूहा के सैनिक तरीके से अभिवादन किया जूतों की एड़ी से खटाप के द्वनी शरीर साफदान के मुद्रा में जकडा हुआ और दाहिने हाथ की मुठी को बांध कर तीवरता से बाएं सीने पर धरना इस अभिवादन के बाद अधिपती नीचे सेना के प्रधान सेना नायक के सम्मान में जुका उसके पीछे खड़े सेनिकों ने भी अपने अधिपती की मुद्रा को दोहराया परवतेश्वर ने इसके उत्तर में आपचारिक रूप से अपने सिर को थोड़ा जुकाते हुए अभिवादन किया वो आगे बढ़कर सेनिकों का नेरिक्षर करने लगा और अधिपती उसके दो कदम पीछे चल रहा था शिव की भावनाती की प्रवतेश्वर के लिए ये सम्मान मात्र उसके पद के कारण नहीं था वो उस विक्ति के लिए था चुटचड़ेपन के साथ साथ प्रवतेश्वर एक बहादर युद्धा भी था एक सेनिक का सेना पती तभी एक विक्ति की भाती आदर पाता है जब उसके वचन सत्ते होते हैं शिव अरिश्टनेमी सेनिकों की आँखों में उस आदर की शक्ती देख रहा था जो अपने सेना राय का ध्यान पाकर जुक रहे थे कुछ समय के बाद ही शिव ने अपने दौर पर हलकी खटखटा हट सुनी उसे यह जानने के आवशकता नहीं थी कि दौर के बाहर कौन हो सकता था एक गहरी सांस लेकर उसने दर्वादा खोल दिया जैसे ही दक्ष अंदर आने लगा तो उसके स्थिर मुस्कुराहट अद्रश हो गई क्योंकि गांजी की अपरिचित गंद ने उसकी सुधी पर धावा बोल दिया कनकला जो समराट की दाई ओर थी वो भी पूरी तरह से हैरान परिशान दिखाई दी ये दुरगंद कैसी है दक्ष ने ब्रहसपती से पूछा जो उसके बाई और खड़ा था संभवता आपको प्रभू का कमरा बदल देना चाहिए आप इनको ऐसी अस्विधा में कैसे रख सकते हैं मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि शिव को इस सुगंद से सुविधा होती है महराज ब्रहसपती ने कहा ये एक ऐसी गंद है जो मेरे साथ ही आत्रा करती है महराज ये मुझे पसंद है शिव ने कहा दक्ष चकित था, उसके मुख ने इस विकर्षन को छुपाने का कोई प्रियास नहीं किया लेकिन जल्द ही वो अपने पुराने स्वरूप में आ गया विख ने डालने के लिए शमा करें प्रभू, दक्ष ने कहा उसके मुस्कुराहट वापस लौट चुकी थी आपका सुम्रस के बारे में क्या सोचना है प्रभू, क्या ये सचमेंदीवों का प्या है जी हाँ महराज, ये अवश्य ही चमतकारिक पेअपरतीत होता है ये हमारी सभिता का आधार है, दक्ष ने कहना जारी रखा था जब एक बार आप हमारी इस धर्ती की यातरा पूर्ण करेंगे तब आपको हमारे जीवन जीने के अच्छे धंग का ग्यान होगा मुझे पूरा विश्वास है कि इसकी रख्षा करने के लिए आप अपने हिर्दय में कुछ न कुछ अवश्य प्राप्त करेंगे महराज मैं तो अभी सही आपके सामराज के लिए बहुत ही उच्च विजार रखता हूँ ये सचमुच में ही एक महान सामराज है जो अपने नागरिकों से बहुत ही अच्छा वेभार करता है मैं इस पर संदेह नहीं कर सकता कि ये जीवन जीने के ढंग की रक्षा योग है हाला कि जिसके बारे में मुझे कुछ निश्चित नहीं है वो ये है कि मैं क्या कर पाऊंगा आपकी सभिता अत्यधिक प्रगति कर चुकी है और मैं एक साधरान कभीले वाला हूँ आस्था एक बहुत ही शक्तिशाली अस्त्र होता है प्रभू दक्ष ने कहा उसके हाथ निवेदन में जुड़े हुए थे बसकेवल आवश्यक्ता इस बात की होती है कि जितनी आस्था हमारी आप में है उतनी ही आप में आप की हो जाए मुझे पूरा विश्वास है कि यदि आप हमारे सामराज में कुछ दिन और रहेंगे और हमारे लोगों पर आपकी उपस्तिती का प्रभाव देखेंगे तो आप अवश्य ही जान जाएंगी कि आप क्या कर सकते हैं शिव ने दक्ष के बाल को जैसे विश्वास के विरुद्द विवात करना छोड़ दिया ब्रहस्पति ने शिव को रहत पहुचाने से पूर्व उसे आँखों से संकेत किया महराज शिव ठके हुए से प्रतीत होते हैं आज उनके लिए बहुत लंबा दिन था संभवता अब उन्हें आराम करना चाहिए और हम कल पुना मिल सकते हैं दक्ष मुस्कुराया को संभवता आप सही है ब्रहस्पति आपको परशान करने के लिए मुझे छहमा करें प्रभू हम कल प्राता नाश्टे पर आपके प्रतिक्षा करेंगे आपकी रात्री शुब हो शुब रात्री शिव ने अभिवादन किया दक्ष बार बार प्रहर कंदील को परिशान होते हुए देख रहा था जबकि सती शांती से मेच पर प्रतिक्षा कर रही थी उसकी बाई और कनखला ब्रहस्पती और परवतेश्वर थे उसकी दाहीनी और एक खाली कुरसी रखी हुई थी नीलकंट के लिए सती ने सूचा उस खाली कुरसी की बगल में सती बैठी हुई थी और उसकी दाहीनी और उसकी माता वीरिनी बैठी हुई थी दक्ष ने बहुत सोच विचार कर बैठने के उचित विवस्था का संतोश व्यक्त किया था सती ने समस्त विवस्था का भार उठाया था आपचारिकता से परिपूर्ण मेज एवं कुरसियों की विवस्था की गई थी जबकि सामानेता मेलूहा के लोग एक छोटी मेज एवं बैठने के लिए मसनद की विवस्था परसंद करते थे प्यारे केले के पत्तों की जगा सोने की थाली ने ले ली थी स्वात बढ़ाने वाले कुलहडो या मिट्टी की प्यालियों की जगा चांदी के गिलासों ने ले ली थी उसने सोचा कि उसके पिता नाश्ते के दोरान मुलाकात के लिए कुछ अधिक ही आशानमित थे उसने देखा था कि वे उन कई तथा कथित नीलकंठे से आस लगाये हुए थे वे सभी चमतकारिक व्यक्तिक कप्टी निकले थे उसने आशा की थी कि उसके पिता को एक बार फिर उसी निराशा का सामना ना करना पड़े धिनोरा पीटने वाले ने शिव एमम नंदी के आने की घोशना की जैसे ही दक्ष भक्तिभाव से प्रभू के स्वागत के लिए खड़ा हुआ तो परवतेश्वर ने अपने समराट के इस दासत्व भरे विवहार पर अपनी आखों की पुतलियां गुमाई वो इस विवहार से आपरसन ने प्रतीत हुआ उसी समय सती एक गिलास उठाने जुकी जो उसके हाथ से छूटकर फर्ष पर गिरकर जनाहर्ट की एक तीवर ध्वनी उत्पन्न कर रहा था प्रभू दक्ष ने मेज के चारों तरफ बैठे विक्तिकी और संकेत कर उनका परिचे देती हुए कहा कनखला ब्रहस्पती परवित इश्वर को तो आप जानते ही है वो दाहीनी और मेरी पतनी रानी वीरिनी है शिवन नमरता से मुस्कुराया जब उसने वीरिनी के आपचारिक नमस्ते का उत्तर एक सब्भे नमस्ते से दिया और उसकी बगल में दक्ष ने अपनी खुशी ना छिपाते हुए एक बड़ी मुस्कान के साथ कहा तब तक हाथ से छूटे गिलास को उठाकर सती खड़ी हो रही थी मेरी पुत्री है राजकुमारी सती शिवन ने जब अपने जीवन को अपनी और घूमते देखा तो एक बार की उसे लगा कि उसकी सांस रुख गई थी उसके दिल की धड़कन अत्यधिक तीवर गती से लयात्माख हो चुकी थी वो दावे के साथ कह सकता था कि उसे इस विश्व की सबसे अधिक पसंदीदा सुगंद के एक जखोरे की अनुभूती हुई थी सुर्यास्ति के समय पर होने वाली उस पवितरी जील की मिठी सुगंद की पूर्व की भाती वो मंत्रमुग्द था उस कमरे में एक आसुविधा जनक शान्ती चाईग हुई थी सिवाए उस ध्वनी के जो सती के हाथ से एक बर पुना गिलास के छूटने से फर्श पर गूंज रही थी उस ज्धनाहट की ध्वनी ने कुछ पल के लिए सती की स्थिर दृष्टी में विगने डाला उसने अतिमानवी प्रियासों से अपने चेहरे पर आये इस तब्द रहने वाले भाव को नियंतरण करने में सफलता पाई उसकी सांसे बहुती तीवरता से चल रही थी जैसे उसने अभी अभी शिव के साथ यूगल निरत्य किया हो वो केवल इस बात को नहीं जान रही थी कि उसकी आत्मा भी वही कर रही थी दक्ष ने उस हत्प्रभ हुए यूगल जोडे को आनन्दातिरेक से देखा वो उस निर्देशक की भाती था जिसने अपने नाटक का प्रदर्शन उसी तरह का देखा था जैसे कि वो अपिक्षा कर रहा था नन्दी शिव के पीछे खड़ा था जो सती के मुख के भाव को देख सकता था सैसा उसे सब कुछ स्पष्ट हो चुगा था निर्दे का अभ्यास, विकर्म स्पर्श, शुद्धी करण और प्रभु का विशाद यदि पी उसे आंशिक रोप से डर भी लग रहा था किन्त उसने सोच लिया था कि उसे क्या करना था यदि प्रभु की यही इच्छा थी तो वो उनकी इस इच्छा की पूर्टी के लिए कुछ भी करेगा ब्राजपती ने उस युगल जोड़े को खाली निगाहों से गूरा वो अनपेक्षित परस्थिती से होने वाले परिणामों के बारे में गहरी सोच में था परवतेश्वर ने इस परस्थिती को थोड़ा भी ना चुपाते हुए अरुची से देखा जो कुछ हो रहा था वो अनुचित था अनैतिक और उससे भी अधिक अवैद प्रभू दक्षि ने अपनी दाई और पड़ी खाली कुरसी के और इशारा कर कहा कृप्य अपना स्थान ग्रहन करें और हम प्रारंब करें शिव ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी उसने दक्ष के शब्दों को सुना नहीं था वो उस जगत में था जहां मातर एक ही धोनी थी जो सती की गहरी सांसों के सामन जिसे पूर्ण संगीत से आ रही थी ये एक ऐसी धोनी थी जिस पर वो आनंद पूर्वग अगले साथ जन्मों तक निरते कर सकता था प्रभू दक्ष ने पुना कहा इस बार थोड़े उंचे स्वर में उस स्वर से बाधित हुए शिव ने अंतरता दक्ष को ऐसे देखा जैसे वो किसी दूसरी दनिया से निकल कराया हूँ कृपया अपना स्थान गरहन करें प्रभू दक्ष ने कहा जी हाँ निसंदे महाराज शर्मिंदगी से अपनी दृष्टी बचाते हुए शिव ने कहा जब शिव बैठ गया तो भोजन परोसा गया मेलोहा वासियों का यह एक सुन्दर एवं साधाराण विंजन था जो वो सुबह के नाश्टे में पसंद करते थे चावल एम कुछ दालों को उबाल कर उसे एक गाड़े धंग से घोंट दिया जाता था इसके छोटे छोटे हिस्से केले के पत्तों में लपेट कर उसे एक बेलना कार गोला कार फलक में भाप से पकाया जाता था ये खाद पदार्थ केले के पत्ते में लिप्टा हुआ ही परोसा जाता था और साथ में मसालों वाली मसूर की दाल स्वाद केले परोसी जाती थी इस भोज्जे का नाम इडली था आप नीलकंठ हैं? अभी तक इस से इस तब्द सती ने कोमलता से फुस्फुजा कर शिव से पूछा जो अपनी सांसों में इच्छे द्रोप से कुछ शान दिला पाई थे लगता तो ऐसा ही है ठिठोली की हसी के साथ शिव ने उत्तर दिया प्रभावित हुई? सती ने इस प्रशन का उत्तर अभिमान से उठू ही भौहों से दिया उसका मुखोटा वापस आ चुका था मैं क्यों प्रभावित हूँगी? क्या? प्रभू दक्ष ने कहा कहिए महाराज दक्ष के और मुडते हुए शिव ने कहा मैं सोच रहा था दक्ष ने कहा हमारी पूजा शाम तक समाप्थ हो जाएगी इसके बावजूद हमें यहां ब्रहस्पती के साथ समिक्षा करने के लिए दो दिन तक रुखना पड़ेगा वीरिनी और सती को यहां रखने का कोई अर्थ नहीं है क्योंकि अनावश्यक ही इतना समय उनके लिए उबाव होगा धन्यवाद महराज ब्रहस्पती ने बनावटी हसी के साथ कहा मंदार पर राजसी परिवार का जो विश्वास आपने दिखाया है वो अत्यंती उत्साह वर्दक है मेज पर बैठे सभी लोगों की हसी छूड गई दक्ष ने भी अपनी विशाल हिर्दरता के भाव को दिखाते हुए हस पड़ा आप जानते हैं मेरे कहने का तात्परे क्या था ब्रहस्पती दक्ष ने अपना सिर हिलाते हुए कहा शिव के और मुलकर उन्होंने कहा जो मुझे पता है प्रभू आप कल प्राता देवगिरी के लिए प्रस्थान करने वाले हैं मेरे विचार से ये अच्छा रहेगा यदि वीरिनी एम सती भी आपके साथ ही चली जाएं बाकी बचे लोग दो दिनों के बाद महां पहुंच जाएंगे सती ने आशंकित होकर देखा वो ये नहीं जानती थी पता नहीं क्यों लेकिन उसका मन कहरा था कि वो इस योजना से सहमत ना हो दूसरी और उसका मन ये भी कहरा था कि उसे डरने की कोई आवशकता नहीं थी उसने अपने पच्चासी वर्ष एक विकर मिस्तरी के रूप में बिताय थे और इन वर्षों में उसने नियमो का उलंगन कभी नहीं किया था उसके पास इतना आत्मनियंतर था कि वो जान सकती थी कि क्या सही था और क्या गलत शिव के पास वैसी कोई सोच नहीं थी उसने इस पश्ट रूप से प्रसंद होकर कहा मेरे विचार से ये बहुत ही अच्छा सुझाव है महराज नंदी और मैं दोनों महराणियों के साथ देवगिरी तक एक साथ यात्रा कर सकते हैं तो फिर ठीक है दक्ष ने प्रकट रूप से संतुष ठोकर कहा परवतेश्वर कृपया आप ये सुनिश्चित करें कि अरिष्ट नेमी मार्ग दर्शक दो भागों में विभगत होकर वापसी की यात्रा के तयारी करें महराज मैं नहीं समझता कि ये बुद्धिमानी है परवतेश्वर ने कहा अरिष्ट नेमी का एक बड़ा दल देवगीरी में अन्यत्र नियुक्ति हे तो तयारी में लगा हुआ है साथ ही मंदार परवत पर जो दल है वो किसी भी परिस्थिती में हटाया नहीं जा सकता है हमारे पास दो काफिलों के लिए परियाप्त सैनिक नहीं है संभावता यदि हम सभी लोग एक साथ परसों ही आत्रा करें तो उचित होगा मुझे विश्वा से किसमे कोई समस्या नहीं होगी दक्ष ने कहा और आप हमेशा कहते हैं कि प्रतेग अरिष्ट नेमी सैनिक पचास दुश्मनों के बराबर है तो फिर ठीक है प्रभु नीलकंट वीरीने और सती कल प्राता ही प्रस्थान करेंगे गरपे आप सारी विवस्था कर दें परवतेश्वर आप रसनता से अपने विजारों में हो गया और शिव एवं सती पुना एक दूसरे से फुसपसा कर बाते करने लगे आप शुद्धी करन के लिए गये हैं है ना सती ने गंभीरता से पूछा हाँ शिव ने कहा वो जूट नहीं बोल रहा था देवगिरी में अंतिम रात्तरी को वो शुद्धी करन पूझा के लिए गया था वैसे तो वो नहीं मानता था कि उसे इसके आवशकता थी फिर भी वो जानता था कि जब भी वो सती से मिलेगा तो वो आवश्य पूछेगी और वो उससे जोट नहीं बूलना चाहता था लेकिन मेरा मानना है कि ये शुद्धी करन की अवधारना बिल्कुल ही वाहियात है शिव ने फुसपुसा कर कहा दरاصل ये विकर्म की अवधारना ही पूरी तरह से गलत है मेरा विचार है कि मिलूहा में कुछ चीजों में से ये एक चीज है जो उचित नहीं है और इसमें बदलाव लाना चाहिए सती ने शिव को दरिश्टी उठा कर देखा उसका चेहरा भाव ही विहीन था शिव ने उसके आँखों में घूर कर देखा ताकि उसके मन में क्या चल रहा था उसे समझ सके लेकिन उसे केवल खाली दिवार ही दिखी वो अगले दिन के दूसरे प्रहार का प्रारम था जब शिव वीरिनी सती और नंदी ने सौ अरिश्टनेमियों के साथ देवगिरी के ल लेकर चलता था तो चार बग्ईयां प्रथक से रखना अनिवार था चूटि राजसी सवारी पाँच बग्गियों में आई थी इसलिए इस काफिले के लिए एक ही बग्गी बची थी परवतेश्वर इस बात पर बहुता प्रसन है था कि आप आरम पर एक तरीके से राजसी परिवार यात्रा कर रहा था जिसमें कोई चलावा बग्गी नहीं थी लेकिन उसके विरोध को दक्ष ने आस्विकार कर दिया था बग्गी के अंदर एक आराम दायक सेज पर बैठी हुई सती ने देखा कि शिव पुना अपना गुलूबंद गले पर लगाए हुए था उसन दो आपको तो इसका अभ्यस्त होना पड़ेगा ये नीला गला अद्रश नहीं हो जाएगा सच है लेकिन जब तक मैं अभ्यस्त नहीं हो जाता ये गुलूबंद मेरा कवच है शिव ने मुस्कराहट के साथ उत्तर दिया जैसे ही काफिले ने प्रस्थान किया तो परवतेश्वर ने दक्ष से पूछा उसने इतना आदर पाने के लिए अभी तक कुछ भी नहीं किया है वह हमारी विजह में हमारा नित्रत्व कैसे कर सकता है जब वह इसके प्रसिक्षित ही नहीं किया गया है नीलकंट की ये समस्त अवधारना ही हमारे नियमों के प्तर दिया एक अगोशित युद्ध किन्तो युद्ध की निश्चित स्थिति में हम लगवग हर दूसरे सप्ताह आतंकी आकरमणों का सामना कर रहे हैं यह कायर चंदरवशी सामने से आकरमण भी नहीं करते कि हम उनका सामना कर सकें और हमारी सेना उनके छेतर में खुला आक्रमण करने के लिए बहुत छोटी है, हमारे नियम काम नहीं कर रहे हैं, हमें चमतकार के आवशकता है, किसी आकस्मिक लाप का पहला नियम है कि चमतकार तभी संबह होता है जब राश्ट्री नियमों को भूल जाएं और आस्था रखें, मेरी नीलकंठ में आस्था है, और संतरस्त परवतेश्वर ने पूचा, और आप वास्तों में ये चाहते हैं, वो रख्षक केवल अपनी कामुकता के कारण हमारी साहता करने का निर्नले, ये कामुकता नहीं है, परवतेश्वर एवं कनकला दक्ष की पृतिक्रिया पर स्तब्ध होकर चोप हो गय, आपको मैं किस प्रकार का पिता दिखाई देता हूँ, दक्ष ने कहा, आपको लगता है कि मैं इस प्रकार अपनी पुत्री का प्रियोक करूँगा, संभव है कि वो प्रभु के संग सुविधा एवं प्रसनिता प्राप्त कर ले, उसने पहले से ही बहुत दुख जहिल रखा है, मैं उ कहना जारी रखा, और इसका एक मत रुपाई यही है कि स्वद्वीप के निवासियों को हम हमारी जीवन शैली की सुविधाओं का लाप्रदान करें, एक आम स्वद्वीप वासी इसके लिए हमारा आभारी रहे और कि दूचंद्रवंशी शासक अपनी सारी शक्ति से और हर कि भी चंद्रवंशीों के विरुद्ध हमारा नित्रत्व करने से मना नहीं करेंगे, कि तो महराज के आपको सचमुछ यह लगता है कि प्रभू हमारे साथ होंगे, क्योंकि वे आपके पुतरी से प्रेम करते हैं, कनकला ने पूछा, आपने मुख्य विंदू को नहीं समझ निलकंट को हमारा नित्रत्व करने के लिए मात्र स्वयम में विश्वास एवं प्रेड़ना के आवशकता है, जब वे सती के निकट जाते हैं, तो उनकी स्वयम में आस्था ही उन्हें प्रेड़ित कर देगी, और ये कैसे होगा महराज, परवतेश्वर ने थोड़ा गुस दक्ष ने समझाया, मुझे देखिये, मैंने हमेशा अपने पिता को प्रेम किया, उनको प्रभावित करनी की मेरी इच्छा आज भी मुझे कुछ करने के लिए प्रेड़ित करती रहती है, उनके निदन के बाद भी मैं कुछ ऐसा करना चाहता हूं कि उन्हें गर्व महसूस ये मुझे मेरे उस प्रारब्द के और प्रेड़ित कर रहा है, जो एक समराठ होने के नाते, समस्त भारतवर्ष में सूर्य मंशियों के जीवन के विश्युद नंगो को पुना इस्थापित करें, और जिम नीलकंठ में ये इच्छा बलवती होगी कि सती उन पर गर्व करे तब वे उस चरम पर पहुँच जाएंगे जहां से उनके प्रारब्द की पूर्ती होगी, पर वतेश्वर ने गुस्से से नाग भौसी कोड़ी क्योंकि वो इस तरक से सहमत नहीं था लेकिन चुप रहा, किन्तो यदि सती इस से कुछ अलग चाहती हो तो, कनकला ने पूछ जैसे कि उसका पती सारा समय उसके साथ ही बिताए, मुझे मेरी पुत्री के बारे में पता है, दक्ष ने पूरे आतमश्वास से इस्तर दिया, बुझे ये भी पता है कि उसे प्रभावित कैसे किया जा सकता है, ये बहुत ही दिल्चस्प विचार है महराज, कनकला मात्र उत्सुकता वर्ष मैं ये पूछना चाहती हूँ कि आपके विचार में किस्तरी के जीवन में सरवधिक शक्तिशाली संबल क्या होता है दक्ष खुलकर जोर से हसा आप ये क्यों पूछ रही हैं क्या आपको पता नहीं है वैसे तो मेरे जीवन का सबसे शक्तिशाली संबल मेरी ये इच्छा है कि मेरी सास के उठने से पहले ही मैं घर से बाहर निकल जाऊ दक्ष यम कनकला दोनों ही जोर से ठाका लगाए परवतेश्वर को इसमें हसने वाली कोई बात नहीं लगी मुझे शमा करें लेकिन अपनी सास के बारे में इस प्रकार बोलना उचित नहीं है ओ शान्त हो जाईए परवतेश्वर कनकला ने कहा आप हर चीज़ को कुछ अधिक ही गंबीरता से लेते हैं मेरे विचार में मुसकान लिये हुए दक्ष ने कहा एक इस्त्री के जीवन में सबसे अधिक शिक्तिशाली संबल होता है सराहना, प्रेम और सम्मान कनकला मुसकुराई और उसने सहमती में सिरह लाया उसके समराट सचमुछी मानवी ये भावो को समझते हैं अध्याए दस फणदार व्यक्ति वापस आता है मंदार परवत की गहराईयों से बाहर सावधानी पुर्वक छेनी से काटे हुए रास्ते से जब काफिला बाहर निकला तो वीरिनी ने बग्गी को एक मिनट रोकने का अनुरोद किया उस परवत के उपकारों के लिए वीरिनी, सती, शिव और नंदी ने नीचे उतर कर खुटनों के बाल बैट कर छोटी सी पूजा गी पहबीत कर देने वाले दाड़ी मूचों वाला पट्टी बंधा हुआ साथ साल का विक्ति अरिष्टने में भब्रव्य अत्यधिक चोकन्ना होकर उनकी देख भाल कर रहा था कुछ चण बाद भब्रव्य वीरिनी के पास गया और उसने अपनी अधारता परदर्शित करते हुए बोला महरानी संभावता बग्गी में जाने का समय हो गया है बक्षिद दूरी पर काफिले से छुपी हुई थी सगहन एवं अभेद शाखाओं एवं पत्तियों का एक प्रभावी कवच था हाँ उस पंदार वेक्ति ने कहा और उसने शिव के सुगठित मानसर शरीर पर निगाह जमा दी बिना दूर्बीन के भी उसको ये संदेह नहीं था कि ये वही वेक्ति था जिसने ब्रह्मा के मंदिर में कुछ सब्ता पहले ही संखर्श किया था वो आदमी कौन है? मुझे जानकारी नहीं है स्वामी उस पर नज़र रखना ये वही आदमी है जिसने पिछला आकरमण विफल कर दिया था विश्वदियम ने कहना चाहता था कि पिछला प्रियास इसलिए विफल हुआ था क्योंकि वो अनियोजित था जाती चिन वहीन आदमी की उपस्थिती की भूमी का बहुत कम थी विषवद्युम ने अपने स्वामी के हाल के अतारकिक निरणेओं को समझ नहीं पारहा था संभवता उनके अंतिम लक्ष से निकटता के कारण उनके निरणे आच्छादित थे इसके बाद भी विश्वदुम्ने ने अपने विचारों को अपने पास ही रखने की बुद्धिमानी की संभावता आकरमन करने से पहले हम लोगों को इनका पीछा एक घंटे तक करना चाहिए स्वामी वो अरिष्टिनेमी की अतरिक्त सहायता से सुरक्षित दूरी होगी हम लोग इसे जल्दी से समाप्त करके रानी को बता सकते हैं कि गुप्तुचर की सूचना सही थी नहीं जब तक वे मंदार परवत से आधा दिन की दूरी तक नहीं पहुँच जाते तब तक हम लोग कुछ घंटे और प्रतिक्षा करेंगे उनकी नई बग्यों में कुछ ऐसी व्यवस्था है कि वे आपात इस्थिती का संकेत तत्काल ही दे देते हैं हमें ये सुनिशित करना है कि जब तक उनकी कोई मदद पहुँचे हम अपना कारे पूरा कर लें जी हाँ स्वामी विश्व द्यमने ने कहा वो खुश हो रहा था कि उसके स्वामी के प्रिसिद्ध सामरेक बुद्धी छीर नहीं हुई थी और याद रखो मैं चाहता हूँ कि ये जल्द समाप्त हो जाए फरदार विक्ति ने आगे कहा हम जितना अधिक समय लेंगे उतने ही अधिक लोग घायल होंगे जी हाँ स्वामी मध्यान भोजन के लिए जब काफिला रुका तो आधी दूरी तै की जा चुकी थी और तीसरे प्रहर का प्रारंब हो चुका था यहाँ पर जंगल को काफी दूरी तक कार दिया गया था जिसके कारण अचानक आकरमण का अवसर नहीं था महरानी की नौकरानियों ने शेगरता से भोजन बाहर निकाला और उस खुले एवं साफ किये हुए इस थल के मद में उन्हें गर्म करना प्रारंब कर दिया राजिसी दल एवं शिव काफीले के प्रारंब में देवगिरी की दिशा में बैठे हुए थे भबरवे पीछे की और एक उची जगा पर खड़ा था और अपनी चील की दृष्टी से चारो और चौकना होकर देख रहा था राजिसी दल के अलावा आधे अरिश्टने में की सैनिक भी भोजन करने के लिए बैठ गए थे जबकि शेष सावधानी से पहरे पर लगे थे शिव अपनी थाली में दूसरी बार भात लेने ही वाला था कि उसने सड़क से कुछ दूरी पर टहनी की चटकने की आवाज सुनी मध में ही रुक कर उसने ध्यान से पुरा सुनने की कोशिश की अब कोई आवाज नहीं थी उसकी सहज बुद्धी ने कहा कि कोई आखेटक जीव होगा जिसे लगा होगा कि उससे गलती हो गई है तो वो शान्त हो गया हो शिव ने सती की और देखा ये देखने के लिए कि उसने सुना है अत्वा नहीं वो भी सड़क की और ध्यान लगा कर देख रही थी एक हलकी सी चर्मराहट हुई जैसे ही टहनी के उपर से पाउं हटा और उस पर दबाव हलका हो गया केवल ध्यान लगा कर सुनने वालों के अलावा ये एक सामाने लोगों को पता चलने वाला नहीं था शिव ने ततकाल ही अपनी थाली रग दी उसे तलवार निकाली और धाल को पीठ पर लगा लिया भबरवे ने शिव को देखा तो उसने भी अपनी तलवार निकाल लिया और साथ ही वो अपने सैनिकों को जल्दी जल्दी संकेत देने लगा कि वे भी वैसा ही करें सती और नंदी कुछी छण में युद्ध के लिए तयार थे और अपनी पारंपरी युद्ध शैले में आ चुके थे सती ने बीना मुड़े ही वीरिनी को फुस्पसा कर कहा माता जी किर्पया बग्गी में चली जाएए और बंद कर लीजे अपने साथ नौकराणियों को भी ले जाएए कि तो पहले अश्वों को बग्गी से अलग करवा लेजिए हम लोग पीछे हटने वाले नहीं है और हम शत्रों दोरा आपका अपहरन भी नहीं चाहते तुमा जाओ सती वीरीनी ने आगरह किया और इसमध नौकराणियों ने बग्गी का द्वार खोल दिया नहीं मैं यहीं रुक रही हूँ कृपया शीगरता से जाएए हमारे पास संभवता आधिक समय नहीं है वीरीनी तेजी से बग्गी में चली गई नौकराणियों ने तुरंट अंदर जाकर उसका द्वार अंदर से बंद कर लिया कुछ दूरी पर भबरव्य ने धीमे स्वर में अपने सायक से कहा मुझे इनकी चाल का पता है मैंने इन कायरों को दक्ष्र की सीमा पर देखा है ये एक आत्म घाती दस्ता पहले भेजेंगे और ऐसा प्रतीत करवाएंगे कि वे पीछे हट रहे हैं और उसके बाद दुबारा अक्रमन कर देंगे मैं हानियों के बारे में परवार नहीं करता हम लोग इनके दोगले लोगों का पीछा करेंगे और एक-एक को नश्ट कर देंगे ये लोग अरिष्टनेमी से भिढ़ने आये हैं उन्हें इसकी कीमत चुकानी ही पड़ेगी इस मद्धि शिव सती की और मुड़ा और सावधानी से फुसपसा कर बोला मेरा विचार है कि वे अवश्य ही किसी उच्ची लक्ष की इच्छा में होंगे राजसी परिवार से महतुपोर और कुछ नहीं हो सकता क्या आप सोचती हैं कि आपको बग्गी में प्रतीक्षा करनी चाहिए सती के आँके आश्चरे से शिव की और बर्ची की तरह उठी उसके मुख से हलका सा दर्द का भाव आने के बाद चमाकाई मैं संघर्ष करूंगी ये समझती क्यों नहीं है मैंने जो कहा वो पूरी तरह से तार्गिक है शत्रू के मुख्य लक्ष को प्राप्त करना कठिन बना दो तो वे युद्ध करने की इच्छा खो बैठते है शिव ने इन खयालों को अपने मन से निकाल दिया और सड़क पर ध्यान के इंद्रित करने लगा समूचे काफिले ने अपनी धमनियों को तनाव पूर्ण कर लिया था ताकि शत्रू को आगे बढ़ने की ध्वनी को ध्यान से सुन सके मिगहात लगा कर आकरमन होने की दिशा के लिए पूरी तरह से तयार थे अब उनके शत्रों की बारे थी कि वे पहला करें जैसे ही उन्होंने सोचा कि ये जूटी शंका थी कि तभी नीचे की सड़क की ओर से शंक ध्वनी गूंजी मंदार परवत की ओन शिव पूछे मुड़ा लेकिन वो आगे नहीं बढ़ा जो कोई भी ध्वनी कर रहा था वो बहुत तेजी से भागता आ रहा था शिव उसकुलाहल पूर्ण ध्वनी को पहचान नहीं पाया हाला कि दक्षडी सीमा के अरिश्टने में को पता चल गया था कि वो क्या था ये ध्वनी नाग ध्वनी शंक की थी नागाओ के आकमर की घुशना के लिए ये बजाया गया था यदे भी भबरावी युद्ध करने के लिए अपने धैरे को रहा था तथा भी वो युद्ध संचालन के मान के प्रक्रिया को भूला नहीं था उसने एक सहायक को आग्या दी जो भाग कर बगी के पास गया उसने एक लाल रंके बकसे को बाहर निकाला जो नीचे से बंद था उसने उस पर ठोकर मारी तो वो खुल गया उसके बाद उसने बगल में रखे एक बटन को दुबाया उस बकसे में से एक बेलनाकार चिमनी तरह की सनरशना लगवा 25 फीट सीधे उपर खड़ी हो गई उस चिमनी ने ये सुनिश्चित किया कि जो धुआ उसमें से निकले वो सगन जंगल में खोना जाए और देवगिरी एवां मंदार परवत के पहरे दारो द्वारा देख लिया जाए सैनिक ने एक आग लगी हुई लकड़ी से आग को उस बकसे में सबसे अंतिम खाचे में डाल दिया लाल रंग का धुआ चिमनी से निकलने लगा जो इस बात का प्रतीक था कि उच्चिस्तर का खत्रा था मदद छे घंटे दूर थी चार यदी जिधर से सहायता आने वाली थी वो सड़क पक्की थी भब्रवे संखर्ष को अधिक देर चलने नहीं देना चाहता था वो चाहता था कि जब तक सहायता पहुँचे उससे पहले ही प्रतेग नागा और चंदरवश्यों का सफाया हो जाए उसके बाद मंदार परवत की और जाने वाली सड़क की और से आकरमण प्रारम हो गया चंदरवश्यों के एक छोटे दस सैनिकों के दल ने अरिश्टनेमियों पर धावा बोल दिया एक सैनिक नागा शंख पकड़े हुए था और जोर जोर से फूक रहा था उसमें से एक व्यक्ति ने अपना पूरा सिर एवं माथा कपड़े से ढग रखा था मातर आख के लिए एक कटे हुए हिस्से को छोड़ कर वो नागा था शिव एक जगा इस्थिर रहा वो देख पा रहा था कि संगर्ष काफिले के अंत में तीवरता से चल रहा था चंद्रवंशी केवल दस थे अरिश्टनेमियों को मदद के आवशकता नहीं थी उसने सती और नंदी को संकेत दिया कि वे जहां हैं वहीं रहें सती सहमत थी क्योंकि वो भी यही आशा कर रही थी आकरमर चल बलवाला होने वाला था संघर छोटा और उग्रता चंद्रवंशी सैनिक कुरूरता पूर्वक लड़े लेकिन वे संख्या में कम थे जैसी कि भब्रवे ने आशा की थी बेच्छन भर में ही मुड़े और तेजी से भागने लगे उनका पीछा करो सभी को मार डालो भब्रवे चिलाया अरिष्टनेमी अपने अधिपती के पीछे भागते हुए चंद्रवंशी का पीछा करने के उद्देश से भागे अधिकतर लोगों ने शिव के चिला कर कहने को नहीं सुना नहीं यहीं रुको उनका पीछा मत करो उस समय तक कुछ अरिष्टनेमी सैनिकों ने शिव को सुन लिया लेकिन अधिकतर सैनिक चंदरबंशियों के पीछे भागते चले गए सती नंदी और 25 सैनिकों के साथ शिव उस मैदान में छूड गया शिव देवगिरी की और जाने वली सडक की और भूमा उस दिशा में जिधर से टहनी के चटकने की आवाज आई थी वो दुबारा शेश बचे अरिष्टनेमी सैनिकों के और मुड़ा अपने पीछे की और संकेत देकर धैर एवम शानती से बोला असली आकरमण इधर से होने वाला है चार-चार की कसी हुई बनावट में उस दिशा की तैयारी की दशा में रहो हमें उनको लगवग पांस से दस मिनट तक रोके रखना है बाकी के सैनिक तब तक वापस आ जाएंगे जब उन्हें मालूम पड़ेगा कि उधर कोई और चंदरवंशी संखर्ष करने के लिए नहीं है अरिशनेमियों ने शिव को देखा और सहमती में सिर्ह लाया वे युद्ध से कठोर बन चुके सैनिक थे उन्हें मातर एक सपष्ट बुद्धी वाला एवं शान्त सेनापती चाहिए था जो जानता था कि उसे क्या करना चाहिए था इसके सिवा और कुछ नहीं विशीग रही उस बनावट में आ गए जो शिव ने बताई थी और प्रतिक्षा करने लगे उसके बाद असली आकरमण प्रारम हुआ चालीस चंद्रवंशी सैनिक फणदार विक्ति के नेतरत्व में पेड़ों के पीछे से प्रकट हुए में धीरे धीरे सूर्वंशी काफिले की और बढ़ रहे थे संख्या में कम होने के कारण अरिशने में शत्रों के निकट आने के प्रतिक्षा में स्थिर रहे राचकुमारी को हमें दे दो और हम यहां से चले जाएंगे उस फड़दार विक्ति ने कहा हमारा आवश्यक खून भाना नहीं चाहते हैं ये वही प्रमा मंदिर वाला जोकर है उसका पहनावा तो विचितर है लेकिन वो लड़ाई अच्छी करता है हम भी रक्तपात नहीं चाते शिव ने कहा शांती से चले जाओ और हम वचन देते हैं कि तुम लोगों को प्राणदान मिलेगा अरे जंगली गवार वो तो तुम हो जो मृत्यों के मुख में पहुँचे हुए हो उस फरदार विक्ति ने कहा वो अपने स्वर के बजाए अपनी मुद्राओं से करोद दर्शा रहा था उसकी आवाज भायाना करूप से शांत रही थी शीव ने देखा कि भूरी पगड़ी पहने अधिकारी फरदार विक्ति को उतावले पन में देख रहा था पदस्तों में मतमेद मैं तो केवल एक चहरा देख रहा हूँ जो एक मुर्ख मुखोटा है और जो बहुत जल्द ही तुम्हारे दैनिये गले के नीचे लटका मिलेगा साथ ही अपने उस बिना दिमाग वाले सहायक से कहो कि वो अपनी सामरी की योजना को छोड़े नहीं फरदार विक्ति फिर भी शांत रहा उसने विश्व दिम्न की और देखा तक नहीं लानत है या आदमी तो कुछ अधिकी सही निकला ये अंतिम चेतावनी है जंगली आदमी उस फरदार विक्ति ने पुना दो राया उसे इसी वक्त हमारे हवाले कर दो सती को अचानक ही खयाल आया तो वो बग्गी की और मुड़ी और उसने चीक कर कहा माता जी नया आपात कालिन शंक सामने के लोहे के जाल के पास है उसे अभी इसी समय बजाईए मदद के लिए एक तीवर आग्रह बग्गी से गौँच पड़ा भबरवे उसके सैनिकों को मदद के लिए बुला लिया गया था फरदार विक्ति ने मन ही मन बुरा भला कहा क्योंकि उसे एहसास हो चुका था कि उसके सुआफसर को समाप्त कर दिया गया था उसके पास इस अभियान को पूरा करने के लिए बहुत कम समय बचा था बाकी के सूर्वनशी जल्दी ही वापस आ जाएंगे आक्रमार अरशनेमी अपनी अपनी जगों पर स्थिर बने रहे स्थिर बने रहो शिव ने कहा उनके लिए प्रतीक्षा करो तुम लोगों को बस कुछ समय बिताना है राजकुमारी को सुरक्षित रखो हमारे मित्र बहुत जल्द ही हमारे साथ होंगे जब चंद्रवंशी और करीब आ गये तो अचानक की सती ने उनके घेरे को तोड़ते हुए फरदार वाले व्यक्ति पर धावा बोल दिया सती के इस अचानक आक्रमार ने चंद्रवंशीों के आक्रमार को धीमा कर दिया अरिशनेमियों के लिए कोई विकल्प नहीं था उन्होंने चंद्रवंशी और क्रूर बागों की तरह आक्रमार कर दिया शिव ने तेजी से सती के दाहिनी और कदम बढ़ाया ताकि उस और कोई हमला ना होने पाई क्योंकि विश्व दिम्न आगे बढ़ता हुआ खतरनाग धंग से सती के निकटा चुका था विश्व दिम्न ने अपनी तलवार लहराई ताकि शिव को अपने रास्ते में ना आने दे ले लेकिन शिव इतनी तेजी से उस और गया कि विश्व दिम्न स्वयम ही असंतुलित हो गया शिव ने बड़ी आसानी से उसका वार बचाया और अपने ढ़ाल से धकेल कर अपने साथियों के पास पहुँचा दिया इस मध्य नंदी सती के बाई और चला गया था ताकि जो चंदरबंशी उधर से आकरमण कर रहे थे उन्हें रोक सके इस मध्य सती उस फरदार विक्ती पर तीवरता से आघात करती जा रही थी उस फरदार विक्ती को देखकर ऐसा प्रतीत हो रहा था कि उसकी मंशा केवल अ अपनी ढाल को उठा कर शिव के दूसरे वार्स को बचा लिया उसी मुद्रा से विश्वदम्ने ने अपने तलवार वाले हाथ को उठाते हुए शिव के धर पर वार किया शिव ने तुरंथे अपनी ढाल नीचे कर अपने को बचाने का प्रयास किया लेकिन वो उतनी तेज से नहीं हो सका विश्वदमने ने शिव के सीने पर चीरा लगाते भूए घाव लगा दिया पीछे हड़ते हूए एवं उचल कर दाहिनी और जाते हूए शिव ने अपनी तल्वार को तेजी से घोपने वाले तरीके से नीचे किया तो विश्वदिम्ने ने फुर्ती से अपनी ढाल नीचे कर उसका वार बचा लिया लेकिन शिव की गैर पारम पर एक शैली ने उसे आवेवस्थित कर दिया वो लड़कडा कर पीछे हड़ गया और उसे महसूस हो गया था कि शिव अक्यन थी कुशल तरवार ब थैनिक से भायानक युद्ध कर रहा था जिसने बाई और से उस पर धावा बोल दिया था चंदरवन्शी ने अपने ढ़ाल को नंदी की घायल जांग पर जोर से दे मारा जिससे नंदी लड़कडा कर गिर पड़ा था चंदरवन्शी ने सोचा कि अब तक तो उसका काम तमा हो ही गया वो अपनी तलवार को दोनों हाथों से उठाकर उसे नीचे करने ही वाला था कि अचानक ही एक और वक्र रूप से घूमते हुए गिर गया जैसे कि किसी अत्यधिक बल ने उसे गिरा दिया हो जैसे ही वो गिरा तो नंदी ने देखा कि एक चाकू उस के करूर काटने वाले आधात को बचाया जैसे ही नंदी किसी तरह से अपने पैरों पर खड़ा हुआ तो शिब ने पीछे से ढाल को पुनहा आगे कर लिया फरदार वेक्ति को पता था कि वो बहुत समय ले रहे थे बाकी बचे अरिश्टने भी बहुत जल्द ही वापस आ वाले थे उसने सती के सिर के पीछे जाने का प्रयतने किया ताकि वो उसे अचेत कर सके किन्तु वो बहुत सचेत एवं तीवर गती वाली थी वो बाई और जाकर अपने शुत्रू का सामना करने को तयार थी अपने अंगवस्त्रम में छुपे हुए चाकू को बाएं हां से निकालकर उसने फरदार वेक्ति के विशालकाय उदर को काड़ते हुए चला दिया चाकू ने उसके लबादे को काड़ दिया लेकि नीचे पहने कवच के कारण उसका प्रभाव रुक गया और उसके बाद गुंजाइमान गरजना के साथ भबरवय एवं अरिश्टनी में अपने साथियों के साथ मिलकर संघर्ष करने के लिए वापस आ पहुँचे फरदार वेक्तिनी देखा कि अब वो संक्या में बहुत कम हो चुके थे तो उनके पास विकल्प नहीं बचा था उसने अपने सैनिकों को पीछे हटने का आदेश दिया शिव ने भबरवय को घर्ष किया था उसे देखकर भबरवय ने शिव को प्रशंसा भरी द्रिश्टे से देखा ना कि उसके नीले गले की कारण जिसके बारे में उसे पता भी नहीं था उसने नम्रता से सहमती में सिर्ह लाया ये उचित जान पड़ता है विदेशी भबरवय ने अरिशनेमी सैन सामें इधर उधर बिखरे पड़े थे अंतिम सैनिक ने अपने प्राण स्वयम ले लिया क्योंकि वो इतना अधिक घायल हो चुका था कि उसके वहां से भागने की संभावना नहीं थी अच्छा एड़ा की जीवन देने वाले के आगोश में चले जाए ना कि शित्रों के हा पाँच सो सैनिको का राहत दल दूसरे प्रहर के चौते घंटे में पहुचा परवतेश्वर की जोखिम के चेतावनी के बाउजित दक्ष ब्रहस्पती और कनकला ने उस काफिते के साथ चलने का मन बना लिया था सती को अपनी पकड़ से छोड़ते हुए दक्ष फुस- इसने बहुत ही बहादूरी से सामना किया वीरीनी ने गर्व से चमकते हुए मुख से कहा मेरे विचार से ये एक मा का पक्षपात है सती ने कहा उसका गंभीर सुभाव पुना वापस आ चुका था शिव के और मुरते हुए उसने कहना जारी रखा वे तो शिव थे जिन्हो वंशो की योजना का अनुमान लगा लिया था और सभी छितरे लोगों को निर्नायक समय पर इखटा किया था ये इन ही के कारण हुआ कि हम उन्हें परास्त कर सके ओह मुझे लगता है कुछ अधी की दयालू है शिव ने कहा वो अंतता प्रभावित हो ही गई वो बिलकुल क प्रकट रूप से आभारी दक्ष ने कहा आपने अपना चापतकार अभी से प्रारंब कर दिया है हमने असल में एक आतंकी आक्रमण का करारा उत्तर दिया है आप नहीं जानते ये हमारे लिए कितना महतुपूर्ण है लेकिन ये आतंकी हमला नहीं था महराज शिव ने कहा ये राजकुमारी के अपहरण का एक प्रयास था अपहरण दक्ष ने पूछा वो फरदार व्यक्ति निश्चित रूप से राजकुमारी को जीवित एवं बिना हानी पहुचाए अपहरण कर ले जाना चाहता था कौन फरदार व्यक्ति दक्ष ने चौकरना होकर चिल्दा क वो नागा था महराज शिव ने दक्ष के वातौनमाद वाली प्रतिक्रिया पर आश्चर करते हुए कहा मैंने उसे लड़ाई करते देखा है वह बहुत ही अच्छा योधा है वह अपनी चाल में थोड़ा धीमा आवश्य है लेकिन वह बहुत अच्छा लड़ा का है लेकिन ज एहरे के भावों ने शिव को असोविधा जनक बना दिया था जैसे कि वो परिवार के नेजी छड़ों में हस्तक शेप कर रहा हो पिता जी क्या ठीक है चिंतित सती ने पूछा दक्ष से कोई प्रतिक्रिया न सुनकर शिव सती की और मुणकर बोला संभवता उचित रहेगा कि आप अपने परिवार से अकेले में बात करें शेदि आपको बुरा ना लगे तो मैं नंदी एवम अन्य सैनिकों को जाकर देखता हूँ कि उनकी इस्तिति कैसी है परवतैश्वर अपने सैनिकों के मद्य भ्रमण कर रहा था वो गायलों का परिक्षण कर रहा था और ये स स्विक्ति की पीठ में छूरा घोपा गया है जी हां स्वामी अपना सिर जुकाए भवरवे ने कहा किस ने किया ये किस ने हमारे जुद्ध के पवित्र नियमों का उलंगन किया मेरे विचार से उस विदेशी ने स्वामी लेकिन मैंने सुना है कि वो एक अधिपती नंदी को बचाने का प्रियास कर रहा था जिस पर एक चंगरवंशी ने धावा बोल दिया आूर बोपर नहीं कर रहा था जिसमे ननुंदी कimme कंमर के नीचे वार किया जी हां स्वामी जाओ जाकर मृत वैक्तियों के अंतिम संस्कार की विधिवत तयारी करो चंद्रवंशियों की भी आश्चर चकित भवरव्य ने पूछा लेकिन वे तो आतंकी हैं वे चाहे आतंकी हो प्रवदेश्वर गुरु आया लेकिन हम सूर्य वंशी हैं हम लोग बोधित करते हो नंदी की बगल में लेटी हुए एक घायल अरिशने में सैनिक ने पूछा नंदी एवं अन्य घायलों के साथ लगोंक आदा घंटा विता कर शिव अभी अभी आया था यदि कोई उन घायलों को अब देखता तो विश्वास करना कठेन होता कि उन्होंने मुख पर हसी ठटोली करना ही उनके अदम में सहातेम वीरता का प्रतीक था क्योंकि वे मेरे प्रभू है नंदी ने सरल उत्तर दिया लेकिन वो तो विदेशी है एक जात चिन विहीन विदेशी अरिशनेमी ने कहा इसमें संदेह नहीं है कि वह बहुत ही बहादूर युद् विदेश्टी से देखा उसके बाद उसने सिर्ण हिलाया और मुस्कुराने लगा वो एक सैनिक था वो केवल जहां और इस समय की चिंता करता था व्यापक परश ने उसके मन में अधिक समय तक घर नहीं बसाता था चाहे जो भी हो मेरे विचार से ये सही समय है कि मैं बता द जो मेरूहा की सेना में अनुसरान किया जाता था उसका आर्थता की सैनिक से लेकर अधिपती तक प्रतेक विक्ति को एक मित्र नियत किया जाता था दो भ्राता भाईयों की तरह होंगे जो हमेशा एक साथ युद्ध करेंगे और एक दूसरे के लिए स्वेच्छा से जगत स लड़ाई करेंगे वे कभी समान इस्त्री से प्रेम नहीं करेंगे और वे हमेशा एक दूसरे से सच बोलेंगे चाहे कितना ही करवा क्यों ना हो सामराजिय में अरिश्टनेमी सबसे अधिक आधर पाने वाले विशेश सैनिक थे अरिश्टनेमी किसी को भी भाता तभी बना लाने की इच्छा जाहिर करना उसके लिए सम्मान की बात थी और यह उसके आसूं को बाहर प्रवाहित करने के लिए भी काफी था अब मेरे ओपर भावुक होने की आविश्टनेमी नहीं है किलकारी मार कर हसते हुए अपनी नाग को सिकोड कर अरिश्टनेमी ने कहा अरिश श्री राम की क्रपा से इन सभी दोगलों का नाश कर देंगे अगनी देव की सोगंध हम अवश्य करेंगे यह बहुत ही दिल्चस बात है कि आपने नागाओं के मन को कैसे पढ़ लिया ब्रहसपती ने शिव से कहा उस समय वो शिव के धड़ पर लगे गहरे घाओं को साफ ह और मरहम पट्टी होते हैं देख रहा था शिव ने बल देकर कहा था कि उसके घाओं को अपचार तभी किया जाए जब अन्यसैनिकों के घाओं के उपचार पूंड कर लिये जाए वैसे तो मैं इसकी व्याख्या नहीं कर सकता शिव ने कहा नागालों कैसे सोच रहे होंगे वो मुझे बहुत ही प्रकट लग रहा था मैं इसकी व्याख्या कर सकता हूँ क्या सच मैं क्या इसकी व्याख्या है कि आप सर्व शक्तिमा ना शब्द हैं जिसका उचारा नहीं किया जा सकता है ब्राजपती ने अपनी आखे बड़ी बड़ी गोल गोल करते हुए एवं ज खोड़ा शांत हो गया और उसने घाओ की देखबाल समाप्त करने दी आयुरुएदिक मलहम लगाने के बाद और उसे औशदी नीम के पत्तों से ढखने के बाद वैद ने सूती कप्ले से उसकी पट्टी कर दी इसे प्रतेग दूसरे दिन बदलना पड़ेगा विदेशी व इने सोमरस की आवशकता नहीं है ब्रहसपती ने मस्खरी करते हुए कहा उसने इन पर जितना नुकसान पहुचाना था अब तक पहुचा दिया है शिव और ब्रहसपती बिना रुके फिर से ठाके लगाने लगे तो वैद गुस्से में अपना सिर हिलाते हुए वहां से चलत सती क्यों यह तो और भी विसमेकारी है संभावता यह विशेस रूप से सती के लिए भी नहीं था शिव ने कहा मेरा मानना है कि उनका निशाना राजशाही परिवार था प्रात्मिक निशाना संभावता सम्राठ थे चू किवे वह नहीं थे तो दूत्य एक लक्ष के लिए गए अर्थात सती मेरा मानना है उनको मुख्य उद्देश शिता कि वो किसी राजशाही व्यक्ति का अपहरान करें और उसका इस्तिमाल अपने लाब के लिए करें ब्रहस्पदी कोई प्रतिक्रिया नहीं दी वो चिंतित नजर आया अपने दोनों हाथों को एक दूसरे में ज इससे पहले कभी नहीं कहा शिव और संभवता कहना भी नहीं चाहिए था लेकिन वैसे चुकि आप सतंत्र वेक्ति हो लेकिन मैं आपको मित्र मानता हूं और मेरा करतव है कि मैं आपको सच बताऊं मैंने कर्चप में मिश्र के व्यापारियों को गांजे लेने की आदत में देखा था ये आपके लिए अच्छा नहीं है ब्रहस्पती ने कहा आप गलत है मित्र दरसल ये इस दुनिया में सबसे अच्छी आदत है शिव ने बड़ी मुस्कान के साथ कहा आपको संभवता पता नहीं है शिव इसमें बहुत सारे हानीकारक प्रभाव होते हैं और सबस कारण से तो ये अच्छी आदत है जो इसका पान करता है उस मूर्ख को कभी भी अपने अतीद को भूलने का डर नहीं सताता है शिव ने चिलम को जलाया उससे गहरा कश लिया और बोलना जारी रखा वे नहीं भूलने से डरते हैं ब्रहस्पती ने तीर वृता से शिव के अधनिवाल यदि आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए अपने मित्रों के साथ शेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब पीजिए अलविदा नमस्कार आप सभी का मोटिवेशन टू रीड में स्वागत है आज हम जिस पुस्तक का सास्वार पठन करने वाले हैं वो शिव रचना त्रही की पहली पुस्तक मेलूहा के मृत्युंजय है शिव रचना त्रही की ये पहली पुस्तक शिव को एक साधारन मनिश्य के रुप में प्रतिबादित करती है जिसके कर्म उसे देवों के देव महादेव में परिवर्तित कर देते हैं अपने प्रारब्द एवं कर्तव्यों की और खिच जाने वाले एवं साथ ही प्रेम से प्रेरित शिव क्या सूर्वंशियों के प्रतिशोध में उनका नीत्रत्व करेंगे और बुराईयों का नाश कर पाएंगे आईए जानते हैं कि शिव क्या सचमुच ही महानायक है और क्या वे महानायक बनना भी चाहते हैं या नहीं शिव रचनर त्रई की प्रथम पुस्तक मिलूहा के मृत्युंजे लेखक अमीश त्रिपाठी अनुवादक विश्वजीत सपन अध्याय ग्यारा नीलकंट प्रकाश में आते हैं आस्थाई च्हावनी में रात बिताने के बाद दूसरे दिन प्रताराजशाही काफिले ने देवीरी की यात्रा प्रारंब की उन परस्तितियों को देखते हुए रात में यात्रा करना सुरक्षित नहीं था नंदी समेथ सभी घायल पहली तीन एवं पांचवी बग्गी में लेटे हुए थे राशाही परिवार और शिव चौथी बग्गी में यात्रा कर रहे थे एक दिन पूर्व जिन सैनिकों ने संगर्श में हिस्सा लिया था उन्हें आराम की दृष्टी से घोडों से यात्रा करने का अवसर प्रदान किया था मृत तीन अरिश्टनेमियों के शोप में ब्रहस्पती एवं कनकला सैनिक दल के साथ पैदल चल रहे थे परवतेश्वर भब्रव या एवं दो अन्य सैनिक एक आस थाई बनाई गई लकड़ी की पालकी को उठा कर चल रहे थे जिसमें मृतक की राख रखने वाले तीन बरतनों में युद्ध मृत सैनिकों की राख रखी हुई थी वे बरतन उनके परिवार वालों को अंतिम संसकार की रस्म राख को सरस्वती नदी में प्रवाहित करने के लिए दिया जाएगा नंदी भी पैदल चलना चाहता था लेकिन वैद्धियों ने हट किया कि वो इस इस्तिती में नहीं था अपने सैनिकों की बहादूरी पर पर्वतेश्वर गर्व के साथ चल रहा था मेरे लड़कों ने जैसा कि वो उन्हें पुकारता था दिखा दिया था कि वे उस धातों के बने थे जो भगवान इंद्र की भटी में तपी थी उसने अपने आपको वहाँ रहकर उनसे लड़ाई ना कर पाने के लिए कोसा उसने स्वयम को बहुत डाट लगाई कि वो अपनी ईश्वर पुत्री की रक्षा करने के लिए वहाँ नहीं था जब वो खत्रेल में थी उसने ईश्वर से उस दिन के लिए प्रातना की जिस दिन उसे वो अवसर मिलेगा जब वो कायर चंदरवन्षियों का विनाश करेगा उसने चुपके से ये निर्ने लिया कि वो उन तीन म्रत सैनिकों के परिवार वालों को अगले तीन महीनों का अपना वेतन दे देगा यहां तक कि मैंने भी नहीं सोचा था कि वे इतना नीचे गिर सकते हैं दक्ष ने ग्रणा से कहा आराम से सो रहे शिव और सती दक्ष के इस क्रोध भरे भाव से नीन से जाग उठे वीरिनी ने पुस्तक पढ़ते पढ़ते सिर उठा कर देखा उसने अपनी आखे संकुचित करके अपने पती को देखा कौन महराज? शिव ने मधोशी से पूछा दिलीप वो माना उता के नाम पर एक रोग? दक्ष ने अपनी ग्रणा को बिना चुपाए हुए कहा वीरिनी लगातार अपने पती को तीखी दृष्टी से घूर रही थी उसने धीरे से अपना हाथ बढ़ा कर सती के हाथ को अपनी और खीचा उसने अपने होटों के पास ले जाकर उस पर एक चुम्बन लिया उसके बाद उसने अपना हाथ सती के हाथ पर सुरक्षा प्रदान करने की मुद्रा में रखा सती ने सीर उठा कर अपनी मा की और मुस्तकान के संकेत के साथ देखा और अपने ठके हुए सिर को वीरिनी के कंधे पर रख दिया ये दिलीप कौन है महराज? शिव ने पूछा वो स्वद्वीप का समराठ है दक्ष ने कहा सभी जानते हैं कि सती मेरी आँखों का तारा है और संभवता उसका आपहरण इसलिए करना चाहते थे कि वो मेरे हाथ बान सके शिव ने दक्ष को सहानुभूती पूरवक बेखा चंद्रवंशियों के इस कपट पर समराठ के गुसे का फूटने को वो समझ रहा था और फिर उसका ये इस्तर की वो इतना नीजे गिर सकता है कि इस घटिया हरकत में नागाओं का इस्तिमाल कर सकता है क्रोधित दक्ष ने कहा ये हमें बताता है कि इस चंद्रवंशिय क्या कुछ नहीं कर सकते मुझे नहीं लगता कि नागा को इसमें इस्तिमाल किया गया था माराज शिव ने धीमेस्वर में कहा ऐसा प्रतीत होता था कि वही नेता था हाला कि दक्ष अपने न्याय संगत क्रोध में इतना खोया हुआ था कि वो शिव के इशारे में भी खोजबीन कर रहा था संभवता वो नागा इस पल्टन का नेता रहा होगा प्रभू लेकिन वो अवशरी चंदरवन्षियों के अधीन काम कर रहा होगा कोई नागा नेता नहीं हो सकता वे लोग शापित लोग हैं वे जन्म सेही अपंग और विद्रूप होते हैं उन्हें तरहा तरहा के रोग होते हैं जो कि उन्हें उनके पूर्विजन्मों के पाप के कारण दंड स्वरूप मिलते हैं नागाओं को दूसरों को अपना चेहरा दिखाने में भी शर्मंदिगी महसूस होती है लेकिन उनके पास अत्यधिक शक्ति एवं निपूरता है केल रहे हैं शिव सती और वीजिनी दक्षी की इस निंदा को निरंतर चुपी के साथ सुन रहे थे शिव की और मुर्ते हुए दक्षी ने कहना जारी रखा आप देख रहे हैं प्रभू कि हम कैसे कीड़ मकोडों के विरुद्ध खड़े हैं उनका कोई नियम नहीं है नहीं सम्मान और वे हमसे संख्या में एक की मुकाबले दस हैं हमें आपकी सहायता क्या आशकता है प्रभू ये केवल मेरे लोगों की बात नहीं है बलकि मेरे परिवार की भी बात है हम खत्रे में हैं महराज मैं आपकी सहायता करने के लिए कुछ भी करूँगा शिव ने कह लेकिन मैं सेना पती नहीं हूँ मैं चंदरवंशियों के विरुद्ध सेना का नेतरत्व नहीं कर सकता मैं तो एक साधारान कभीलाई नेता हूँ एक ऐसा आदमी क्या अंतर ला सकता है कम से कम मुझे आपके आगमन की घोशना, राजसभा एवं लोगों में करने की आग्या दीजे वरुभू दक्ष ने आग्रह किया उसके बाद आप कुछ सब्ता इस राज में भ्रमन कीजे आपकी उपस्थिती लोगों के मनोबल को उचा कर देगी देखे आपने कल कितना बड़ा अंतरुपन कर दिया हमने आपके कारण, आपकी तीक्ष्ण बुद्धी की कारण एक तरासद कारी आकरमन को विफल कर दिया कृपया मुझे आपके आगमन की घोशना करने दीजे मैं किवल इतना ही चाहता हूँ शिव ने दक्ष के उत्साही चहरे को कपकपी के साथ देखा वो सती एवं वीरिनी की आँखों को भी अपने चहरे पर गड़ा हुआ महसूस कर रहा था विशेशकर सती की मैं स्वयम को किस उलजन में डाल रहा हूँ ठीक है शिव ने आत्मसमरपड करते हुए कहा दक्ष उठा और इसने शिव को ऐसी पकड के साथ गले लगाया कि जैसे वो कभी न चोड़े धन्यवाद प्रभू आपका बहुत बहुत धन्यवाद दक्ष के खुशी के आंसू नहीं रुक रहे थे शिव ने बड़ी मुश्किल से सांस लेने के लिए दक्ष की पकड से अपने को छुड़ाया मैं आपकी उपस्तिती की घोशना कल ही राजसभा में करूँगा उसके बाद आप तीन सप्ता के बाद समस्त सामराज्य के ब्रहमण के लिए प्रिस्थान कर सकते हैं मैं सवयम व्यत्तिकत रूप से सारी सुवयवस्थाएं सुनक्षित करूँगा सेना का एक समूचा दल आपकी सुरक्षा के लिए होगा पर वतेश्वर और सती भी आपके साथ जाएंगे नहीं वीरिनी ने बहुती करकश स्वर में विरोध किया आज से पहले ऐसे स्वर में उन्हें बोलते सती ने नहीं सुना था सती कहीं नहीं जा रही है मैं आपको हमारी पुत्री के जीवन को संकट में डालने नहीं दूँगी वो मेरे साथ देवगिरी में ही रुक रही है वीरिनी नादानी मत करो दक्ष ने शांती से समझाते हुए कहा क्या तुम सच में ऐसा मानती हो कि जब प्रभु नीलकंट साथ में होंगे तो सती को कुछ हो सकता है जब वो प्रभु के साथ है तो सबसे अधिक सुरक्षित है नहीं वो नहीं जा रही है और ये मेरा अंतिम निना है सती का हाथ पकड़ते हुए वीरिनी ने कठोर स्वर में आँखे तरेजर कहा वीरिनी की उपेक्षा कर दक्ष शिव की ओर मुड़कर बोले आप चिंता ना करें प्रभू मैं सारी विवस्था करवा दूँगा परवतेश्वर और सती भी आपके साथ यात्रा करेंगे आपको सती को कभी-कभी थोड़ा सयम में रखना होगा शिव ने तियोरी चड़ाई और सती ने भी दक्ष मिलनसारिता से मुस्कुरा कर बोला मेरी प्यारी पुत्री की प्रवर्ति कभी-कभी बहुत बहादूर बनने की है जैसा कि एक बार जब वो बच्ची ही थी तो एक व्रद इस तरी पर जंगली कुत्रों के दल ने आकरमण कर दिया था उसकी रक्षा के लिए वो अकेले ही हाद में तलवार लिये कूद पड़ी थी अपने इस दर्द के लिए उसने लगभव अपने प्राणों की बली दे दी थी वो मेरे जीवन का सबसे बुरा दिन था मेरे विचार से उसी आवेग शीलता के कारण वीरिनी चिंदे थे शिवन ने सती को देखा लेकिन उसके चेहरे पर कोई भाव नहीं था यही कारण है कि दक्ष ने कहना जारी रखा मैं आपको सुझा दे रहा हूँ कि इस से सयम में रखना होगा उसके बाद कुछ भी समस्या नहीं होगी शिवने पुरा सती की तरफ देखा उसने सती के लिए अपने मन में प्रिशंसा की एक लहर के साथ अंतहीन प्रेम महसूस किया इसने वो कर दिया जो मैं नहीं कर सका था अगले दिन प्राता शिवने पाया कि ये महान सारजनिक इसनान घर के पास में ही बना हुआ था जहां वेदिका मान कि ये भट्टे की इटों से बनाई गई थी वही फर्ष समेथ पूरी सनरशना सागाउन की लकड़ी से बनी थी आसानी से नकाशी किये जाने वाला एवं गढ़ा जाने वाला फिर भी शक्तिशाली वेदिका पर बड़े ही पुष्ट लकड़ी के खंबे खांचों में सलीके से लगाए गए थे खंबो को अत्यतिक खर्चीले ढंग से दिवे व्यक्तित्व के चित्रों से गढ़ा गया था जैसे अपसराएं, देवगड एवं रिशी, दिवे सुंदर देवियां, ईश्वर और ग्यानी व्यक्तित्व, और भी अन्य एक विभूशित गड़ी होई लकडी की च्छत थी जो सोने एवं चांदी से बने हुए चित्रों से सजी थी और वो खंबे के सबसे उपर मुकुट के समान सजी हुई थी पवित्र नीले एवं राजशाही लाल रंगों में रंगी पताकाएं छट से नीचे की और लड़की हुई थी दीवार पर प्रतेक ताखों पर प्रभुश्री राम के जीवन को दर्शाते हुए चित्र बने हुए थे लेकिन शिव को दर्बार के अधिसुंदर स्थापते कला को निहारने का समय बहुत कम था दक्ष के भाशवर में उसकी आशाएं प्रकट हूंगी और जो उसे पूरी तरह से असुविधा जनक प्रतीत हो रही थी जैसा कि आप लोगों में से कई लोगों ने सुना होगा दक्ष ने घोशना की कल एक और आतंकी आकरमन हुआ था चंद्रवन्शियों ने मंदार परवत से देवगिरी के मार्ग पर राजशाही परिवार को हानी पहुचाने का प्रियास किया था दर्वार को भै के भाव वाले कलरव ने भर दिया सबी लोगों को जो प्रिशन परिशान कर रहा था वो था कि चंद्रवन्शियों ने मंदार परवत का मार्ग कैसे जान लिया था इस मद्ध शिव सुयम को इस बात की याद दिला रहा था कि यह आतंकी आकरमण नहीं था यह अपहरण का एक प्रियास था चंद्रवन्शियों ने बहुत ही कपट से आकरमण की योजना बनाई थी दक्ष ने बड़बडाहट को अपनी दमदार आवास से मंद करते हुए कहा उस दरबार के निपड़ शिल्पकारों ने उसकी संद्रशना इस प्रकार की थी कि राजशाही वेदिका से बोला गया सुर समस्त दरबार में गुंजायमान हो लेकिन हमने उनको पराजित कर दिया दर्शकों में पहली बार हमने उनके कायरता पूर्ण आतंकी आकरमण विफल करते हुए उन्हें पराजित किया है इस घोशना के साथ ही एक उल्लसित गरजना दरबार में उठती चलती गई उन्होंने इस से पहले चंदरवन्शियों का आमने सामने की लड़ाई में अवश्य परास्त किया था लेकिन इस भयानक आतंकी हमलों का प्रतियुत्तर आज से पहले उनके पास नहीं था इसका काराण ये था कि तरासदकारी असैनिक इस्थलो पर हमला करते थे और जब तक सूरिवन्शी सैनिक पहुंचते वे भाग चुके होते थे अपने हाथ उठा कर दर्बारियों को शान त्रहने को कहते हुए दक्ष ने कहना जारी किया हमने उन्हें परास्त किया क्योंकि अंतता सत्य के जीत की घड़ी आ गई है हमने उन्हें परास्त किया क्योंकि हमारा नेत्रत तात मनु के संदेश वहक ने किया हमने उन्हें परास्त किया क्योंकि न्याय की घड़ी आ चुकी है बड़ा हार तेज होती चली गई क्या नीलकंट अंतता आ ही गए है सब ने अफवाह सुनी थी लेकिन किसी ने उस पर विश्वास नहीं किया था पूर्व में भी कई बार जूटी कोशलाएं हो चुकी थी दक्ष ने अपने हाथ उपर उठाए उसने प्रतीक्षा की ताकि लोगों की अग्रदर्ष्टी का माहौल पूरी तरह से तयार हो जाएं लोग इस सच को सुनने की आस्प में हो जाएं और उसके बाद उसने हर्ष के साथ गरजना की हाँ ये अफवाह सत्य है हमारे रक्षक आ गए हैं नीलकंठ आ गये है राजशाही बेदिका पर उसके गुलूबंद को हटा कर जब उसकी प्रदर्षनी लगा दी गई तो शिव अपनी पलके जपका गया कुलीन समाज के मेलूहा वासियों ने उनके पास भीर लगा दी शिव के कानों में तरह तरह के कथन गुजने लगे हमने अफवास सुनी थी प्रभू लेकिन हमने कभी विश्वास नहीं किया था कि वो सच है अब हमें किसी भी चीज़ से डरने की आवशकता नहीं है प्रभू अब बुराई के नश्ट होने में गिंती के दिन रह गए हैं आप कहां से आए हैं प्रभू कैलाश परवत से वो कहां हैं प्रभू मैं वहां के धार में क्यात्रा करना चाहता हूँ इन बार बार पूछे गए प्रश्णों और उन लोगों के इस अंधविश्वास ने शिव को हिला कर रख दिया जैसे ही उसे अवसर मिला उसने दक्षिस से दर्बार से जाने का अंगरोध किया दर्बार में जो कुछ भी हुआ था उसको सोचते हुए कुछ समय बाद शिव अपने कमरे में आराम से बैठा हुआ था गुलूबंद पुना उसके गले पर आ चुका था पवित्र जील की क्रपा से क्या मैं इन लोगों की समस्याओं का समधान कर पाऊंगा आपने क्या कहा प्रभू नंदी ने पूछा जो कुछ दूरी पर धैरे से बैठा हुआ था तुम लोगों की आस्था मुझे चिंदित करती है शिव ने स्वर्थ तीवर करके कहा ताकि नंदी सुन सके यदि एक एक आदमी से लड़ना होता तो मैं तुम्हारे लोगों की रक्षा करने के लिए किसी से भी संगर्ष कर सकता लेकिन मैं कोई निता नहीं हूँ और निश्चित रूप से मैं बुरायों का विनाशक नहीं हूँ मुझे पूरा विश्वास है कि आप किसी के भी विरुध विजय प्राप्त करने में हमारा नित्रत्व कर सकते हैं प्रभू देवगिरी आते समय आपने उन्हें मार्ग में पराजित किया था वो असली जीत नहीं थी शिव ने अस्विकार करते हुए कहा वो एक छोटी पर्टन थी जो प्राण लेनी के लिए नहीं अपहरण के उद्देश से आई थी यदि हम सूवय अस्थित और बड़ी सेना का सामना करते हैं जिसका उद्देश प्राण हरण करना होगा तो परस्थितिया भिन होंगी मेरे विचार से ऐसा प्रतीत होता है कि मेलूहा कुछ विकट एवं निर्दाई शत्रों के विरुद खड़ा है तुम्हारे देश को एक विक्ती में विश्वास के अवशेक्ता नहीं है ये उसका उत्तर नहीं है तुम्हारे लोगों को परवर्टन शिल्द समय को अपनाना होगा हो सकता है कि तुम लोग अपने जीवन जीने के ढंगे क्यारान इस बात से अन्भिग्यों की अपने रग्त पिपासु शत्रों का सामना कैसे करें एक नई विवस्था की अवशक्ता है मैं कोई भगवान नहीं हूँ जो किसी चमतकार से तुम्हारी समस्याओं का समधान कर देगा आप बिलकुल सही है प्रभू नंदी ने उस भागिशालिस सरल विक्ति के विश्वास के साथ कहा जिससे सोचों ने अधिक परिशान नहीं किया था एक नई विवस्था की अवशक्ता है और स्पष्ट है कि नहीं पता कि वो विवस्था क्या होनी चाहिए लेकिन मैं एक बात अवश्य समझता हूँ एक हजास साल पहले हमने ऐसी ही विपत्तियों का सामना किया था और प्रभु श्री राम आये थे और उन्होंने हमें अच्छे तरीके सिखाए मुझे पूरा विश्वास है कि उसी प्रकर आप हमारा नेतरतो उत्कृष्ट मार्क पर ले जाने में करेंगे मैं प्रभु श्री राम नहीं हू नंदी कैसे ये बेवकूफ मेरी तुलना प्रभु श्री राम से कर सकता है जो मरियादा पुरु श्रत्तम थे एक आदर श्वेत्ती आप प्रभु श्री राम से भी बहताने प्रभु नंदी ने कहा ये बेवकूफी की बाते मत करो नंदी मैंने ऐसा किया ही क्या है जो मेरी तुलना प्रभू श्री राम से की जा सके बहतर की बात तो रहने ही दो किन्तु आप ऐसे काम करेंगे जो आपको उनसे बहतर सिद्ध करेगा प्रभू अब तुम बक्वास बंद करो शिव के सामराज भ्रमन की तयारें जोर शोर से चल रही थी फिर भी शिव को दोपहर में सती के निरत पाठ के लिए समय मिल रहा था उनके मद्ध एक शांतिपूर्ण मित्रता विक्सित होती जा रही थी लेकिन शिव इस बात से दुखी था कि जहां सती उसको आदर दे रही थी वही उसमें भावनाओ या भावों के प्रदर्शन में कोमलता नहीं आ रही थी इस भी शिव के कबीले को देवगीरी बुला लिया गया था जहां उन्हें रहने के लिए आरामदायक निवास और काम दिये गए थे लेकिन भावनाओ को गुणवालों के साथ नहीं रहना था उसे कहा गया था कि वो नेलकंट की यात्रा में उनके साथ रहे वीर भावनाओ तुमने ये नाम कपा लिया कश्मीर से प्रस्थान करने के बाद शिव ने पहली बार मिलने पर उनसे पूछा बड़ा ही बेकार कारण है भादर ने मुस्कुरा कर कहा जिसके पीछे का कूबर चमत्रकारी सोमरस की करपा से पूरी तरह से अद्रश हो चुका था यहां की यात्रा करते समय मैंने काफिले के नेता को एक बाग के हमले से बचाया था उसने मेरे नाम से पहले एक वीर विक्ति की उपाद्धी दी तुमने एक बाग का सामना केले किया शिव ने इस पश्ट रूफ से प्रभावित होकर पूछा भाद्र ने सहमती में सिर्ह लाया उसे ये कहना अजनबी सा लगा अरिवा तब तो सही में तुम वीर भाद्र कहलाने के हगदार हो हाँ सही है भाद्र मुस्कुराया उसके बाद अचानक गंभीर होकर उसने पूछा ये पागलपन भरी उपादियां भुराईयों का विनाशक क्या आपको ठीक लग रहा है आप इनके आग्रहों में केवल अपने अतीत के कारण नहीं जा रहा है न मैं इस समय प्रवाह के साथ जा रहा हूं मित्र कोई मुझे बता रहा है कि मेरी शंकाओं के बावजूद सही में मैं इन लोगों की मदद कर सकता हूं ये मिलूहा वासी पूरी तरह से पागल है इसमें संदे नहीं है और ये भी सच है कि जो आस ये मुझे से लगाए बैठे हैं वे सभी मैं पूरी नहीं कर सकता लेकिन मुझे अवश्य महसूस होता है कि चाहे वो कितना भी छोटा क्यों न हो यदि मैं कुछ भी अंतर ला सकता हूं तो मैं अपने अतीद पर संतोश व्यक्त कर सकता हूं यदि आप निश्चित हैं तो मैं भी हूं मैं आपके साथ कहीं भी जाऊंगा वीर भदर हसा और उसने शिव को आलिंगन बद कर लिया आपकी बड़ी याद आई शिव मुझे भी दोपहर में बाग में मिलते हैं मेरे पास बहुत अच्छा गांजा है पका ब्रहसपती ने भी शिव के साथ यात्रा करने की अनुमती प्राप्त कर ली थी उसने विबरर दिया कि कुछ अलब्य रसायन के साथ मिसुपटामिया का जहाज बंदरगाह नगरी कर्चा पाने वाला था उसके एक दल को उन पदार्थों की जाच करके उन्हें लाना ही था तो ये अच्छा रहेगा कि वे लोग भी शिव के साथ यात्रा कर ले और वो काम भी कर ले दक्ष ने कहा कि उसे इसमें कोई परिशानी नहीं थी यदि प्रभू को कोई आपती नहीं थी शिव ने उत्साहित होकर इस उजाओ का मान लिया था दरबार में नीलकंट के बारे में घोषना के दिन से तीन सप्ता के बाद अंतता वो दिन आही गया जब शिव को समस्त सामराज्य का भ्रमण प्रारम्ब करना था उस दिन प्राता ही दक्ष शिव के कमरे में आया आपने मुझे बुला लिया होता महराज नमस्ते कर शिव ने कहा आपको यहां आनी की आवशकता नहीं थी आपके कमरे में आना मेरे लिए खुशी की बात है प्रभू दक्ष शिव के अभिवादन को नीचे जुक कर प्रतियुत्तर देते हुए मुस्कुराया मैंने सोचा कि मैं आपकी भेट उस वैद से करवा दू जो आपकी यातरा के दोरान आपके साथ भ्रमण करेगी पुकल रात ही कश्मीर से आई है दक्ष एक और हो गया ताकि उसके मार्ग तर्शक वैद को कमरे में अंदर ला सके आयुर्वती शिव ने चकित होकर कहा तो उसका चहरा खोशी से चमक उठा उसने एक सुन्दर मुस्कान के साथ कहा आपको पुना देकर बहुत खोशी हो रही है खोशी तो मुझे हो रही है प्रभू आयुर्वती का मुख चमक उठा था जब वो शिव के पाउं चूने के लिए जुकी शिव जल्दी से एक और हड़ गया और बोला मैंने आपसे पहले भी कहा था आयुर्वती आप जीवन दात्री हैं कृपया मेरे पाउं चूकर मुझे चर्विंदा ना करे और आप निलकंट हैं प्रभू बुराई के विनाशक आयुर्वती ने भक्तिभाव से कहा आप मुझे आशिरवात देनी की क्रपा से कैसी वन्चित कर सकते हैं शिव ने विशाद में अपना सिर हिलाया और आयुर्वती को अपने पैर छुने दिये उसने बड़ी कोमलता से उसके सिर पर हाथ रखा और आशिरवात दिया कुछ घंटों के बाद शिव सती परवतेश्वर ब्रहस्पती आयुर्वती क्रतिका नंदी और वीरभदर भ्रमण पर निकल पड़े उनके साथ 15 सैनिकों का एक दल 25 घरेलू नौकरानिया और 50 अन्य सहायक अनुचर उनकी सुरक्षा एवं सुविधा के लिए चल पड़े थे उनकी योजना ब्यास नदी पर इसित कोटद्वार नगर तक सड़क मार्ग से जाने की थी वहां से वे नौकाओं से बंदरगाह नगरी कर्चप तक जाने वाले थे उसके बाद वे पूर्व में लोथल नामक नगर जाएंगे उसके बाद वे अंत में उत्तर दिशामे सरस्वती के डेल्टा छेतर में जाकर नौकाओं द्वारा देवगिरी वापस लोड़ जाएंगे अध्याए बारा मेलूहा का ब्रहमन मनू कौन थे शिव ने पूछा मैंने उनके बारे में कई बार सुना है और उने तात से क्यों संबोधित किया जाता है काफिला कई दिनों से देवगिरी से कोड़ द्वार जाने वाले मार्ग पर चल रहा था जिसके मद्य भाग में साथ बग्गियां थी जो ठीक वैसी ही थी जैसे कि मंदार परवत की यात्रा के दोरान प्रियुक्त की गई थी उनमें से पांच खाली थी शिव सती, ब्रहस्पदी और कृतिका दूसरी बग्गी में यात्रा कर रहे थे परवतेश्वर पांच भी बग्गी में आयूर्वती और अपने कुछ विश्वास पातर सेना पतियों के साथ था सेना नायक की उपस्तिती का अर्थ था कि प्रतेख नियम का कड़ाई से पालन होगा अता नंदी जिसका पद उसे बग्गी में चलने की अनुमती नहीं देता था वो अपने अश्वा रोहियों के दल के साथ एक अश्वा पर सवार था वीर भद्र को नंदी के दल में एक सैनिक की तरह शामिल कर लिया गया था अपने अधिपतियों के साथ पूरा का पूरा सैनिक दल मान की ये अगला भाग पिछला भाग एवं काफिले के दोनों बगलों से सुरक्षित कर चल रहा था ब्रहसपति एवं सती दोनों ही एक साथ शिव के प्रशने का उत्तर देने लगे समराट मनुएक दोनों नहीं बोलना छोड़ दिया कृपया आप बताईए ब्रहसपति जी सती ने कहा नहीं नहीं ब्रहसपति ने एक हलकी मुस्कान के साथ कहा आप क्यों नहीं एक अथा बताती है हो जानता था कि किसका स्वार नीलकर्ण सुनना पसंद करेंगे अरी वाले बाते थी ब्रहसपति शिव मुस्कुराया इसे रखे रहिए और आपको सौ सालों में शायद कोई ऐसा मिल जाए तो इस पर हस पड़े इस पर ब्रहसपति और शिव ठहाका मारकर हस पड़े तो सती इस अनुचित प्रकार के दो बार ऐसा है कि मनु समराट के तात होने के बारे में आप सही थे प्रहसपति ने कहा उन्हें समस्त भारत वर्ष के लोगों द्वारा हमारी सभ्यता का जनक माना जाता है सुअदूई पुवासियों के भी शिव ने आविश्वास से पूछा अवश्य हमारा यही मानना है वैसे वर्तमान से साड़े आठ हजार वर्ष पहले समराट मनु हुए थे प्रकट रूप से वे दक्षन भारत के एक राज़कुमार थे नर्मदा नदी के उस पार की भूमी से लेकर जहां भूमी समाप्त हो जाती है और समुद्ध प्रारंब होता है वो भूमी है संगम तमिल संगम तमिल? हाँ संगम तमिल उस समय विश्व का सबसे धनी एवं शक्तिशाली सामराज था समराट मनु के वंशच पांडियों ने उस भूमी पर कई वंशों तक राज किया था हाला कि समराट मनु द्वराद छोड़े गए आंकड़ों से हमें पता चलता है कि उनके समय तक राजाओं ने अपनी पुरानी नीति सनहिता भूला दी थी भ्रष्ट आचरोणों में घिर के वे अपने अपार धन से खुशिया मनाने में व्यस्त रहते थे ना कि अपने करतव्यों एवं आध्यात्मिक जीवन के प्रती उसके बाद एक भयाना कापदा हुई समुद्र बढ़ गया और उनकी समस्त संभेता नश्ट हो गई हे भगवान शिवने लगभग चिला कर कहा समराट मनु को ये पता था कि ऐसा दिन आने वाला था और वे इसके लिए पहले से ही तयार थे उनका मानना था कि उनका वो प्राचीन प्रदेश जिस अधोगती में घिरा पड़ा है उसे ईश्वर के प्रचंड कोप का भाजन बनना ही था उस विपता से बचने के लिए उन्होंने अपने अन्याईयों के एक दल के साथ जहाजों से उस्तर दिशा की और उची भूमी की और प्रस्थान किया उनकी पहली चावनी मेहरागर नामक स्थल पर स्थापित की गई जो वर्तमान मेलुहा के सुरूईर पश्यमी परवतों का स्थल है नैतिक एवम उचित समाज के स्थापना की चाह में उन्होंने अपने राजकुमार के पहनावे को तिलांजली देदी और पुजारी बन गए दरसल भारतवर्ष में पुजारीयों के लिए कहा जाने वाला संबोधन पंडित समराट मनु के पारिवारिक नाम पांडिस से ही निकला है तो फिर समराट मनु का वो छोटा सा दल इतने बड़े भारतवर्ष में कैसे परिवर्दित हो गया जब वे महरागर आये तो उसके बाद कुछ वर्षों तक उन्हें बहुत ही कठी जीवन मिताना पड़ा प्रतेइक वर्ष मानसून के समय बाढ़ एवं समुद्र के लहरे और अधिक शिक्तिशाली हो जाती थी किंदु कई वर्षों बाद और तात मनू की प्राथना की भगती से ईश्वर का क्रोध मंद पढ़ने लगा और जल स्तर आगे बढ़ने से रुग गया हाला कि समुद्र अपने पूर्व इस्थान तक पीछे किसकर कभी नहीं गया इसका ये अर्थ है कि सुदूर दक्षिन में कहीं अभी भी समुद्र प्राचीन संगम तमिल को डुबोई हुए है हमारा ऐसा ही मानना है ब्रहसपती ने उतर दिया जब समुद्र ने आगे बढ़ना रोग दिया तो तात मनु और उनके लोग परवत से नीचे आ गए वो ये देखकर स्थब रह गये कि एक पतली सी धारा वाली सिंदू एक विशालकाएं नदी में परवर्दित हो चुकी थी कई अन्य छोटी छोटी धाराएं बड़ी हो चुकी थी और छे बड़ी नदियों का जन्म हो चुका था सिंदू, सरस्वदी, यमुना, गंगा, सर्यू एवं ब्रहम पुत्र तात मनू ने कहा था कि नदीयों ने इतने जल्परभा के साथ बहना इसलिए प्रारंब कर दिया था क्योंकि एश्यूर के प्रचंड प्रकोब के कारन धर्दी का ताब बहुत बढ़ गया था ताब बढ़ने के कारण हिमाले में बर्फ की सरीताएं एवं हिम नदियों ने पिगलना प्रारंब कर दिया था जो उस समय तक हिमाच्छादे थे और इस प्रकार उन्होंने नदियों की सरजन कर दिया गाम एवं बड़े नगर इन नदियों की किनारे बस गए और बढ़ने लगे इसी कारण हमारी साथ नदियों की इस भूमी को सब्त सिंदु कहा गया जिसका जन्म संगम तमिल के विनाश के कारण हुआ था साथ लेकिन आपने तो उत्तर भारत ने के विल छे नदियों के सरजन की बात कही है हाँ ये सही है साथवी नदियों तो पहले से ही अस्तितों में थी वो नर्मदा है जो हमारी दक्षिर की सीमा बनी तात मनु ने अपनी संतती को नर्मदा से दक्षवर में जाने के लिए कड़ाई से मना किया था इस नियम का पालन हम करते हैं और चंद्रबंशी भी तो फिर तात मनु के अन्य नियम क्या है? वास्ताओं में उनके अनेक नियम है में सभी एक पुस्तक में सूजी बद्ध हैं जिसका नाम है मनु स्मृती क्या आप उन समूचे लेख को सुनने की इच्छा रखते हैं? फुद प्रलोभग है? शिव मुस्कुराया लेकिन मैं सोचता हूँ कि अभी रहने दे आपकी आग्या हो तो प्रभू जिस मार्ग से नीलकंठ का काफिला जात्रा करके निकल चुका था उससे कुछ दूरी पर 40 लोग ब्यास नदी के साथ साथ शांती से पैदल चल रहे थे दो में से एक आदमी अपने सिर पर बांस से बनी हुई एक प्रकार की घिरनाओ को लेकर चल रहा था ये उस छेतर का बहुत ही सहच दुर्श था वहां के इस्थानी निवासी बांस बेत और रसी से वहनी प्रकार की घिरनाओ बनाते थे जो एक विक्ति द्वारा आसानी से ले जाई जा सकते थी ये देखने में गोल आकार की थी और कई बार गोल गूम कर चलती थी अता उसे घिरनाओ कहा जाता था इसमें एक सामान नाओ की भाती एक सीरा नहीं होता था पर टेक नाओ दो विक्तियों को अच्छी गती से ले जाने में सुरक्षित होती थी उस पल्टन के सबसे आगे युद्ध के लगे घावों के चिन्नों से गर्वित मुखवाला एक नव्योग चल रहा था जिसने बूरी पगड़ी पहन रखी थी उससे थोड़ा आगे एक फड़दार विक्ति चल रहा था उसका जुका हुआ सिर्फ सिक्ड़ी हुई आख्या और बड़े ही सलीके से कदम बढ़ाने से प्रतीत हो रहा था कि वो किसी गहरी सोच में डूबा हुआ था उसकी सांस धौकनी की तरह चल रही थी उसने अपने हाथ उठाकर उत्साहीन तरीके से अपने नकाब वाले ललाट को रगड़ा उसके दाए हाथ के कलाई पर चम्रे का कड़ा था जिस पर नाग का प्रतीक चिन बना हुआ था विश्वदिम्न फरदार व्यक्ति ने कहा हम लोग यहां से नदी में प्रवेश करेंगे जब भी हम अबादी वाले छेतर के पास पहुचेंगे तो हम नदी से बाहर हो जाएंगे ताकि हमरी पहचान ना होने पाए हमें कर्चप दो महीने की भीतर पहुच रहा है कर्चप मेरे स्वामी विश्वदिम्रे ने आश्चरे से पूचा मुझे तो लग रहा था कि रानी के साथ हमरी गुप्तु मुलाकात लोथल के बाहर होने वाली थी नहीं हम लोग उनसे कर्चप के बाहर मिलेंगे फंदार विक्ति ने उतर दिया ठीक है मेरे स्वामी विश्वदिम्रे ने पीछे मुलकर कोटदार की और जाती हुई सड़क को देखते हुए कहा उसे पता था कि उसके सरदार एक बार फिर राजकुमारी के आपारान का प्रयास करना चाहेंगे उसे ये भी पता था कि काफिले के साथ चल रही उस विशाल काई सीना के रहते ऐसा प्रयास दुसाहसिक ही होने वाला था वैसे भी वे अपने मुखे कारकरम के लिए समय से पीछे चल रहे थे उन्हें रानी से मिलना था अपने एक सैनी की और मुड़ते हुए विश्वदिम्रे ने कहा श्रक्ता अपनी घिरनाओ को नदी में रखो और पतवार मुझे दे दो इस यात्रा के हिस्से में मैं स्वामी का घिरनाओ से लेकर जाऊंगा श्रक्ता ने ततकाल वो किया जो उसे कहा गया था विश्वदिम्रे और फढ़दार विकति पल्टین में सबसे पहले थे जो नदी में उतरे थे जब उसके आदमी नदी में नव रख रहे थे तब तक विश्वदिम्रे नव खोएकर चल चुका था नदी में नीचे की और कुछ दूरी पर उस फरदार विक्ति ने देखा कि दो इस्त्रिया एक घिरनाओं पर लापरवाही से मटरगश्टी कर रही थी एक इस्त्री घिरनाओं के बगल से पानी लेकर दूसरे पर छिड़क रही थी और दूसरे उससे बचने का असफल प्यास कर रही थी कि वो भीग न जाए बच्चों की तरह हरकत वाले इस खेल के कारण उसकी नाओ खतरनाग धंग से हिल डुल रही थी फरदार विक्ती ने रेखा कि उन इस्त्रीयों ने ध्यान नहीं दिया था कि दूसरे किनारे से एक मगरमक्ष नदी में प्रवेश कर चुका था अपने लिए एक अच्छे भोजन के बारे में विचार कर वो मगरमक्ष उन इस्त्रीयों की नौका की और तेजी से बढ़ने लगा अपने पीछे देखो उस फरदार विक्ति ने उन इस्त्रियों के और चिला कर कहा और उसने विश्वदिमनी को इशारा किया कि वो नौका को उन इस्त्रियों के रिले चले उस दूरी से वे इस्त्रियां उनकी बात नहीं सुन सकी उन्होंने ये अवश्य देखा कि दो आदमी बांस की नौका को खेकर उनकी ओर आ रहे हैं उन्होंने देखा कि एक विक्ती लगभग दैत्याकार सिर से पाउं तक लबादे में ढखा हुआ था और इसका चेहरा भी नकाब से ढखा हुआ था वो आदमी उतेजना के साथ इशारे कर रहा था उन दोनों के पीछे एक बड़ी संक्या में सैनिक नदी में नौकाओं को खेकर चल रहे थे उन इस्तरियों के लिए इतनी चेतावनी बहुत थी ये सोचते हुए कि वे उनकी और गलत इरादे से आ रहे थे इस्तरियां तेजी से अपने पतवार चला कर उन से दूर मगरमक्ष की दिशा में जाने लगी नहीं फनदार वेक्ती चिलाया उसने विशुदिम्न से पतवार छीन लिया और अपने ताकतवर हातों से तेजी से बास की नाओ को खेने लगा वो अपनी और उनस्तरियों के मधिकी दूरी को कम करने लगा लेकिन उतनी भी तेजी से नहीं ऐस मगरमक्ष ने निकटा कर उनस्तरियों की बास की नौका के नीचे गोता लगाया और उस बास की नौका पर हमला बोल दिया और अपने विशाल काय शरीर से उसे धका दे दिया जिसके कारण वो बांस की नौका पलट गई और डूब गई वे इस्त्रियां उचल कर ब्यास नदी में गिर गई वे अपने आपको नदी में बहने और डूबने से बचाने के लिए भैभीत होकर चिलाने लगी जोर से धका मारने के कारण वो मगरमच अपनी गती से काफी दूर निकल गया था वो मुड़ते हुए उन बेबस और संघर्ष करती इस्त्रियों के और बढ़ने लगा कुछ समय की देरी उन इस्त्रियों के लिए भागशाली रही राहत वाली बास की नौका उनके और मगरमच के मध आ चुकी थी विश्वदुम्न की और मुड़ते हुए उस फरदार वेक्ती ने आदेश दिया इस्त्रियों को बचाओ जब तक कि विश्वदुम्न कोई प्रतिक्रिया दिखा पाता उस फरदार वेक्ती ने अपने लबादे को एक और फेका और नदी में गोता लगा लिया दातों के मध्य चाकू दबाए वो अपनी और आते मगरमच की और तैरने लगा विश्वदुम्न ने एक इस्त्री को पकड़ कर बास की नौका पर डाल लिया जो अब तक अचेत हो चुकी थी दूसरी इस्त्री के और मुड़ते हुए उसने उनको ढानस बदाया मैं जल्द ही वापस आता हूँ विश्वदुम्न नुड़ा और अत्तिक तेजी से किनारे की और बास की नौका को खेकर जाने लगा बीच में उसने पास आते सैनिकों से कहा जल्दी पतवार चलाओ स्वामी की जान खत्रे में है सैनिक ने पतवार चला कर बास की नौकाओ को उस ओर ले जाना प्रारम्प कर दिया जहां फरदार विक्ति नदी में कूदा था पानी के नीचे जो संखर चल रहा था उससे नदी का पानी लाल रंका हो चुका था उन सैनिकों ने जल एवं समुद्र के देवता भगवान वरुन की मूख प्रातना की कि वो रक्त उनके स्वामी का ना हो उन में से एक सैनिक अपनी तलवार लेकर नदी में कूदने ही वाला था कि वो फणदार विक्ति जलस्तर पर उपर आया उसका पूरा शरीर रक्त से लाल था ये रक्त उस मगरमच का था वो उस दूसरी इस्तरी के और तेजी से ताकत लगा कर तैरने लगा जो लगबख अचेत हो चुकी थी सही समय पर पहुचकर उसने उस इस्तरी का सिर पानी से बाहर निकाल दिया इसी मध्य दो चंदरवंशी सैनिक अपनी बास की नौका से पानी में कोट पड़े स्वामी कृपया आप नौका पर चले जाएं उनमें से एक ने कहा हम तैर कर किनारे आ जाएंगे पहले इस्तरी की मदद करो उस फरदार विक्ति ने कहा सैनिको ने उस अचेत इस्तरी को बास की नौका पर डाल दिया उसके बाद वो फरदार विक्ति साफधानी से उस बास की नौका पर चड़ा और किनारे की और ले जाने लगा जब तक फरदार विक्ति नदी के किनारे तक पहुचता विशुदिम्न उस दूसरी इस्त्री की चेतना वापस लाने में सफल हो चुका था इस्त्री तेजी से घटी घटनाओं के कारण कुछ भी समझ नहीं पा रही थी क्या तुम ठीक हो? विशुदिम्न ने उस इस्त्री से पूछा उत्तर में उस इस्त्री ने विशुदिम्न से हटकर दूर देखा और बहुत जोर से चिल्ला बड़ी विशुदिम्न भी पीछे मुड़ा नदी के किनारे पर फरदार विक्ती दूसरी इस्त्री के शिथर शरीर को बाहों में लिए आ रहा था उसके विशालकाय शरीर में उसके कपड़े चिपके हुए थे उस ना समझ इस्त्री ने देखा कि उस विक्ती के पूरे शरीर पर रख्त पड़ा था जिसे उसने अपनी मित्र इस्त्री का समझ लिया तुमने ये क्या किया राक्षस इस्त्री ने चिला कर कहा नागा ने अचानक सीर उपर उठा कर देखा उसकी आँखों में थोड़ा आश्चरे दिखाई दिया लेकिन उसने कुछ भी बोलने से स्वयम को रोका उसने साफधानी से उस दूसरी इस्त्री को भूमी पर लिटा दिया विशुद्मन के पास वाले स्ट्री ने उसे भैसे देखा नागा वो जोर से चिलाई इससे पहले कि विशुद्मन कोई प्रतिक्रिया दिखाता वो इस्त्री उचल कर खड़ी हो गई भागते हुए चिलाने लगी सहायता करे सहायता करे एक नागा मेरी मित्र को खा रहा है नागा ने विशाद पूर्ण दृष्टी से उस भागते हुए इस्त्री को देखा उसने अपनी संतप्त आत्मा की खड़कियों को बंद कर दिया और अपना सिर हिलाया विशुदिम्न ने इस मद्ध ही मुड़ चुका था उसने अपनी स्वामी की आँखों में पहली बार आंसु देखे थे उसने ततकाल ही अपने आखे नीचे कर ली लेकिन तब तक उसने अपने स्वामी की आँखों में दुक्वा पीड़ा के भाओ देख लिये थे जो सामाने ता भावहीन रहते थे करोध से थर्थराते हुए विशुदिम्रे ने अपनी तलवार निकाल लिया और जिस स्थरी के उसने रक्षा की थी उस कृतग ने स्थरी को मारने के सौगंध लेने लगा नहीं विशुदिम्रे नागा ने अपने नकाब वापस लगा कर आदेश दिया उसके एक सैनिक की और मुड़कर कहा इसे होश मिलाओ सौमी विशुदिम्रे ने तरक किया इसके मितर दूसरे लोगों को ले कर आएगी इस स्थरी को इसके भाग के भरोसे छोड़कर हमें यहाँ से ततकाल निकल जाना चाहिए नहीं लेकिन सौमी लोग बहुत जल्द ही आ सकते हैं हमें बचकर निकल जाना चाहिए तब तक नहीं जब तक इसे बचा नहीं लिया जाता नागा ने अपने सुभावता शांत स्वर में कहा नंदी एवं वीर भदर समेट राजशाही दल एक विश्राम ग्रह के आंगन में मध्यान भोजन करने के लिए बैठा हुआ था जहां वे अपनी यात्रा के दौरान रुके थे आदी सेना भी भोजन कर रही थी उन्हें उस उर्जा के आवशकता थी जिसके बल पर वे उस चिलचिलाती धूप में आगे की यात्रा कर सके परवतेश्वर वेक्तिगत रूप से भोजन की विवस्था का परिक्षन करने आया हुआ था वो सती की सुविधा के बारे में विशेश कर चिंतित था हाला कि उसने उनके साथ भोजन करने से मना कर दिया था वो अपने सैनिकों के साथ बात में भूजन करने वाला था बाहरी घेरे के पहरे में शोरगूल ने शिव का ध्यान भंग कर दिया ब्राजपती नंदी और वीरभद्र को बैठे रहने का संकेत करते हुए वो इसकी खोजबीन करने के उद्देश से उठा परवतेश्वर ने भी कोला हाल सुन लिया था और उसकी ओर बढ़ गया था कृपिया उसकी रक्षा करें एक नागा उसे जीवित ही खा रहा है स्त्री रो रही थी मुझे छहमा करें अधिपती ने कहा क्योंकि मेरे पास कड़ी निर्देश है हमें इस विश्राम ग्रह के आसपास से किसी भी परिष्टिती में बाहर जाने के उनुमती नहीं है क्या बात है परवतेश्वर ने कहा आश्चरे में मुड़ते हुए अधिपती ने अभिवादन किया और नीचे जुकर कहा स्वामी इस इस्त्री का कहना है कि नागा ने इसकी मित्र पर आक्रमार कर दिया है वो उसकी सहायता करने को कह रही है पर वतेश्वर ने उस इस्त्री को गहरी दरश्टि से देखा उसकी चाहा तो यही थी कि वो नागाओं के दल का पीछा करे और उन्हें नश्ट कर दे किन्तु उसके आदेश पूरी तरह सपष्ट थे उसे निलकंट और सती को कभी भी अकेला नहीं छोड़ना था उस पूरी सेना का उदेश उनकी सुरक्षा करना था किन्तु वो एक छत्रिय था वो किस प्रकार का छत्रिय होगा जो असाहाई के रक्षा के लिए लड़ाई भी न करें थोपे कहे प्रतिकबंद जो उस पर लगे हुए तो उससे कापते हुए वो कुछ कहने ही वाला था कि शिव वहां प्रकट हो गया क्या बात है शिव ने पूछा प्रभू अधिपती ने भोचक्का होकर कहा उसे विश्वास नहीं हो रहा था कि वो निलकंठ से वारतालाप कर रहा था इस इस्त्री का कहना है कि नागाउने इसकी मित्र पर आक्रमल कर दिया है हमें चिंता है कि कहीं ये कोई चाल ना हो हमने मंदार परवत की मार्ग पर चंदरवन्शियों की दूरी चाल के बारे में सुना है शिव ने अपने अंतरमन की बात सुनी पीछे जाओ उसकी सहायता करो एक ही जटके में अपनी तलवार निकाल कर उसने उस इस्तरी से कहा मुझे अपनी मित्र के पास ले चलो परवतेश्वर ने शिव को आदर से देखा वो थोड़ा था किन्तु था आदर ही उसने भी ततकाल ही अपनी तलवार निकाल ली और अधिपती की और मुड़कर बोला अपनी पल्टन के साथ हमारे पीछे आओ सेना पतिवक्र अचाना खमले की तैयारी के साथ पूरी सेना को चौकनने रहने के लिए कहो राचकुमारी को किसी भी हालत में सरक्षित रखना है शिवर प्रवतेश्वर उस इस्तरी के पीछे दोड़ पड़े जो उन्हें उस ओर लेकर जा रही थी वो वहां के स्थानिय महिला थी अधिपती तीस सेनिकों के दल के साथ उनके साथ चल पड़ा था लगबख एक घंटे की दोड़ के बाद वे अंत्रता नदी के किनारे उस इस्तर पर पहुँचे जहां मधोशी की हालत में एक इस्तरी धर्टी पर बैठी हुई थी गहरी गहरी सास लेती हुई वो उस तब धोकर दूर किसी कालपनिक द्रश्टी को गहराई से देख रही थी उसके पूरी शरील पर रख से लगा हुआ था किन्तु विचितर बात ये थी कि उसे कोई चोट नहीं लगी थी नदी से आते हुए और नदी के और जाते हुए बहुत सारे पधचे ने दिखाई दे रहे थे अधिपती ने संदेख की द्रिश्टी से उस स्त्री को देखा जो उन्हें वहां लेकर आई थी अपने सैनिकों की और मुड़ते हुए उसने आदेश दिया मुखि सेननायक एवं नीलकंट के चारो और एक घेरा बना लो ये चाल भी हो सकती है वो जीवित ही खाई जा रही थी मैं सच कह रही हूँ इस्त्री ने चिला कर कहा जो अपनी मित्र को जीवित एवं बिना किसी हानी के देखने पर विस्मित थी नहीं ऐसा नहीं था शिव ने बड़ी शानती से कहा उसने नदी में तैरते हुए एक मगरमच के मरत शरीर के और संकेत किया कवों का बाड़ा सा जहंड उसके मरत शरीर पर बैठा था और एक दूसरे से लड़ाई करते हुए उसे नोच खसोट रहे थे उसने अभी कुछ देर पहले ही उस मगरमच से उसकी रक्षा की है वो जो कोई भी था उस पार चला गया है प्रभू अधिपती ने नदी के किनारे बहुत सारे पधचिन्यों को दिखाते हुए कहा एक नागा इस स्त्री की रक्षा करने के लिए अपने जान जोकि में भला क्यों डालेगा शिव ने पूछा परवतेश्वर भी इस पर अचंबित हुआ परवतेश्वर भी इस पर अचंबित प्रतीत हुआ अब तक जो उन्होंने देखा था ये उन रखते पिपासू नागाओं के सुभाओं से ठीक विपरीद घटने वाली घटना थी प्रभू अधिपती ने शिव और परवतेश्वर दोनों को संबोधित करते हुए कहा श्त्री सुरक्षित प्रतीत होती है संभावता सब लोगों का रुखना उचित जान नहीं पड़ता है संभावता सब लोगों का रुखना उचित नहीं जान पड़ता है शिव एवं परवतेश्वर दोनों ही वहां से चल पड़े। उस अनोखी घड़ना पर दोनों ही विस्मित थे। देर शाम को शिव ब्रहस्पती, नंदी और वीरभद्र आग के पास गोल गेरे में शांती से बैठे हुए थे। शिव ने मुणकर सती के और देखा जो आयरवत एम कृतिका के साथ विश्राम ग्रह के बरामदे में कुछ दूरी पर बैठी गंभीर चर्चा में तलीन थी। परवतेश्वर पूर्व की भात इस सैनिकों की विवस्था देख रहा था, वो व्यक्तिकत रूप से सुरक्षा विवस्था एवं अपने सैनिकों की सुविधा का परिक्षा कर रहा था, ये तैयार है शिव, विर्भद्र ने चिलम शिव को देते हुए कहा, शिव ने उस चिलम को अपने होटों से लगाया और बहुत जोर से कश खीचा, प्रकट रूप से वो आनंदित हुआ, चैन के आवशक्ता को देखते हुए उसने अपने मित्र क को देने से पहले थोड़ा और धुमरपान किया, विर्भद्र ने ब्रहस्पती एवं नंदी को कश लेने का अगरह किया, किन्तु उन दोनों ने मना कर दिया, ब्रहस्पती ने शिव की और गहरी दृष्टी से देखा, जो चुपके चुपके सती को बार बार देख रहा था वो मुस्कुराया और उसने सिर हिलाया, क्या, शिव ने पूछा, क्योंकि उसने ब्रहस्पती की मुद्रा को देख लिया था, मैं आपकी आकांख्शस समझ रहा हूं मित्र, ब्रहस्पती ने फुस-फुसा कर कहा, किन्तो आप जिसकी आशा कर रहे हैं वो बहुत कठिन है, लगभगा संभब, जब वो इतनी मुलिवान है तो आसान तो नहीं ही होगी, क्या हो सकती है, ब्रहस्पती मुस्कुराया और उसने शिव के हाथ पर थपकी दी, वीरभद्र को पता था कि उसके मित्र को क्या चाहिए, नरतेवम संगीत, इसने उनकी मनोदशा को हमेशा ठीक किया है, इस दैनिये देश में लोग गाते और नाचते नहीं है क्या, वीरभद्र, सावधान, नंदी ने कहा, उसके बोलने का अंदाज अपने अधीनस्त से दूसरा था, पहली बात तो ये है कि ये देश दैनिये नहीं है, विश्व में सबसे महान भूमी है, वीरभद्र अपने मस्करी के लहजे में अपने दोनों हाथों को एक दूसरे से जकर कर जूटी छामायाचना की, दूसरी बात, नंदी ने कहना जारी रखा, हम तभी निरते करते हैं, जब वैसा कोई अवसर होता है, जैसे होली या पर्व, या फिर कोई सार्वजनिक प्रदर्शन, ले शिव अपने मित्र को देख कर मुस्कुराया क्योंकि वो अपना सबसे पसंदीदा गीत गा रहा था, गीत गाते हुए वीरभदर धीरे से उठा और उसने उतार चड़ाओ वाले उस धून पर नाचना भी शुरू कर दिया था, थोड़ी ही देर में शिव भी उसके साथ नि निरत एवं गांजे के मिश्रण ने उसकी मनोदशा को पूरी तरह से परिवर्थित कर दिया था, ब्रहसपती ने पहले शिव को चौक कर देखा और उसके बाद प्रसनता से, उसने देखा कि उनके निरत में एक पिशेश प्रकार की शेली थी, एक ले मिश्रित छे चलन थे शिव ने हाथ आगे बढ़ा कर ब्रहसपती और नंदी को खड़ा कर दिया, पहले तो वे परिक्षन के तौर पर निरत पद मिलाने के प्रयास में थे, उसके बाद निरत नहीं करने की इच्छा वाला ब्रहसपती भी थिरकने लगा, उनका समू आगे के चारों और एक गोल घेरे में जोर से गाते हुए नाच रहा था, शिव अचानक ही उस समू के घेरे से छूट कर बाहर सती के पास गया और बोला, मेरे साथ नर्त कीजिए, बहचकी सती ने इनकार में सिर हिलाया, अब आप ही जाईए, जब गुरु जी और मेरे देखते समय आप नर्त कर सकती है तो यहां क्यों नहीं, वो ग्यान के लिए था, सती ने कहा, तो यदि आप किसी ग्यान के लिए नहीं नर्त करती है, तो इसमें कुछ गलत है, मैंना ऐसा नहीं कहा, ठीक है आप अपने प्रकार से ही करें, शिव ने जुझलाहट वाली मुद्रा में कहा, आयूर्वती आप आये, चकित आयूर्वती नहीं जानती थी कि वो क्या प्रतिक्रिया दे, इससे पहले कि वो कुछ कहने या करने का निर्णय ले पाती, शिव ने उसका हाथ पकड़ा और उसे घीरे में खीच लिया, वीरभद्र ने इस मदिक क्रतिका को भी लुबा लिया, उस समूह ने बह खूब जोर जोर से गाना गया, उस शान्त रात्री में ये बहुत ही अधिक शूर गुल था, सती उट खड़ी हुई, वो इस पश्ट रूप से छुब दो थी, उसने शिव की पीट को तीखी दृष्टी से देखा और भाग कर विश्राम ग्रह में चली गई, शिव का परदे की पीछे कौन है, शिव को वीरभदर ने निर्टे के दूसरे पद करने के लिए खीच लिया, उसके बाद कुछ छड़ों के बाद ही शिव को अफसर मिला कि वो भराम दे की और दुबारा देख सके, वो सती को देख पा रहा था, परदे की पीछे उसके शरीर की अध्याय तेरा, अपवित्र का आशीश, निलकंठ के स्वागत में कोटद्वार अपने पूर्ण वैभाव में था, दुर्ग की बाहरी दीवारों पर मशाले जली हुई थी, जैसे दीवाली का तेवहार हूँ, लाल एवं नीली पताकाएं दुर्ग की लंबी-लंबी दीव लटकी हुई थी, जिन पर सूरिवैंशियों का सूरे चमक रहा था, नयाचार का उलंगन करते हुए कोटद्वार के राजजपाल नीलकंठ का स्वागत करने वेक्तिगत रूप से दुर्ग के बाहर प्रतीक्षा रत थे, कोटद्वार के दरबार में कुलीन वर्ग के लोग इठे हुए थे, उतनी बड़ी संक्या में लोगों को स्थान देने के लिए नगर की वेदिका के बाहर इस सभा का आयोजन किया गया था, ताकि सभी लोगों को स्थान मिल सके, शिव द्वारा दिये गए एक भाशर ने कोटद्वार वासियों को यह दरण विश्वास दिला कि वो मेलुहा के लोगों की सहायता के लिए उससे जो भी संभव हो सकेगा वो करेगा, लेकिन जनता ने उसके अपने अपने अर्थ निकाल लिये थे, शापित चंद्रवंशियों का अंतताह नाश होगा, एक व्यक्ति ने कहा, हमें अब किसी चीज की चिंता करने के आवश मुख्य वग्यानी की और मुड़ते हुए उसने कहा, हमारा पूरा समाज नियम कानून पर अधारित है, और हमसे किसी का अंध अनुसरण करना अपेक्शित नहीं है, हमसे अपेक्शित है कि हम अपनी विपत्तियों का स्वयम ही समाधान करें और किसी एक व्यक्ति से चमतका की उमीद न रखें, इस व्यक्ति ने ऐसा क्या किया है जो इस अंधे विश्वास का पात्र है, परवतेश्वर, ब्रहस्पती ने नम्रता से कहा, क्योंकि वो उसका बहुत आदर करता था, मेरा सोचना है कि शिव एक भाला व्यक्ति है, वो इस बात का बहुत ध्यान रखता है कि वो कुछ अच्छा करें, और क्या कुछ अच्छा करने का इरादा किसी अच्छे कर्म के दिशा में प्रथम कदम नहीं है, पर वतेश्वर, पूरी तरह से सहमत नहीं था, नेलकंटी के पौरानी गाथा में कभी भी विश्वास नहीं करने वाले सेनानायक ने सोचा, कि प्रतेक पुरुष एवं मिस्तरी को प्रसिक्षन एवं तयारी से अपने स्थान को हासिल करना होता है, ना कि उसे वो चांदी की परात में मिल जाए क्योंकि उसका गला नीला हो, हाँ वो सच हो सकता है, कि इसके साथ साथ छमता भी होनी चाहिए, यहां हमें एक विक्ति को एक स्थान पर रखते हैं, और आशा करते हैं कि वो हमारा रक्षक है, हमें इतना पता है कि वो पूरी तरह से तबाही की और ले जा सकता है, हम आस्था पर काम कर रहे हैं, ना कि तर्क या नियम उपर या फिर अनुभा उपर, जब एक विक्ति पहाड के समान कठ फिर विपतियों के समक्ष खड़ा होता है, तो कभी-कभी उस विक्ति को थोड़ी बहुत आस्था की भी आवशकता होती है, और चित्ते हमेशा काम नहीं करते हैं, हमें भी चमतकार के आवशकता है, आप चमतकार की बात कर रहे हैं, एक वैग्यानिक, वैग्यानिक चमतका प्रहासपती मुस्कुराया परवतेश्वर ने देखा कि शिव वेदिका से नीचे उतर रहा था तो वह विचलित हो गया जैसे ही वो नीचे उतरा तो लोगों में उसके हाथ छूने की होड लग गई नंदी और वीरभद्र के नेतरत्व में सैनिक उन्हें थामे होए थे इस भीड में एक अंधा भी वेक्ति था ऐसा प्रतीत हो रहा था कि शंगामें में उसे चोटना लग जाए नंदी उस वेक्ति को आने दो शिव ने कहा नंदी और वीरभद्र ने रस्ती नीचे जुका कर उसे अंदर आने दिया एक अन्हे वेक्ति चीखा मैं उनका पुत्र हूँ उन्हें मार्द्रशन के लिए मेरी आशकता है उसे भी आने दो शिव ने कहा उसका पुत्र तेजी से अंदर गुसा और अपने पिता का हाथ थाम लिया वो अंधा वेक्ति जो अचानाखी खोया हुआ महसूस कर रहा था सहसा मुस्कुरा उठा उसे परिचित हाथ का स्पर्श मिल चुका था उसका पुत्र उसे शिव के निगट ले गया उसके पुत्र ने कहा पिताश्री नीलकंठ आपके ठीक सामने खड़े हैं क्या आप उनकी उपस्तिदी का अनुभाव कर सकते हैं उस अंधे वेक्ति की आँखों से अशुधारा प्रवाहित होने लगी बिना सोचे समझे ही वो जुका और उसने शिव के चरण स्पर्ष करने का प्रयास किया उसका पुत्र विचलित होकर जोर से चिलाया और उसने उस वेक्ति को पीछे की और खीच लिया पिताश्री पुत्र ने फटका रहा शिव इसके पुत्र के बोलने के लहचे से भोचका रहे गया क्योंकि अब तक वो बहुत प्यार से बॉल रहा था और वो बोल पड़ा क्या हुआ मुझे शमा करें परभू पुत्र ने शमा याचना की इन्होंने जान भूचकर नहीं किया आपकी उपस्तिती के काराण उन्हें नियंटर नहीं रहा मुझे शमा करें प्रबू उस अंधे वेक्ति ने कहा उसकी आँखों से आसू का प्रवाह नहीं रुक रहा था शमा किसलिए वे विकर्म हैं प्रबू पुत्र ने कहा तब से जब 20 वर्ष पहले बीमारी ने इन्हें अंधा बना दिया था इन्हें आपको इस पर्ष करने का प्रयत नहीं करना चाहिए था सती उस समय शिव के निकट ही खड़ी थी उसने ये बाची सुन ली थी उसे वो संधे वेक्ति पर दया रही थी वो पीडा का उनुभाव कर सकती थी जिससे किसी के इस पर्ष को भी अपवित्र माना जाए किन्तु जो उसने करने का प्रयतनी किया था वो अनुचित था मुझे शमा करें प्रभू वो अंधा विक्ति बोल रहा था किन्तु आपके मेरे प्रती इस क्रोध को मेरे देश की रक्षा में रुकावट मत बनने दीजेगा हमारा देश सबसे महान है जिसे परमात्मा ने बनाया है दुष्ट चंदरवंशियों से समाज की रक्षा करें हमारी रक्षा करें वो अंधा विक्ति पश्चतात की मुद्रा में हाथ जोड़े रोता जा रहा था शिव उसके इस बड़पन से हिल गया था वो अभी भी अपने देश इसको प्यार करता है जो उससे इतना अन्याए पूर्ण वेभार करता है क्यों? और तो और वो ये भी नहीं सोच रहा है कि उसके साथ अन्याए हो रहा है शिव की आँखों से आंसू छलाका है उसने महसूस किया कि वो ऐसे विक्ति को देख रहा है जिस पर भाग यहने निर्दैता की है मैं इस पकवास को रोकूंगा शिव ने आगे कदम बढ़ाया और जुग गया हैरान परेशान उस अन्धे विक्ति के पुत्र ने अविश्वास में देखा कि निलकंठ ने उसके विकर्म प्रता के चरंच हुए कुछ छन के लिए वो अन्धा विक्ति सागर में गोते लगा रहा था जब उसे ये बात समझ में आए कि निलकंठ ने क्या क्या तो सदमे में उसके हाथ उसकी खुले मुग पर चला गया शिव उस अन्धे विक्ति के सामने उठा और खड़ा हुआ मुझे आशिरवात देश्रीमान ताकि मुझे मुझे इतनी शक्ति आ जाए कि आप जैसे देश्भक्त के लिए मैं युद्ध कर सको वो अन्धा विक्ति मुग बन चुका था अचंबे से उसके आँखों के आश्व सूख गये थे वो गिरने ही वाला था कि शिव ने एक कदम आगे बढ़कर उसे थाम लिया नहीं तो अवश्य गिर गया होता उसके बाद उस अन्धे विक्ति को इतना कहने का बल मिला विजयी भाव शिव ने जब उससे छोड़ा तो पुत्र ने अपने पिता के शितिल शरीर को पकड़ लिया शिव ने जो किया था उस घटना पर समूची भीड स्तब्ध होकर मूग बन गई थी विकर्ण की चुने की बात तो एक तरफ शिव ने तो उससे आशिरवात भी मांगा था शिव मुड़ा तो उसने प्रवतेश्वर के क्रोध से भरे मुख को देखा शिव ने नियम का उलंगन किया था निरलजजटा और सारजविनिक रूप से उससे तोड़ा था उसकी बगल में सती खड़ी थी उसका मुख उसकी आखे उसका पूरा विवहार भाव विहीन था येसी क्या बात सोच रही है ब्राजपती और सती ने शिव के कमरे में प्रवेश किया जैसे ही वो एकांत में हुआ अपने दो पसंदीदा विक्तियों को देखने पर उसके मुख पर आई मुसकान सती के स्वर के साथ आद्रश्य हो गई आपको अवश्य शुद्धी करण करवा लेना चाहिए उसने द्रश्टी उठा कर उनकी ओर देखा और सरलता से कहा नहीं आप कहना क्या चाहते हैं मेरे कहने का सीधा सार्थ है ना नहीं न को शिव ने कश्मीरी एवं कोड़द्वार की लोग भाशाओं में नहीं के लिए प्रियोक्त होने वाले शब्दों के उच्चारण किये शिव ब्रहस्पति ने गंभीरता के साथ कहा ये मस्खरी की बात नहीं है मैं सती से सहमत हूँ राजिपाल भी आपकी सुरक्षा के बारे में चिंदे थे और उन्होंने एक पंडित की भी विवास्था कर लिए वे बाहर प्रतिक्षा कर रहे हैं आप अभी ये धर्माचार करवा ले लेकिन मैंने अभी कहा कि मैं नहीं करवाना चाहता शिव सती ने पुराने लहजे में आकर कहा मैं आपका अत्यधिक आदर करती हो आपकी वीरता, आपकी बुद्धी, आपकी प्रतिभा सब का आदर करती हो लेकिन आप नियमों से परे नहीं है आपने एक विकर्म को इस पर्ष किया है आपको शुद्धी करण करवाना ही होगा ये नियम है ठीक है, यदि विधी ये कहती है कि एक गरीब अंधेवेक्ति को मेरा च्छूना आवायद है तो वो विधी ही अनुचित है शिव के इस विवहार से सती इस तब्द होकर मूग बन गई शिव मेरी बात सुनिये ब्रहसपति ने तर्क दिया शुद्धी करण नहीं करवाना आपके लिए हानिकारक हो सकता है आपको बड़े-बड़े कारे करने हैं आप भारत वर्ष के भविष्य के लिए महातपूर्ण है केवल हट के कारण आप सुयम को जोकि में मढ डालिये ये हट नहीं है पूरी निष्ठा से आप मुझे एक बात बताईए कि कैसे ये मुझे हानी पहुचाएगा यदि मैंने एक विकर्म वेक्ति को चूदिया है जिसके लिए मैं ये कहना चाहता हूँ कि वो अभी भी अपने सामराज जैसे प्यार करता है इसके बावजूद उसे इस तरह से अपमानित किया है और उसके साथ अनुचित विवहर किया गया है वो एक अच्छा विक्ति हो सकता है शेव किन्तो उसके पूर्व जन्म के पाप आपके भागे को दूशित कर सकते है ब्रासपती ने कहा तो उसे करने दीजिये यदि उस विक्ति के कंधे से कुछ भार कम हो जाता है तो मैं स्वयम को धन्य समझूँगा आप ये क्या कर रहे हैं शेव सती ने पूछा यदि मेरी इच्छा है कि मैं किसी दूसरे के इस तथा खतित पाप का भार उठाओ तो इससे किसी और को क्यों परिशानी हो सकती है ये महत्वर रखता है क्योंकि हम आपका भला चाहते हैं ब्रासपती ने लगभग रोते हुए कहा देखो सती शिव ने कहा अब आप मत कहना कि आप भी इस बकवास में विश्वास करती हैं ये बकवास नहीं है देखिए कि आप नहीं चाहती कि मैं आपके लिए संगर्ष करू समाज दौरा किये जाने वाले इस अनुचित विवहर को समापत कीजिए जो आपके साथ किया जा रहा है तो क्या ये इस कारण से है मेरे लिए सती ने क्रोध में पूछा नहीं शिव ने तत्काल ही प्रतियुत्तर किया और उसके बाद आगे जोड़ा वैसे ये सही भी है ये आपके बारे में भी है ये विकर्म के बारे में है और जो वे अनुचित व्योहारों का सामना कर रहे है जाती बहिश्क्रत की तरह जीवन जीने से मैं उनकी रक्षा करना चाता हूँ मुझे आपकी सुरक्षा की आवशक्ता नहीं है मैं मुक्त नहीं हो सकती कमरे से बाहर निकलने से पहले सती ने चिला कर कहा शिव ने उसके बाहर जाने को जुझलाहट के साथ देखा, आखिरी सिस्त्री को क्या हो गया है, वो सही है शिव, ब्रहसपती ने सुझाव दिया, वहां मत जाईए, क्या इस विकर्म के संदर्ब में आप उससे सहमत है, अपने हिर्दे से इसका उतर दीजिए ब्रहसपती, क् वो उसे मनाए, उसका जीवन उसके बिना अर्थहीन हो जाएगा, उसके आत्मा कास्तित उसके बिना अधूरा रह जाएगा, वहां मत जाईए, मित्र, ब्रहसपती ने पुना कहा, राजशाही नौकायन से नदी नगर कोटवार से काफिला निकला, उसके आगे और पीछे र राजशी परिवार किस नौकायान में यात्रा कर रहा था, समस्त राजशी दल दूसरे नगर कायान में था, इसके अत्रिक्त पाँच अत्रिक्त च्छोटी तेजी से उधर उधर ले जाई जा सकने वाली नवकाएं राजशी काफिले के दोनों और चल रहे थी, वे राजसी नौकायानों की ही गती से दोनों ही ओर चल रहे थे ताकि घात लगा कर किये जाने वाले आकरमण से सुरक्षा प्रदान की जा सके जब आनसून सक्रिय नहीं होता है प्रभू आयुर्वती ने कहा तो नदिया यात्रा के लिए सबसे सुगम मार्ग होती हैं यद्दे भी हमारे सामराचे में सभी मुख्य नगरों को जोड़ने वाली सडके हैं किन्तों वे नदी द्वारा यात्रा की गती एवं सुरक्षा के तुन्ना में उतनी अच्छी नहीं कहीं जा सकती हैं शिव ने मधूर मुसकान से आयुर्वती को देखा उस प्रकार के वारतालाब के लिए इ इसे ही आयोजन हुए निलकंठ के आगमन पर प्रतेग नगर में अत्यधिक उल्लास अस्पष्ट दिखाई दे रहा था इस प्रकार की प्रतिक्रिया मेलुहा में आप्राक्रतिक थी किन्तों ये बात भी सही थी कि निलकंठ प्रते दिन नहीं आते थे क्यों शिव ने ब्रह हुजित करते हुए का। वह सच्मुच में ही विश्वास करती है कि वह विकर्म होनी की पात्र है। ब्रहस्पति ने दुख भरी मुस्कान के साथ कहा, क्यों? वो जिस प्रकार से विकर्म बनी संभवता उस कारान से, वो कैसे हुआ था? ये उसके विवाह के दौरान हुआ था. क्या? सती का विवाह हुआ था? हाँ, ये लगभग 90 वर्ष पहले की बात है. वो सामराज के एक कुलीन परिवार से एक राजनीतिक विवाह था. उसके पती का नाम चंदन धुज था. वो गर्वती हुई और मैका प्रसूती के ले गई. वो मानसून का समय था. दुर्भाग इसे बच्चा म्रत उत्पन हुआ था. हे भगवान! शिव ने सती की उस के सुरक्षित जन्म के लिए नर्मदा में पूजा करने के लिए गए थे वे दुरगटना वश दूब गए. उस शापित दिन इसका जीवन नश्ट हो गया था. शिव ने ब्रहस्पती को घूरा. वो इतना स्तब्द था कि कोई प्रतिक्रिया भी नहीं दे सका. वो बच्चा जन्ने के कारन किया गया था. लेकिन वो तो किसी भी कारन से हो सकता है. हो सकता है कि स्थानी वैद्यों से कोई चूप हो गयी हो. यह मेलूहा में नहीं होता है. ना बच्चे नहीं हुआ था क्योंकि यदि वैसा हुआ होता तो उसे समाज से पूर्टा भाहिश्क्रत कर दिया जाता इसे बदलना होगा विकर्म की अधारना अनुचित है ब्रहस्पति निश्व को गहरी दृष्टी से देखा आप एक विकर्म की रक्षा कर सकते हैं शिव कि तो आप उस इस इसरी की रक्षा कैसे कर सकते हैं जो रक्षित होना नहीं चाहती है वो सचमुझ में ही ऐसा विश्वास करती है कि वो दंड की पात्र है क्यों मैं निश्ये के साथ कह सकता हूं कि मेलूहा में वो पहली Smith को जनम दिआ होगा उसके पहले भी कई लोग हुए होंगे उसके बाद भी कई लोग होंगे वह पहली राजशाही इस्त्री थी जिसने मृत शिशी को जर्म दिया था उसका भाग के समराट के लिए शर्मिंदगी का सुरोत रहा है उनके वंश के बारे में ये प्रश्ण कहड़े करता है ये प्रकट रूप से उस समय ही राश्ट्री हित्मे किया गया था कि कुलीन परिवारों को अपनी जर्म संत्त्ती रखने के अनुमती प्रदान कर दी गई थी कुछ नियमों में संशोधन किये जा सकते हैं यदि 90 प्रतिशत ब्राहमर छट्री एमवैशे जो एक चैनित जाती वर्ग एवं मानकी व्यावसाई किस तर से उचे हो इस परिवरतन के लिए मद्दान करते हैं ऐसी मतायकता की कुछ ही घटनाएं हुई हैं उनमें से ये एक ये भी थी मात्र एक विक्तिने इसका विरूद किया था कौन श्रीमान सत्यध्वज पर्वतेश्वर के पितामाह ने जबसे ये नियम पारित हुआ है तब से उनके परिवार ने प्रतिग्या ले रखी है कि वे जन्म संत्ति नहीं रखेंगे पर्वतेश्वर आज तक उस वजन का सम्मान करते हैं लेकिन यदि जन्म नियम को बदला जा सकता है शीव ने कुछ विचार करका तो विकःम नियम को क्यों नहीं बदला जा सकता क्योंकि इससे बहुत अधिग कुलीन परीवार प्रभावित नहीं है ये कड़वी सचाई है लेकिन ये सारी बाते तो प्रभु श्री राम की सीख के विरुद जाती है प्रभु श्री राम की सीख भी कहती है कि विकर्म के अधारना उचित है क्या आप उसके उपर प्रश्ण चिन लगाना चाते हैं शिव ने नदी की और देखने से पहले चुप होकर ध्यान से ब्रहस्पती को देखा प्रभु श्री राम के नियमों पर प्रश्ण उठाना कोई अनुचित बात नहीं है मित्र ब्रहस्पती ने कहा कई बार ऐसा हुआ था जब उन्होंने दूसरों के कारार विब्रण को देख कर नियम में बदलाव किये थे प्रश्ण यह है कि नियमों को परिवर्तित करने के पीछे की मंशा क्या है क्या इसलिए कि आप सच्मुझ ही ऐसा मानते हैं कि नियम अनुचित है या फिर इसलिए कि आप सती की और आकर्शित हैं और आप इसा सुविधा जनक नियम को हटाना चाहते हैं क्योंकि वो आपके मार्क में बादा है मैं सचमुझ ही मानता हूं कि विकर्म नियम अनुचित है मैं इसे उस समय से महसूस कर रहा हूं जबसे मुझे इसके बारे में पता चला है उससे भी पहले जब मुझे पता चला कि सती विकर्म है कि तो सती ऐसा नहीं मानती की ये निया मनुजित है, लेकिन वो एक नेक स्त्री है, वो इस प्रकार के आच्राण की पातर नहीं है, वो मातर एक थिर्ष ही नहीं है, मैं जितनी भी स्त्रीं से आच तक मिल पाया हूँ, उन में वो सर्वसरेष्ट है। वो सुंदर है, की लोहे की छड़ की आन पर अपने हाथ रखकर सहारा लेकर खड़ा हो गया नदी के किनारे किनारे दूर उस सघन वन को शिव ने देखा उनका नौकायान जल में हिचकोले लेता हुआ आगे बढ़ रहा था सुकून पहुचाने वाली शाम के मंद पवन शिव के लंबे बालों के गुच्छों को लहरा रही थी मैंने आप से पहले भी कहा था मित्र रहस्पती ने कहा इस दुर्भाग के पूर नीले गले के कारण आप जो कोई भी निर्णे लेंगे उसके कई परिणाम होंगे आपको कुछ भी करने से पहले कई बार सोचना पड़ेगा देर रात हो चुकी थी राजशाही काफिला सिंधु नदी परस्ति सुतगेन गढ़ नामक नगर से चल पड़ा था निलकंठ को देखने पर सुतगेन गढ़ में भावनाए अवश्याम भावी रूप से उमर पड़ी थी अब जब भी निलकंठ दर्शन देते थे तो ये एक सामान नियम जैसा प्रतीत होता था उनकी सभिता के रक्षक अंतता आही गए थे हाला कि उनका रक्षक अपने ही निजी नर्क में था पिछले कई सप्ताहों से सती ने शिव से दूरी बनाए रखी थी वो अंदर ही अंदर तूट चुका था उसके पीड़ा और उदासी इतनी गहरी हो चुकी थी कि उसे माप पाना असंभव था काफिले का अगला पड़ाव प्रसिध नगर मोहन जुदारो अत्वा मोहन की वेदिका पड़ था उस विशाल सिंधु नदी पर बसे उस नगर को महान राशनिक पंडित श्री मोहन को समर्पित किया गया था जो कई सहस्तराब्दियों पूर वहां निवास करते थे जब उसने मोहन जुदारों के लोगों से भेट कर ली तो शिव ने श्री मोहन के मंदिर पर भ्रमण करने की इच्छा प्रकट की वो मंदिर नगर के मुख वेदिका के बाहर सिंधु नदी के तट पर नीचे जाकर बना हुआ था राजपाल ने इच्छा जताए कि वे प्रभु नीलकंट को एक भव सवारी में वहां ले चलेंगे हाला कि शिव ने वहां अकेले ही जाने की हट की थी उसे परतीत हो रहा था कि वो मंदिर उसे खींच रहा था उसे बुला रहा था उसने ये भी अनुभव किया कि संभव है कि वहां उसके विपत्ती ग्रस्त हिर्दय का कोई ना कोई हल मिल जाएगा मंदिर बहुती साधरान था स्वयम श्री मोहन की तरह है एक छोटे साधरान निर्मार ने घोश्टा की थी कि ये किसी ग्यानी का जनमस्थल था उस मंदिर के महत्व का प्रमार मातर इस बात से पता चलता था कि उसके प्रांगण में चारो दिशाओं में विशालकाय द्वार बने हुए थे जैसा कि शिव ने निर्देशित किया था दंदी एवं वीर भद्र एक पल्टन समेथ बाहर प्रतिक्षा कर रहे थे शिव सुविधा प्रदान करने वाले गुलूबंद को अपने गले में लपेट कर सीड़ियों पर चढ़ने लगा उसे एक लंबे समय के बाद शान्ती की अनुभूती हुई थी उसने प्रवेश द्वार का घंटा बजाया और एक खंबे से सटकर बैठ गया उसके आँखे बंद थी और वो गहरे ध्यान में लीन था अचानक आश्यर जनक रूप से जाने पहचाने स्वर ने पूछा आप कैसे हैं मित्र अध्याय 14 मोहन जोदारों का पंडित शिव ने अपनी आँखे खोली तो वो उस वेक्ति को निहारने लगा उसने केसरिया रंग की धोती और अंगवस्तरम पहन रखे थे उसका जुरीदार मुख एक प्रशान्त एवं स्वागतिय मुस्कान लिये हुए था यदि उसके लंबाई अधिक नहीं होती तो शिव सहवन में उसे वही पंडित समझ लेता जो उसे ब्रह्मा मंदिर में मिला था आप कैसे हैं मित्र? बैठते हुए उस पंडित ने पूछा मैं ठीक हूँ पंडित जी शिव ने भारती शब्द जी का प्रियोग करते हुए कहा जो सम्मान देने के लिए प्रियोग्त होता है वो समझ नहीं पा रहा था कि ये हस्तक्षेप उसे अच्छा लग रहा था या नहीं उसे लगभग ऐसा ही प्रतीत हो रहा था कि उसे इस मंदिर में लाया गया था ताकि वो उस पंडित से भीट कर सके उसने पूछा क्या मेलूहा के सभी पंडित एक जैसे ही दिखते हैं वो व्यक्ति गर्माहण भरी मुस्कान के साथ बोला सभी पंडित नहीं मात्र हम और ये हम कौन हो सकते हैं पंडित जी जब आप अगली बार हम में से किसी भी एक से मिलते हैं तब हम आपको बता देंगे पंडित ने रहसमें ढंग से कहा ये हमारा वचन है अभी क्यों नहीं इस समय हमारी पहचान मात्पूर नहीं है पंडित मुस्कुरा कर बोला मात्पूर ये है कि आप किसी कारण से परिशान हैं क्या आप उस संबंद में कुछ बात करना चाते हैं शिव ने एक गहरी सांस ली उसकी सहज बुद्धी ने उससे कहा कि वो उस विक्ति पर भरोसा कर सकता था ये एक नियुक्त कार्य है जिसे कथित रूप से मुझे मेलूहा के लिए पूरा करना है मुझे मालूम है यद्धे पि मैं निलकंट की भूमिका को मात्र एक नियुक्त कार्य कहकर नहीं टालूँगा वो इसे बहुत अधिक करता है शिव के गले की और संकेत करते हुए पंडित ने कहा सूती कपड़े के कुछ टुकड़े दैवी ये देपती को छुपा नहीं सकते है शिव ने आतुरता भरी मुस्कान से देखा असल में मेलूहा अवशी ही एक आदर्ष समाज प्रतीत होता है और मैं वो सब कुछ करना चाहता हूँ जो इसके संरक्षन के लिए आवश्यक है फिर समस्या क्या है समस्या ये है कि इस लगबक आदर्ष से समाज में मैंने पाया कि कुछ परंपराएं अत्यदी गनुचित है और ये मेलूहा जिन आदर्षो को पाने के आकांक्षा रखता है वे उससे असंगत है आप किन परंपराओं के बारे में बात कर रहे हैं उधारन के लिए जिस प्रकार विकर्म के साथ वेभार किया जाता है ये अनुचित क्यों है कोई ये निश्चित होकर कैसे कह सकता है कि इन लोगों ने अपने पूर्वजन में पाप किये थे और उनके वर्तमान के कष्ट उनके परिणाम है ये मातर दुर्भागे हो सकता है या फिर प्रकरदी का अनियमित कर्म आप सही है ये हो सकता है किन्टु क्या आप सोचते हैं कि विकर्म का दुर्भागे मातर उसका विक्तिगत है क्या ऐसा नहीं है पंडुत ने उसे समझाया ये पूरे समाज के लिए है विकर्म के दुर्भागे का सुईकरन मेलुः की इस्तिरता का एक अनिवार इह हिस्सा है शिव ने अपनी तेवरी चढ़ाई, हे नीलकंट, किसी सफल समाज की क्या अवशक्ता होती है, उसका लचीलापन एवं उसकी इस्थरता, आपको लचीलेपन की क्या अवशक्ता है, क्योंकि प्रतेक विक्ति का अलग-अलग सपना होता है, और उसी प्रकर अपनी अलग- होनी चाहिए है लट्चीला-पन किसी समाज में परिवर्तन के अनुमती देता है ताकि उसके प्रतेक स्दस्द से को अपने अंदर छूपे सच को बाहर आहर निकालने का औसर मिल सकें और वो अपनी योगिता की अनुसार प्रगति कर सके और समाज में यती प्रतेख व्यक्ति अपने सच्चे सामर्थी को प्राप्त करता है तो संपूर्ण समाज भी अपने सच्चे सामर्थी को प्राप्त करता है मैं सहमत हूँ लेकिन इसका विकर्म से क्या लिना देना है मैं कुछी देर में आपके प्रश्न पराऊंगा पहले थूड़ी देर के लिए मेरी बात सुन ले पंडित ने कहा यदि हम इस बात को मान ले कि लचीलापन एक सफल समाज की कुंजी है तो मैका विवस्था इस आच्रण को पूर्ण करने के लिए एक विवहारिक तरीका है किसी भी बालग को ये पता नहीं कि उसके जन्म देने वाले माता पिता का क्या विवसाय था वह इस बात के लिए स्वतंत्र हैं इस्थिर्टा के बारे में क्या है इस्थिर्टा एक विक्ति को चैन करने के अधिकार की सतंत्रता देती है मित्र लोग अपने सपने को तभी पूरा कर सकते हैं जो वे ऐसे समाज में निवास करते हों जहां उत्तर जीविता के लिए प्रति दिन का भय नहीं होता है बेना सुरक्षा एवं स्थिर्टा वाले समाज में कोई बुद्धि जीवी या व्योय साई यं अकलाकार या बुद्धिमान नहीं होता है वेक्ती हमेशा ही लड़ाई या उडान के स्थिति में होता है वेक पशु से बढ़कर कुछ नहीं होता है फिर उसके पास वो औसर ही कहा है कि विचारों को पलने दे सके अत्वा किसी के सपने को पूरा कर सके समाज बनाने की पूर्व समस्त मानव इसी प्रकार के थे सभ्यता बहुत ही सहजता से तूटने वाली होती है हमें मानवता को बुलाने के लिए और पशु बनने के लिए बस कुछ दश्कों की अराजकता चाहिए होती है असल में हमारी मौलिक प्रकरती अतिधिक तीवरता से हम पर मोती है हम बड़ी सरलता से भूल सकते हैं कि हम विध्यो नियमो और मयतिक्ता वाले चेतन प्राणी है मैं समझ सकता हूँ हमारी मातर भूमी में कबीले वाले जहनवरों से बहतर नहीं थे वे तो एक अच्छा जीवन जीना भी नहीं चाहते थे वे नहीं जानते थे कि बहतर जीना संभव भी था नीलकंठ निरंतर लड़ाई का यही शाप है यह हमें मानवियता के सबसे सुन्दर अंश को भुला देने को विवश करता है इसी कारण से समाज को स्थिर रहना चाहिए ताकि हम एक दूसरे को ऐसी परस्थिति में ना ढगेल दें कि हमें उत्तर जीविता के लिए संघर्श करना पड़े ठीक है लेकिन लोगों का सामर्थ प्राप्त करना अस्थिरता के उत्पन करेगा असल में ये लोगों को अपने जीवन में और अधी खुशी प्रदान करेगा और इसलिए समाज उत्रोतर इस्थिर ही बनता जाएगा सच है किन्तो आंशी ग्रूप से लोग तब प्रसन होते हैं जब वे बहतर जीवन की और परिवर्तित होते हैं किन्तो दो इस्थितियां है जिमने परिवर्तन भीशन गरबड़ी की और ले जा सकता है सर्व प्रथम लोग जब दूसरों द्वारा किये गए परिवर्तनों का सामना करते हैं अर्थात ऐसी परिस्थितियां जो वे समझ नहीं सकते हैं ये उन्हें उसी प्रकार डराता है जैसे मृत्यू जब परिवर्तन बहुत तीवर्ता से घटित होता है तो वे विरोध करते हैं सच है दूसरे द्वारा बलपूर्वक किये गया परिवर्तन को सुईकार करना कठिन है और बहुत तीर रगती से किया गया परिवर्तन अस्थिरता उत्पन करता है यही प्रभू श्री राम के जीवन शैली की नीव रूपी दरण शिलाए है ऐसी कई विदिया हैं जो किसी समाज को धीरे धीरे परिवर्तित करती रहती है और उसे इस्थिर भी रहने देती हैं साथ ही वे अपने नागरिकों को अपने सपनों का अनुसरान करने की स्वतंतरता की अनुमती भी देती हैं उन्होंने इस्थिरता एवं लचीलेपन का एक आदर्श संतुलन बनाया था आपने एक दूसरी परिस्थिति के बारे मुल्यक किया था दूसरी है जब लोग चाहते हुए भी परिवर्तर नहीं ला सकते हैं क्योंकि कारण उनके नियंतरण में नहीं रहते हैं मान लीजिए कि एक बहुत ही बहतरीन युद्धा है जो अपने हाथों एवं आखों का तालमेल किसी बीमारी की कारण खो बैठता है वो अभी भी योद्धा है किन्तु आसा जरार नहीं वो समझता है कि उसके साथ अन्याय हुआ है और उसके लिए संभवता वो कुंठित भी होगा तब वो या तो अपने वैदे या फिर समाज को इसके लिए दोशी ठहराएगा ऐसे बहुत से असंतुष्ट विक्ति समाज के लिए एक नासूर बन सकते हैं जिससे समाज को खत्रावत पन होता है शिव ने तेवरी चढ़ाई उसे ये तर्क पसंद नहीं आया किन्तु उसे भी पता था कि कुछ वर्ष पहले प्रकरतिवालों ने उसके चाचा जी के शान्ती प्रस्ताव को मानने से केवल इसलिए मना कर दिया था कि उनका रोग ग्रस्त एम ब्रद्ध मुखिये अपनी उसा कांग्शा को पूरा करना चाहता था कि वो ऐसा एक अपवादिक युद्धा था जिसने गुड़वालों को पराजित किया था उनका एकिकरत क्रोध अशान्ती उत्पर ने कर सकता है यहां तक कि हिंसा भी पंडित ने कहा प्रभु श्री राम ने इसका अनुभाव कर लिया था और इसी कारण से विकर्म की आउधारना अस्तित्व में आई थी यदि आप किसी व्यक्ति को इस बात का विश्वास दिला देते हैं कि इस जन्म में उसका दुर्भाग ये उसके पूर्व जन्मों के पापों के कारण ही है तो वो खुद को अपने भागे के भरोसे आत्म समर्पड कर देगा और समाज के उपर अपना गुस्ता नहीं निकालेगा लेकिन मैं इस बात से सहमत नहीं हूँ कि विकर्म का बहिश्कार एक अच्छी युक्ति है ये और अधिक दबे हुए क्रोध का जन्म देगा किसी को प्रभावित नहीं कर सकते क्या आप जानते हैं कि प्रभु श्री राम के इस सामराज जी की स्थापना से पूर्व ये सामान ये विरोध क्या था और ये विरोध उनका नहीं था जो वास्तों में दूरद्रश्टी रखते थे या जो आम आदमी के लिए भेतर जीवन प्रदान करते थे उनका नेतरत्व ऐसे लोगों ने किया जो स्वैम अपने जीवन से बुरी तरह से असंतुष्ट थे वे विकर्म के समान ही थे और ऐसे विरोध समाज में उथर पुतल मचा देते थे जिने पुना एक सब्भी समाज बिनाने में दश को लग जाया करते थे तो आप ये कह रहे हैं कि जो कोई भी अपने जीवन से असंतुष्ट है उसे एक विकर्म बनकर अपने जीवन का आत्म समरप्ण कर दिना चाहिए समाज की वरहत्तर भलाई के लिए शिव हक्का वक्का रहे गया वो इस बात पर विश्वास नहीं कर पाया कि वो क्या सुन रहा था जो तर्क उसके सामने प्रसूत किये गए थे उसे वे पूरी तरह से आसुईकार थे मुझे छमा करें लेकिन मुझे लगता है कि ये विवस्था पूरी तरह से अन्याय पौर्ण है मैंने सुना है कि मिलूहा में लगबग 5% जनसंख्या विकर्म है क्या इतनी बड़ी जनसंख्या हमेशा के लिए जाती बहिश्क्रत रहने वाली है ये विवस्था परिवर्ण क्या पेक्षा करती है आप इसे बदल सकते हैं आप नीलकंट किन्तु याद रखिए कोई विवस्था सशत प्रतिशत आदर्श नहीं होती है प्रभु श्री राम के समय में एक मंत्रा नामक किस्त्री ने कुछ ऐसी घटनाओं को जन्म दिया था जिसके परिणाम सुरूप लाखो लोगों के प्रान चले गए थे उसके शारीरिक विकारों के कारण उसने बहुत कष्ट जहले थे और उसके बाद भागय ने उसे एक शक्तिशाली महरानी को प्रभावित करने की इस्थिती में लाख खड़ा किया था और इस प्रकार वो समस्त सामराज को प्रभावित करने की इस्थिती में आ गई थी इसलिए भाग्य द्वारा एक विद्रूपित व्यक्ति के दुर्भागे ने आसाधरार नसनहार स्रजन किये थे याम लोगों के लिए अच्छा नहीं है कि वो व्यक्ति एक विकर्म घोशित हो जाता है कोई उत्तर आसान नहीं होता है ये कहने के बावजूद भी मैं इतना कह सकता हूँ कि आप भी सही हो सकते हैं हो सकता है कि विकर्म व्यक्तियों की जनसंख्या इतनी अधिक हो चली है कि वो चरम इस्थिती में पहुँच चुकी है जो समाज को उलटकर अव्यवस्था उत्पन निकर सकती है क्या इस समस्य का निदान मेरे पास है नहीं हो सकता है आप कुछ निदान निकाल सकते हैं शीव ने अपने चहरा घुमा लिया उसका हरदे इस बात का विश्वास करता था कि विकर्म विवस्था अन्याय पूर्ण तथा अनुचित था क्या आप सभी विकर्मों के लिए चिंते थे हैं निलकंट पंडित ने पूछा या फिर मात्र एक के लिए प्रभू वहां क्या कर रहे हैं नंदी ने पूछा वे बहुत समय ले रहे हैं मुझे नहीं पता वीर भदर ने कहा मुझे केवल इतना पता है कि शिव यदी ये कहते हैं कि उन्हें कुछ करने के आवशकता है तो मुझे स्वीकार है तुम प्रभू का नाम लेकर क्यों पुकारते हो क्योंकि ये उनका नाम है नंदी इस सरल उत्तर पर मुस्कुराया और मुण कर मंदिर के और देखने लगा मुझे ये बता वादी पती वीर भदर नंदी के समीप आते हुए बोला क्या कृतिका की बोली लगी है बोली लगी हुई है मेरा मतलब है वीर भदर ने कहना जारी रखा क्या उस तक पहुचना नामुम्किन है पहुचना नामुम्किन तुम्हें पता है मैं क्या कहना चाहता हूँ वीर भदर ने सुन्दूरी लाल होते हुए कहा वो एक विधवा है नंदी ने कहा उसके पती का निधन पंदरा वर्ष पूर्व हो गया था ओ ये तो बहुत बुरा हुआ हाँ बहुत बुरा नंदी ने वीर भदर के और मुस्कान से देखा लेगिन तुम्हारे प्रश्ण का उत्तर यही है कि उसकी बोली नहीं लगी हुई है देवी क्या मैं कुछ प्रातना कर सकती हूँ कृतिका ने पूछा सती विश्राम ग्रह की खड़की से मुड़ी और आश्चरे में भाव हैं उठा कर कृतिका को देख कर कहा क्या मैंने तुम्हें अपनी बात कहने से कभी मना किया है एक सच्चा सूरिवन्शी हमेशा अपने मन की बात करता है ठीक है कृतिका ने कहा कभी ऐसा भी होता है जब सोयम का आत्म नियंत्रा खोना उतना हानिकारक नहीं होता है कृतिका ने जल्दी से कहा इससे पहले कि उससे बोलने की हिम्मत पस्त हो जाए उनके निलकंट होने की बात को भूल जाए देवी मात्र एक व्यक्ति की तरह देखें जो आज तक मैंने जितने भी व्यक्ति देखे हैं वे सबसे अच्छे हैं वे बुद्धिमान वीर मस्खरी करने वाले दयालू और फिर वे उस भूमी की पुजा करते हैं जिस पर आपको गर्व है क्या ये सचमुच में ही इतना मुरा है सती ने क्रितिका को गहरी चमक भरी दृष्टी से देखा वो नहीं जान सके कि क्रितिका जो कहना चाह रही थी वो उस पर अधिक दुखी थी या फिर खुद की उन भावनाओं पर जो प्रकट रूपे से सपष्ट थी क्रितिका ने कहना जारी रखा हो सकता है ये हो भी सकता है कि नियमों का उलंगन सुक्की और ले चलने वाला हो मैं एक सूर वंशी हूँ सती ने कहा उसका स्वर मद्धिम होता गया था नियमों के सहारे ही हम जीवन जीते हैं मुझे सुक से क्या लेना देना इसके बारे में फिर कभी बात करने की हिम्मत मजू टाना हाँ, एक विशेश विकर्म है, शिवने सुईकार किया लेकिन ये कारार नहीं कि मैं विकर्म नियम को अनुचित मानता हूं मैं जानता हूं, पंडित ने कहा किन्दु मैं ये भी जानता हूं कि आप इस समय उस विशेश के साथ संबंध को लेकर परिशान है आप नहीं चाहते वो ऐसा सोचे कि आप मात्र उसे पाने के लिए नियमों में बदलाव करना चाहते है भले ही बदलाव कितने भी नयापोड क्यों नहों क्योंकि यदि सती को ये विश्वास हो जाता है तो वो आपके पास कभी भी नहीं आएगी आप उसका नाम कैसे जानते हैं शिव ने विसमित होकर पूछा हम बहुत कुछ जानते हैं मित्र मेरा पूरा जीवन उसके बिना अर्थेन है मैं जानता हूं पंडित मुस्कुराया संभवता मैं आपकी साहता कर सकता हूं शिव की भरकुटी तन गई ये अनपेक्षित था आप चाहते हैं कि वो भी आपके साथ प्रेम का आदान प्रदान करे लेकिन वो कैसे कर सकती है जब आप उसे समझते भी नहीं मुझे लगता है मैं उसे जानता हूं मैं उसे प्रेम करता हूं हाँ आप उसे प्रेम करते हैं किन्तु आप उसको जानते नहीं है आप ये नहीं जानते कि वो क्या चाहती है शिव चुप हो गया वो जानता था कि पंडित सही था वो सती के बारे में पूरी तरह से गफलत में था वो क्या चाहती है उसके बारे में आप एक अनुमान लगा सकते हैं पंडित ने कहना जारी रखा लेंदेन के व्यवहार के सिध्धान्त की साहता से क्या? चक्राय हुए शिव ने कहा इस समाज के सनरचना करता है शमा करें? लेकिन इसका सती से क्या लेना देना है? कुछ और समय तक मेरी बात सुने निलकंट पंडित ने कहा आपको पता ही होगा कि जो वस्त्र आप पहनते हैं सूती धागों से बुनकर बनाए जाते हैं सही है? हाँ शिव ने उत्तर दिया उसी प्रकार लेन देन के व्यवहार भी एक प्रकार के धागे हैं जिने बुनने पर एक समाज का निर्माण होता है यही संस्कृती है या फिर वो एक व्यक्ति के संदर्प में उसके चरित्र को बुनकर बनाता है शिव ने सहमती में सिरह लाया यदि आपको किसी वस्तर की मजबूती का पता करना है तो आप उसकी बुनाई की गुडवत्ता का परिक्षण करते हैं यदि आप किसी व्यक्ति के चरित्र या व्यवहार को समझना चाहते हैं, तो उसके अंतह वयक्तिक व्यवहार को या उसके लेंदेन के व्यवहार को समीपता से देख सकते हैं, ठीक है, शिव ने पंडित के शब्दों को समझते हुए धीमे से कहा, लेकिन लेंदेन का व्यवह के वैवहार से प्रथक भी हो सकता है जैसे एक शत्रिय सत्ता में रहने के बदले किसी समाज को सुरक्षा प्रदान करता है शिर्म सहमति में सिरेलाया लेंदेन का वैवहार तो कुछ लेने और देने से अर्थ रखता है बिल्कुल सही इसलिए हम इस तर्क से चले तो यदि आपको इस व्यक्ति को कुछ देना होगा जो वो चाहता है सती के वैवहार को समझने का प्रयास करें आप क्या सोचते हैं कि वो क्या चाहती है ये मैं नहीं जानता वो बहुत ही आसपष्ट है नहीं वो नहीं एक स्वरूप है सोचिए वो संभवता इतिहास में सबसे अधि प्रतेश्चित विकर्म है उसके पास सत्ता और शक्ति है कि वो विरोध कर सके यदि वो चाहे तो उसमें अवश्य जोश है क्योंकि वो युद्ध करने से कभी भी पीछे नहीं हड़ती है किन्तु वो विकर्म विधी के विरुद कभी स्वर नहीं उठाती है साथ ही वो अन्याय पूर्ण विवहार करता है, वो स्वयम को मर्यादित रखती है, क्यों? क्योंकि वो एक नेक स्त्री है, इसमें संदे नहीं कि वो एक नेक स्त्री है, किन्तु वो कारण नहीं है, याद रखिए, लेंदेन के वेवहार में आप कुछ देते हैं, क्योंकि आप वापसी मे कुछ प्राप्त करने की इच्छा रखते हैं वो एक अनुचित विधी को स्विकार कर रही है किसी को भी दोशी महसूस करवाए बिना ही और सबसे महत्पूर्ण बात है कि वो जहां भी हो सके समाज की अच्छाई के लिए अपने सामर्थे का प्रियोग भी करती है आप क्या सोचते हैं कि एक विक्ति अपने लेंदेन के वेवहार से समाज को इतना कुछ देता है तो वापसी में वो क्या चाहता है आदर सम्मान शिव ने उत्तर दिया बिल्कुल ठीक पंडित का मुख दिप्तिमान हो उटा और आप क्या सोचते हैं कि आप क्या करते हैं जब आप वैसे विक्ति को संरक्षर देते हैं अनादर आप पूरता सही है मैं जानता हूँ कि यह आपका प्राकरतिक स्वभाव है कि आप उसको संरक्षन देते हैं जो एक अच्छा वेक्ति है और जिसको उसकी आविशक्ता प्रतीत होती है किन्तो उस स्वभाव को सती के संबंद में आपको नियंतरित करना होगा उसका आदर कीजिए और वो अबाद रूप से आपके और खीची चली आएगी जो उसको प्रेम करते हैं उससे उसे बहुत कुछ प्राप्थ होता है जो उसे नहीं प्राप्थ होता है और जिसके लिए वो सबसे अधिक तरस्ती है वो है आदर शिव ने पंडित की और कृतिक गिता भरे भाव से देखा उसने उत्तर पा लिया था आदर दो सब्ताहबाद नीलकंट का काफिला कर्चप नगर पहुचा जो सिंधु नदी के पश्चिम सागर से मिलन इस्थर पर इस्थित था ये एक शांदार चमचमाता हुआ नगर था जो एक वेदिका पर बसाया गया था उसी परंपरा का अनुसरान करते हुए वो नगर के बाहर निलकंट को लेने आया हुआ था कर्चप एक लाख जनसंख्या वाला सीमानती व्यापारिक नगर था इसलिए दक्षि के पिता ब्रह्मनायक की यह दूर दृष्टी थी कि उन्होंने सौ वर्षो पूर्वी एक वैश कर्चप बहुत समय पहले ही लोथल को पीछे चोड़कर सामराज की पूर्वी छेतर में व्यापार की दृष्टी से मेलूह का प्रमुक नगर बन चुका था जबकि मेसोपटामिया मेसोपटामिया एवे मिश्र के विदेशियों को इस उदार पंती नगर में आनुकी अनु और वो उस अथा जलके विस्तार को देखकर मंत्रमुक दिथा उसने कई घंटे बंदरगाह पर बिताए जहां जूलेश्वर ने विविन प्रकार के जहाजों एवं नौकाओं के निर्माण के बारे में गर्व के साथ बिवरण दिया ये कर्चप बंदरगाह से सटा हुआ एक पोतकार खाना था ब्रहस्पती भी में सुपटामिया की व्यापारियों से आयात किये हुए सामानों को परिक्षन करने उनके साथ गया था शाम के समय शिव के लिए राजिकिये भोजन का आयोजन किया गया जूलेश्वर ने गर्व से घोशना की कि अगले दी निलकंड के सम्मान में एक यग्य का आयोजन वरुण प्रभू और प्रसिदी यमज अश्वनी कुमारों के तत्वाधान में किया जाएगा यमज अश्वनी कुमार प्रख्यात जहाजी थे जिन्होंने मेलुहा से मेसुपटामिया तक का समुद्री रास्ता तैय किया था और उसके आ सती ने अब भी बहुत सावधानी पूरवक कहा कि आपकल यग्य के लिए आएंगी मुझे शमा करें प्रभू निलकंट सती ने शिष्टिता पूरवक कहा किन्तु मेरे लिए आयोजन में उपस्तित होना संभव नहीं हो पाएगा ऐसे यग्यों में मुझे उपस्तित होने क अनुमती नहीं है शिव कहना चाहता था कि कोई कुछ नहीं कहेगा क्योंकि वो निलकंट के साथ यग्य में हिस्सा लेंगी लेकिन उसने कहा नहीं संभवता कल हम नरतिका एक अभ्यास कर सकते हैं मुझे ये भी याद नहीं है कि हमने कब आकरी बार एक साथ नरतिक किया था ये बहुत अच्छा रहेगा मुझे आपके निर्देश सुनने का उसर बहुत दिनों से प्राप्त नहीं हुआ है सती ने कहा शिव ने सती पर अप्रसनता से सिरह लाया उनके संबंधों में पड़ी हुई इस ठंडग ने उसे संतप्त कर दिया जाने के लिए अभिवादन क और वो कमरे से बाहर निकल गया कृतिका ने अलक्षित रूप से अपना सिरह लाते हुए सती की और सरसरी निगाह से देखा अध्याए 15 अगनी से परीक्षन अपने रोएदार अंगरखे में सिम्टा हुआ और तीखे पत्थरों से बचने का प्रयत्न करता हुआ एक छोटा इवं भीमकाय दैते उस पर जपट्टा मारने की ताक में बैठे हुए थे उसका गाउं वहां से बच कुछी घंटों की दूरी पर था सूरी परवरतों के पीछे तीवर गती से छुपता जा रहा था दैती को अंधकार पसंद होता है उसके अधिक परिशान करने पर उसकी म करमन की आशंका में उसने अपनी तलवार निकाल ली उसके दोस्तों ने जंगल के दैतियों के बारे में कई कहानिया सुनी थी विकायर कभी भी सामने से आकरमार नहीं करते थे उस दौनी की दिशार जानने के उदेश से वो बिना हिले-डूले खड़ा हो गया उसमें बार अपने शरीर में उतेजना की जुरजुरी का नुभाव किया उसने अपने दोस्तों से फुसपसाहट में खिलखिलाती हुई हसी के साथ इसके बारे में सुना था लेकिन उसने ये कारे कभी देखा नहीं था आज उसे अफसर था वो धीरे धीरे जाड़ियों में सरकने लग वे एक यूगल थे वे बहुत जल्दी में लग रहे थे उन्होंने अपने कपड़े भी पूरी तरह से नहीं उता रहे थे वो आदमी अत्यधिक बालो वाला था लगबग भालू के जैसा उसकोंड से वो बालक उसकी पीठी देख वा रहा था उसके सामने इस्त्री के सामने का दर्शे था वो आश्चर जनेक रूप से सुंदर थी उसके तरंगित केश लंबे और उज्वल थे आंशिक रूप से फटी हुई चोली के कारण अत्यधिक क्रूर रतिक्रिया से लाल रंग की धारी सहित उसके द्रण उरोज दिख रहे थे उसका लेंगा फटा हुआ था और उसके उत्रिष्ट लंबे पाउं प्रदर्शित हो रहे थे उस बालक की उतेजना अकलपनिय थी प्रतिक्षा कीज़े जब उसका अभी निम्मित्र भद्र इस अनुभाव को सुनेगा जब वो इस प्रदर्शन का आनंद ले रहा था तब ही उसकी बेचैनी बढ़ी उस उसके साथ बलात कर्म हो रहा था लेकिन ही कैसे हो सकता था उस आदमी का चाकू उस इस्तरी की पहुंच में रखा हुआ था वो उससे उठा कर उसको आहत कर सकती थी बालक ने सिर हिलाया उसने अपने अंतरमंद को शान्त करने का प्रयास किया चुप रहो मुझे देखने द गई वो रोएदार दैते पीछे मुड़ा ये देखने के लिए कि इस तरी किसे पुकार रही थी बालक ने तेजी से अपनी तलवार उठाए और भाग खड़ा हुआ वो अपने शीत दंश वाले अंगूठे की पीड़ा की परभा किये बिना ही दोड़ता चला गया वो इस स गुच्छन उसके समीप आता जा रहा था बालक जटके से बाएं हटा एक पैर की धूरी बना कर घूमा और जोर से तलवार घूमाई वहां कोई भी नहीं था भारी सांसों के धुआनी नहीं थी मात्र एक धुनी थी एक मनोविच्छिप्त इस्त्री की बारंबार तंग करने आगरेह वाले दूने सहायता करें प्रिपया सहायता करें उस छोटे वालक ने मुड़ कर देखा वो अबला इस्त्री पीछे लोटो उसकी सहायता करो उसके अंतर मन का सुर रोया वो कुछ छण के लिए हिचके चाया उसके बाद मुड़ा और अपने गाउं के और भाग गय नहीं पीछे लोटो उसकी सहायता करो शिव पसीने से नहाया हुआ जाग उठा था उसका हरदय पागलों की तरह धंधं कर रहा था वो सवाभाविक्ता पीछे मुड़ा वो उस भयानक दिन में किसी भी कीमत पर जाना चाहता था प्रैशित करने के लिए लेकिन कोई और अपने सेर को उस पर ठिका दिया उसके बाद उसने वही किया जो हमेशा करता था वो रोने लगा दुतिवे वेदिका की केंद्रिये चितुर्भुज पर यग्गी की वेदिका बनाई गई थी करचप के लिए ये मेलुहा का लक्षनिक साधगी वाला कारे नहीं था सीमा पंशी प्रतीक की चित्रकारी वाली लाल एवं नीले रंगे की पताकाएं कई खंबों से गर्वित होकर जूल रही थी वहां का समस्त वातावरान सजावाट और प्रदर्शन का था जूलेशवर ने शिव का स्वागत वेदिका के मुक पर किया और उनका मार्दर्शन करके उन्हें यगी की रस्म वाले स्थल पर बिठा दिया राजपाल के बार पर आगरह करने पर शिव ने अपना गुलूबंद यगी की आवधी तक के लिए निकाल दिया था परवतेशवर और प्रहसपती नीलकंटिके दाहिनी और बैठे थे जबकि जूलेशवर और आयूर व वीर भदर को शिव के पीछे बैठने के लिए आमंत्रित किया गया था यद्दे पी ये परवपरागरत नहीं था किन्तों निलकंट के अनुरोध पर जूलेशवर ने इसके अनुमती दे दी थी जूलेशवर एक सरवत्र वासी सीमान तनगर का प्रशासक था और उसका मानन सेवाओं एवं विचारों के आदान प्रदान करने का मुख केंद्र बना दिया था शिव ने सती के छज्जे की ओर देखा जहां से दूर से वो केंद्रिय चत्रभुच दिख रहा था यद्दे पी जब यग्य हो रहा था तो सती को वेदिगा पर आने की अनुमती नहीं थी तथा पी उसे एक निश्चित दूरी से अपने कर्मरे से उसकी कारवाही को देखने की अनुमती थी उसकी बगल में खड़ी कृतिका के साथ वहां की कारवाही को देखते हुए छज्जे के परदे के पीछे खड़ी हुई सती को शिव ने देख लिया था यग्य का प्रारंब करने से पहले रिवाज के अनुसार पंडित खड़ा हुआ और उसने आपचारिकता वश पूछा यदि किसी को इस यग्य के संबंध में कोई आपत्ती है तो कृपया अभी बताईए आने था हमेशा के लिए शांती बनाये रखिए ये एक पारंपर एक कसी तरूप से कुछ उत्तर देना नहीं होता था इसलिए जब एक स्वर तीवर स्वर में गूंजा कि मुझे आपत्ती है तो एक सामोहिक उच्छवास गूंज उठा किसी को भी देखकर पहचानने की आवशकता नहीं थी कि वो स्वर कहां से आया था वो तारक था जो सामरा कि तारक उस पूजा की वेदिका के एक किनारे पर बैठा हुआ था जो सती के छज्जे के बहुत समीब थी जीवन भर लड़ाई जगड़े के कारण लगे चेहरे पर कटे की निशान वाला ये एक डैत्याकार विक्ती था जिसका पेट बहुत बढ़ा था और थोड़ी कि तारक च्छत्री था जिसने सेना के निशले पायदान पर काम करके अपनी जीवी का चलाई थी जूलेश्वर ने क्रोध में तारक को भूरा अब क्या है इस बार हमने सुनिश्चित किया है कि हमारी सजावट में चंद्रबंश्यों के सफेद रंग ना हो ये फिर तुम य राजिपाल को वेदों का इस तरह संद्रब के लिए बुरा भला कहता तारक बोल उठा विधी कहती है कि यग वेदिका पर किसी विकर्म को रहने के अनुमती नहीं होनी चाहिए हाँ जूलेश्वर ने कहा और यदि तुम्हें विकर्म घोशित नहीं किया गया है तो मैं नह नहीं सोचता कि विधी का उलंगन हो रहा है हां हो रहा है वहां इकटी भीड में आश्चर मिश्रित बड़ बड़ा हाट फैल गई जूलेश्वर ने अपने हाथ उठाकर लोगों को शांत करते हुए कहा यहां कोई विकर्म नहीं है तारक बैड़ जाओ राजकुमारी सती अपनी उपस्थिती से यग्य को अपवित्र करती है शिव और प्रवतेश्वर ने तीखी दृष्टी से तारक को देखा तारक के इस कतन से जूलेश्वर और वहां उपस्थित समस्त लोग इस्तब्द रह गए तारक जूलेश्वर ने कहा तुम कुछ अधिक ही बोल गए ह राजकुमारी सती यग्य के नियमों का पालन करते हुए विश्राम ग्रह में हैं वो यग्य की वेदिका पर उपस्थित नहीं है अब जाओ बैठ जाओ इससे पहले कि मैं तुम्हें कोड़े लगवाओं आप किस अबराद के लिए मुझे कोड़े लगवाओंगे राजिप हो रहा हो तो कोई विकर्म उस्वेधिका पर नहीं रह सकता यह यग्य नगर की डुतिय वेधिका पर हो रहा है उसी वेधिका पर उसके होने यह अर्थ लगाएं तो सती को समस्त दुतिय वेदिका पर कहीं भी नहीं होना चाहिए यग्य को विधी सम्मत रखने के लिए सती को या तो किसी और वेदिका पर रहना चाहिए या फिर नगर के दुर्ग की दीवार के बाहर जूलेश्वर छण भर के लिए सक्ते में आ गया क क्योंकि तारक की आपति सेधानतिक रूप से उचित थी उसने दुर्बलता से शक्ति का परदर्शन किया अब बस भी करो तारक तुम कुछ अधिकी अंता विवेख्शिल बनने का प्रयास कर रहे हो मेरा विचार है कि ये इस पश्टी करण कुछ अधिक ही कड़ा है मैं जे पर बाहर आ चुके थी उसने कहना जारी रखा आपको मध्य में ही टोकने के लिए मेरी छमा याचना सुईकार करें राजिपाल सती ने एक आपचारिक नमस्ते के साथ कहा किन्तु तारक की विधी की विवेशन उचित है मैं बहुत बहुत छमा प्रार्थियों की मेरे का अगल पन से तारक की गरदन वरोड़ना चाहता था लेकिन बड़े ही आतिमानवीय प्रयास से उसने स्वयम पर नियंत्रान किया हुआ था कुछ ही मिंटो में सती कृतिका एवं अपनी नीजी अंग्रक्षकों के साथ विश्राम ग्रह से बाहर निकलाई शिव ने मुलकर न क्या आप अपनी विदियों का संबान करना नहीं जानती हैं सती ने तारक को देखा उसका मुख प्रशान्त था उसमें विवाद में पढ़ना उचित नहीं समझा और अपने पहरे दारों द्वारा अश्वों को तयार करने की प्रतिक्षा करने लगी मुझे समझ में नहीं काफिले में एक विकर मिस्त्री यात्रा करके क्या कर रही है उस समस्त्री यात्रा को प्रदूशित कर रही है तारक ने चुड़ाते हुए कहा बहुत हो चुका शिव बीच में कूद पड़ा राजकुमारी सतीक गरिमा के साथ यहां जा रही है अपना आच्छेप इसी समय बंद कर दो नहीं मैं बंद नहीं करूंगा तारक ने चिला कर कहा आप किस प्रकार के नेता हैं आप प्रभु श्री राम की विधियों को चुनौती दे रहे हैं तारक जूलेश्वर ने लगबग चीखते हुए कहा प्रभु नीलकंठ को विधी को चुनौती देने का अधि एक धोबी एक तुछे कपड़े धोने वाले ने प्रभु श्री राम को चुनोती दी थी ये उनकी महानता थी कि उन्होंने उस वेक्ति की आपत्ती को सुईकार किया और अपनी पत्नी का परिताक कर दिया मैं इलकंठ से बल दे कर कहूंगा कि वे प्रभु श्री राम के उधा कुड़ कूपप़ा ता उसने बहुत समें से अनादर जहेला था और उस मरियादित होकर सहन भी किया था किन्तो इस समय इस वेक्ति ने शिव का नादर किया था उसके शिवका उसने अंतता इस बात को मान लिया था यह बद से बद्तर होता जा रहा थ अगनी परिक्षा के अ अनुची धंग से हत हुए मन वाला उस उत्पीड़क को द्वंद युद्ध के लिए ललकार सकता था ये अगनी परिक्षा कही जाती थी क्योंकि इसमें युद्ध आग के एक घेरे के अंदर किया जाता था उस घेरे से बाहर निकलने का कोई अफसर नहीं होता था द्वंद कारण नहीं बनता है देवी जूलेश्वर ने आगरह किया इस विशे के समान ही वो इस कलपना से भी भैभीत था कि राजकुमारी सती का वद उनके नगर में होने की आशंका थी वो विशाल तारक अवश्य ही उनका वद कर देगा समराट का प्रचंड क्रोध अत्यंती भया नखोगा तारक की और मुडते हुए जूलेश्वर ने आदेश दिया तुम इस चुनोती को सुईकार नहीं करोगे और लोग मुझे कायर कहेंगे तुम अपनी बहादुरी सिद्ध करना चाहते हो परवतेश्वर ने पहली बार अपना मुझ खोला तुम मेरे साथ करते हुए कहा और तारक की और मुडते हुए पुना कहा मैं किसी सहाय की नहीं करती तुम मेरे साथ युद्ध करोगे ऐसा तुम कुछ भी नहीं करोगे तारक इस बार ब्रहस्पती ने आपत्ति की तारक तुम्हारे द्वंद युद्ध के मना करने का केवल इतना ही कारण ह सकता है कि तुम मरने से डरते हो शिव ने कहा सभी लोग नीलकंठ की और मुड़ गए सपस्ट था कि उनके शब्दों को सुनकर सभी इस्तब्द थे सती की और मुड़कर शिव ने कहना जारी रखा करचप के नागरी को मैंने राजकुमारी को युद्ध करते देखा है वो किस पर शिव को चला कर वेदिका की किनारे तक गई उसने अपने अश्व को एक च्छण के लिए रोका और उसने एक बार पुना शिव की और मुड़कर देखा वो उस पर मुस्कुराई मुड़ी और उसने अश्व को तेजी से भगा दिया वो तीसरे प्रहर का प्रारम बता ज सब लोग इस विचार से बुद बन गये थे कि अगले दिन राजकुमारी का वद हो जाएगा कोई भी अनुष्ठान में प्रतिभाग नहीं करना चाहता था किन्तो जब यग्य का आहवान कर दिया गया था तो उसका अनुष्ठान होना ही था अनिधा देवताओं के रुष् शिव चौकते हुए अविश्वास के साथ मुख्य वज्ञानी की और मुड़े ब्रहस्पती आप ये क्या कह रहे हैं सती बुखत अच्छी है उनका ऐसे दुर्भाग इससे सामना नहीं हो सकता मैं उनके लिए अपना जीवन और अपनी प्रतश्ठा का बलिदान देने के ल लेकिन आप तो ब्रहमन हैं आप किसी की प्राण नहीं ले सकते ये मैं आपके लिए करूंगा ब्रहस्पती फुसपुसाया उसकी भावनाएं उसके निर्णे को आच्छादित कर रही थी आप उनको नहीं खोएंगे मित्र शिव ब्रहस्पती के निकट गया और उसे बाहों नहीं जिस प्रकार ये निश्चित है कि सूर्य पूर्व में ही उदित होगा उसी प्रकार ये निश्चित है कि कल सती तारक को पराजित करेगी तीसरे प्रहर के कुछ घंटों के बाद सती विश्राम ग्रह लोट आई थी वो अपने कमरे में नहीं गई बलकि उसने नंदी और वीरभद्र को केंद्री आंगन में बुलवा भेजा उसने अपनी तलवार निकाली और उन दोनों के साथ अभ्यास प्रारंब कर दिया कुछ देर बाद प्रवतेश्वर वहां आया वो पूरी तरह से तूटा हुआ प्रतीत हो रहा था उसके मुख के भाव स्पश्टू प्रवतेश्वर सती के समी पाया उसका चेहरा घवराया हुआ प्रतीत हो रहा था वो निश्ची तोर पर नहीं कह सकती थी किन्तु उसे ऐसा प्रतीत हुआ कि वे रोते रहे थे वो उनकी आत्म विश्वासी आँखों में आज से पहले कभी भी सांकेतिक रूप से भी आसू को नहीं देख पाई थी मेरी बच्ची परवतेश्वर बुदबदाया मैं वही कर रही हूँ जो मुझे उचित लगा सती ने कहा मैं खुश हो परवतेश्वर में कुछ भी बोल पाने की शक्ती नहीं बची थी कुछ छन के लिए उसने तारक के विवद के बारे में सोच भी देखे थे जबकि वो परवतेश्वर की अवस्था को अच्छी तरह से समझ रहा था किन्तो उसका जो असर सती पर हो रहा था वो उसे अच्छा नहीं लगा मुझे शमा करें मैं देर से आया शिव ने आखे मटकाते हुए प्रसंद मुद्रा में कहा सभी लोग मुड़कर उ पड़ी और आंगर में सभी ने उसका अनुसरण किया भद्र तुम अभ्यास के लिए सही प्रतिदंदोई नहीं हो शिव ने कहा तुम तेजी से इधर उधर की चाल करते हो नंदी तुम राजकुमार एक साथ द्वन्दो युद्ध करो अपनी फूर्ती पर नियंतरा रखो सती की और मुड़कर शिव ने कहना जानी रखा मैंने तारख को अभ्यास करते देखा है उसके वार में अतेधिक बल है किन्तो इन वारों के बल ने उसकी गती को धीमा कर दिया है उसकी शक्ती को उसकी दुर्बलता बनानी होगी अपनी फूर्ती को उसकी चाल के विरुद प्रियोग करना होगा उसके प्रतेख शब्द को समझते हुए सती ने सहमधी में सिरह लाया उसने नंदी के साथ अपना अभ्यास प्रारंब कर दिया नंदी की धीमी गती के तुलना में अतेधिक फूर्ती से चलन करते हुए सती ऐसे वार करने में सफल हो रही थी जो किसी वेक्ति के लिए प्रान घा तक हो सकते थे अचानक ही शिव को एक उपाय सुझा दंदी को रुकने का निर्देश देते हुए उसने सती से पूछा क्या आपको लड़ाई करने के श्रस्तर के चैन किरमती होती है हाँ ये मेरा विश्यश अधिकार है क्योंकि चुनोती मैंने दी है तो फिर चाकू का चैन कीजे ये उसके वार की पहुंच को कम कर देगा जबकि आप आगे पीशे तीवरगती से चलन कर सकती है ये तो बहुत ही बड़ी आविचार है पर वतेश्वर ने सहमत होते हुए कहा जबकि ब्रहस्पती ने सहमती में सिरह लाया सती ने ततकाल प्रवासी बहुत प्रसंद करते थे वो रंगभूमी लगभक उसी माप के थी जितनी की अगनी परिक्षक ले आवशक थी वो इतनी बड़ी भी नहीं थी कि एक विक्ति अपने प्रतिदुंदी से अत्यधिक दूरी बना ले और इतनी चोटी भी नहीं थी कि भिरंत तुरं समाप्त हो जाए मैदान के चारों और लोगों के बैठने के लिए चबूत्रे बने हुए थे जिस पर बीस हजार लोगों की भीड़ इस अद्भुत एवं अति महात्पून्द दंद युद्ध को देखने के लिए आई हुई थी जो कर्चप में पिछले 500 वर्षों में नही हुआ था प्रतेख व्यक्ति के होटों पर एक प्रात्ना थी तात मनु को चमतकार करें कि सती विजय हो जाए यदि ऐसा ना हो तो कम से कम वो जीवित रहे तारक और सती ने एक दूसरे को नमस्ते में अभिवादन किया और सम्मान के साल लड़ने की प्राचेन प्रतिग्या को दोराया उसके बाद करेणांगन के मुख्य चबूत्रे के शीष परस्तित भगवान वरुण देव की प्रतिपा की जुकर प्रात्ना की ताकि जल एवं समुद्र की देवता का आशिरवाद उन्हें प्राप्त हो भगवान वरुण देव की प्रतिमा के ठीक नीचे अपने आपचारिक आसन को जूलेश्वर ने शिव के लिए रख छोड़ा था राजिपाल उनकी बाई और आयूर्वती और कृतिका के साथ बैठा हुआ था ब्रहस्पती और प्रवतेश्वर शिव के दाएं बैठे हुए थे नंदी और वीर भत्र अपने जाने पैचाने इस्थल पर शिव के ठीक पीछे थे इस द्वन्दु युद्ध के बारे में संदेश देने के लिए एक पच्छी संदेश वाहक समराण दक्ष के लिए कल ही भीज दिया गया था हालाकि इतना समय नहीं था कि उनके उत्तर के आपिक्षा की जा सके आखिरकार जूलेश्वर उटकर खड़ा हुआ वो अगनी परिक्षे से घवराया सा था किन्तु शांत प्रतीत हो रहा था रीती के अनुसार उसने मुठी बांद कर हाथ को अपने सीने से लगाया के दिया जिसने अनुस्थानिक तेल की मशाल को प्रकाशित कर दिया उस मशाल ने अपनी आगों को बने हुए तेल के नाले में फैला दिया केंद्रिय मैदान का बाहरी हीरा आग से प्रचलित हो उठा परीक्षा के लिए आग का हीरा तयार हो चुका था जूलेश्वर ने शिव की और मुड़कर कहा प्रभू द्वन्द युद्ध प्रारंब करने की अनुमती चाहता हूँ शिव ने आत्म विश्वास पूर्ण मुसकान के साथ सती को देखा उसके बाद एक रिडांगन की और लोगों को संबोधित करते हुए तेज स्वर में घूशना की अग्रिदेव की शुद्ध करने वाली अगनी में सती की हमेशा विजय होगी तारक और सती ने तुरंत ही अपने अपने चाकू निकाल लिये तारक ने अपना चाकू अपने सामने एक पारंपरे योद्धा के समान पकड़ा हुआ था उसने वो रणीती अपनाई हुई थी जो उसकी शक्ती थी सामने की और चाकू रहने का अर्थ था कि सती जैसे ही उसके समीप आती वो उस पर वार कर सकता था वो अधिक हिल-डुल नहीं रहा था और सती को अपने सामने चाल करने दे रहा था दूसरी और सती भिरंते के सभी ग्यात नेमों के विपरित अपना चाकू पीछे की और पकड़े हुई थी अपने प्रतुदिन्दी से एक सुरक्षी दूरी रखते हुए वो चाकू को लगातार एक हाथ से दूसरे हाथ में अदल बदल रही थी उसका इरादा तारक को चक्रा देने का था कि आकरमन की दिशा क्या होगी उसे पता ना चले दूसरी और तारक सती की चाल को एक बाज की भाती देख रहा था उसने सती के दाहिने हाथ को जुकते हुए देखा चाकू उसके दाहिने हाथ में था आचानक ही सती उचल कर बाई योर चली गई, तारक स्थिर रहा, वो जानता था कि दाहिने हाथ में चाकू होते हुए बाई योर उचलना केवल एक पैतरा भर था, उसे दाहिने आना ही होगा यदि उसने अपने चाकू से वार करना था, और वही हुआ, सती अचानक ही तेज़ इतना गहरा नहीं था, किन्तु ऐसा प्रतीत हुआ कि वो पीड़ा दायक था, दर्शक दीरगा से एक सामुहिक आह निकल पड़ी, सती पीछे हड़ गई, और उसने स्वयम को संतुलित कर इधर उधर घूमना प्रारम्ब कर दिया, वो चाकू को अपने पीछे लगई और उ उसने ऐसा हे किया, और उचल कर बाई यो और उसने वार किया, तारक पहले से ही तयार था, और उसने इतनी फूर्ती से अपना हाथ चलाया कि सती का हाथ हावा में रहे गया, और उसने अपने दाहिने हाथ को भैंकर तीवरता से लहराते हुए चाकू से वार किया, और सती के था तो उसे सरलता से किया जाना चाहिए और इस प्रकार धीमे पीड़ा दायक तरीके से नहीं वे क्या कर रही है घबराए हुए ब्रहस्पति ने शिव को फुसपुसा करका वे क्यों आसावधानी से आक्रमन कर रही है शिव ने मूर कर ब्रहस्पति के और देखा प्रवतिश मेदान के मद्दी में सति अभी बी चाखू को बाएं से दाएं और दाएं से बाएं हाथ में लगातार बदलती जा रही थी। उसने दाहीनी और से बाएं और एक बनावटी चाल चली किन्छ इस बार उस ने चाखू को ऊहरा नहीं तारक सती को सावधानी पूर्वक देख रहा था वो इस आत्मिश्वास से भरा हुआ था कि वो धीरे धीरे उसके रख्त को बहा कर उसे मृत्ति की गूद में सुला देगा। उसने समझा कि चाकू उसके बाए हाथ में था उसने उसके दाहिनी और जाने के प्रतिक्षा की उसके बाए बाए जो उसने बहुत ही तेजी से मूड कर किया उसके बाए हाथ के आकरमन के पेक्षा में तारक ने दाहिने हाथ में चाकू को हावा में लहराते हुए वार किया सत गहातकवार ने तारक को आस्थिर कर दिया, उसके मूँ से रक्त पिछकारी की महाती फूट पड़ा, उसने चाकू गिरा दिया और लडखडाता हुआ पीछे हटा, सती ने निर्दयता पूर्वक दबाओ बनाये रखा और चाकू को और अंदर चाकू की मूर तक घुपती चल था, उसने चाकू को घुमाते हुए बाहर निकालिया ताकि घाव अतिधि घातक हो जाए, तारक के मूँ से रक्त की धार बह निकली, सती ने अपने दोनों हाथों से चाकू को उठाया, उसे बस इतना ही करना था कि चाकू को तारक के हिरदय में भोग देना था, और उसकी रिडात्मा उसके शरीर को छोड़कर निकल जाती, तब ही अचानक उसके मुख का भाव पुनहा प्रशान्त हो गया, लगभग वैसे ही जैसे किसी ने उसके शरीर से सारी रिडात्मक उर्जा को सोक लिया, वो मुड़ी, बुरायों के विनाशक शिव सिन्हासन पर बैठे ह उसके बाद उसने तारक को देखा और धीमे से कहा, मैं तुम्हें शमा करती हूँ, पूरा का पूरा क्रिडांगन खुशी में ज्हूम उठा, यदि वरूर दिव ने भी इस द्वन्व युद्ध की पटकता लिखी होती, तो वो भी इतना आदर्श नहीं होता, इसमें वो स तब कुछ था जो एक सूरिवन्शी को प्रिया था, जब दबाव में हो तो हट के साथ प्रतिरोध करना और विजय के बाद विशाल हिर देता, सती ने अपना चाकू उठाया और चिला कर कहा, जै श्री राम, समति क्रिडांगन ने एक स्वर में दोराया, जै श्री राम, सत सती से दर्श्टी हटा कर दूर देखा, वो नहीं चाहता था कि जिसे वो प्रेम करता था, वो उसकी आसू देखे, छाड़ भर में ही अपने उपर नियंतरण करके उसने एक दीप्तिमान मुसकान से सती की और देखा, सती निरंतर शिव को घूरती जा रही थी, जो भावना पठन की यात्रा में साथ देने के लिए आप सभी का धन्यवार, यदि आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, अपने मित्रों के साथ शेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अलविदा अलविदा अध्याए सोला, सूर्य एवं पृत्वी कर्चप में उस रात बिना किसी तैयारी के ही एक समारोह का आयोजन किया गया उनकी राजकुमारी सुरक्षित थी असहे तारक पराजित हुआ था कर्चप में बहुत से लोगों का यहां तक मानना था कि यदि उसकी अपनी माता भी वहां होती तो उस कठोर उबदेश्चक से घ्रणा करती उस उदार नगर में उसके समर्थक ना के बराबर थे किन्तो द्वंद युद्ध के नियम होते हैं इसलिए जब सती ने तारक को छहमा कर दिया तो ततकाल ही परा चिकित्सिकों ने भाग कर उसे उठाया और उसे अस्पताल ले कर गए शलिए चिकित्सिकों ने उसके प्राण बचाने के लिए 6 घंटों की कड़ी मेहनत की लोगों को निराश करते हुए उन्होंने उसके प्राण बचा लिये थे क्या आपने सूरी और पृत्वी की कविता के बारे में सुना है सती ने शिव से पूछा विराजिपाल के आलिशान महल में छज्जे पर खड़े थे जिबकि नीचे एक कुलाहल पूर्ण दावच चल रहे थी नहीं लेकिन अवश्य सुनना पसंद करूंगा एक सम्मोहक मुस्कान के साथ सती के निकट आते हुए शिव ने कहा प्रकट रूप से ऐसा माना जाता है कि प्रित्वी कभी कभी सूरी के समीप आने की संभावना के बारे में सूचती है सती ने कहा किन्तु वो ऐसा नहीं कर सकती ये बहुत मौलिक है क्योंकि सूरी की चमक इतनी तीव रहे कि यदि वो उसे अपने समीप लाती है तो वो विनाश कर देगी अब ये क्या कहना चाह रही है मैं नहीं मानता शिव ने कहा मेरा मानना है कि सूरी तभी जलता है जबकि प्रित्वी उसके समीप रहती है यदि प्रित्वी नहीं होती तो सूरी के अस्तित्व में रहने का कोई कारण भी नहीं होता वो सूरे बन गया, उसका जीवन वृत बहुत उचा हो गया, वो अपने लिए अस्तित्व में नहीं होता है, वो व्रहत्तर अच्छाईयों के लिए सबके लिए अस्तित्व में होता है, उसकी जियोती सौर मिंदल के जीवन का अधार है, और यदि पृत्वी को थोड़ा भी अपने उत्तरदायत्व का भान है, तो उसे इस संतुलन को नश्ट करने के लिए कुछ भी प्यास नहीं करना चाहिए, तो फिर वो सूरे क्या करे, शिवन ने पूछा, उसकी पीड़ा और क्रोध उसके मुख से जहलक रहा था, वो अपने समस्त जीवन का अपवय जलते हु कर दे, एक दूरी से पृत्वी को मातर देखते हुए, पृत्वी कहीं नहीं जा रही है, सूरे और पृत्वी तब भी एक गर्म जोशी भरी मित्रता का आदान प्रतान कर सकते हैं, किन्तो उससे अधिक कुछ भी नियमों के विरुद्ध है, ये अन्य लोगों की रुचियो लानत है, उसने अपने शक्तिशाली मुके से छज्जे की रक्षा के घेरे पर जोर से प्रहार किया, जिससे कुछ हीटे जगह से उखड़ गई, और वो वहां से तेजी से निकल गया, नगर की दीवारों के बाहर जंगल में कुछ सैनिक प्रतिक्षा में लेटे हुए थे, उससे थोड़ी दूर पर दो फरदार विक्ति एक पत्थर पर बैठे हुए थे, उस पल्टन का अधिपति उन दोनों की बगल में सावधान की मुद्रा में अकड़ा हुआ सा खड़ा था, वो इस बात पर विश्वास नहीं कर पा रहा था कि वो रहनी के निकट खड़ा था इस वभाग किसे वो अत्यंत प्रसन था, उन फरदार विक्तियों में से एक ने अपना हाथ उठा कर अधिपति को समी पाने का संकेत किया, उस फरदार विक्ति की कलाई पर चम्डे का कड़ा था जिस पर सरपाकार ओम बना हुआ था, विश्वद्वन, क्या तुम निश्च विक्ति मुड़ा और एक प्रभावशाली स्वर बोला, स्वर जनाना था, ऐसा स्वर जिसका बिना किसी प्रशन के पालन किया जाता था, वो विक्ति नागाओं की रानी से प्रतीक्षा करवाता है, दूसरे फरदार विक्ति के और मुड़कर उसने कहना जारी रखा, मेरा कि तुमने इस पर विस्तार से कारे किया होगा, मैं आश्या करती हूँ कि इस घ्रणी छेतर में मेरा आना बेकार नहीं जाएगा, दूसरे फरदार विक्ति ने अपने मानसल हाथू की मुद्रा से रानी को धहरे रखने का इशारा करते हुए का, मुझे विश्वा से महरानी ये विक्ति सूरिवन्शियों को एक ऐसा जटका देने में महातुपूर्ण है कि वे उससे फिर कभी नहीं उबर पाएंगे, पदा चला है, राजकुमारी और एक विक्ति के मधिकल नगर में एक अगनी परिक्षा युद्ध हुआ था, विश्युदिम्री ने रानी को प्र विक्ति के और मुड़ी, फिर विश्युदिम्री के और मुड़ी और बोली, कृपया दूसरे सेनिकों के साथ प्रतीक्षा करें, विश्युदिम्री ने महसूस कर लिया था कि उसने ऐसा कुछ कह दिया है जो उसे नहीं कहना चाहिए था, और इससे पहले कि उसके स्वामी क कि गुसेल आंखियों से फटकार लगाए, वो वहाँ से तेजी से चला गया, इसी कराण से प्रसिक्षार्स शिवर में सिखाया जाता था कि एक अच्छा सिपाही तब तक मोने ही खोलता, जब तक कि उससे कुछ पूछा नहीं जाये, वो यहाँ है, रानी ने अपने गुसे किये का मंदार परवत पर उस मूर्खता भरे आकरमान से उन्हें संदे हुआ होगा, कि उनके मद्ध में हमारा गुप्तुचर है, उस विक्ति ने शमा याचना से उनकी ओर देखा, क्या तुम उनके लिया यहाँ आये थे, नहीं महरानी, उस फरदार विक्ति ने गंभीर ए जैसा कि तुमने अभी कहा था कि हम उन्हें इतना बड़ा जटका देंगे कि उनके लिए उससे उबरना बहुत कठीन हो जाएगा, उस विक्ति ने सहमती में सिरह लाया, और फिर भी रानी ने अपने हाथ खीचकर अपने लबादे के आश्रे में रखते हुए कहना जारी र विक्ति ने रानी को आश्रे से देखा, आपको कैसे मैं नागाओं की रानी हो मेरे बच्चे, उसने बीज में ही टोक दिया, मेरी शतरंज पर एक से अधिक प्यादे हैं, फरदार विक्ति मंदार परवत पर अपने खराब प्रदर्शन पर रानी को शर्मिंदा होने वाली द्रिश्टी से देखता रहा, रानी के एकले शब्दों ने उसकी शर्मिंदिगी और बढ़ा दी, तुम आश्रे रिजने करोप से गलतियां कर रहे हो मेरे वच्चे, तुम में सबसे महान नागा बनने की योगिता है, इसका अपवय मत करो, जी हां महारानी, रानी थोड़ उसकी मुस्कान उसकी आँखों तक पहुच चुकी थी, आप जो भी कहें मौसी, अगनी परीक्षा की घटना हुए दो सप्ता बीच चुके थे, सती पर्याप्त रूप से इतनी भली चंगी हो गई थी, कि वो काफिले के साथ अगले गंतव्य के लिए चल सकती थी, शिव प पूरी तरह से ठीक हो चुकी होगी, हाँ, मेरी विचार से ये उजना उचित है, शिव ने सहमती दी, परवतेश्वर, मैं बहुर आगे नहीं जाओंगा, ब्रहस्पती ने कहा, क्यों, परवतेश्वर ने पूछा, ऐसा है कि जो नए रसायन आने वाले थे, वे आ गये हैं, मैं सोच रहा था कि इन सामानों के साथ मैं मंदार परवत लौट जाओं, और जितना शीगर हो सके प्रियोग प्रारम्ब करनों, यदि हम इस प्रियोग में सफल रहे तो सोमरस बनाने में जल की आवशक्ता में अत्यदी कमी आ सकती है, शिव ने दुखी मुसकान के साथ कहा आपकी बड़ी याद आएगी मित्र, और मुझे आपकी ब्रहस पती ने कहा, कि तो मैं देश छोड़ कर नहीं जा रहा हूँ, जब आप यात्रा पूर्ण कर ले तो मंदार परवत पर आईए, मैं आपको वहाँ जंगली वनों में लेकर जाओंगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा, हाँ, शिव ने बनावटी हजे के साथ कहा, संभवता आप अपनी कुछ वेज्ञानिक दक्षता का प्रकटन करेंगे, और इस नीले गले के लिए कोई विश्वस्नी लगने वाला कारण खोज लेंगे, शिव और ब्रहस पती दोनों ही ठाहा का मार कर हस पड़े, परवतेश्वर उनके इस परिहास को समझ ना सका, वो केवल उन्हें देखता रहा, बस एक बात है ब्रहस पती, परवतेश्वर ने कहा, मैं राजशाही यात्रा से अपने सैनिकों की संख्या कम नहीं कर सकता, मैं राजपाल से बात करूँगा कि वे आपकी वापसी यात्रा के लिए कुछ सैनिकों का परबंद कर दें, धनिवाद परवतेश्वर, किन्तु मुझे विश्वास है कि मैं सुरक्षित रहूंगा, एक आतंकी मुझ में क्यों अपनी रुची दिखाएगा, कल ही एक और आतंकी आकर्मन मोहन जोदारा से लगभग 50 किलोमेटर दूर हुआ परवतेश्वर ने कहा, पूरा का पूरा मंदिर नश्ट कर दिया गया है, और सारे ब्रह्मनों की हत्या कर दी गई है, एक और, ये इस महीने में तीसरा आकर्मन है, शिव ने क्रोधित हुकर कहा, हाँ, परवतेश्वर ने कहा, वे साहसी होते जा रहे हैं, और पूर्व की भाती वे वहाँ से भाग निकले जब तक की सहायता पहुचती जब तक सहायता पहुच पाती और उनसे सामना हो पाता शीब ने पनी मुठिया भीच ले उसे कोई उपाय नहीं सूज रहा था कि वो आतंकी आकरमण से कैसे निप्टे उनके लिए कोई तयारी करना भी कठिन था क्योंकि ये भी नहीं पता होता था कि वे आकरमण कहां करने वाले थे क्या चंद्रवंशियों के सामराज स्वधिप पर आकरमण करना ही ये सब रोकने का एक मात रूपाय था शिव के अंतरमन में उठ रही हलचल को महसूस कर ब्रहस्पति चुप रहे गया वो जानता था कि इसका कोई सरल उत्तर नहीं था शिव को देखते हुए परवतेश्वर ने कहा मैं अपने लोगों को यात्रा की तैयारी का आदेश अभी दे दूँगा उसके बाद मैं आपसे रातरी भोज पर मिलूँगा मेरे विचार से सती भी हमारे साथ शामिल हो सकती है मैं नंदी और वीरभद्र के लिए संदेश भीजवा दूँगा वे भी हमारे साथ शामिल हो सकते हैं मैं जानता हूँ कि आपको उनका संग पसंद है परवतेश्वर के अलाकश्रिक विवहार एम सोच पर शिव ने आश्चर हैसे देखा धन्यवाद परवेतेश्वर ये आपने बड़ा अच्छा किया लेकिन मुझे पता चला है कि कृतिका नंदी और वीरभदर आज रात बासुरी वादन का आनंद लेने जा रहे हैं उस पागल वीरभदर ने तो कुछ गहने भी खरीद लिया है ताकि नंदी के साथ वो देशी गवार न दिखे परवतेश्वर मंधूरता से मुस्कुराया लेकिन मेरे लिए आपके साथ भोजन करना प्रसनेदा की बात होगी शिव ने कहा धनिवाद परवतेश्वर ने उठते हुए कहा कुछ कदम चलने के बाद वो रुका और पीछे मुड़ा अपनी हिचकी चाहट पर विजय पाकर उसने धीमे से कहा शिव हाँ शिव उठ खड़ा हुआ मैंने आपसे पहले ये नहीं बताया परवतेश्वर असुविधा से बोल रहा था किन्तो मैं आपको अगनी परिक्षा में सती की सहायता करने के लिए धनिवाद ग्यापित करना चाहता हूँ आपकी जो इस पश्च सोच थी उसी की कारण विजय हुई है नहीं नहीं शिव ने कहा ये तो उसकी दक्षता थी निसंदे वो थी परवतेश्वर ने कहा किन्तो आपने उसे आत्म विश्वास और रर्नी तिप्रदान की ताकि वो अपनी दक्षता प्रदर्शित कर सके यदि इस विश्व में कोई ऐसा विक्ती है जिसे मैं करतवियों से अधिक भावनाओं के साथ देखता हूँ तो वो सती है मैं आपको उसकी सहायता करने के लिए धनिवाद ग्यापित करना चाहता हूँ आपका स्वागत है शिव मुस्कुराया वो बादचीत को और अधिक लंबा खीच कर परवतेश्वर को और अधिक शर्मिंदा नहीं करना चाहता था परवतेश्वर मुस्कुराया और उसने हाथ जोड़कर नमस्ति किया यद्य पी वो देश्व्या पी निलकंट रूपी जोर सर्पीडित नहीं था तथा पी वो धीरे धीरे शिव का आतर करने लगा था परवतेश्वर से सम्मान अरजित करना एक बड़ी यात्रा थी जिसे शिव ने मातर प्रारंबे किया था सीना नायक पीछे मुड़ा और कमरे से बाहर निकल गया ये आदमी बुरा नहीं है प्रस्पति ने परवतेश्वर के चले जाने के बाद कहा वो थोड़ा चिड़ चिड़ाता अवश्य है परंदु वो सबसे इमानदार सूर्य वंशियों में से एक है वो प्रभु श्री राम का एक सच्चा अनुयाई है मेरी आशा है कि उसकी कुछ गुसे वाली बातें जो आपको वो कह जाता है वो आपको अधिक दुखी नहीं करती होंगी नहीं मुझे बुरा नहीं लगता है शिव ने कहा असल में मैं परवतेश्वर को बहुँ श्रेष्ट मानता हूँ वो एक ऐसा वेक्ति है जिससे सम्मान अरजित करना मेरा सौभाग्य है शिव की विशाल हरदयता के एक और उधारान को देखकर ब्रसपति मुस्कुराया वो आगे जुका और बोला आप एक अच्छे वेक्ति हैं शिव शिव ने मुस्कुराहट के साथ उसे देखा जो आपने पिशली बार मुझसे पूछा था उसका उत्तर मैंने नहीं दिया था शिव प्रसपति ने कहना जारी रखा सच्चाई यही है कि मैं नीलकंट की पौराणी गाथा में विश्वास नहीं करता हूँ मैं अभी भी नहीं करता हूँ शिव ने और चोड़ी मुसकान के साथ देखा किन्तो मैं आप में विश्वास करता हूँ यदि कोई एक ऐसा विक्ति है जो इस भूमी से रिलात्मक उर्जा को सोक कर नश्ट कर सकता है तो वो आप ही हो सकते हैं और मैं हर संभव आपकी साहता के लिए कुछ भी करूँगा चाहे वो किसी भी रूप में हो और मेरे करने लायक हो आप मेरे ऐसे भाई हैं जो मेरे पास कभी नहीं थे आपकी उपस्थिती की मेरी सारी आविशक्ताओं की पूर्थी कर देगी ये कहते हुए शिव ने अपने मित्र को आलिंगन बद कर लिया अपने अंतर मन में एक पुनर जागरत उर्जा के संचार को महसूस करते हुए ब्रहस्पती ने भी शिव को गरम जोशी से जगर लिया उसने मन ही मन सौगंध ले कि वो अपने धे से कभी नहीं हटेगा चाहे कुछ भी हो जाए ये मात्र मेलूहा के लिए नहीं था ये शिव के लिए भी था उसके मित्र के लिए सती के अगनी परिक्षा के तीन सपताबाद कर्चप से काफिला निकला वही साथ बग्गियां एक पंक्ती में एक साथ यात्रा कर रही थी इस बार पांच नहीं छे बग्गिया दिखावटी थी शिव सती के साथ तीसरी बग्गी में था और परवितेश्वर एवं आयर्वती भी उसी में थे ये पहली बार था जब परवतेश्वर शिव के साथ एक ही बगी में यात्रा कर रहा था। वीरभद्र को नंदी की पल्टन में उसके साथ अश्वारोहन करने में अपार खुशी हो रहे थी उनको कर्चप से निकल कर यात्रा करते हुए अभी कुछ ही दिन हुए थे कि जब उनके काफिले को रुख जाना पड़ा क्योंकि एक बड़ा काफिला विपरित दिशा से बड़ी शिक्रता से चला रहा था परवतेश्वर जानकारी लेने के लिए बग्गी से बाहर निकला सेनापती वक्र उसके पास आया और उसने परवतेश्वर को सैनिक अभिवादन किया क्या बात है? स्वामी ये लोग कौझ गाउं के शरानार थी हैं वक्र ने कहा ये लोग एक आतंकी आकरमर से बचकर निकल रहे हैं बचकर निकल रहे हैं? चकित परवतेश्वर ने पूछा तुम ये कहना चाहते हो कि आकरमर अभी चल रहा है? ऐसा ही प्रतीत होता है स्वामी वक्र ने कहा उसका चहरा गुस्य से लाल था लौनत है परवतेश्वर स्वैम पर जुलाया ना ही मिलूहा को और ना ही उसे ही ऐसा आफसर प्राप्त हुआ था कि जब 1500 सेनी कुपलब्द थे और आतंकी आकरमर चल रहा था उसके बाद भी परवतेश्वर के हाथ बंधे हुए थे नीलकंठ एवं राजकुमारी की सुरक्षा के सिवाए उसे किसी अन्य लक्ष को साधने के अनुमती नहीं थी ये क्या मुर्खता है उसने मन ही मन सूच कर कहा मुझे दिये गए आदेश मेरे च्छत्री धर्म का पालन करने से रोक रहे हैं क्या बात है परवतेश्वर परवतेश्वर मुणत उसने देखा कि शिव ठीक उसके पीछे खड़ा था इस मध्य सती और आयूर्वती भी बंगी से उतर रहे थे इससे पहले कि परवतेश्वर को जुत्तर दे पाता एक भायानक शोर ने उस शांत जंगल को भेद कर रख दिया ये वही ध्वनी थी जिससे शिव को पहचान जाना था उस ध्वनी ने शंग ध्वनी करने वाले कि ये मंशा को अत्यएतिक बलपूर्व के स्पश्ट कर दिया था उसने घोश्णा कर दी थी कि आकरमाण का प्रारम हो चुका था अध्याय सत्रा कूंच का युद्ध वे लोग कहा हैं पर्वतेश्वर ने पूचा विलोग मेरे गाउं में है स्वामी भैभीद गाउं के प्रधान ने कहा ये कुछ ही दूरी पर है कोई 500 चंदरवंशी सैनिक नागाउं के नेतरत्व में है उन्होंने हमें गाउं छोड़ने के लिए 30 मिनट का समय दिया था किन्तों मंदिर के ब्राहमण को रोक लिया गया है पर वतेश्वर ने अपने क्रोध को नियंतरित करते हुए अपनी मुठिया भीच ली हमारे पंडी जे बहुत अच्छे वेक्ती हैं स्वामी गाउं के प्रधान ने कहा उसकी आँखों में आसू ढलक गये थे वक्र ने उसे सांतोना देने के लिए अपना हाथ उसके कंधे पर रख दिया गाउं प्रधान की मुद्रा उसे बहुत ही दैनी बना रही थी क्योंकि वो नहीं जानता था कि गाउं के पुजारी के साथ क्या अन्होनी होने वाली थी हम अपने पंडित और अन्य ब्रहमणों के साथ मिलकर लड़ाई लड़ना चाहते थे सुबकते हुए गाउं प्रधान ने कहा वे इश्वर के आदमी हैं अस्तर श्यस्तर कैसे उठाया जाता है उन्हें तो ये भी नहीं पता वे इस गिरोहों से कैसे युद्ध कर सकते हैं वक्र ने गाउप्रधान को बोलने दिया ताकि उसका क्रोध शान्त हो जाए किंदु पंडित जी ने हमें वहां से चले जाने का अदेश दे दिया उन्होंने हमसे हमारी इस्तरियों और बच्चों के साथ भाग जाने के लिए कहा उन्होंने कहा कि वे उस भागे का सामना करेंगे जो भागे भगवान ब्रह्मा ने उनके लिए लिखा था किंदु यदि किसी की रक्षा हो सकती है तो उनकी रक्षा होनी चाहिए परवतेश्वर का नाखोन उसकी तुचा में अंदर तक घुज गया चंदरवन्शियों के इस प्रकार निहत्थों पर आक्रम्ल करने और छट्रियों से आमना सामना ना करने की बात सुनकर उसका चेहरा बदरंग हो उठा था वो अपने भागे पर कुपित हो रहा था कि वो एक ऐसी परस्थिती में था कि कोई कारवाही नहीं कर सकता था उसके मन का एक हिस्सा कहता था कि वो आदेशों को भूल जाए कि दूव इस बात से बधा हुआ था कि नियम की अवहेलना ना करे ऐसे पागलपन को रोकना होगा पर वतेश्वर ने सिर घुमा कर देखा कि ये ध्वनी किधर से आई थी जो उसकी सोच के मध्य में गुंजायमान हो गई थी शिव के मुख के भाव ने उसे सकते मिला दिया था निलकंट के मुख पर अत्यतिक क्रोध की ऐसी ज्वाला धदक रही थी कि एक बारगी देवगण भी सकते में आकर काम जाए हम लोग अच्छे लोग हैं शिव ने क्रोध में कहा हम भैभीत मुर्गियों की तरह नहीं हैं जो मुड़कर भाग जाएं उन्हा तंकियों को अपने प्राण बचाने के लिए भागना होगा उन्हें सूर्वंशियों के प्रचंड क्रोध को महसूस करवाना होगा गाव प्रधान के पीछे खड़ा एक ग्राम वासी बोला किंतु वे त्रासद कारी हैं हम उन्हें पराजित नहीं कर सकते पंडी जी को ये पता था इसी काराण से उन्होंने हमें वाँ से निकल जाने का आदेश दिया था लेकिन हमारे पास डेर सहस्त्र सैनिक है शिव ने इस कायरता पूर्ण प्रदरशन पर जुन्जलाहट के साथ कहा और साथ में आप लोग पांस सो और है हम उनसे एक से चार चार के संख्या में दिखे है हम उन्हें मिट्टी में मिला सकते हैं हम उन्हें ऐसा सबक सिखाएंगे कि वे हमेशा याद रखेंगे गाव प्रधान ने तर्क दिया किन्तु उनके पास नागा लोग हैं वे आमानविये रक्त पिपासू हत्यारे हैं ऐसी बुराईयों के विरुद हमारी क्या हस्ती हो सकती है शिव की सहज बुद्धी ने उसे अनुभव कराया कि अन्धविश्वास का सामना आस्था से ही किया जा सकता है वो बग्गी की सीड़ी पर चढ़ गया ताकि थोड़ी उचाई प्राप्त कर सके गाँवाले उसे घूर कर देख रहे थे उसने अपना गुलू बंद उतार दिया और एक और फेक दिया अब उसकी आवश्यक्ता नहीं रह गई थी मैं नीलकंट हूँ सभी सैनिकों ने बुराईयों के विनाशक को मंत्रमुग धो कर देखा वे लोग इस बात पर अत्यदिक प्रसन थे कि उन्होंने अपने प्रारब्ध को सचाई से ग्रहन कर लिया था गाँवालों को नीलकंट के आगमन का संग्यान नहीं था वे अपनी आखों के सामने पौराने कथा को सच होते देख सब्द रह गए थे मैं इन संत्रासियों से युद्ध करने जा रहा हूँ शिव ने गर्जना की मैं उन्हें दिखाने जा रहा हूँ कि हम अब उनसे भैबीत नहीं है जो पीड़ा हमें हो रही है उसी पीड़ा को मैं उन्हें महसूस करवाने जा रहा हूँ मैं उन्हें ये बताने जा रहा हूँ कि वे जो चाहे कर सकते हैं कर ले लेकिन मेलुखा को रौंदा रही जा सकता है वे लोग जो शिव के सामने खड़े थे उनकी रीड़ की हट्टियों को सीधी कर देने वाली और उनकी आत्माओं को प्रेडित कर देने वाली विशिद उर्जा उनमें संचारित हो गई थी कौन लोग मेरे साथ आ रहे हैं मैं आ रहा हूँ परवतेश्वर धदक उठा उसे महसूस हो रहा था कि शिव की उधगोशना से उस पर लगे प्रतिबंध से मुक्ति मिल गई थी मैं भी सती ने कहा और उसके साथ नंदी वीर भद्र और वक्र ने स्वर मिलाया मैं भी वहाँ खड़े प्रतेग विक्ति का स्वर गूंचा अचानकी भैभी ग्रामीड सचाई की सेना में बदल गए सैनिकों ने अपनी तलवार निकाल ली ग्रामीडों ने अपने अपने हथियार पकर लिये थे जो भी उन्हें मिल सका कूंच की और कूच करो शिव ने एक अशुपर चढ़कर चिला कर कहा और अपने घोड़े को एड़ लगा कर सबसे आगे सरपड भगा दिया परवतेश्वर और सती ने शिगरता से गाड़ी से घोड़े खोले और शिव के पीछे सरपड दोड़ा दिये सूरिवन्शियों ने आकरमन करने के उदेश्य से जोर से हल्ला करते हुए दोड़ लगा दी उस हल्ले की ध्वनी किसी भी नागा शंक की ध्वनी से अत्यधिक गरजना वाली थी जब एक कूंज में आंधी की तरह पहुँचे तो जिस आतंक का उन्हें अंदेशा था वही हुआ था चंदरवंशियों ने गाओं पर ध्यान केंद्रित ना करके उनके आदर्णिय मंदिर को निशाना बनाया था ताकि सूरिवंशियों को अधिक से अधिक घाव लगा सके अंग भंग किये हुए ब्राहमणों के शरीर मंदिर के आसपास बिखरे पड़े थे उन्हें एक साथ एकठा कर उनकी हत्या कर दी गई थी मंदिर को विनश्ट करके उसमें आग लगा दी गई थी इस दर्दनाक आकरमण ने सूरिवंशियों के क्रोध को और बढ़ा दिया उन्होंने पागल सांड की भाती आकरमण कर दिया चंदरवंशियों के पास कोई अफसर नहीं था वे संख्या में कम तो थे ही पूरी तरह से आच्छादित भी थे फिर उन्होंने इस प्रकार के अचानक पलटवार की आशा भी नहीं की थी वे शीगर ही पराजित हो गए कुछ चंदरवंशिय मैदान छोड़कर भागने लगे तो नागाओं ने उन्हें इखटा कर पुना संखर्ष करने पर विवश कर दिया विप्रीत परस्थितियों को अपनी योर करते हुए वे असंभावित साहस के साथ सूरवंशियों पर तूर पड़े परवतेश्वर ऐसे लड़ रहा था जैसे कि उसमें देवीय शक्ती हो शिव ने सेनानाय को कभी युद्ध करते नहीं देखा था वो उसकी दक्षता एवं वीरता को देखकर दंग रहे गया था शिव के समान परवतेश्वर भी इस बात को समझता था कि नागाओं को हराना ही उनकी विज़े की महत्ता थी जब तक वे जीवित सूरवंशी भैवीद महसूस करते रहेंगे और चंदरवंशी इससे प्रिरित होते रहेंगे उसने एक नागा पर संकी आकरामकता से धावा बोल दिया नागा ने दक्षता से परवतेश्वर की वार को अपनी ढाल से बचा लिया अपनी तलवार को नीचे ले जाकर उसने परवतेश्वर के खुले कंदे पर वार करने का प्रयास किया वो इस बात को नहीं जानता था कि परवतेश्वर ने अपना बाया भाग जानबूच कर खुला छोड़ा था मगल में जूलते हुए परवतेश्वर ने वार को बचाते हुए अपनी धाल से एक चाकू निकाला जो उसकी धाल में सलगन था उसने नागा के दाहिने खुले कंदे पर निशाना लगा कर फेका उसकी चीख ने परवतेश्वर को बता दिया था कि चाकू कावी गहरा दसा हुआ था वो रागा क्रोध में गुराया किन्तु परवतेश्वर की चकित कर देने वाली प्रिशंसा के लिए उसने अपनी तलवार वाले हाथ को लहराया जिसमें चाकू घोपा हुआ था और संगर्श करने लगा परवतेश्वर ने अपनी धाल नीचे करके उस नागा के अपेक्षा प्रत कमजोर वार को रोग दिया उसने अपनी तलवार को घोपनी की स्थिती में किया किन्तु उस नागा ने बहुत तेजी से उसे लक्षिचित कर दिया दिशा परिवर्तन करके परवतेश्वर ने अपनी धाल से तेजी से उसके कंधे पर लगे चाकू पर मारा वो चाकू उस नागा के कंधे की हड़ी को तोड़ता हूँ अंदर घुज गया वो नागा पीड़ा में गुराया और लड़ खड़ाया यही आमंतरन परवतेश्वर को चाहिए था उसने अपनी तलवार को उपर से भोगनी की स्थिती में लाकर उसने नागा के हरदे में भोग दिया परवतेश्वर के इस प्रान घा तक बार से वो नागा जड़ हो गया परवतेश्वर ने तलवार को और गहरा घुसा कर उसके प्रान हर लिये वो नागा बिना किसी हरकत के पीछे धड़ाम से गिर गया परवतेश्वर भी नागाओं के चहरे को देखने का एक मिलूहा वासी की तरह ही इच्छुक था उसने नीचे जुकर नागा के नकाब को हटाया तो सामने एक भैबीत कर देने वाला चहरा था उस नागा की नाक मात्र हड़ी की बनी हुई थी और वो बढ़कर पक्षी की चोंच की तरह की थी उसके कान बहुत विशाल थी जिबकि उसका मुग अथ्यदिक छोटा था वो मानव रूपी गुद्ध जैसा प्रतीत हो रहा था परवतेश्वर ने शीगरता से वो कहा जो प्रतेक सूरिवन्शी अपने योग की प्रतिदुन्दी को पराजित करने पर बोलता है हे विरियोध्धा उस जगत की तुम्हारी यातरा सकुषल हो एक कम हुआ था और चार का काम तमाम करना था परवतेश्वर ने उठते हुए सोचा कि तभी उसने गलती सुधारी नहीं दो कम और तीन अभी बाकी है उसने देखा कि शिव ने उससे कुछी दोरे पर एक विशाल काए नागा को नश्ट कर दिया था शिव एवं परवतेश्वर दोनों ने एक दूसरे को देखा और सिर हिला कर सहमत हुए शिव ने परवतेश्वर को उसके पीछे की और इशारा किया प्रवतेश्वर ने पीछे मुड़कर देखा तो एक अथी क्रूर नागा अकेले ही पांच सूरवंशियों से युद्ध कर रहा था वो शिव के और मुड़ा और उसने सिर हिला कर संकेत दिया उसके बात प्रवतेश्वर उस चैन किये हुए नागा के और बढ़ गया और उसी समय शिव भी दूसरे नागा के और बढ़ गया था शिव उस संगर्ष के मैदान में फुर्ती से उस नागा के और बढ़ा जिसने उस समय एक सूरवंशियों सेनिक को मार कर गिरा दिया था शिव उस पर वार करेगा लेकिन शिव ने उसे पूरी तरह से चकित करते हुए उसकी ढाल को पूरे बल से तलवार से धका मार कर एक और हटाते हुए उस तलवार को एक और से चैटिज लहर के साथ चलाया और उस नागा के हाथ पर गहरा घाव लगा दिया वो नागा पीड गोड़ता से तलीन होकर युद्ध कर रहा था आता उसने कुछ दूरी पर खड़े एक दूसरे नागा को नहीं देखा था वो नागा इस बात को देख रहा था कि उसके आकरमण को धीरे धीरे दबाया जा रहा था बस मात्र कुछ समय की बात थी कि नागाओं और के लिए ऐसे आदमी को निश्ट करना आवश्चक था उस नागा ने अपने धनुश को सामने निकाल लिया इस मद्ध शिव ने किसी भी संकट से अंजान उस दूसरे नागा के पेट में तलवार घुसीर दी थी वो नागा शिव को अपनी धाल से दबाता हुआ और पीछे ह वारों से आड करता जा रहा था किस समय के बाद उस नागा की आत्मा ने आत्मस मरपड़ कर दिया वो पीछे इस खिसक गया और उसके शरीय से रक्त का बहाव तेज हो गया वो गिर गया शिव ने उस गिरे हुए नागा को विसमे से देखा यह लोग दुश्ट अवश्य है कि तुम निडर सैनिक है शिव ने बाई और मुड कर देखा तो परवदेश्वर ने भी उस नागा को मार कर गिरा दिया था जिससे वो भीडा था वो घूम कर अंतिम नागा को ढूरने का प्रयास कर रहा था तब ही उसे उस व्यक्ति की शोर मचाने वाली आवास सुनाई द जिसे वो समस्त कारणों से परे प्रेम करता था शिव वदाहिनी और मुड़ा तो उसने देखा कि सती तेजी से उसकी और भागती चली आ रही थी उसने उसके पीछे देखा कि कहीं कोई उसका पीछा तो नहीं कर रहा था वहा कोई नहीं था उसने तेवरी चड़ाई इस से बान के अगर भाग पर लगा हुआ विश पीडित के शरीर को अंदर से जला देता था और जिसे वो बान लगता था वो धीरे धीरे एक पीड़तायक मृत्य की और अगरसर हो जाता था और उसकी आत्मा पर कई जन्मों तक एक घाओ छोड़ जाता था बान को शिव की कंट की और सीधा चलाया गया था बान अपने मृत्य कारक लक्षी की और अमोग रूप से निकल पड़ा था हाला कि उस नागा ने संभावना का अंकलर नहीं किया था कि उसके मार्ग में अरोध भी आ सकता था सती ने अपने शरीर को हवा के मधे में ही मोड लिया था जैसे ही उसने शिव के सामने च्छलांग लगाई वो बान सती के सीने में क्रूर बल के साथ प्रवेश कर गया जिससे उसका शरीर हवा में पीछे की और उचल गया वो जूलती हुई और अचल होकर शिव के बाई और गिर पड़ी शिव ने सतब्ध होकर सधी के आंधे पड़े हुए शरीर को देखा उसका हिर्दय विर्दीर हो गया बुराईयों के विनाशक ने प्रचंड क्रोध में गरजना की उसने उस नागा की और धावा बोलने के लिए उस पागल हाथी की तरह दोर लगाई जो बस पागल होनी की कागार पर था उसकी तलवार उठी हुई थी वो नागा नीलकंट के उस रोधर स्वरूप से कुछ छण के लिए तो बिलकुल ही हिल गया किंतों उसने शीगर ही अपने आपको सहियत कर लिया उसने अपने तरकश से फुर्ती से एक और बाण निकाला और से धनुश पर लगा कर चला दिया शीव ने अपनी तलवार चला कर उसे एक और कर दिया नागा उस समय भैबीत हो गया जब उसने देखा कि शिव की गती में कोई अंतर नहीं पड़ा था और वो उसी तीवर गती से उसकी और भागता चला आ रहा था शिव ने तलवार भांचते वे उस बान को भी एक और कर दिया और अपनी गती को और बढ़ा दिया वो नागा साथ ही एक ही वार में उस नागा का सिर्धर से अलग हो गया उसका चीज़ शरीर धडाम से गिरा और इसका सिर अतयधिक तीवर गती से हवा में अड़कर दूर जा गिरा जबकि अब भी उसका हरदय उसके शरीर को रक्त प्रदान ही कर रहा था जिस कारान वो रक्त उसके प्रचन्डिक रोधित मन के अंदर कोई काराण या कोई सब्वेदर शिल्ता प्रवेश नहीं कर सकती थी सिवा एक मधूर मंद स्वरिय घायल स्वर के जो उसके सिवा उस जुद्ध के मैदान में किसी द्वारा सुनने योग भी नहीं था शिव वो पीछे मुड़त उसने दे आईरवती सती की और दोड़ी शिव की बास सुनकर परवतेश वर भी उसकी और भागा शिव सबसे पहले उसके पास पहुँचा वो अचल थी किन्तु जीवित थी वो बहुत तेजी से सांस ले रही थी क्योंकि बान ने उसके बाएं फेपड़े को भेद दिया था उसके श शिव से अपनी बाहों में भर लेना चाहता था किन्तु उसने अपने हाथों को एक दूसरे से जगड़े रखा वो बहुत कठिनाई से अपने आसु रोकने का प्रयास कर रहा था हे भगवान ब्रह्मा सती के पास पहुशने पर और उस बाण को भहचानने के बाद आयूर्वती रोपड़ी मस्तरक दुरुविनी रोगी को उठाने वाला चोखट ले आओ परवतेश्वर आयूर्वती मस्तरक दुरुविनी ने सती को उठा कर गाओं के एक घर तक पहुचा दिया आयूर्वती के अन्य सहायक इससे पूर भी उस जोपड़ी को साफ कर शले करम के उकरणों को लगा चुके थे बाहर ही प्रतिक्षा करें प्रभू आयूर्वती ने अपना हाथ उठा कर शिव से कहा शिव आयूर्वती के साथ जोपड़ी में जाना चाता था किन्तु परवतेश्वर ने उसके कंदे का इसपर्ष करके उसे बाहर ही रोग दिया आयूर्वती विश्व की सबसे अच्छी वैद्यों में से एक है शिव हुआ था अचाना कि उसके मन में एक सूच उपरी वो मुड़ा और तेजी से सबसे निकट नागा के शरीर के पास गया शीगरता से जुकते हो उसने उसकी दाहिनी कलाई को देखा वहां कुछ नहीं पाकर वो दूसरे नागा के शरीर के उर गया इस मध परवतेश्वर ने अपने व्याकुल मन को संयत किया तो उसे याद आया कि उसके कई महातपूर कारे करने थे उसने वक्र को बुलाया और आदेश दिया युद्बंदियों को पहरे में रखो वैद्यों को बुलाओ और चंदरवंशियों समेथ सभी घायलों का उपचार करवा घायल चंदरवंशियों ने पहले ही विश्पान कर लिया है स्वामी वक्र ने कहा आप तो जानते ही हैं कि वे कभी जीवित पकड में नहीं आना चाहते परवतेश्वर ने विध्वन शिकारी दृष्टी से वक्र को देखा जैसे कह रहा हो कि ये अनावश्यक विबरण सुनने में रुची नहीं रखता था और वक्र को शीखर अपना काम प्रारम कर देना चाहिए था जी हां सौमी वक्र ने परवतेश्वर के मूँ कादेश को समझ कर कहा किसी अचाना काकरमण की दशा से निपटने के लिए एक बाहरी घेरे की विवस्ता करो परवतेश्वर ने कहना जारी रखा उसकी चेतनता उसक बुद्धी ने उसे चुप ही रखा उसने अपने स्वामी के कथन को पूरा करने की प्रतिक्षा की और परवतेश्वर ने कहना जारी रखा और मंदिर में कुछ संदेश वहा कबूतर जीवित होंगे एक लाल रंग का पत्र देवगिरी को भेजो सम्राट को उन्हें बताओ कि प्रतेश्वर ने कहना जारी रखा कि उसे अगनी बार लग गया है यह भगवान इंद्र अपने सदमे के संत्रास को नियंत्रित ना कर पाने की कारण वक्र ने बिना कुछ समझे बख दिया अभी जाकर ये काम करो सेना पती प्रतेश्वर ने गुरहाट भरेश स्वर में कहा जी हाँ प्रभू वक्र ने एक दुर्भल अभिवादन कर कहा शिव ने इस मद्धि चार नागाओ के हातों के परिक्षन कर लिये थे उनमें से किसी ने भी चमड़े का बना हुआ कड़ा नहीं पहना था जिस पर सर्पो वाला ओम बना हुआ हुआ हो जिससे शिव पहच लबादे को उठा कर कड़ाई का परिक्षन किया कोई चमड़े का कड़ा नहीं था यह वो नहीं था शिव जोपड़ी के पास वापा साया तो उसने देखा कि परवतेश्वर एक तिपाई पर बाहर बैठा हुआ था प्रतिका अन्यंत्रे दूप से सुबक्ती हुई की और बैठने के लिए संकेत किया वो बहुत वीरता से अपने भाव छिपाने का प्रयास कर रहा था शिव दीरे से बैठ गया और उसने दूर शून्ने में घूरा वह आयुरुवती के बाहर आने के प्रदिक्षा कर रहा था हमने बान को बाहर निकाल दिया है प्रभू आय जिरुवती जैसे प्रभावशाली वैद से किसी की तर्क करने की हिमत नहीं हो सकती थी मस्तरक और दुरुविनी को पहले ही अन्य वैद्यों की सहायता करने के लिए बाहर भेज दिया गया था जो अन्य घायल सूरवंशी सैनिकों का उपचार कर रहे थे शिव बिस्तर के द सायन के प्रियोग से उस करन को विसंक्रमित या सुरक्षित नहीं बनाया जा सकता था उस चिम्टे के बगल में वो दुर्वेवहारी बार नीम की पतियों में लिप्टा हुआ रखा हुआ था जहां वो एक पूरे दिन के लिए रहने वारा था उसके बाद उसे एक सूखी क नहीं कहोंगी प्रभू आयरुवती ने असल लंगने तरीके से कहा जो वैद्यों को करना पड़ता है ताकि मनुगात परिस्थितियों में शक्ति प्राप्त कर सके यह अच्छा नहीं दिख रहा है अगनी बार के किसी प्राणाधर अंग को भेद जाने पर आज तक के इतिह से देखा आयरुवती ने अपने आसों पर लगाम लगाने के लिए अपना धैर यथावत बनाये रखने की कठिन कोशिश की वह अनियंत्रित नहीं हो सकती थी अगले कुछ गंटों में उसे कई लोगों के प्राण बचाने थे वो स्यम को दुर्बल होने नहीं देना चाहती थी मुझे शमा करें प्रवू आयरुवती ने कहा किन्तु इसका कोई उपचार नहीं है हम मात्र ऐसी ओशदियां दे सकते हैं जिससे वे अपने प्राणांत सरलता से कर सके शिव ने क्रोधित दृष्टी से आयरुवती को घुरा और गंभीर स्वर कहा हम आशा नहीं छोड कि माती दिख रही थी आयरुवती ने ऊपर से रूठा कर शिव को देखा और कहा जी हाँ प्रभू किन्तु यह अंतिम समधान नहीं है अगनी बार से हुए जोर को आने से केवल कुछ समय तक ही रोका जा सकता है किन्तु हमेशा के लिए नहीं यदि हम प्रयास करेंगे और जोर को नियंतरित करेंगे तो जब आशाधियां रोक दी जाएंगी तो वो जोर और भी तीवर एवं प्रचंड रूप से वापस आएगा तो फिर हम इस जोर को हमेशा के लिए नियंतरण में रखेंगे शिव रोपड़ा था यदि आवशकता पड़ी तो मैं जीवन भर उ नहीं जा सकता था यह संभव था कीमती समय इस व्यर्थ के वाद विनोत में नश्ट हो रहा था यह समय दूसरे कई लोगों की जीवन रक्षा में लगाया जा सकता था ठीक है प्रभू आयर्वती ने सती को आशदी देते हुए कहा जो उसके जोर को नियंतरित रख सकता था किन्तु उसे भी शिव के समान ही आशा के एक छोटी सी किरन टिम्टिमाती दिखाई दे रही थी शिव के और मुड़ती हुए आयर्वती ने कहा प्रभू आप भी घायल है मुझे मरम पट्टी लगाने दीजिए और मैं चली जाओंगे मैं ठीक हूँ शिव ने एक पल के ल शिव आयर्वती चिला पड़ी शिव ने उसकी और देखा तो वो बोली आप सती की सहायता नहीं कर सकते यदि आप स्वयम ही अस्तवस्त हो जाएंगे उसका ठोर बचन का इच्छी तसर हुआ हाला कि शिव अपने इस थल से हिला नहीं किन्तु उसने आयर्वती को अपने घ घाओ पर मरहम पट्टी की और जोपड़ी से बाहर निकल गई शिव ने जोपड़ी में प्रहर कंदील को देखा जब से आयर्वती ने बान बाहर निकारा था तब से तीन घंटे का समय बीच चुका था परवतेश्वर जोपड़ी से बाहर निकल कर दूसरे घायलों को नहीं था वो स्यम को काम में लगाता था ताकि उसे संकट के बारे में सोचना ना पड़े शिव अलग था बहुत वर्षों पहले उसने प्रतिक्या रहे थी कि कषिन परस्तितियों से वो कभी भी नहीं भागेगा यहां तक कि जब वो कुछ भी नहीं कर सकने की स्थिति में ह तब भी वो सती की बगल से एक छड़ के लिए भी नहीं हटा था वो धैरे के साथ उसके बिस्तर के बगल में बैठा हुआ था उसके ठीक हो जाने के प्रितिक्षा कर रहा था वो आशा कर रहा था कि वो ठीक हो जाएगी उसके ठीक हो जाने के लिए वो प्रातना कर रहा था शिव एक बहुत कम धोनी ने शान्त वातावराण का मौन तोड़ा शिव ने सती के मुख की और देखा उसके आँके थोड़ी खुली थी उसके हाथ अधरश्यता में इधर उधर चले उसने अपनी कुरसी उसके निकट खिसका ली किन्तु सावधानी से ताकि इस परश न हो मुझे छमा कर दो शिव रो पड़ा मुझे तुम लोगों को इस लड़ाई में नहीं लाना चाहिया था नहीं नहीं सती बड़़ाई आपने सही काम किया था किसी ना किसी को ये निर्णय लेना ही था आप मेलुहा में हमारा नेतरत्व करने के लिए और बुराईयों का नाश करने के लिए आए हैं आपने अतना करता भी निभाया है शिव लगातार सती को अपनी पीड़ा पर काबू पाते हुए निहारता जा रहा था सती ने अपनी आँखों को थोड़ा चोड़ा किया वो चाहते थी कि जितना संबह हो सके वो शिव को दरिश्टी भर देख ले क्योंकि उसे प्रतीत हो गया था कि अब उसका अंतिम समय बहुत निकटा चुका था आत्मा की अभिलाशाओं का अंतिम विनाशक मृति हुए अजीब बात यह है कि ऐसे विजारों के समय ये विनश्टी करन आत्मा की प्रतेक अधिकार हिंता को चुनौती देने और स्वयम के भाव प्रकट करने का साहत ब्रदान करता है अपने लंबे समय से अस्विकरत सपनों के प्रकटन की भी चुनौती देता है अब मेरा समय हो चला है शिव सती ने धीमे सुर में कहा किन्तु इससे पहले कि मैं सदा के लिए चली जाओं मैं आपसे कहना चाहती हूँ पिछले कुछ महीने मेरे लिए सबसे आधिक खुशी क बीते हैं शिव अपनी नम आखों के साथ सती को नियंतर देख रहा था बहानाओ के सैलाब उसके हिरदय में किलोल कर रहे थे और फिर उसके हाथों ने स्वयम ही जीवन धारान कर लिया और सती की और बढ़ चले किन्तु फिर समय रहते ही उसने रोक लिया काश आप मेरे जी प्रियास कर रहा था काश मैंने आपसे पहले ही कह दिया होता सती बढ़ बढ़ाई क्योंकि ये जो पहली बार कहने जा रही हूं वो संभवता अंतिम बार ही होगा शिव ने सती को देखा उसको सवर गले के अंदर ही बंद पड़ा हुआ था सती ने शिव की आँखों में ग अंगले सो वर्षों तक शिव ने सुबकते हुए कहा तुम कहीं नहीं जा रही हो यदि मुझे लड़ना पड़ा तो मैं मृत्य के देवता से भी युद्धु करूंगा तुम कहीं नहीं जा रही हो सती के उदास मुख पर एक पीड़ा दायक मुसकान थी उसने अपना हाथ शिव के हाथों में रख दिया उसका हाथ ताप से जल रहा था जोर ने अपना आकरमार प्रारंब कर दिया था अध्याय अठारा सती और अगनी बान कुछ भी नहीं किया जा सकता है प्रभू प्रकट रूप से असुविधा पूर्वक आयूर्वती ने कहा वो और शिव जो करती हुए कहा आप इस भूमी की सबसे अच्छी वैदे हैं हमें बस इतना करना है कि जोर को तोड़ना है इस जोर को तोड़ा नहीं जा सकता है आयूर्वती ने कारण बताया अगनी बान के विश का कोई उपचार नहीं है जोर को नियंतरित रखकर हम केवल सती की यातना को ही बढ़ा रहे हैं जैसे ही औशधिया रुकेंगी जुर प्रतिशोद पूर्ण धंग से आक्रमल करेगा जाने दीजे शिव बिस्तर से एक शक्तिहीन स्वर की भुनबुना हट हुई सभी लोग मुल कर सती को देखने लगे उसके मुख पर मुसकान थी जो अवश्यम भाव कुई नहीं हो हम लोग कोई ना कोई रास्ता निकाल लेंगे मैं कोई ना कोई रास्ता निकाल लूँगा बस मुझ पर भरोसा रखो सती ने आत्मसमरपड कर दिया उसमें शक्ति नहीं बची थी वह यह भी जानती थी कि शिव को उसकी मृत्यों के लिए अपनी शांती भी और वो उसे तब तक नहीं मिलेगी जब तक उसे ये महसूस नहीं हो जाए कि उसे बचाने के लिए उसने वो सारे प्रियास कर लिए जो उसे करने चाहिए थे मुझे अनुभव हो रहा है किताब बढ़ रहा है सती ने कहा कृपया मुझे आउशदी दीजिए आयुरवती ने असुविधा जनक रूप से सती की ओर देखा उसका अनुभव और उसका समस्त स्वास्त परिक्षण उसे बता रहा था कि वो ऐसा ना करे वो जानती थी कि आउ आउशदी दीजी आयुरवती जी सती ने दुबारा कहा मुझे पता है मैं क्या कर रही हूँ आयुरवती ने सती को आउशदी दे दी उसने सती की आँखों को ध्यान से देखा वो उसकी आँखों में भैय या विशात की कुछ लक्षन देखने की आशा में थी वहां वैसा क बारगी आशा की केरणों से उत्परोथ हो गया मैं जानता हूं शिव ने विस्मयोगति की हम उसे सोम्रस क्यों नहीं देते उसका क्या प्रभा होगा प्रभू चकित आयुर्वती ने पूचा सोम्रस मात्र जारन करता पर क्रिया करता है और लोगों की आयु के व्रद्धी करत है वह घाव पर क्रिया नहीं करता है देखे आयुर्वती मुझे नहीं लगता कि सोम्रस के बारे में कोई भी कुछ समझता है मुझे पता है ये आपको भी पता है आप जो नहीं जानती है वो यह है कि सोम्रस ने मेरे शीत दन्श वाले अंगुठे को पूरी तरह से उप्च नहीं करता है मेरे साथ इस नहीं ऐसा किया है किन्तु यह इसले भीू सकता है कि आप विशेश हैं प्रभू आयुर्वती ने कहा आप नीलकंठ हैं मैं असमान से नहीं टपका हूँ मेरा शरीड उतना танव का हविये जितना सती का उतना ही जितना आपका हम क्या स्वास करना च चून हो सकता है यह यहां का मुख्य वित्रान केंद्र है मुझे वो चून चाहिए अभी इसी समय आपके पास वो दस मिनट में होगा प्रभू वक्र ने कहा और अपने पहरेदारों के साथ मंदिर की दिशा में दौर पड़ा अब हमें प्रतीक्षा करने के अलावा कुछ नह कर सो जाइए मुझे नींद की आवशक्ता नहीं है प्रभतेश्वर ने हट पूरवक कहा मैं अपने पहरेदारों के साथ घेरे की सुरक्षा के लिए जाता हूं आप शंद्रवंशों का विश्वास नहीं कर सकते वे रात्री में प्रती आक्रमणे भी कर सकते हैं निराश आ प्रतीक्षा करनी है और आपको आराम के आवशक्ता है शिव ने मातर सिर हिलाया जंगली अश्व भी उससे सती से विलग नहीं कर सकते थे हमें एक बिस्तर की विवस्ता यहीं इस जूपड़ी में कर सकते हैं आयुर्वती ने कहना जारी रखा यदि आप चाहें तो यहीं स सकते हैं ताकि आप सती पर दृष्टी रख सकें धन्यवाद लेकिन मैं सोने नहीं जा रहा हूं कुछ छड़ के लिए आयुर्वती को देखने के बाद सती के और मुड़कर शिव ने कहा मैं यहीं हूं आप जाकर सोजाएं गिदीस की स्थिती में कोई परिवर्तन आता है तो मैं आपको बुला लूँगा आयुर्वती ने ध्यान से शिव को देखा और उसके बाद धीमे सोर में कहा जैसी आपकी इच्छा प्रभू ठकी हुई आयुर्वती अपनी जोपड़ी की और चली गई उसे आराम के आशकता थी क्योंकि अगला दिन बहुत व्यस्त रहने कर दिया गया था ताकि वे अलग अलग स्थलों में रातरी भर किसी भी आपात इस्तिती का सामना करने के लिए तैयार हो सके मैं सैनिकों के साथ रहूंगा शिव परवतेश्वर ने कहा नंदी और वीरभदर मेरे कुछ नीजी पहरदारों के साथ पहरे पर हैं शिव जानता के बांध तोटकर उसे अंजानी परसिती में लाकर खड़ा करें वो तेजी से बाहर निकल गया परवतेश्वर चुपी साथे बैठा हुआ था उसके सैनिके एक निश्चित दूरी बना कर बैठे हुए थे वे जानते थे कि कब उनके स्वामी एकांत चाहते थे परवतेश् जिसे अपनी इश्वर फुत्री के रूप में मानने में उसे गर्व होगा वो दुर्भा के शाली दिन जब पहली बार और मात्र एक बार उसे अपनी प्रतिग्या पर खेद हुआ कि वो अपनी संतती नहीं होने देगा कौन ऐसा मूर्ख पिता होगा जो सती जैसी संतान की जिक्षा में अत्यंत विश्वासी उस समय प्रभु ब्रहम नायक मेलुहा पर राज किया करते थे उनके पुतर राजकुमार दक्ष एक पारिवारिक विक्ती होने पर संतुष्ट थे जो अपनी पत्नी और पुत्री के साथ अधिकतर समय वेतीत किया करते थे विचहत्रियो के योध्धाओं के तरीकों के ओर तनिक भी रुची लेने वाले नहीं थे और ना ही उन्होंने कभी अपने पिता के उत्राधिकारी बनने का कोई संकेत ही दिया था उस दिन देवगिरी से कुछ दूरी पर सरस्वती नदी के तड़ पर दक्ष एवं उनका परिवार एक पा सती वन में थोड़ी दूर भ्रमण करती हुई चली गई थी नदी के तड़के समीब जहां से वो दिखाई देती रहे अचानक उस चुपी में सती की चीख गुंज गई दक्ष वीरिनी और परवतेश्वर ने चौक कर देखा विशीगरता से तड़के किनारे भागे तो दे जिसे संभवता ये पता नहीं था कि जंगली जनवर से अपनी सुरक्षा के लिए बिना तलवार के लिए नदी के तड़के और नहीं जाना चाहिए आवशी उन जंगली कुत्तों ने उस स्थी पर आक्रमण कर दिया होगा वो कुत्तों का दल बहुत बड़ा था जो एक गर शैली में आगे की और तनी होई थी कुछी छड़ों में वे उस लड़ाई में शामिल हो गए थे पर वतेश्वय ने आक्रामक्ता से उन पर आक्रमण कर दिया और आसानी से कईयों को काट कर रख दिया था इस अचानक आई सहायता के करान सती पुना एक जोश के साथ चार चत्रों में सबसे दुर्बल थे छे कुटे एक साथ उन पर जबट पड़े दक्ष ने तलवार से कुरूर चुभाने वाला प्रहार उस कुटे पर किया जो सबसे आंगे था यहीं चुग हो गई हाला कि दक्ष ने कुटे को मार कर गिरा दिया कि दूस की तलवार उसमत जानवर की शरीर में गहरे धंसकर अटक गई यहीं चोटा सा आफसर वे दूसरे कुटे चाहते थे एक कुटे ने बगल से निर्दैता पुरवक आकरमन किया और अपने जबडे में दक्ष के नाएं हाथ के अगले भाग को पकड़ लिया दक्ष पीड़ा में तीवरता से चीक पड़े किंतु उन्होंने तलवार नहीं चोड़ी और अपने हाथ को चुड़ाने का भर सा खियत ने करने लगे एक अन्य कुटे ने दक्ष की बाएं पाउं को काट खाया उसके पाउ को कुछ मांस तक को उसके जबडे में निकल गाया था राजकुमार को संकट में देखकर प्रवतेश्वर क्रोध में चलाया और उसने तलवार लहरा कर उस futures के शरीर के दो टुकुडे कर दिये अपनी संख्या तेजी से घटे देख वे कुट्टे चिलाते हुए पीछे हटकर भाग खड़े हुए धक्ष वीरिनी ने कहा जैसे ही वो अपने गिरते हुए पती को सहारा देने दोड़ी थी उनके कई घावों से तेजी से रक्त बह रहा था पिशेश कर पाउं से कुट्टे ने अवश्य उनकी किसी प्रमुक नस को काट खाया था परवतेश्वर ने तुरंद ही अपना आपात कालिन शंक बजा दिया पारगमन ग्रह पर उसकी ये ध्वनी पहुच गई सैनिक एमम सास सदल कुछ ही मिंटों में उसके पास होगा परवतेश्वर ने अपना अगवस्तरम दक्षी की जांक पर कसकर बान दिया ताकि रक्त का बेना कुछ कम हो सके उसके बाद उसने घायल इस्तरी को राजशाही दल के समीब रख दिया पिता श्री क्या ठीक है अपने पिता का हाथ अपने हाथ में रखकर सती ने धीमे से पूछा मुझे छोड़ो सती दक्ष ने चिला कर कहा तुम क्या सोचती हो तुम क्या कर रही थी हमेशा ही लाड़ प्यार करने वाले अपने पिता की उस हिंसक प्रतिक्रिया को देखकर सती चुप रहे गई किस ने तुमको नायक बनने के लिए कहा था दक्ष ने गुस्ते में कुल बुलाते हुए डाटा यदि तुमको कुछ हो जाता तो मैं क्या करता मैं कहा जाता और तुमने किस के लिए अपने प्राल संकट में डाले थे उस इस्त्री के जीवन की रक्षा से क्या अंतर पड़ जाएगा उस डान टपड से विक्षित होकर सती निरंतर नीचे की और देख रही थी वो प्रशंसा की आशा कर रही थी पारगमन ग्रह के सैनी के अमम स्वास्ति कारी करता तब तक वहां पहुच चुके थे उन्होंने द्रतकाल ही प्रभावी ढंग से दक्षि के बहते हुए रखते पर नियंतर पालिया परवतेश्वर अमम सती के हलके फुल के घावों को मरहम पट्टी लगा कर विदक्ष को रोगी ले जाने वाली पालकी में रखकर चल पड़े उनके घावों को राजिसी वैद को देखना आवश्यक था जब सती ने देखा कि उसके पिता को ले जाया जा रहा था तो वो जड़वत खड़ी रह गई थी यह सोचते हुए कि उसके क्रत ने कितनी हानी पहचा दी थी वो संकट में पड़ी एक इस्त्री की रक्षा करने का प्रयास कर रही थी क्या ये प्रभुश्री राम की प्रात्मिक सिक्षा नहीं थी कि सबलगा करताव है कि वो नेर्बल की रक्षा करे तभी उसे अपने कंधे पर एक कोमल स्पर्ष कानुभव हुआ वो मुडी तो सामने परवतेश्वर थे उसके पिता के संजीदा अंगरक्षक आश्रे जनक रोप से उनके मुख पर कभी कभी आने वाली एक मधूर मुस्कान थी मुझे तुम पर गर्व है मेरी बच्ची परवतेश्वर ने धीमे स्वर में कहा तुम प्रभु श्री राम की सची शिश्या हो सती की आखोव से सहता अश्रुधारा बह निकली उसने तुरंत ही दूसरी ओर देखा सोयम पर नियंतरन करने में थोड़ा समय लेते हुए उसने सिरु उठा कर एक ठकी हुई मुस्कान के साथ उस विक्ति को देखा जिसे वो पित्र तुले पुकारते हुए पढ़ने और बढ़ने वाली थी एक जटके के साथ वो वर्तमान में आ गया जब प्रवतेश्वर ने एक पच्छी का स्वर सुना उसने घेरे के चारो और दृष्टे दोड़ाई उसकी आँखे इस पुरातन याद से भीगी हुई थी उसने अपने दोनों हाथ जोड़कर प्रातना के मुद्रा में हुस्पसा कर कहा वो आपकी सची शिश्या है प्रवुश्री राम उसकी रक्षा करें शिप को समय का पता नहीं था जिसे वो पित्रतुल ले पुकारते हुए पलने और बढ़ने वाली थी उसने कोमलता से सहमती में सिर हिलाया था एक जटके के साथ वो अर्तमान में आ गया जब प्रवतेश्वर ने एक पच्छी का स्वर सुना उसने घेरे की चारो और दृष्टी दोडाई उसकी आखे इस पुरातन याद से भीगी हुई थी उसने अपने दोनों हाथ जोड़कर प्रातना के मुद्रा में फुस्फुसा कर कहा वो आपकी सची शिश्या है प्रभुश्री राम उसकी रक्षा करें शिव को समय का कुछ पता नहीं था जब बहुत से लोगों की जीवन पर संकट के बादल मनरा रहे थे तो इस पश्ट था कि एक छोटे से कारप्रहर कंदील को सही समय के लिए तयार करने के लिए शान्ती से बैठा हुआ था वो किसी प्रकार की धूनी नहीं देने होना चाहता था जो सती के विश्राम में कोई विगने डाले सती ने उसका हाथ कसकर पकड़ा हुआ था उसके अत्यधिक जोर भरे बदन से निकलती जलन के ताप के बाद भी शिव ने अपना हाथ धटाया नहीं था उस अत्यधिक ताप के कारण उसकी हथेली पसीने से तर थी उसने प्रेम पूरवक सती को देखा और अत्यन थी दबे स्वर में फुसपुसा कर कहा या तो तुम मेरे साथ रहो या फिर मैं भी तुम्हारे साथ ही इस दुनिया को छोड़ दूगा ये वी कलप अब तुम्हारा है तब ही अचानक ही उसने थोड़ा सा जटका अनुभव किया उसने नीचे देखा तो सती का हाथ थोड़ा खिसका जिसके कारण उनके जुड़े हुए हाथों के मद्ध से पसीना नीचे बह निकला ये कहना असंभव था कि पसीना कहां से आया था ये सती का है या मेरा शिव ने ततकाल ही अपने दूसरे हाथ से सती के माथे को इस परश किया वो अब और अधिक ताप से जल रहा था किन्तो उसकी कनपटी पर पसीने की छोटी छोटी मणियों जैसी बूंदे आनी प्रारंब हो गई थी शिव के मन में प्रसनता कि एक बोचार ने उसके सिर से पाउता कि एक सिरहन सिला दी भगवान ब्रह्म देव की कृपा से आयरुमती ने विश्वे के साथ धीमे स्वर में कहा मैंने अपनी जीवन में इस प्रकार की घटना कभी नहीं देखी है वो सती के बिस्तर की बगल में खड़ी थी अब ये तक सोई हुई सती पसीने से तर होती जा रहे थी उसके कपड़े और बिस्तर गीले हो चुके थे परवतेश्वर उसके बगल में खड़ा था उसका मुक आशा की चमक लिए हुए था अगनिबार का जुर कभी नहीं चूटता है स्तब्द आयरुवती ने कहना जारी रखा ये चमतकार है शिव ने स्विर उठा कर उपर देखा उसका जहरा प्रसंदता से ऐसा दमक रहा था जैसे वो अपने अस्तितु में होने के कारण से उबर चुका था पवित्र जील सोमरस पर क्रपा रखे है परवतेश्वर ने देखा कि सती का हाथ शिव के हाथ में जगड़ा हुआ था किन्तो उसने कुछ कहा नहीं उस छण के आनंद ने अंतता उसे उसकी सहज प्रतिक्रिया वाले मन को रोकने में सफलता पाई जो उसे उस भूमी के नियमों के अनुसार अस्विकार तत्थे पर उबलने पर विवश कर देता था प्रभू हमें शीगरता से इन्हें इसनान करवाना होगा आयरुवती ने मर्दूरता से कहा सुएद को आवश्यक रूप से हटाना होगा हाला कि ये देखते हुए कि उनके घाव में पानी ना जाए मेरी परिचारिकाओं को ये काम करना होगा शीव ने सिर उठा कर आयरुवती को देखा और सिर हिलाया वो कुछ भी समझा नहीं और उससे समझने के आवशक्ता भी नहीं थी आयरुवती एक निपण वायते थी हाँ तो प्रभू आयरुवती ने कहा इसका आर्थ है कि आपको कमरे से बाहर जाना पड़ेगा निसंदे शीव ने कहा जैसे ही वो खड़ा होकर जाने को हुआ तो आयरुवती ने कहा प्रभू आपके हाथों को भी अच्छी तरह से धोने के आवशक्ता होगी शीव ने नीचे सती के पसीने को देखा उसके बाद उसने आयरुवती को देखा और सहमती में सिर हिला कर कहा मैं अभी ततकाल ही ऐसा करूँगा ये चमतकार है सती अगनिवार से आश्ता कोई भी बच नहीं पाया है आयरुवती ने दीप्तिमान मुख से कहा मैं सच कहूंगी मैंने तो आश्रा ही छोड़ दी थी ये तो प्रभू की आस्ता है जिसने आपको जीवित रखा सती नए धोई हुए कपड़े को पहने बिस्तर पर लेटी हुई थी उसके चेहरे पर चिर परशित मुस्कान थी एक नया बिस्तर लगाया गया था जिसमें धुली हुई एवं विसंक्रमित चादरे बिची थी सोमरस द्वारा उत्सर जित सभी प्रकार के विशैले सुएदों के अंच तक मिटा दिये गये थे अरे नहीं संकोच से भरे शिव ने कहा मैंने कुछ नहीं किया ये तो सती के लड़ने की च्छमता ने उसे बचा लिया है नहीं शिव ये आप थे मैं नहीं सती ने शिव के हाथ को यतावत पकड़े हुए कहा अब उसकी पकड़ में कोई संकोच नहीं था आपने मेरी कई बार और कई स्तर पर रक्षा की है मैं नहीं जानती कि आपके इन रिणों को चुकाने का प्रारंभ भी कर पाऊंगी या नहीं ये दुबारा ना कहकर कि तुम्हे कुछ चुकाना भी है सती की मुस्कान और खेल उठी और उसने शिव की हतेली को और कसकर पकड़ लिया पर वतेश्वर ने उन दोनों को निराश होकर देखा अब वो इनके इस प्रकार खूले प्रेम प्रसंग के प्रदर्शन को देखकर आप रसने था ठीक है फिर आयुर्वती ने अपने हाथों से ताली बजा कर कहा जैसे ही उस कतांश के समाप्तोने का संकेत दे रही हो वैसे तो मेरी इच्छा है कि आप लोगों के मद्दे बैटकर धेर सारी बाते करो किन्तो मुझे बहुत काम करने है क्या काम शिवन ने ठीठोली करते हुए का आप एक अद्बुत वैदे हैं आपके पस आसाधरान सहायक दल है मुझे पता है कि प्रतेग घायल विक्ति को बचाया जा चुका है अब इसके बाद आपके लिए और कुछ काम नहीं बचता कार्य है प्रभू आयरुवती ने एक मुस्कान के साथ कहा मुझे इसे भी आकड़ों में भरना है कि कैसे सोमरस अगनिबार का उपचार कर सकता है देवगरी पहुशने पर मैं स्वास्त परिश्यत में इसके बारे में प्रिस्तुति करण दूँगी ये एक बड़ा समजार है हमें सोमरस के उपचार करने वाले गुणों पर शोध करना चाहिए बहुत सारे काम है जो मुझे करने है शिव प्रेम पूर्वक आयरुवती को देख कर मुस्कुराया सती ने धीमे स्वर में कहा धन्यवाद आयरुवती जी सास्त्र लोगों की तरह मेरा जीवन आप पर उधार रहा आपको कुछ करने के आशकता नहीं है सती मैंने मातर अपना कर्तव ये निभाया है उसके बाद आयरुवती ने जुख कर आपचारे एक रूप से नमस्ते किया और कमरे से बाहर चली गई ऐसा है कि मुझे परवतेश्वर अजरमी ढंग से बढ़ बढ़ाया और कमरे से बाहर चला गया परवतेश्वर को ये देख कर राश्चरे हुआ कि आयरुवती बाहर उसकी प्रितिक्षा कर रही थी वो पहरोदारों से एक सुरक्षित दूरी पर खड़ी हुई थी आता हूं कि कुछ भी कहने के लिए उचित समय नहीं है किन्तु जब उप्योक्त समय होगा मैं इस विश्य को अवश्य उठाऊंगा नहीं आपको ऐसा नहीं करना चाहिए आप ऐसा कैसे कह सकती है पर वतेश्वर ने ऐसे पूछा जैसे उसे गहरा सत्मा लगाओ आप एक ऐसे परिवार से आती है जहां विद्रो के समय एक भी स्वधर्म त्यागी ब्रामर नहीं था प्रभु श्री राम ने बल देकर कहा था कि नियम का कड़ाई से पालन करना चाहिए उन्होंने बार-बार ये प्रदर्शिन किया था कि वे भी नियमों से परे नहीं थे शिविक अच्छे वेक्ति हैं किन्तु वे नियम से परे नहीं हो सकते हैं असल में कोई भी नियमों से परे नहीं हो सकता अन्यता हमारा समाज ही नष्ट हो जाएगा आपको तो सबसे पहले ये जानना चाहिए मैं मात्र ये जानती हूँ आयरुवती ने द्रण निच्चे होकर कहा यदि नील कंठी से उचित समझते हैं तो ये उचित है परवतेश्वर ने आयरुवती को ऐसे देखा जैसे उसे पहचानता नहीं हो जिस इस्त्री ने आज तक समस्ते नियमों का अनुसरण बिना किसी अपवाद से किया था वो ये इस्त्री नहीं हो सकती थी परवतेश्वर शिव का आदर करने लगा था किन्तो वो आदर संदेह रहित आस्था में नहीं परिवर्तिस हो सकता था वो इस बात पर विश्वास नहीं करता था कि शिव वो व्यक्ति था जो प्रभुश्री राम के अधूरे कारियों को पूरा करेगा प्रविदेश्वर की दृष्टी में मातर प्रभुश्री राम ही उस असीम आग्या पालंता के अधिकारी थे और कोई नहीं वैसे भी आयरुवती ने कहा मुझे जाना है मुझे एक सिधान्त के बारे में चिंतन करना है वास्तों में शिव ने पूछा मिलोहा में ये आवश्यक नहीं कि समराट का सबसे बड़ा बेटा ही उसका अत्रदिकारी बनेगा हाँ सती ने उत्तर दिया शिव और सती ने पिछले सब्ता कई घंटे महत्वण एवं सांसारिक बिश्यों के बारे में बाचीत करने में बिताये थे सती स्वस्तों तो हो रही थी किन्तो अभी भी बिस्तर से उठ नहीं पाई थी राजिसी काफिले ने कौंज में ही पड़ाव डाल दिया था जब तक कि सभी घायल चलने की आवस्था तक भले जंगे न हो जाए लोथल की यात्रा रद कर दी गई थी शिव और प्रवदेश्वन ने निर्ने लिया था कि जैसे ही सब घायल अच्छे हो जाएं वो प्रेम पूरवक मुस्कुराई और उसने कहना जारी रखा ऐसा है कि लगबग 250 साल पहले तक मिलूहा में राजाओं की संतान उनकी पैदाईश नहीं होती थी बल्कि मैका विवस्था से आते थे अथा उस समय उनकी सबसे बड़ी संतान के बारे में जानने का प्रश्नी नहीं उड़ता था हम मातर इतना जानते थे कि वो उनका पहला दत्तक पुत्र था बात बिल्कुल सही है किन्तु इसके अच्रिक्त ये भी आवश्रक नहीं था प्रथम दतक पुत्र ही उत्रादिकारी बनेगा इस्थिरतावयम शांती के लिए ये एक और नियम था जो प्रभुष्री राम ने स्थापित किया था आप देख सकते हैं कि पुराने युग में कई राजशाही परिवार हुआ करते थे जो चोटे चोटे राजियों पर शासन किया करते थे ठीक है शिव सती की बात पर जितना ध्यान दे रहा था उतना ही उसके गालों में पढ़ रहे सम्मोहित कर देने वाले गड़े पर भी दे रहा था ये राजा संभवता हमेशा ही युद्धिरत रहा करते होंगे ताकि कोई एक सम्मराण बन जाए चाहे वो कितने ही कम समय के लिए क्यों न हो स्पष्चता सती प्रभुष्री राम के पूर्व राजाओं की मुर्खता पर सिर हिलाते में मुस्कुरा कर बोली वैसी ये लगभख हर जगा ही है शिव ने अपने देश में होने वाले निरंतर युद्धों को याद करते हुए कहा राजाओं के मध्य आधिपत्य के लिए किये गए युद्धों ने अनीक अनावश्चक और विर्थ के युद्ध करवाए जिनमें आम नागरिकों को सबसे अधिक कष्ट उठाना पड़ा था सती ने कहना जारी रखा प्रभु श्री राम ने अनभव किया कि राजाओं के आहम कित्रुष्टी के लिए आम नागरिकों का कष्ट जेलना अनावश्चक और मुर्खता पूर था उन्होंने एक विवस्था बनाई जिसमें एक राजसभा अर्था शाशन करने वाली परिशद बनाई गई उसमें ब्रामणों एवं छत्रियों के कुछ विशेश पदों के लोग भी शामिल किये गए जब भी किसी समराट का निधन होता था अत्वा वे सन्याज ग्राण करते थे तो ये परिशद छत्रियों में से किसी एक को समराट चैनित करती थी जो सेनापती या उससे उच्च पदस्थ हो इस नेड़ने का विरोध नहीं किया जा सकता था और भंग भी नहीं किया जा सकता था मैंने पहले भी कहा था और मैं पुना कह रहा हूँ शिव ने बड़ी मुसकान के साथ कहा प्रभु श्री राम अत्यदिक प्रतिभाशाली थे हाँ वे अवश्य थे जै श्री राम सती ने उत्सा पुर्वक कहा जै श्री राम शीव ने दोह राया लेकिन ये बताओ कि तुम्हारे पिता ब्रह्मनायक के बाद कैसे समराड बने महराज तो पूर उस समराड के सबसे बड़े पुत्र हैं वे चैनित हुए थे उसी प्रकार जैसे मेलुहा में अन्य समराड चुने जाते थे वास्तों में देखा जाये तो मेलुहा के इतिहास में ये पहली बार हुआ था जब शासन करने वाले समराड के पुत्र को समराड चैनित किया गया था लेकिन तुम्हारे दादा जी ने तुम्हारे पिता जी को चैनित होने में साहिता की थी मैं इस बारे में निश्चित रुप से नहीं बता सकती मैं जानती हूँ कि मेरे दादाजी, मेरे पिता को समराट बनते देखना पसंद करते थे किंतु मैं ये भी जानती हूँ कि वे एक महान रेक्ती थे जो मेलुहा के नियमों का पालन करते थे और उन्होंने खुले रुप में ऐसा नहीं किया होगा एक महान रिशी भ्रगु हुआ करते थे जो समराज में हर जगा सम्मानिय है उन्होंने मेरे पिता के चैन में बहुत सहायता की थी कोमलता से अपने हाथ सती के मुख पर फिरते हुए शिव मस्कुराया सती ने आखे बंद कर ली उसके शरीर में उस इस पर्ष से आनंद प्रदायक सम्वेदना उगरी उसका हाथ सती के मुख से उतर कर उसके बदन से उतरता हुआ पुना सती के हाथ पर आकर थम गया उसने सती के हाथों को हलके से दबाया दक्ष और रिशी भ्रगु के संबंदों के बारे में शिव और प्रश्न पूछने ही वाला था कि तभी अचानक द्वार खुला अक्तियदिक ठके मांदे दक्ष ने प्रवेश किया उसके पीछे वीरिनी और कनकला थे शिव ने तच्छन ही अपने हाथ को खीच लिया इससे पहले कि दक्ष देख पाता कि वो कहां रखा हुआ था गिन्दो दक्ष ने हाथ को खिसकते देख लिया था पिदाच्री आश्यरे चकित सती चिलाई सती मेरी बच्ची सती के बिस्तर पर जुकते हुए दक्ष ने गहरी सांस छोड़ी वीरिनी दक्ष के पास में जुकी और उसने भी प्रेम पूर्वक अपनी पुत्री के मुख पर हाथ फेरा वो रो रही थी कनकला दौर पर ही रहे गई थी उसने शिव को एक आपचारिक नमस्ते किया शिव ने उसके नमस्ते का उत्तर एक दीबतिमान मुस्कान के साथ दिया परवतेश्वर एव मायुर्वती कनकला के साथ खड़े होकर प्रतिक्षा कर रहे थे तिराश्राही परिवार को उनके नीजी छोड़ों में एकांत परदान करना चाहते थे नंदी वीरभद्र और कृतिका उनके पीछे खड़े थे एक सहायक राजशाही दंपती के लिए दो कुरसियां ले आया उसने उन्हें बिस्तर के बगल में लगाया और तच्छणी बाहर चला गया दक्ष वीरिनी और कनकला दो हजार सैनिकों के साथ उसी समय देवगरी से निकल पड़े थे जैसे ही उन्हें ये समचार प्राप्त हुआ कि सती गायला वस्ता में थी उन्होंने सरस्वती नदी को पार कर दिनरात लगातार चलते हुए कौँच की आतरा की थी मैं ठीक हूँ पिता श्री सती ने अपनी माता के हाथ को नम्रता से पकड़ कर कहा अपनी माता की और मुलकर उसने कहना जारी रखा सच में कहती हूँ मा मैं बहुत अच्छा महसूस कर रही हूँ मुझे एक सप्ता और समय दीजे और मैं आपके लिए निर्थे का प्रदर्शिन करूँगी शिव सती की बास सुनकर मुस्कुराया दक्ष एमम वीरिनी की एक दुर्बल हंसी फूट पड़ी अपने पिता की और देखते हुए सती ने कहा मुझे शमा करने पिता श्री मैंने आपके लिए बहुत विपत्ती खड़ी कर दी है मैं जानती हूँ कि कई महत्तपूर काम पड़े हैं और आपको यहां आना पड़ा विपत्ती दक्ष ने पूचा मेरी बच्ची तुम मेरा जीवन हो तुम मेरी खुशी का स्रोत हो और इस समय तुम कलपना भी नहीं कर सकती कि मुझे तुम पर कितना गर्व है वीरिनी ने जुक कर सती के लिलाट को चूम लिया मुझे आप सब पर गर्व है दक्ष ने मुड़कर परवतेश्वर एम आयुर्वती की और देखते हुए कहना जारी रखा गर्व इस बात पर भी कि आप लोगों ने प्रभू का साथ उस कार में दिया जो हमें करना ही था हमने वास्तों में एक तरासद आकरमन को पराजित किया है आप इसकी कलपना भी नहीं कर सकते कि इस गटना ने समस्त सामराज में कितनी उत्तेजना भर दी है दक्ष आराम पहुचाने वाले धंग से सती के हाथों पर थपकी देते हुए और शिव की और मुड़ गया धन्यवाद प्रभू हमारे लिए संखर्ष करने का बहुत बहुत धन्यवाद हमें पता है कि हमने सही वेक्ती पर आस्था किये शिव कुछ बोल नहीं पाया वो असाहजता में मुस्कुराया और दक्ष की आस्था को मानते हुए सहमती में सिरह लाया और शिष्टा पूरवक नमच्टे किया आयरुवती के और मुड़ते हुए दक्ष ने पूछा अब ये कैसी है मुझे बताया गया है कि आप पूर्ता स्वस्त हो जाने वाली है जी हां महराज आयरुवती ने कहा एक सब्ता के अंदर ये चलने लगेंगी और तीन सब्ता में इस घाओ की याद के नाम पर मातर अपने दोनों हाथों से अपने कानों को छुआ जैसे वो इस प्रशंसा की अधिकारनी ना होने पर बुरी शक्तियों से बचने का प्रयास कर रही हो बहुत से वैद मुझसे बहतर हैं किन्तु इस प्रकरण में ये चमतकार प्रभु नीलकंट खा ता मेरा नहीं प्रकट कोई उपचार नहीं है महराज किन्तु प्रभु ने आज छोड़ने से इंकार कर दिया ये नहीं का विचार था कि इन्हें सोम्रस दिया जाए दक्ष ने कृतकिता भरी मुस्कान के साथ शिव की और मुड़कर कहा मुझे आपको एक और बात के लिए धनिवात करना है प्रभु दक्ष ने कहा आप सच में नीलकंठ के लायक हैं असल में आप महादेव के लायक हैं हक्का बक्का हुए शिव ने दक्ष को देखा तो उसका भाव सच में गंभीर था वो जानता था कि इसके पूर्व महादेव अठाद देवों के देव कौन थे वो कभी इस बात को नहीं मान पाया था कि वो भगवान रुद्र के साथ तुलना करने योग्य था उसके कर्म उसे इसकी अहरता नहीं देते थे नहीं महाराच आप मेरे लिए बहुत उचा बोल रहे हैं मैं महादेव नहीं हूँ आप ही महादेव हैं प्रभू कनकला और आयरुवती ने लग प्रभू के सामने बान का वार सहने के लिए छलांग क्यों लगई तुम्हें तो पौराणी गाताओं पर विशास नहीं था तुम्हें निलकंठ में आस्ता कभी नहीं थी जितनी मुझे है तब तुमने प्रभू के लिए अपने जीवन को जोखिम में क्यों डाला सती ने प्रदिक्षा कर रही थी कि वे खड़ें और शिव से बात करें दक्ष अचानक ही खड़ा हो गया और बिस्तर की दूसरी और शिव की और आपचारिक नमस्ती के मुद्रा में हाद जोड़ कर गया चेकित शिव ने उठकर अपने सिर को थोड़ा जुका कर दक्ष के नमस्ते का उसी प्रकार आपचारी क्रुप से हाद जोड़कर उत्तर दिया प्रभु संभवता ये पहली बार हुआ है जब मेरी पुत्री की जिवा मेरे समक्ष हिली नहीं है दक्ष ने कहा और मैं इतने समय में आपको भी समच चुका हूं आप हमेशा दूसरों को कुछ देंगे कि तो अपने लिए कुछ मांगेंगे नहीं इसलिए यहां मैं अपनी ओर से ही प्रारंब करूँगा शिव अपनी तियोरी चड़ा कर दक्ष के और गहरी दरश्टी से देखा मैं आपसे जूट नहीं बोलूँगा प्रभू दक्ष ने कहना जारी रखा नियम के अनुसार मेरी पिता को ही दोशी माना जाए मेरी पूत्री को इस नियम में के अनुसार ही विकर्म के शरी में रख दिया गया था शिव ने दक्ष और दक्ष ने कहना जारी रख्था मैंने उसे कभी भी कोई भी गलती करते नहीं देखा है जहां तक कि वो किसी के बारे में गलत सोच भी नहीं सकती है वह एक बहुत अच्छी इस्तरी है मेरे विचार में जो नियम इसकी भरत्सना करता है वह अनुचित है किन्तों मैं मात्र स समराथ हो मैं नियम को बदल नहीं सकता परवतेश्वर ने क्रोध में आखे तरेर कर दक्ष को देखा वो दुखी था कि उसने एक ऐसे समराथ के साथ काम किया जो विधी को इतनी निकृष्टता से देखता था ये मेरे हरदय को कुचल कर रख देता है कि मैं अपनी पुत्री क को एक खुशी का जीवन नहीं दे सकता जिसकी वो पात रहे दक्ष ने सुभक्ते होए का उसके जैसी भली आतमवाली के साथ होने वाले प्रते दिन के अपमान से मैं उसकी रक्षा नहीं कर सकता हूं मातरा आप से सहायता की उमीद है रख सकता हूं आप नियमों से परे हैं, आप नियम में परिवर्तन कर सकते हैं, यदि आप चाहें तो आप उसका अधिरोहन कर सकते हैं, व्याकुल परवतेश्वर ने दक्ष को कुरुद दृष्टी से देखा, कैसे एक समराठ नियमों के प्रती इतना उपिक्षा पूर्ण हो सकता था, उस कुछ ही छण में समराठ सती का हाथ उसके हाथ में देने को तैयार होने वाले थे, समस्त भावनाय शीव के बदन में एक लहर की भाती दौर पड़ी, उसके मुक पर भाव विभोर कर देने वाली प्रसंदता जलक रही थी, उसने बोलने का प्रयास किया कि उसका गला भरा वो नीचे जुका उसने सती का हाथ बहुत ही कोमलता से अपने हाथ में उठा लिया, उसे अपने होठो तक लाकर उसे अत्यंती प्रेम पूरवक चूम लिया, उसने दक्ष को देखा और अत्यंती धीमे स्वर में कहा, मैं इसे आप से दूर नहीं होने दूँगा, कभी भी पूरी तरह से भोचकी हुई सती ने शिव को गहराई से देखा, पिछले सब्ता उसने प्रेम करने का दुसाहास किया था, लेकिन उसने कभी भी आशा रखने का दुसाहास नहीं किया था, और आज उसका कभी न पूरा होने वाला था, वो उसकी पत्नी बनने वाली थी, अत उसने दक्षी और देखा, जिसे वो उसे छमा कर देने के लिए इच्छुपती आयर्वती और कनक्ला ने कमरे में प्रवेश्किया और समराट महारानी शिव और सती को बधाई दी नंदी कृतिका और वीर्भत्र ने सुना तो वो एक खुशी से उचल पड़े थे परवतेश्वर अपनी जगा पर जडवत खड़ा था, वो प्रवु शिर्राम के तरीकों के इस अनादर से छुद था अन्दता शिव ने स्वयम पर नियंतर पा लिया, अच्छी तरह से सती का हाथ थामकर उसने दक्ष किया और देखा और कहा लेकिन महराज मेरी एक शर्थ है, जी हाँ प्रवु, विकर्म नियम इसमें परिवर्तन के आवशकता नहीं है प्रवु, दक्ष ने कहा, यदि आप मेरी पुत्री से विवाह का नियम आपको रोक नहीं सकता है फिर भी शिव ने कहा, इस विधी को बदलने के आवशकता है, निसंदी इसके आवशकता है प्रवु, दीप्तिमान दक्ष ने कहा, कानकला के और मुड कर उसने कहना जारी रखा ये बताते हुए कि अब से कोई राजशाही इस्त्री जो मुर्थ शिश को जन्म देती है वो विकर्म की श्रेणी में नहीं रखी जाएगी, ये गोश्रा तयार कीजिए, जो निलकंठ द्वारा हस्ताक श्रित होगी नहीं महराज, शिव ने टोक कर कहा, मेरा ये मतलब नहीं था, मैं चाहता हूँ कि समस्त विकर्म विधी को ही समाप्त कर दिया जाना चाहिए, अपसे कोई भी विकर्म नहीं होगा, बुरा भाग किसी पर भी अगात कर सकता है, इसके लिए उसके पूर जन्म को दोशी ठहरा मुर्खता है, परवतेश्वर ने शिव को आश्चरे से देखा, यद्देपी वो प्रभु श्री राम के विदियों में एक अल्प विराम का परिवर्तन भी पसंद नहीं करता था, फिर भी प्रभु श्री राम के मौलिक सिध्धानत का शिव द्वारा पालन करने को उसमें प्रशंसनी अमाना, विधी सब पर लागो होनी चाहिए, समान रूप से एवं उचित रूप से बिना अपवाद के, हाला कि दक्ष ने शिव को सदमे से घूरा, ये असंभावित था, अन्य मेलूहा वासियों की भाती वो भी विकर्म को लेकर अंद विश्वासी था, उसकी जब आप उस पर हस्ताक्षर कर देंगे तो वो विधी बन जाएगा, मेरी पुत्री के खुशी के दिन फिर से आने वाले हैं, दक्ष ने अत्यंत प्रफुलित होते हुए कहा, और कनखला की और मुड कर बोला, जब हम देवगिरी पहुचा है तो मैं वहाँ एक भव आयोज को को बुलवाईए, खर्च में कोई कमी मत छोड़िये, दक्ष ने शिव की और उसकी सहमती की आशा में देखा, शिव ने सती की और उसकी प्रसनता भरी मुस्कान और उसकी गालों में पड़े छोटे छोटे अती सुन्दर गंडों की प्रशनसा करते हुए देखा, उसके से कोई अंतर नहीं पड़ता, कि वो एक साधारान समाहरो हो, अथ्वा अत्यंत भाव्या, आती सुन्दक, दक्ष अत्यंत प्रफुलित था, अध्याय उन्निस, प्रेम संपादित हुआ, तीन सब्ता के बाद जब राजशाही काफिला देवगिरी पहुचा तो वहां उत्स विभिन प्रकार के वैवाहिक अनुष्ठान एवं समारो साथ दिनों तक चलने वाले थे, और प्रते एक दिन प्रचुर मात्रा में अनिक प्रकार के आयोजनों की व्यवस्थाएं कर दी गई थी, सामाने तह सूर वंशियों के सैयमी मानकों के विपरेत नगर को प्रणों पर उत्सव का चटक रंग चाड़ा हुआ था, सड़क पर नीले रंग के नए खपरेल लगा दिये गए थे, इस धूमधाम की दावत में नगर के सभी भोजनालेयों में प्रशासन की और से सहायता प्रात निश्लक भोजन की व्यवस्था की गई थी, सामराज्य क पैसे से सभी मकानों को इस प्रकार रंगा गया था, जैसे एक दिन पहले ही नगर की स्थापना हुई हो, बड़ी शीगरता से सरस्वती नदी के दूर वाले छोर से एक बड़ी नहर खोदी गई थी, जहां से नदी की एक धारा को मोड़ दिया गया था, जैसे ही पानी उस प्रवेश कर रहा था, तो वहां पर विशालकाय च्छनी लगाई गई थी, जिसमें लाल रंग मिला हुआ था, और जहां से उस नहर का पानी वापस नदी में मिल रहा था, तो वहां पर भी एक च्छनी लगाई गई थी, ताकि स्वच्छ पानी नदी में पुना वापस प् सुर्वंशी राजशाही लाल रंग से सज्जित उस विशालकाय आदरपूर्ण स्वास्तिक को सम्मान पूर्वक देख सकता था तीन विदिकाओं के लिए सुरक्षा के दृष्टिकोंट से कलदार पुलों पर बनाये गए कुछ कटीले खंबों को हटा दिया गया था समराज जिसे कुलीन परिवारों को इस उत्सवों में प्रतिभाग करने के लिए आमंत्रित किया गया था इस अति महात्पूर्ण अवसर पर राजिपाल से लेकर विज्ञानिक तक सेनेपतियों से लेकर कलाकारों तक और यहां तक कि सन्यासियों के भी सभी उच्छ पदस् में होने वाले अत्रिक्त व्यापार के लिए भुना लिया था ब्रहस्पति मंदार परवत्वर्ण से बड़ी ठाट बाट से अपने संगी साथियों के साथ आया हुआ था मंदार परवत्वर मातर धाचानुमा अरिश्णेमी सैनिकों के दल को उसकी सुरक्षा के लिए शिर्वात प्राप्त किये जाते थे और ऐसा आयोजन जो सहस्त्राब्दी का विवाह हो तो ऐसे महात्रपूर्ण छड़ों में उनकी स्विक्रती आवश्यक थी हाला कि वो विशेष्ट पूजा उनके युद्धा बन जाने के कारण आयोजित की गई थी दक्ष ने एक सुवक्ता की भाती इसके कारणों के विवरन दिये मेलुहा वासी निलकंठ एवं राचकुमारी के विवाह का किवल उत्सव ही नहीं मना रहे थे बलकि वे उन तुच्छ त्रासद कारियों की कौंज में पराजय का भी उत्सव मना रहे थे उसके अनसार कौंज की गौंज स्वधी पासियों के हरदयों में गहराई से गुझाय मान होगी सुर्वश्यों का प्रतिशोद प्रारम हो चुका था उस पूजा के बाद शिव एवं सती के विवा का उपचारिक अनुष्ठान हुआ यद्देपी अभी अनुष्ठान एवं समारोह चल ही रहते लेकिन शिव ने अपनी जान चुड़ाई और सती को साथ लेकर वहां से निकल आया था पवित्र जील की सोगंद शिव ने अपने निजी कमरे के द्वार को बंद करते हुए आश्यरे में कहा ये तो अभी पहला दिन है क्या प्रते एक दिन इतना ही लंबा होने वाला है ऐसा नहीं प्रतीत होता है कि इससे आपको कोई अंतर पढ़ने वाला है आपकी जब इच्छा हुई आप महां से निकल आये सती ने छिरखानी करते हुए कहा मुझे उन समारोहों से कुछ भी लेने देना नहीं है अपनी रस्मों वाली पकड़ी को निकाल कर एक और फेकते हुए शिव ने गुरा कर कहा बारी सासे लेते हुए उसकी और बढ़ते हुए उसने सती को उगरता से घुरा हाँ निसंदे है एक नाटकिये मुद्रा के साथ सती ने उपहास किया निलकंट को ये निर्णे लेने का अधिकार है कि क्या सही है और क्या सही नहीं है निलकंट जो चाहते हैं वो कर सकते है हाँ वो कर सकता है सती ने शरारत भरी ठीठोली की और भाग कर बिस्तर की दूसरी और चली गई अपने अंगवस्तरम फेकते वे शिव उसे पकड़ने के लिए तेजी से उसकी ओर लपटा हाँ वो कर सकता है याद रखना मैंने तुम्हे क्या कहने के लिए कहा था नंदी ने फुसफुसा कर वीरभद्र को कहा चिंता मत करो प्रभू अवश्यनु मती देंगे क्या सती द्वारा उठाये जाने वाले नेंद से बोजिल आँखों वाले शिव ने पूछा उठे शिव सती ने कोमलता से धीमे स्वर में कहा उसकी लटे शिव के चेहरे पर गिरी हुई थी जो इसके गालों से छेड़ खानी कर रही थी सावधानी से सती ने धीमे से कहा क्योंकि शिव ने ललक के साथ सती को देखा नंदी कृतिका और वीरभत्र बाहर प्रतिक्षा कर रहे हैं कुछ महतुमूर बात करना चाहते हैं शिव गुर राया और द्वार के पास चल कर गया उसने तीकी दरिश्टी से उन तीनों को देखा और पूछा क्या है नंदी क्या कोई ऐसी सुन्दर वस्तु तुमारे जीवन में नहीं है जिसे तुम मुझे परिशान करने के बज़ाए इस समय परिशान कर सको आपके जैसा कोई नहीं है प्रभू नंदी ने बहुत नीचे जुकते हुए शालीन नमस्ते के साथ कहा नंदी अब तुम ये मूर्खता बंद कर दो वरना जीवन भर कुवारे ही रह जाओगे शिव ने शरारत की सभी लोग ठाहा का मार कर हास पड़े लेकिन प्रतिका अपने काम के बारे में चिंतित रही वैसे तुम लोग क्या बात करना चाते हो शिव ने पूछा नंदी ने वीरभद्र को जोर से कुनी मारी शिव वीरभद्र के और मुड़ा उसने प्रशन सूचक दृष्टी से देखा भद्र भद्र कबसे तुम्हें मुझे बात करने के लिए इतने लोगों की सहायता क्या शक्ता पढ़ने लगी शिव ने पूछा शिव वीरभद्र घवराहाट में भुन-बुनाया हाँ ऐसा है ये ऐसा क्या है असल में देखिए मैं देख रहा हूं बद्र शिव शिव वो पहले से घवराया हुआ है उसे और मत सताये सती ने कहा उसके बाद विरभद्र के और मुड़कर उसने कहना जारी रखा विरभद्र निडर होकर कहो तुमने कुछ कलत नहीं किया है शिव विर्भद्र भीरूता से फुस फुस आया उसके गाल चुकंदर की तरह लाल थे मुझे अनुमती चाहिए अनुमती दी जाती है शिव को अब तक हसी आ चुके थी तुम्हें जिसके लिए भी चाहिए असल में मैं सोच रहा हूँ कि विवाह कर लो आती उत्तम विचार ह शिव ने कहा बस तुम्हें अब ये करना है कि किसी एक अंधी इस्त्री को तुमसे विवाह करने के लिए मनाना है असल में मैंने पहले से ही एक इस्त्री ढोंडी है विर्भद्र ने हिम्मत जुटा कर कहा इससे पहले कि उसकी हिम्मत पस्त हो जाए और वो अंधी नहीं है अंधी नहीं है शिव की बहुएं शरारत और तरीके से गुलाई में उठी जैसे उसे विश्वास ही ना हुआ हो तब तो वह आवशी एक मूर्ख हिस्त्री है जो अपने अगले साथ जन्मों के लिए एक ऐसे विक्ति के साथ बंदना चाहती जो किसी दूसरे विक्ति से अपन मैं पसंद नहीं करता हूँ उनमें से जो पहली है वो यह है कि कबीले के मुख्या को अपने कबीले वालों के लिए दुल्हन अनमोदित करनी होती है तुम्हें याद नहीं है हम बच्पन में इस मुर्खता भरी परंपरा का कितना मजा कुड़ाय करते थे वीरभद्र ने श शर्यजनक रूप से भाव विभोर होकर उसे देखा और नंदी ने फिर उसे कोहनी मारी कृतिका ने वीरभद्र को देखा उसने एक बहुत ही गहरी सांस छोड़ी जैसे बौड़ी कठिनाई से निकलाई हो वो सती की और मुड़ी उसने मन ही मन कहा धन्यवाद शिव कृतिक लेकिन दिल से हम अच्छे लोग हैं लेकिन आपको कैसे पता लगा वीरभद्र बोला मैंने आपसे पहले कभी नहीं बताया कि मैं इसे प्यार करता हूँ मैं अंधा नहीं हूँ भद्र शिव मुस्कुराया धन्यवाद कृतिका ने शिव से कहा मुझे स्विकार करने के कोई आवशकता नहीं है वैसे मैं आपसे कुछ कहना चाहती हूं कृतिका ने कहा मैंने कभी भी निलकंठी की पौरानी कथा में विश्वास नहीं किया था किन्तु आपने जो कुछ भी देवी सती के लिए किया है यदि वही आप मेलूहा के लिए भी कर सकते तो आप अवश कि पठे इधर आ वीरभदर आगे आया और उसने अनुराग सहित शिव को अलंगन बद किया और फुस्फजाया धन्यवाद शिव मूर्खता मत करो धन्यवाद की कोई आवशकता नहीं है शिव ने मुसकान के साथ कहा वीरभदर की मुसकान और चौड़ी हो गई और सुनो शिव ने बनावटी गुस्से में कहा जब हम अगला चिलम एक साथ पेंगे तब तुम्हें उत्तर देना होगा कि कैसे तुमने एक इस्त्री से प्यार करने का दुसाहस इतने समय तक किया और अपने सबसे अच्छे मित्र से बताया तक नहीं सभी लोग ठहा का मारकर हास माता जी को इस विशेश अनुष्ठान से मुक्ति दे गई थी ये मातर वर्यम स्वसुर के लिए था पंडित पूजा के तयारी कर रहे थे जो कुछ ही छड़ों में प्रारम होने वाली थी बात सही है देखा नहीं आपने आज लगभग 6 दिनों से लगातार समारों हो एवं नहीं, मैं ये नहीं कहूंगा कि इसका 6 दिन की पूजा से कोई संबन्ध है, ब्रहसपति ने कहा, नहीं, कनख्ला ने पूजा, नहीं, ब्रहसपति ने शरार्ति धंग सुपतर दिया, मेरी विचार से इसका गहरे संबंध 5 रातों से है, क्या? आहरवति ने चिला कर कहा, जब इस्त्रियां खिलखिला कर हस्पणी तो ब्रहस्पती ने ठाका लगाया एक सहायक पंडित ने चिढ़कर मुढ करके उन्हें देखा लेकिन जब उसने पैठे हुए ब्रामडों की वरिष्टता देखी तो अपनी खिजलाहट को पी गया और अपनी तयारी में जुड़ ग पंडित ने श्लोकों के आहवान का पुना आरंब किया शीव एमदक्ष दोनों ही आनुष्ठानी घी को स्वाहा का उचारान करते हुए समय समय पर पवित्र अगनी में डालते जा रहे थे दो स्वाहा के मध्य में शीव और दक्ष के लिए परयाप्त समय होता था कि वे एक दूसरे से हलके स्वर में बाचीत कर सकें वे सती के बारे में बाते कर रहे थे और मात्र सती के बारे में ही किसी भी एक निस्पक्ष पर या वेक्षक को ये निर्णाय लेना बहुत कठिन था कि आखिर उन लोनों में से कौन राजकुमारी को अधिक प्रेम करता था पंडित दक्ष के हाथ में बंधे चैनी जाती चिन्वाले बाजूबंद पर पड़ी उस पर वने पशु को देकर शिव भौचका रह गया लेकिन उसकी सहज बुद्धी ने उसे कुछ भी कहने से रोग दिया इस मद्धे दक्ष ने भी मुड़कर शिव के इस अवलोकन को देख लि शिव ने शर्मिंदा होते हुए बुद्बुदा कर कहा मेरे देखने का ये अर्थ नहीं था मेरी छमा याचन उस्तुरिकार करें आप क्यों छमा प्रार्थी हो प्रभू दक्ष ने कहा ये मेरा चैनीत जाती वर्ग है ये हाथ में पहना जाता है ताकि सभी लोग देख सके और मुझे वर्ग इकरत कर सकें लेकिन आप अपने चैनीत जाती वर्ग से कहीं अधिक स्रेष्ट हैं शिव ने नम्रता से कहा आप उसे बहुत अधिक महान है जो ये बाजुबंद प्रतिरूपण कर रहा है हाँ दक्ष मुस्कुराया मैंने सचमुच ही उन वर्ध को दिख रहेंगे शिव सावधानी पूरवक मुस्कुराया इस बाचीत के संबंद में किसी वस्तु ने उससे टीज दी थी उसने एक बर पुर्ण दक्ष के हाथ में उस बाजुबंद को देखा उसमें वर्ण चिन्हें एक साथगी पूर्ण बकरी को प्रतिम्बित कर रहा था जो सबसे नीचे श्रणी का चैनित वर्ग था असल में कुछ लोग इस बकरी के चैनित जाती वर्गों को इतना निक्रिष्ट मानते थे कि उसे धारान करने वाले को पूर्ण च्छत्रिय भी नहीं मानते थे पंडित के मौखिक संकेत को सुनकर शिव पुना पवित्र अगनी की और मुड़ गया कल्ची से और घी लेकर उसने अगनी में डालते हुए उच्चारण किया स्वाहा संद्य के समय अपने नीजी कमरे में एकांत में शिव ने सती से समराठ ब्रह्मनायक एवं उनके पुत्र दक्ष के मद्ध संबंदों के बारे में पूछने का विचार किया था किन्तु ना जाने किस कारान से उसे ऐसा प्रतीत हुआ कि जब वो ये प्रश्ण पूछे तो उसे सावधान रहना होगा विशेश का शब्दों के चैन में समराठ ब्रह्मनायक और तुम्हारे पिताजी के मद्ध किस प्रकार के संबंद थे शिव ने पूछा सतीर शिव के लहराते हुए केश्यों से खेलना बंद कर दिया उसने गहरी सास ली और बहुती धीमे स्वर में कहा कभी कबार वो तनावपून होता था इन दोनों के चरित्रों में अत्यदिक भीनेता थी किन्तु रिशी भ्रगू इस वारतालाव में विग्न पड़ गया क्योंकि दोआर को किसी ने खट-खटाया क्या है शिव गुराया प्रभू दोआरपाल तमन ने घबराहट के साथ घुशना की प्रमुप वैग्यान एक ब्रहसपती जी आये हैं और वे आपसे मिलना चाहते हैं वे हट कर रहे हैं कि उन्हें आज ही रातरी में आपसे मिलना है शिव को ब्रहसपती से मिलना और बाचीत करना बहुत पसंद था लेकिन दोआरपाल को उत्तर देने से पहले उसने सती की और अपनी भौहों को उठा कर देखा सती मुस्कुराई और उसने सहमती में सिरह लाया उसने शिव के ब्रहसपती से संबंद की महत्ता का भान था ब्रहसपती जी को आने तो तमन जैसी प्रभु किया गया मित्र ब्रहस्पती ने कहा इतनी रात में आपको कश्ट देने के लिए छमा प्रार्थी हो आपको मुझसे छमा मांगने की कोई आवशकता नहीं है मित्र शिव ने उत्तर दिया अच्छा तो शिव ने ब्रहस्पती से पूछा ऐसी कौन सी महतपूर बात है जिसने इतनी रात गए आपको अपने बिस्तर से उठा कर यहाने वर विवश कर दिया असल में बात यह है कि मुझे इससे पूर्वाफ से बाचीत करने का अफसर ही नहीं मिल पाया मैं जानता हूँ शिव ने सती के और मुस्कुरा कर देखते हुए का हमारे दिन एक अनुष्ठान से दूसरे अनुष्ठान में ही कट रहे हैं मैं जानता हूँ ब्रासपती ने सहमती में सिर हिलाते हुए का हम सूर्वन्षी अनुष्ठानों को बहुत पसंद करते हैं किन्तु हर हालत पे मैं आपसे विक्तिकर दूप मिलकर बाते करना चाहता था क्योंकि कल प्राता है मुझे मंदार परबत के लिए प्रस्थान करना है क्या आप इन छे दिनों तक जीवित रह गए और एक और दिन भी जीवित रह सकते हैं शिव ने आश्चर चकित होकर पूछा मैं जानता हूँ ब्रासपती ने आखों में सिल्वट डाल कर च्छमा मांगने वाले भाव से कहा मुझे यहां रहना बहुत अच्छा लगता है कि दो एक प्रियोग की तिथी पूर्व से हीता है महीनों से तैयारिया चल रही है मेसोपटामिया से प्राप्तो पदार तैयार कर लिया गया है हम सोमरस की स्थिर्टा का परिक्षन कम जल के साथ करना चाहते है मुझे जाना होगा ताकि मैं सुनिश्चित कर सकूं कि प्रियोग समय से प्रारम बहु सके मेरे अन्यवेग्यानिक यहीं रहेंगे जो आपके साथ होंगे ठीक है शिव ने वेंगपूर्ण वारी में कहा मुझे इस जगत में हर वस्तो के लिए उनके हमेशा दिये जाने वाले सिध्धानतों से बहुत प्यार है ब्राजपती हसा और बोला मुझे सचमुच ही जाना पड़ेगा शिव किन्तो इसके लिए मुझे बहुत खेद है खेद करने की कोई आवशकता नहीं मित्र शिव ने मुस्कुराते हुए कहा जीवन बहुत लंबा है और मंदार परवरत का मार्ग बहुत छोटा आप मुझे से इतनी आसानी से चुटकारा नहीं पा सकते हैं ब्रहसपती मुस्कुराया उसके आँखों में उस विक्ति के लिए प्रेम उमरण रहा था जिसे वो अपना ब्रहता समझने लगा वो आगे बढ़ा और उसने शिव को कसकर बाहों में भर लिया शिव को थोड़ा आश्यर भी हुआ क्योंकि ये वो था जो ब्रहसपती को आलिंगन बद किया करता था और ब्रहसपती मातर उसका प्रतियोत्ति दिया करते थे वो भी अनिश्चितता से मेरे ब्रहता ब्रहसपती ने धीमे स्वर में फुसपुसा कर कहा मेरे ब्राता शिव ने भी धीमे स्वर में बुद्बुदा कर कहा थोड़ा पीछे हटकर लेकिन शिव का हाथ अभी थामे हुए ब्रहस्पती ने कहा मैं आपके लिए कहीं भी जाओंगा यहां तकी पाताल लोग भी जदी आपके लिए सहाय कोआतो मैं आपको वहां कभी नहीं ले जाओंगा मित्र शिव ने हलकी मुस्कान के साथ उत्तर दिया वो सोच रहा था कि वो सयम भी कभी वहां की यातरा का उच्छुट नहीं था जो असुरों का निवास था बाताल लो ब्रहसपती ने शिव के और गर्म जोशी से देखा और मुस्कुरा कर का मैं आपसे शीघर ही मिलने के आशा करता हूँ शिव आप इस पर शर्त लगा सकते हैं फिर सती के और मुड़कर ब्रहसपती ने का अपना ध्यान रखना पुत्री अन्तता मुझे ये देखकर प्रसनता हो रही है कि जिस जीवन के आप अधिकारणे थी वो आपको प्राप्त हुआ है धन्यवाद ब्रहसपती जी अध्याई 20 मंदार पर आक्रमन आप कैसे हमित्र? यह क्या हो रहा है? मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ? बहुत चक्के हुई शिवने पूछा उसने सुयम को मेरू के ब्रह्मा मंदिर में बैठा हुआ पाया उसके सामने वो पंडित बैठा हुआ था जिसे वो कई महीनों पहले तब मिला था जब वो पहली बार उस मंदिर में गया था आपने मुझे यहाँ बुलाया है पंडित ने मुस्कुराते हुए कहा लेकिन मैं यहाँ कब और कैसे आया? यह सुनकर शिव पूरी तरह से हका बका रहे गया था जैसे ही आपको नीद आई पंडित ने उत्तर दिया यह एक सपना है मैं अवशी, शापित होंगा, लानत है आप इतनी अभधर बाते क्यों करते हैं? पंडित ने तेउरी चड़ाई मैं तब ही अभधर बोलता हूँ जब परिस्थितियां वैसी होती है शिव ने बनावटी हसी से कहा अभधर बाते करने में गलत ही क्या है? मेरे विचार से ये अनुचित वेवहार का प्रदर्शन है संभवता ये बताता है कि आपके चरित्र में कहीं कोई कमी है मेरे विचार से ये इसके विपरित अद्भुद्ध चरित्र को दर्शाता है ये दर्शाता है कि आप में अपने मन की बात कहने की शक्ती में निश्था है पंडित ने सिरह इलाते हुए ठाका लगाया चाहे जो भी हो शिव ने कहना जारी रखा चुकि आप यहाँ हैं आप ये क्यों नहीं बताते कि आप लोगों को क्या पुकारा जाता है मुझे ये वचन दिया गया था जब कभी मैं अगली बार आप दोनों में से किसी से भी मिलूँगा तो मुझे बताया जाएगा किन्तो आप हम में से किसी एक से नहीं मिले हैं ये एक सपना है मैं आपको किवल वहीं बता सकता हूँ जो आप पहले से जानते हैं पंडित ने रहा स्यात्मक धंग से मुस्कुराते हुए कहा, या फिर कुछ ऐसा, जो आपके संचेतन में पूर्व से ही अस्तितु में है, जिसे आपने जानने के अब तक इच्छा नहीं की है, तो ये सब इसके लिए है, आप मेरी उस बात को जानने में सहायता करने बैठे है जो मुझे पहले से ही पता है, हाँ, पंडित ने कहा, उसके मुस्कुराहट और गूर होती चली गए, ठीक है तो ये बताईए कि हम यहाँ क्या बात करने के लिए जूटे हैं, उस पत्ते के रंग के लिए, पंडित का मुख दमख उठा, उसने भड़कीले ढंग से नकाशी लिए एक अच्छी वारतालाप की यात्रा उसे और अधिक संतोश्प्रत बना देती है, पंडित ने कहा, और उससे भी महत्पूर्ण बात यह है कि ये ग्यान के प्रसंगों को अधिक सरलता से समझने में सहायक भी होती है, ग्यान का प्रसंग? हाँ, सभी ग्यान का एक प्र इस बारे में ही बाते करते हैं, बिल्कुल ठीक है, पंडित हसा, बताइए, उस पत्ते का रंग क्या है, रंग, उसका रंग हरा है, क्या है, क्या नहीं है, आप क्यों सोचते हैं कि वो आपको हरा प्रतीत होता है, क्योंकि वो हरा है, शिव को हंसी आ गई, नहीं में वो पू ते हुए कहा उस वस्तु पर प्रकाश की किरने गिरती हैं और जिब वस्तु से परावरती थोकर आपकी आँखों पर पढ़ती है तो आप उसे देखते हैं यह थार्टता और आपकी बाचीत एक और वेज्ञानिक से भी हुई थी कि सामान ने श्वेत सूरी की किरने किन से बन का उत्तर जीजिए आपको पत्ता हरा क्यों प्रतीत होता है शिब ने तिवरी चढ़ाई जियो हुए उसके मन ने इस प्रश्ण का उत्तर पा लिया श्वेत सूरी की किरन पत्ती पर गिरती है पत्ती का प्राकरतिक गुण ऐसा होता है कि वह बैगनी नीले आसमानी पीले न से सोचिए वो किन रंगों को सोकता है और किन रंगों को अस्विकार करता है क्या वो हरा रंग है या फिर जगत का वो प्रतेक रंग सिवाय हरे के इस सादगी से तर्ग की प्रस्तूती को देखकर शिव हक्का बक्का रहे गया कई सच्चाईयां हैं कई वरणन हैं जो प्रत करता है जिस विशेश सच को आप देखते हैं शिव दीरे से उस पत्ते की और मुड़ा उसका तेजस्वी हरा रंग सुहावनी सूरी की किरुणों से चमक रहा था क्या आपकी आखे एक अन्य सचाई को देखने में सक्षम है पंडित ने पूछा शिव निरंदर पत्ते को घू जा रहा था धीरे धीरे उसने स्वयम को भूरे रंग के एक भेद में रुपांत्रित कर लिया बहुत चक्के हुए शिव ने उसे उसी प्रकार देखना जारी रखा था तो वह भूरा रंग भी पिखलने लगा और तब तक रंगहीन होता गया जब तक कि वह पारदर्शी न मातर एक वाहक था जिससे काली एवं श्वेत वक्र रेखाएं अपनी सनातन यात्रा के मार्ग में एक अस्थाई पड़ाव के रूप में प्रियुक्त कर रही थी शिव को यह एहसास होने में थोड़ा समय लगा कि उस पत्ते के आसपास के पत्ते भी धाचों में रुपांत हो चुका था और काली एवं श्वेत वक्र रेखाएं उसमें से तैरत हुए अंदर एवं बाहर अत्यदिक सरलता एवं सुगमता से आ जा रही थी उसने इस विराट द्रफशी को पूरी तरह से अपने अंदर समाहित करने की दृष्टी से अपना सिर मोडा पेड़ पर अपने पूर्व स्वरूप के धाचे में रूपांतरित हो चुका था श्वेत रंग की वक्र रेखाएं अत्यदिक प्रबलता से बाहर की ओर निकल रही थी विचितर बात यह थी कि उसमें काली रेखाएं नहीं थी अरे ये क्या शिव के शब्द मुह में ही रहे गए क्यों वक्र रेखाओं की प्रचंड धारा अत्यदिक तीवर गती से उसमें समाहित हो रही थी उसने उन रेखाओं को बहुत ध्यान से देखा तो उसने देखा कि वी रेखाएं नहीं थी असल में वे बहुत छोटी छोटी तरंगे थी जो अत्यदिक काले रंग की थी वे तरंगे और उनमें संतुलन आवश्यक है यदि वे इस संतुलन से निकल आएं तो प्रलय हो जाएगा शिव ने हैरानी से पंडित के और देखा तो फिर कोई धनात्मा कूर्जा मेरे आसपास क्यों नहीं है और आपके आसपास रिग्रात्मा कूर्जा क्योंकि हम एक दूसरे को संतुल रही थी शुयत रेखाय जो धारा प्रवा से निकल रही थी उसके बोलते समय थोड़ी लहरा रही ती हुर महादेव की भूमिका रिडात्मकता को सोक लेने की जिए अनुसंधान कीजिए रिडात्म कूर्जा के लिए अनुसंधान कीजिए और आप महादेव के प्राप्त नहीं करते हैं क्योंकि आप अपना कर्म करते हैं और मात्र उसके बाद ही जब आप इस पर विश्वास करते हैं कि आप महादेव हैं अन्य क्या सोचते हैं इससे कोई अंतर नहीं पड़ता असल में यह आपके विश्वास के संबंद में आप विश्वास करेंगे कि आप महादेव हैं तो आप महादेव बन जाएंगे शिव की भ्रकुटी तन गई विश्वास कीजिए पंडित ने पुना कहा धडाम उस वातावरान में एक धमाकी की प्रतिधोनी गुंजाय मान हुई शिव ने छितिच की और अपनी आखें मोड़ी यह विसफोट जैसा प्र पंडित के धाचे ने फुसफुसा कर कहा दूर से सती का आग्रही स्वर सुनाई पड़ा शिव धड़ाम एक और स्वोट शिव ऐसा प्रतीत होता है कि आपकी पत्नी को आपकी आवशक्ता है मित्र शिव ने अचंबे से पंडित के उस धाचे को देखा वो निश्य नहीं कर धंग से विजित्र शौपनी की आवस्ता से दुंदल का चाया हुआ था जिसे वो अभी अभी जटक कर बाहर आया था शिव धड़ाम ये क्या था शिव चिलाया अब वो सचेत था कोई दैवी अस्तरों के प्रियोग कर रहा है क्या ये दैवी अस्तर क्या है पूरी तरह से भौचक की हुई सती ने उतेजना से कहा दैवी आयू किन्तु भगवान रुद्र ने सभी दैवी अस्तरों को नश्ट कर दिया था अब वो किसी के पास नहीं है शिवा पूरी तरह से चौकनना हो चुका था उसकी युद्धी के सहज बुद्धी ने उसे संकेत दे दिया था स सती तैयार हो जाओ अपने कवच पहनो अपने अस्त शस्तर बांध लो सती ने फूर्ती से प्रतियुत्तर दिया शिव ने अपना कवच पहना और अपनी धाल को उस पर लटका दिया उसके बाद उसने अपनी तलवार को कमर में खोंस लिया उसने तरकश पहन कर अपना लिक्षा करें तमन ने कहा हम आकरमणा कारियों को यहीं रोक लेंगे शिव ने तमन को तीखी द्रिश्टी से घूरा तमन की उचित मंशावाले शब्दों को सुनकर उसकी तेवरियां चड़ गए तमन ततकाल ही एक और हो गया मुझे छमा करें प्रभू हम आपके पीछे ह इससे पहले कि शिव कुछ प्रतिक्रिया दिखा पाता उने कदमों की आहट सुनाई दी जो गलियारे से उनकी और तीवरिगती से आ रही थी शिव ने अपनी तलवार निकाल ली उसने अपने कानों पर दबाव डाल कर संकट का आंकलन किया चार पैरों की आहट राजशाही उसका आकार उसे चलने नहीं दे रहा था तलवारे नीची कर लो सैनिको अचानक शिव ने कहा वे मित्र हैं नंदी और वीर्भदर अपने तलवारे लिये हुए एक कोने से तेजी से दोड़ते हुए चले आ रहे थे क्या ठीक है प्रभू नंदी ने प्रशंसा पूर्ण ध प्रशंग से बिना हापते हुए पूछा हा हम सभी सुरक्षित हैं क्या तुम लोगों ने किसी आकरमण का सामना किया नहीं वीर्भदर ने आंखें तरेर कर उत्तर दिया यह आखिर हो क्या रहा है मैं नहीं जानता शिव ने कहा लेकिन हम आवश्य पता करेंगे कृतिका कह हां है सती ने पूछा अपने कमरे में सुरक्षित है वीर्भदर ने उत्तर दिया उसके साथ पांच सैनिक है कमरा अंदर से बाधित है शिव के और मुड़ने से पहले सती ने सिर हिला कर सहमती प्रकट की अब क्या करना है मैं पहले समराड का कमरा देखना चाहता हूं सभी लोग दो की कतार में हो जाए अपनी धाले उपर उठाकर स्वयम को आण में रखो सती मेरे बगल में नंदी मध में तपन वीर्भदर सबसे पीछे और कोई रोशनी मत करो हम राश्ता जानते हैं हमारे शत्रों नहीं वो पल्टर अत्यदी गती इवम गोपनियाता से इस बा अभीत होते हुए पैरों की आहट नहीं इस पात की कोई टक्रहाट नहीं कुछ नहीं या तो तरासदकारियों ने अभी तक अपना आकरमार प्रारंब नहीं किया था या फिर शिव को देरी हो गई थी और आकरमार समाप्त हो चुका था जब तीसरा विकल्प उनके मन में आ समराट कहां है शिव ने पूचा वे भीतर हैं कट वे भीतर हैं प्रबू राजशाही पहरे के अधिपती ने निलकंट के आकार को पहचान कर कहा हम लोग प्रथम विसपोर्ट के बात से ही उनके आकरमन के प्रतिक्षा कर रहे हैं मुझे नहीं पता अधिपती शिव ने उत थोड़ी घबराई हुई है किन्तु डरी नहीं है वो क्या था? मैं नहीं जानता दक्ष ने उत्तर दिया मेरा सुझाव है कि आप और सती तपतक यहीं रहे जब तक यह नहीं पता लग जाता कि क्या हो रहा है संभवता यह आपके लिए अच्छा रहेगा अक्रमण करने की मुर्खता की है इसे पूर्व की शिव प्रतिक्रिया दे पाता द्वार पर एक तीवर आगरही खट-खटा हट हुई महराज प्रवेश करने की अनुमती चाहता हूँ परवतेश्वर दक्ष ने सोचा ऐसे समय में भी नयाचार का पालन कर रहा है आज आईए गडगड़ा हट भरे स्वर में दक्ष ने कहा जियो ही परवतेश्वर ने प्रवेश किया दक्ष ने विश्फोट के तरीके से कहा इंद्रदेव के नाम पर ये बताओ सेना नाय की ये कैसे हो सकता है देवगिरी पर आकरमण वे कैसे ऐसा दुस्ता हस कर सकते हैं महराज शिव ने महराज को रोकते हुए कहा अब तक सती नंदी और वीरभदर भी कमरे में आ चुके थे वो परवतेश्वर का अपमान उन सबके सामक्ष नहीं होने दे सकता था विशेशकर सती के सामने पहले हमें पता करना चाहिए कि हो क्या रहा है आकरमण देवगिरी पर नहीं हुआ है महराज परवतेश्वर ने तीक्ष न दृष्टि से देखते हुए कहा समराट के साथ उसका धैरे भी तूटने की कगार पर था मेरे प्रहरियों ने मंदार परवत की ओर से अत्यधिक धूए की गुबार रुटते देखे हैं मेरा मानना है कि उस पर आकरमण हुआ है मैंने पहले ही मेरे सैनिक दस्ते एवम उपस्थित अरेश्टनेमियों को तयार रहने का आदेश दे दिया है हमें एक घंटे में निकल जाएंगे मुझे यहां से प्रस्थान करने के अनुमती प्रदान करें ये विस्फोट मंदार पर हुए हैं पितर तुल्य सती ने आविश्वास से पूछा वी कितने शक्तिशाली होंगे जो देवगिरी में सुने जा सके प्रवतेश्वास ने उदासी से सती को देखा उसकी चुप़ी उसके अत्यधिक भै को दर्शा रही थी वो दक्ष की और मुणा महराज दक्ष हका बक्का होकर चुप रहे गया था या फिर उसके चेहरे पर अत्यधिक क्रोध चड़ा हुआ था प्रवतेश्वार उस धीमी रोशनी में तै नहीं कर पा रहा था प्रहरियो मशाल जलाओ देवगिरी पर कोई आक्रमा नहीं हुआ है प्रवतेश्वार ने आग गया दी जिवी मशाल ने अपनी चमक फैलाई प्रवतेश्वार ने पुना कहा क्या आपके अनुमती है माराज दक्ष ने सहमती में सिरह लाया प्रवतेश्वार ने सत्मे में लग रहे है शिव को देख कर पूझा प्रहस्पती कल ही मंदार की और प्रस्थान कर गये थे क्या चौकते हुए प्रवतेश्वार ने कहा जिसने कल के उत्सवों में प्रमुक वैग्यानी की और उपस्तिति पर ध्यान नहीं दिया था हे अग्मी देव शिव धीरे से सती की और मुड़ा उसकी उपस्तिति से उसने शक्ति ग्रहन की मैं उन्हें धूंड निकालूंगा शिव प्रवतेश्वार ने शांत्वना दी मुझे पूरा विश्वा से कि वे जीवित है मैं उन्हें धूंड निकालूंगा मैं आपके साथ आ रहा हूँ शिव ने कहा और मैं भी सती ने कहा क्या दक्ष ने पूछा प्रकाश उसके संतप्त भाव को उजागर कर रहा था आप दोनों को जाने की आवशक्ता नहीं है शिव ने तेवरी चड़ा कर दक्ष के और मुड़ते हुए कहा मुझे च्छमा करें महराज लेकिन मुझे जाना होगा ब्रहसपती को मेरी आवशक्ता है जो ही परवतेश्वर और शिव राजशाही कक्ष से निकलने को हुए तो सती ने अपने पिता के पाउँ चुने को जुकी दक्ष इतना इस्तब्द था कि वो आशिरवात देरी की इस्थिती में नहीं था वो विजय चाती थी ना कि लंबी आयू लेकिन तर्क करने का समय नहीं था सती मुडी और तीवरता से शिव के पीछे दोड़ पड़ी नंदी और वीरभद्र भी उसके समीपी थे पुस्तक के अध्यापठन की यात्रा में साथ देने के लिए आप सभी का धन्यवार यदि आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए अपने मित्रों के साथ शेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अलविदा अध्याए 21 युद्ध की तयारी प्रथम विसफोट के एक घंटे के भीतर विसफोट को की ध्वनी समाप्त हो गई थी इस घटना को अभी बहुत समय नहीं बीता था कि शिव परवतेश्वर सती नंदी और वीर भद्र 1500 अश्वा रोही सेना दल के साथ मंदार परवत के मार्ग पर निकल चुके थे ब्रहस्पति के वैग्यानिक भी उस सेना दल के साथ अश्वोपर अपने नेता के जीवन की चिंता के साथ सवार थे वे तेजी से चल रहे थे और उन्हें आशा थी कि वे उस परवत की यात्रा आठ घंटे से कम समय में तै कर लेंगे वो दुतिये पहर का अंतिम समय था जब सूर्य सीधे सिर पर चमक रहा था उनका सेना दल सडक के अंतिम मोण से मुण गया था जहां वन्छेतर समाप्त हो चुका था और परवत दिखाई देने लगा था जियो ही उनकी दृष्टी उस परवत पर पड़ी जो सामराजे का हिरदय था तो उसे देखकर एक अतिकुर्द पुकार उठी मंदार को निर्दैता पूरवक नश्ट कर दिया गया था परवत के मद्य में एक विशालकाई जौला मुखी दिखाई दे रहा था वो इस प्रकार प्रतीत हो रहा था कि जैसे एक अतियंत विशालकाई असुर ने अपने वरहत हाथों से परवत के प्रमुख भाग कल्ची डाल कर बाहर के और निकाल दिया था विज्ञान का अतियतिक विशाल भवन विध्वन्स हो चुका था और उसके अवशेश नीचे के मैदान में बिखरे पड़े थे वो विशालकाई मथानी अब भी मन्थन कर रहा था उसकी भायानक ध्वनी उस डरामने द्रशिकों और भी विक्राल बना रहा था प्रासपती शिव ने गरजना करते हुए अपने घोड़े को एर लगा कर तेजी से परवत के मार्ग पर दोड़ा दिया था जहां आश्चर जनक रूप से वो मार्ग अब भी उसी प्रकार पका खाड़ा था प्रतिक्षा करें शिव परवतेश्वर ने पुकारा ये उनकी चाल भी हो सकती है किसी भी जोखिम से अंजान शिव ने घोड़े को उस पत पर परवत के उजड़े हुए हिरदय के मध्य सरपड दोड़ा दिया परवतेश्वर एवं सती के नेतरत्व में वो सीनादल नीलकंठ के साथ होने के लिए तेजी से दोड़ पड़ा वे उपर पहुँचे तो एक भायानाक द्रिश्य उनके सामने था उस भवन के कुछ हिस्से नीव पर तूट कर जूल रहे थे कुछ हिस्से अभी भी दहक रहे थे उस बारम बार के विस फोटो द्वारा जगा जगा से कटे हुए आसानी से ना पहचाने योग एवं जुलसे हुए शरीर के टुकड़े हर जगा जगा बिखरे हुए थे यहां तक कि म्रत्कों को भी पहचानना असंभव था शिव लड़ खड़ा कर घोड़े से उतर गया उसके चेहरे पर आशा की किरण नहीं बची थी ऐसे प्रान घा तक आकरमण में शायद ही कोई बचा होगा ब्रहसपती कैसे इन तरास्तकारियों को देवी अस्तर प्राप्त हुए उत्तेजित परवतेश्वर ने कहा उसके अंदर प्रतिशोत की ज्वाला धदक रही थी सैनिकों को आदेश दिया गया कि शरीर के समस्त तुकडों को इखटा करें और एक प्रथक चिता जला कर उन मुनत आत्माओं की दूसरी यात्रा में सहायता करने के लिए उनकी अंतेश्टी कर दे जो मारे गए थे उनकी सूची बनाई जा रही थी उस सूची में पहला नाम था मेलूहा के प्रमुख वैग्यानिक सूरवन्शी ब्रहमर राज हंस जाती वर्ग चैनित ब्रहस्पती का इन नामों में अधिकतर अरिष्टनेमियों के नाम थे जिने मंदार की सुरक्षा का भार सौपा गया था एक धान्ड़ास वाली बात ये थी कि म्रत्कों की संख्या बहुत कम थी क्योंकि अधिकतर मंदार निवासी निलकंठि के विवाह के उच्शों में प्रतिपहाग करने के लिए देवगीरी में उपस थिते उस सूची को कश्मीर के सन्यासियों को भीजा जा रहा था जिनके आध्यात्मिक बलो की शक्तियां सरवुत्तम मानी जाती थी यदि उन सन्यासियों को इन मिरत आत्माओं के लिए पूजा करने के लिए मनाया जाता था तो यह आशा की जा सकती थी कि इस जन्म की भायानक मिरत तो उनके अगले जन्मों को दूशित नहीं करेगी ये सोमरस भी हो सकता है सीननायक एक अन्य विश्वसनी ये लगने वाला कारान देते हुए ब्रहस्पती के सहायकों के वरहों को वैग्यानिक पाड़िनी ने कहा शिव ने पाड़िनी के शब्दों को सुनकर उपर की वर देखा ये सोमरस ने किया कैसे अविश्वास के साथ सती ने पूछा उतपादन के समय सोमरस बहुत ही आस्थिर होता है पाड़िनी ने कहना जारी रखा उसे सरसवती के जल के प्रिचुर मात्रा में प्रियोग से स्थिर रखा जाता है हमारी परियोजनाओं में एक प्रमुप परियोजना ये थी कि हमें ये पता लगाना था कि क्या हम आवशक्ता से कम जल का प्रयोग कर उसे स्थिर रख सकते हैं अत्वा नहीं वर्तमान में प्रयोग में लाने वाले जल की मात्रा से बहुत ही कम मात्रा में शिव को याद आया कि ब्रहस्पती इस तरह की बाते कह रहा था वो जुक कर पार्णिनी को ध्यान से सुनने लगा ये एक सुपने सद्रश पर्योजना थी उन्हीं पार्णिनी को वाकि पूरा करने में कठिनाई हो गई इस युक के महांतम वैग्यानिक और मंदार परवत पर समझते ग्यानी लोगों के लिए पित्र तुल्य ब्रहस्पती नहीं रहे ये सोच पार्णिनी के लिए असेह थी अंदर की अत्यदिक पीडा के कारण उसका गला उसके बोल को बाहर निकालने में असफल हो रहा था उसने बोलना बंद कर दिया अपनी आखे बंद कर दी ताकि वो भयानक छड निकल जाए अपने उपर नियंतरण की एक जलक पाकर उसने कहना प्रारंब किया वो ब्रहस्पती जी की एक्ष्टू अपने सद्रश पर योजना थी वे वापस आ गये थे ताकि आज से प्रारंब होने वाले शोध की समस्त तयारी पूरी की जा सके वे नहीं चाहते थे कि हम अंतिम दिन के उत्सा को ना देख सके अतावे अकेले ही आ गये थे पर वतेश्वर इस्तब्द रहा था आपके कहने का अर्थ है कि ये एक दुरगटना भी हो सकती है हाँ पाड़नी ने उत्तर दिया हम सब को पता था कि ये परिक्ष्रन जोखिम भरा था संभवता इसी काराण ब्रहस्पती जी ने इसे अकेले ही प्रारंब करने का निर्णा लिया होगा इस असंभावित सूचना को सुनकर समस्त कक्षी खामोश हो गया पाड़नी अपने निजी नर्क में चला गया इन सद्मा प्रदायक घटनाओं से इस तब्द परवतेश्वरे के दृष्टी दूर शून्ने में चली गई सतिने शिप का हाथ थामे हुए उसे घूर कर गहरी चिंता से देखा कि वे अपने मित्र की मृत्यू पर किस प्रकार महसूस कर रहे थे और संभव है कि वो मात्र एक अर्थेन दुखटना हो प्रथम प्रहर के पहले घंटे में बहुत समय बीच चुका था ये निर्ने लिया गया कि सीना दल उस धौस्त परवत के नीचे एक पढ़ाव स्थापित करेंगे वे दूसरे दिन वहाँ से तभी प्रिस्थान करेंगे जब मृत आत्माओं के लिए सभी अनुष्ठान पूरे कर लिये जाएंगे दो सभारों को मंदार के समाचार के साथ देवगिरी भीजा जा चुका था परवतेशुर एवं सती एक परवत की किनारे बैटकर धीमे स्वर में बादचीत कर रहे थे परवत की तलहटी में ब्रहमण वैग्यानिकों के संस्क्रश श्लोकों के पार्ट की भुनबुनाहट उपर की और प्रवाहित होकर अतिंद्रिय मनुभावों के वाताब्रान उत्पस्थित कर रहा था नंदी एवं वीरभद्र थोड़ी दूर पर सावधान की मुद्रा में खड़े होकर अपने सिनानायक एवं सती को देख रहे थे शिव विचारों में डूबा हुआ मन्दार के आवशेशों के मद्ध घूम रहा था ब्रहस्पती के पहचान योगे किसी भाग को ना पाकर उसके हिरदे में टीस उट रहे थी मन्दार में सभी लोग ना पहचाने जाने की इस्थिती तक नश्ट किये जा चुके थे वो अधीरता से अपने मित्र का कोई संकेत पाना चाहता था कुछ ऐसी वस्तु जिससे वो हमेशा अपने पास रख सके ऐसा कुछ जिससे वो लिपट सके कुछ ऐसा जो वर्षो तक उसकी पीड़ा में रहने वाली उसकी संतप्त आत्मा को सांतवना दे सके वो गोंगे की चाल से चल रहा था उसकी आँके भूमी का सूप्ष में परिक्षन कर रही थी वे अचानक ही एक वस्तु पर आकर ठहर गई जिसे वो भली भाती पहचानता था वो धीरे से नीचे उसे उठाने के लिए जुका वो चमड़े का कड़ा था उसके किनारे जुल से हुए थे उसके पीछे का खोसने वाला हिस्सा जला हुआ था उस भयानक विस्फोट के ताप ने उसके अधिकतर स्थलों को जला कर भूरे से काला कर दिया था हाला कि उसके केंदर में कड़ाई की हुई बुनावट आश्यर जनक धंग से दाग रही थी शिव ने उसे अपनी आखों के समीप ला कर देखा अस्त होते सूरी की रक्तिम किर्णों ने उस ओम के प्रतीक चिन्न में चमक भर दी थी उस ओम के ऊपर एवं नीचे के दो वक्र भागों के मिलन स्थल पर दो सर्पों के मुख जुड़े हुए थे तीसरा वक्र पूर की और निकल कर अंत में सर्प के मुख से समाप थो रहा था और उसकी दूई शाखित जिहुआ डराने जैसी बाहर निकले हुई थी ये वही था उसने ब्रहस्पती की हत्या की शिव ने तेजी से इधर उधर दृष्टी घुमाई अब वो करम वीच्छन कर रहा था उसका उदेशी था कि वो उसकड़े के मालिक को अथवा उसके शरीर के किसी अंग को खोज ले लेकिन वहाँ ऐसा कुछ भी नहीं था शिव मन में ही चीतकार कर उठा उसकी ये चीतकार केवल उसे और ब्रहसपती की घायर आत्मा को ही सुनाई देने वाली थी उसने उस कड़े को अपने हाथों में कसकर जकर लिया अब तक सुलग रही उसके अंगार ने उसके हथेली को लगभग जला दिया उसने तब भी उसे नहीं छोड़ा बलकि उस पर और मजबूत पकड़ बना ली और फिर एक प्रतिशोध की एक भयानक शपत ली उसे सौगन दिली की वो उस नागा की ऐसी हत्या करेगा जो उसके आने वाले साथ जन्मों तक उसका चिन रहेगा वो नागा और उसकी समस्त सेना को पूर्टा हविनश्ट कर देगा छोटे छोटे टुकडों में काट कर शिव शिव निरंतर आने वाली इस पुकार ने उसे खीच कर वर्तमान के सच में लाकर खड़ा कर दिया सती उसके सामने प्रेम से उसके हाथ सपर्श करती हुई खड़ी थी पर वतेशर उसके सामने परिशान सा खड़ा था नन्दी और वीर्भदर उसकी दूसरी और खड़े थे इसे छोड़ दीजे शिव सती ने कहा शिव उसे निरंतर देख रहा था अवाक इसे छोड़ दीजे शिफ सती ने कोमलता से दोराया ये आपके हाथों को जुलसा रहा है शिफ ने अपनी हतेली खोल दी नंदी ने ततकाल जुकर उनके हाथ से कड़े को ले लिया और तच्छन ही उसने गहरी पीडा में चिला कर उस कड़े को नीचे गिरा दिया क्योंकि उसने उसके हाथ को जला दिया था प्रभू ने इसे कैसे इतनी देर से पकड़ा हुआ था शिफ ततकाल ही जुका और उसने कंगन उठा लिया इस बार सावधानी से उसकी उंगलियां कम जुनसे हुए उस हिस्से को पकड़े हुए थी जिस हिस्से में ओम का प्रतीक चिन बना हुआ था वो परवतेश्वर के ओर मुड़ा और उसने कहा ये दुरघटना नहीं थी क्या चौकते वे परवतेश्वर ने पूछा क्या आपको पूरा विश्वास है सती ने पूछा शिव ने सती के ओर देखा और उस कड़े को उठा दिया सर्पोवाला उम स्पष्ट दिखाई दे रहा था सती ने गहरी सांस छोड़ी परवतेश्वर नंदी और वीरभद्र ततकाल ही उस कड़े को देखने के लिए समीब चले गए नागा नंदी फस्फसाया वो कमीना जिसने मेरु में सती पर आकरमण किया था शिव ने गुर्राकर कहा वही नागा जिसने मंदार परवत से वापस जाते समय हम लोगों पर हमला किया था ये वही कमीना है उससे इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी शिव वीरभदर ने कहा परवतेश्वर के और मुढकर शिव ने कहा हम आज रात ही देवगिरी लौट चलेंगे हम युद्ध की घोशना करते हैं परवतेश्वर के और मुढकर शिव ने कहा परवतेश्वर और उसके 25 सेनपती समराड दक्ष की दाहिनी और बैठे हुए थे दक्ष के बाई और निलकंठ कनकला के नेतरत में प्रशासनिक ब्राहमाड एवं 15 प्रांतों के राजिपाल बैठे हुए थे परिशक का निर्णे दिया जा चुका है प्रशनी ये है कि हम कब आकरमण करें दक्ष ने कारवाही प्रारंब करते हुए कहा अधिक से अधिक हमें एक महीने का समय लगेगा जब हम युद्ध के लिए प्रयान करेंगे महाराज परवतेश्वर ने कहा आप तो जानते ही है कि म कनखला ने छत्रियों के युद्ध की पुकार में ब्रहमणों के तरके के स्वर को जोड़ते हुए कहा क्या मैं दूसरा उपाय सुझा सकती हूँ दूसरा उपाय चकित दक्ष ने पूछा क्रपया मुझे गलत मत समझिये कनखला ने कहा मैं मंदार की घटना पर संपूर्ण सामराजी के क्रोध को समझती हूं किन्तु हम अपराद करताओं से प्रतिशोद लेना चाहते हैं ना कि समझत स्वधीव वासियों से क्या हम इसका प्रियास कर सकते हैं कि इससे पहले की युद्ध की तलवारे उठे पहले हमारा काम चुरी से चल जाए जिस मार्ग का आप सैनिकों के एवम अन्य निर्दोशों के लहुग बहाइब बिना ही अपना प्रतिशुरूत पूरा कर सकते हैं मेरे सैनिक सामराज के लिए रक्त बहाने को तैयार हैं प्रधार मंतरी मोहधया मैं जानती हूं कि वे तैयार हैं कनकला ने सयम रखते हुए कहा और मैं ये भी करते हैं तो हम अपनी पूरी शक्ति के साथ आक्रमण कर देंगे उसकी आँखे अधीरता में तरेर रही थी परवतेश्वर ने कहा उससे अनुरोध करें और वो क्यों सुनेगा दश्कों से स्वधीप वासी अपनी अधम गतिविधिया करके हमसे बचते रहें क्योंकि उन्हे क्योंकि वे टरते हैं इसलड़ते हैं कि वे हमसे आमना सामना कर मुकाबला नहीं कर सकते हैं वे ड़रते हैं कि हमारी श्रिश्टर कि एवं युद्ध के उपकर्णों से हमसे जीत नहीं सकते हैं मैं केवल उस विचार से सहमत होकर कह रही हूं जो प्रभु शिव ने तब कहा था जब यहां आये थे उनसे लड़ने के पूर्व क्या हम उनसे बात्चीत नहीं कर सकते हैं यह एक ऐसा आफसर है जिससे संभव है कि वे इस बात को स्विकार कर ले कि उनके समाज में कुछ ऐसे वर्ग हैं जो त्रासदी फैलाते हैं यदि वे उन्हें हमारे सुपूर्द कर देते हैं तो हम एक साथ अस्तित में रहने की उपाई भी ढूर सकते हैं मैं नहीं मानता कि शिव अब उस तरह सोचते हैं प्रवत कनखला ने अपने हाथ जोड़कर नमस्ते करते हुए शिव की ओर देखकर कहा मुझे आशा है कम से कम आप मेरी बात अवश्य समझेंगे जो मैं कह रही हूं यहां तक कि ब्यदी ब्रहस्पती भी होते तो यहीं चाहते कि जब तक यह संभव है तब तक हिंसा से दूर ही रह जाए जिस प्रकार प्रचंड अगनी पर मुसलाधार वर्षा का असर होता है ठीक उसी प्रकार इस अंतिम वाके ने शिव पर असर किया था वो कनखला की और मुड़ा और उसने उसकी आँखों में गहराई से देखा उसके बाद उसने दक्ष के और मुड़कर कहा महरा संभ होता हम उन्हें प्रायशित करने का उसर देने के लिए एक दूद को स्वधीब भेज सकते हैं यदि हम निर्देशों की हत्या से बच सकते हैं तो इससे मात्र हमारा ही भला होगा हाला कि मेरा सुझाओ है कि इसके बाद भी हम युद्ध की तयारी प्रारंभ अवश्य कर दे असल में हमें इस संभावना के लिए तयार रहना चाहिए कि यदि चंदरवन्शी हमारे प्रस्ताव को अस्विकार करते हैं तो हम पूर से ही तयार रहें महादेव ने वचन बोल दिये हैं दक्ष ने कहा मैं प्रस्तावित करता हूँ कि यही युद्ध परिशत का निर्णा है जो इसके पक्ष में है वे अपने हाथ उपर करें उस कख्ष में सारे हाथ उपर उठ गये साचा बना दिया गया था शान्ती का एक प्रयास किया जाए यदि वो सफल नहीं होता है तो मेलुहावा से युद्ध छेड़ देंगे मैं एक बार पुना असफल रहा भद्र शिव रो पड़ा जिसको आविशकता हो मैं उसकी सुरक्षा नहीं कर सकता शिव अपने महल के आंगन के निजी छेत्र में विर्भद्र के पास बैठा हुआ आत्यधिक चिंतित सती ने विर्भद्र को आमंत्रित किया था ताकि शोग संतप्त शिव को वापस वर्तमान की सचाई में लाया जा सके शिव ने एक आवराण ओड़ लिया था वो बोल नहीं रहे थे रो नहीं रहे थे सती ने आशा किय थी कि जहां वो असफल रही वहां उनके बच्पन के मित्र सफल हो सकते थे आप स्वयम को दोश कैसे दे सकते हैं शिव विर्भद्र ने चिलम अपने मित्र को देते हुए पूचा यह आपका दोश कैसे हो सकता है शिव ने चिलम उठा लिया और एक गहरा कश लिया गांजा उसके शरीर में अंदर फैल गया लेकिन उसने कुछ सहायता नहीं की पीड़ा कुछ अधिक ही मरमस परशी थी शिव ने अरुची से नथुने फुला कर चिलम को एक और फेक दिया जियो हुए इसकी आँखों में आस्वों की बाड़ आई तो उसने आसमान की और देखा और सगंद लिया मैं आपके लिए प खड़ी हो गई और उनकी और चलने लगी वशिव के पास आई और उनकी संतप्त आत्मा को स्वांत्वाना देने के उद्देश से अपने ठके हुए सिर को उनके वक्षस्तल पर रखकर उनसे लिपट गई सदी को तब आश्चर हुआ जब शिव ने पूर्व की भाती अपने बाहें उठा कर उसे जकड़ा नहीं वो बिना हिले डुले बैठे रहे रुक रुक कर गहरी सांसे लेते रहे प्रभू चकित वक्र ने सावधान होते हुए पुकार कर कहा वैसा ही 24 अन्य सेना पतियों ने भी किया सम्मान देने के लिए क्योंकि युद्ध की रणीती बनाने वाले कक्ष में निलकंट के आगमन की घोशना हो चुकी थी परवतेश्वर धीरे से उट खड़ा हुआ बहुती साहनुभूती पूर्वक बोला क्योंकि उसे पता था कि शेव अभी भी ब्रहस्पती की उस भयानक हत्या की पीड़ा का नुभाव कर रहा था आप कैसे हैं शेव मैं ठीक हो धन्यवाद हम लोग युद्ध की रणीत पर विचार विमर्ष कर रहे थे मैं जानता हूँ शिव ने कहा मैं सोच रहा था कि मैं भी इसमें शामिल हो जाओ निसंदे परवतेश्वर ने अपनी कुरसी को एक और करते हुए कहा सबसे महातुप पहले हमारे हाथों पर आजित होने के बाद ये अंग भंग करने की रणीती अपनाई थी उन्होंने मेलुहा एवं स्वादीब के मध्य अस्तितु में रही समस्त आधार भूत संरचनाओं को नश्ट कर दिया था उन्होंने अपने सीमांत के नगरों की जनसंख्या भी कम कर कर जा सकते हैं यहीं उनका भी उद्देश रहा होगा शिव ने कहा आपकी स्रेश्टिता आपकी तकनीक है उनकी स्रेश्टिता उनकी संख्या है उन्होंने आपकी शक्ति को निश्फल कर दिया है यह थार्टता और यदि हमारे युद्ध के यंद्र इस योजना से निकाल दिये जाते हैं तो हमारे एक लाक संटिक उनके 10 लाक जन को से जल प्लावित हो जाते हैं उनके पास 10 लाइस अन्शकालिक अन्योमित संक होंगे जैसे कि छोटे व्यापारी, कारीगर, क्रशक और अन्य ऐसे लोग जिनका अधिक प्रभाव ना हो जिने जबरन भरती किया गया है और तोब गोलों के लिए चारे की तरह प्रियोग मिलाया जाता है ये तो घ्रणासपद है परवतेश्वर ने कहा शत्रियों के कारियों के लिए शुद्रो एवन वैश्यों की जान जोखिम में डालना अत्यन्थी ग्रणासपद है असल में उनके शत्रियों का कोई मान नहीं है शिव ने परवतेश्वर की ओर देखा और सहमती में सिर हिलाते हुए पूछा क्या हम अपने यंत्रों के पुर्जे खोल कर स्वधीब की सीमा में ले जाकर पुना एकत्रित नहीं कर सकते हैं हाँ हम कर सकते हैं परवतेश्वर ने कहा किंतु ये तकनीकी रूप से मातर कुछ यंत्रों के साथ ही हो सकता है हमारे जो सबसे विद्वन्सक यंत्र हैं जिनसे हम उन पर भारी पढ़ते हैं हमारी लंबी दूरी तक मार करने वाले शिला प्रच्छेपक यंत्र को कारखाने से बाहर एकत्रित नहीं किया जा सकता है लंबी दूरी तक मार करने वाला शिला प्रच्छेपक यंत्र? हाँ परवतेश्वर ने उत्तर दिया ये विशाल का पत्थरों एवं दहकते हुए आग के गोलों को एक किलोमेटर की दूरी तक फिंग सकता है यदिस का प्रियोग प्रभावी ढंग से किया जाता है तो ये दुश्मन की सेना को अत्यधिक दूर्बल एवं लगभाव नश्ट कर देती है ताकि उसके बाद अश्वरोही एवं पैदल सेना अपना काम सवलता पूरवक कर सके देखा जाये तो पूर्व में जो काम हाथी करते थे ये लगभग उसी प्रकार का काम करता है तो फिर हम भी हाथी का प्रियोग क्यों नहीं कर सकते उनकी सुभाव के बारे में पूर्व में अनुमान लगाना कठिन है चाहे अप उनहीं कितना भी प्रसिक्षन दे दे युद्ध की उस विभीशिका के दोरान सेना अकसर उन पर से अपना नेंतरन खो बैठती है असल में पिछले युद्ध में स्वधी प्वासियों को उनके हाथियों नहीं सनहार की और अगरसर कर दिया था क्या सच मुछ में? शिव ने पूचा हाँ, परवतेश्वर ने उतर दिया महावत के उपर गोला बारी एवं युद्ध के नंगारों से अत्यधिक शोर मचाने की हमारी योजना काम कर गई थी चंद्रवंशियों के हाथ ही घबरा गए और वे विध्वन्स करते हुए विशेश कर अंशकालिक सैनिकों की पंक्तियों को तोड़ते हुए उनकी सेना में ही घुस पड़े उसके बाद बस आक्रमण कर उन्हें समाप्त कर देना ही शेश बचा था तो फिर हाथ ही नहीं सर्वता नहीं परवतेश्वर ने कहा तब इसका अर्थ ही यह हुआ कि हमें अपने साथ कुछ ऐसा लेकर जाना होगा जो उनके अंशकालिक सैनिकों को पूरी तरह से नरम कर दे ताकि संख्या की जेश्चिता को निश्फल किया जा सके परवतेश्वर ने सहमत होकर सेर हिलाया शीव ने खरिकी से बाहर दूर अपनी दृष्टी दोड़ाई जहां प्राता कालीन रूखी हवा पत्तों में फरफणा हाट उत्पन्न कर रही थी वे पत्ते हरे थे शीव ने गहरी दृष्टी से उन्हें घूरा वे हरे ही रहे मैं समझ गया शीव ने अचाना की प्रवतेश्वर की ओर देख करका उसका चहरा नए विचार से दीप्तिवान हो उठा था हम लोग बाणों का प्रयोग क्यों नहीं करते बाण चकीत होकर प्रवतेश्वर ने पूछा धनुर्विद्या अधिकतर कुलीन च्छत्रियों के मद् अत्यधिक सम्मान प्राप्त था किन्तु वे युद्य में निरनायक नहीं थे एक समय था जब धनुषे में बाण जन सनहार के अस्तर के रूप में युद्य की रणीती में महात्पूर्ण होते थे वो समय देवी अस्तरों का था अधिकतर ऐसे अस्तर सामाने तह बाणों द धनुषधारी को भी कम से कम पांस सेकंड लक्ष सादने बाड को चलाने और शत्र को मारने में लग जाता है। हमारे पास मात्र एक सो ऐसे छत्री हैं जो स्वर्ण इस तरके धनुधर हैं। शेश बाड चला तो सकते हैं किन्तु उन पर उश्वास नहीं किया जा सकता है। इस प्रकार हम एक मिनट में 1200 शत्रों से अधिक को नहीं मार सकते हैं। ये चंदरवन्शियों के विरुद्व युद्व में अवश्री परियाप्त नहीं हो सकता है। मैं बाडों को एक के सामने एक के चला कर युद्व करने की बात नहीं कर रहा हूँ। शिव ने कहा। मैं कह रहा हूँ कि इनका प्रियोग शत्रों को नरम करने में जन संगहार के अस्तर के रूप में किया जा सकता है। अपने सुनने वालों के ना समझ पाने वाले भावों पर बिना ध्यान दिया शीर ने कहना जारी रखा मुझे इसकी व्यक्या करने दीजे मान लीजे हम निचले चैनित जाती वर्ग के छत्रियों के धनुषधारियों का एक दल तयार करते हैं किंतुन के लक्ष अच्छे नहीं होंगे वक्र निकाब इससे कौई अंतर नहीं पड़ता है मान लीजे कि हमारे पास 5,000 ऐसे धनुषधारी है मान लीजे कि हम उन्हें इस प्रकार प्रसिक्षित करते हैं कि वे मात्र मार कर सकने वाली दूरी सही कर लेते हैं मान लीजे कि उनका काम चंदरवंशियों की सेना की और बिना लक्ष के बाण छोड़ने का मात्र है। यदि उन्हें लक्ष साधने के आशकता नहीं है तो वे और भी अधिक्गती से बाण छोड़ने में सक्षम हो जाएंगे। संभवता प्रतेग एक दो सेकंड में एक बाण। प्रवतेश्वर ने अपनी आखे संकुचित कर ली क्योंकि इस विचार के महत्ता का अनुमान उसे हो गया था। बाकी के सेनापती अभी भी अपने विचारों को समझ की सिती में लाने के प्रयास में थे। इस बारे में सोच जैसे पिछले युद्व में हाथियों का हुआ था अति उत्तम वक्र उत्तेजना से उचल पड़ा और संभवता प्रवतेश्वर ने कहा यदि लक्ष से कोई अंतर नहीं पड़ता है तो हम उन्हें इस प्रकार प्रसिक्षित कर सकते हैं कि वे पीठ के बाल लेटकर पावो और मोटे हो सकते हैं लगभग भाले की तरह प्रवतेश्वर ने कहना जाली रखा इतने शक्तिशाली की चमड़े और लकड़ी के बने ढालों को भी छेट सके मात्र वही सैनिक इस सुरश्चित रह सकेंगे जो उनकी नियमित सेना के सैनिक होंगे और इनके पास लोहे की ढा आप क्या बात करना चाहते हैं शिव परवतेश्वर ने धातु विज्ञान के कारखाने में प्रवेश करते हुए पूछा शिव के अनुरोध के अनुसार उसके साथ वक्र और प्रसंजीद भी थे वक्र बड़े अनमने ढंक से धुनुषधारी दल को छोड़ कर आया था ज यंत्र के समान ही कोई एक यंत्र चाहिए जो उनकी सेना के केंद्र को तोड़ सके वो केंद्र जहां उनके सेना नायक अपने नियमित सैनिकों को रखेंगे जब तक वे होते हैं हमारी विज्ञे निश्चित नहीं कहीं जा सकती है बिलकुल सही परवतेश्वर ने कहा और हम नहीं हम नहीं लेजा सकते हैं प्रुमू वक्रे ने कहा यदि हम ऐसी दिवार को द्वस्त करने वाले मानवी जिंत्र का निर्माण करें तो कैसा रहेगा बताईए परवदेश्वर अब धीरे ध्यान से बात सुनने लगा था मान लीजे हम हर और से 20 आदमियों की संख्या वाली एक वरगाकार संद्रचना बनाएं शिव ने कहा बिल्कुल सही शिफ ने का और पीछे के सैनेक अपनी डालोको धकन की तरह प्रयोग कर अपनी आड़ के साथ साथ अपने सामने के सैनी को भी आड़ प्रदान करेंगे ये बनावट एक कच्छुई की तरह की होगी किसी आक्रमर से बचाओ करने के साथ सत्वे ढ़ाले कच्छी भाती ही अभेद्ध हो जाएंगी किन्तो हमारे भाले शत्रों को भेदने के लिए उपयोगी होंगे और हम अपने सबसे अधिक शक्तिशाली एवं अनुभवी सैनिकों को सामने रखेंगे ताकि हमारे कच्छुई का नेतर तो सुद्धर रहे प्रसंजीत ने कहा नहीं परवतेश्वर ने कहा सबसे अनुभवी सैनिकों को पीछे और बगल में रखना होगा ताकि नव युवा सैनिक यदि घबरा जाते हैं तो भी हमारा ये वर्ग किसी भी हालत में तूटकर बिखरे नहीं ये पूरी की पूरी बनावड तभी प्रभावी होगी जब पूरा का पूरा दल हमेशा एक जुट रहता है बिल्कुल सही शिव ने परवतेश्वर की इस परक पर मुस्कान के साथ कहा और यदि वे एक सामान भाले के स्थान पर इसे लेकर चले तो शिव ने एक अस्त्र उपर उठा कर दिखाया जिसकी रूप रेखा उसने बनाई थी और सेना के धातु विज्ञान कार खाने के दल ने जिसे तयार किया था परवतेश्वर उसकी साधरन जलक पर ही आश्चर में पढ़ गया था उसका आकार भाले की तरह का ही था किन्तो उसके मुख को चोड़ा कर दिया गया था उस चोड़े मुख से दो और भाले उसकी बाई और दाई और जोड़ दिये गये थे शत्र पर इससे वार करने का अर्थ था कि एक शत्र पर एक साथ तीन भालों से वार करना ये तो अत्यन्ती सुन्दर है शिव परवतेशवरे आश्चरस ने कहा आप इसे क्या पुकारते हैं मैं इसे तृषूल कहता हूँ प्रसेंजीद परवतेशवर ने कहा तुम इस सेन्य दल को स्थापित करने के प्रभारी हो मैं चाहता हूँ जब हम प्रयान करें तब कच्छुआ संरचना वाले कम से कब पांच दल तयार होने चाहिए मैं इसके लिए तुम्हें दो हजार सैनिक प्रदान करता हूँ ये काम हो जाएगा सिना नायक प्रसंजीद ने सैनिक अभिवादन के साथ कहा प्रवतेश्वर ने शीव को आदर से टक्टकी लगा कर देखा वो सोच रहा था कि शीव की राय वास्तों में अगबत थी और इस तर्थी के बावजूद कि वो व्यक्तिकत पीड़ा में था ऐसे विचारों के साथ काहा रहे करना सचमुछी प्रशन सनिय था आने लोग जो शीव के बारे में ऐसा कहते हैं संभावता वे सही हो संभावता यही वो व्यक्ति प्रभू श्री राम के अधूरे कारियों को पूरा करेगा परवतेश्वर ने आशा की कि शीव उसे गलत सिद्ध नहीं करेगा शीव राजशाही सभाकक्ष में दक्ष एवं परवतेश्वर के साथ बैठा हुआ था दो प्रसिद अरिष्टिने में सेनापती विद्युन माली एवं माया श्रेनी कुछ दूरी पर बैठे हुए थे एक मानसल एवं कभी गरवीला होने वाला वेक्ति शीव के समक्ष खड़ा था उसके हाथ जुड़े हुए थे वो आग्रे कर रहा था मुझे एक आफसर दीजे प्रभू द्रपकु ने कहा यदि नियमों में परिवर्तन कर दिया गया है तो हम युद्ध क्यों नहीं कर सकते द्रपकु वही वेक्ति था जिसके अंधे पिता ने कोड़ दौर में शिव को आशिरवात दिया था जब एक बीमारी ने उसके पिता को अंधा कर दिया था और उसकी पत्नी और होने वाले बच्चे के प्राण हरान कर लिया थे उससे पहले वो मेलुहा की सीना में सीना पती था उसे अपने पिता के साथ ही विकर्म घोशित कर दिया गया था पहली बाद तुमारे पिता कैसे हैं? शिव ने पूछा वे अच्छे हैं प्रभू यदि मैं इस धर्म युद्ध में आपका सयोग नहीं कर पाऊंगा तो मेरे पिता मेरा परित्याब कर देंगे शिव नमरता से मुस्कराया वो भी विश्वास करने लगा था कि ये धर्म युद्ध ही था एक पवित्र युद्ध लेकिन द्रपकु यदि तुम्हे कुछ हो जाता है तो उनकी देख्भाल कौन करेगा मेलुगा उनकी देख्भाल करेगा प्रभू तिन्तु यदि मैं आपके साथ युद्ध पर नहीं जाता हूँ तो वो प्रतिदिन हादार बार मरेंगे मैं किस प्रकार का पुत्र कहलाओंगा यदि मैं अपने पिता के सम्मान में युद्ध भी नहीं कर सकता मेरे सामराजी के सम्मान में ऐसा प्रतीत हो रहा था कि शिव अभी पूरी तरह से निश्चिंद रही था वो इस वारतालाप से दूसरों के असुविधा को मैसूस कर रहा था उसने देख लिया था कि विकर्म विधी समात्त हो जाने के बाद भी जब द्रपकु ने प्रवेश किया था तो किसी ने उसे पर्ष नहीं किया था प्रभू चंदरवंशियों की संख्या हमसे बहुत ही अधिक है द्रपकु ने कहना जारी रखा हमारे पास जितने भी प्रसिक्षित युद्धा है उनकी हमें आवशकता है कम से कम पाँच हजार ऐसे सैनिक है जो युद्ध नहीं कर सकते क्योंकि उन्हें विकर्म घुशित किया जा चुका है मैं उन सब को एक हटा कर सकता हूँ हम लोग अपने सामराजी के लिए मरने को इच्छु केवा मधीर है मैं नहीं चाहता कि तुम मेलुहा के लिए मृत्यु को प्राप्त हो हेवीर दरपकु शिव ने कहा दरपकु का चहरे तत्काल ही उतर गया उसने सोचा कि वो कोट दौार अपने घर वापस जाने ही वाला था हाला कि शिव ने कहना जारी रखा मुझे ये अच्छा लगेगा यदि तुम मेलुहा के लिए मारे जाते हो दरपकु ने सिर उठा कर देखा अपने सैने दल की स्थापना करो शिव ने कहा दक्ष के और मुड कर उसने कहना जारी रखा हम इसे विकर्म सैने दल पुकारेंगे हमारी सینा में विकर्म केसे हो सकते हैं ये तो बहुत ही बेहुदी बात होगी विद्यून माली ने करोध में गूरा विद्यून माली एवं माया श्रेनिक अपने निजी व्या मशाला में धुनुश विद्या का नियमित अभ्यास करने के लिए जुटे होए pan विद्यू माया श्रेनिक ने उसे प्रेम से शान रहने के लिए कहना चाहा मुझे विद्यू मत गो माया, तुम जानते हो कि ये गलत है प्रकट की और अपने क्लोध Secondly की गुंटा को बाहर निकलने दिया यदि मैं युद्ध में मारा जाता हूँ तो मैं अपने पूरवजों का सामना कैसे करूँगा विद्यून माली ने पूछा मैं उन्हें क्या उत्तर दे पाऊंगा यदि वे पूछते हैं कि मैंने कैसे उन लोगों को युद्ध करने दिया जो छत्रीय नहीं थे जबकि युद्ध करना मातर छट्रियों का धर्म है दुर्बलों की सुरक्षा करना हमारा करतव है हमें दुर्बलों को हमारे लिए युद्ध करने नहीं देना चाहिए विद्यू मैं नहीं मानता कि द्रप को दुर्बल है क्या तुम पिछले चंदरवंशी युद्ध में उसकी वीरता को भोल चुके हो वो विकर्म है ये उसे दुरबर बना गेता है प्रभु शिव ने आग्या दे दी है कि अब कोई भी विकर्म नहीं रहे गया है मुझे नहीं लगता कि निलकंट सही में असत्य से सत्य को जानते ह विद्यू मायर श्रिनिक चिलना पड़ा विद्यू माले इस अचानक के प्रकोव पर सहम गया यदि नीलकंट कहते हैं कि ये उचित है मायर श्रिनिक ने कहना जारी रखा तो ये उचित ही है अध्याए 22 बुराईयों का सामराज्य ये सैनिक बनावट है जो मेरे विचार से युद्ध के लिए आदर्श है परवतेश्वर ने कहा वक्र एवं परवतेश्वर सेना नायक के नीजी कक्ष में बैठे हुए थे जिस बनावट के तयारी की गई थी वो धनुष के आकार जैसी थी एक बहुत ही व्रहद अर्ध व्रत्तिय आकार में सैनिकों को क्रमबद कि रहेंगे ताकि जहां भी उनके आवशक्ता हो उनके नियुक्ति हो सके अने था वे धनुष के दूरों चोरों से सुरक्षा प्रदान करते रहेंगे धनुष की बनावट अपेक्षा का छोटी सेना के लिए आदर्श थी ये शक्ति का त्याक कि ये बिना हिल अचीलापन प् कॉन होता है मैं सहमत हूँ प्रभू मैं बाए किनारे से इसका नेत्रत्व करूँगा प्रवतेश्वर ने कहां और तुम दाहीने किनारे से इसी कारण से मुझे तुम्हारे अभिमत के आवशक्ता है मैं प्रभू अचंभे में पड़े वक्र ने पूझा मैंने सोचा था कि महादे या दूसरे किनारे से नेतर तो प्रतान करेंगे शिव नहीं मैं नहीं मानता कि वे युद्ध करेंगे वक्र वक्र ने आश्चर से उपर की ओर देखा किन्तु चुप रहा परवतेश्वर को ऐसा प्रतीत हुआ कि उसे इसका विवराण देनी की आवशक्ता थी और इसलिए उसने कहना प्रारंब किया इसमें कोई संदे नहीं है कि वे एक अच्छे एवं योग गिवेक्ती है किन्तु उनके मन में जो सर्वोच इच्छा है वो है प्रतिशोत ना कि मिलूहा के लिए न्याय की हम लोग उनके इस प्रतिशोत को पूरा करने में उनकी सहायता करेंगे जब हम उस नागा को उनके चरणों में डाल देंगे मात्रेक नागा के लिए वे अपने जीवन का दाव इस यदु में नहीं लगाएंगे वक्र के आखें नीचे जुकी हुई थी वो नहीं चाहता था कि सेना नायक उसकी आखों को पढ़ ले जिसमें इस बात से असाहमेती इस पष्ट दिख रही थी सच तो ये है कि परवतेश्वर ने कहा हम ये युद्ध उन पर नहीं थोप सकते क्योंकि उनका गला नीला है मैं उनका अत्यधिक आदर करता हूँ किन्तो मैं यद्ध में उनके लड़ने की आशा नहीं करता उनके लिए ऐसा करने का क्या कारण हो सकता है वकर ने कुछ पल के लिए सिर उठा कर परवतेश्वर को देखा उसने सोचा कि जो सबके लिए इतना इसपश्चत था उसे सेनाना एक सुईकार करने के लिए क्यों तयार नहीं थे क्या वे प्रभु श्री राम में इतने अरुन रखते थे और मातर धर्म ही एक ऐसा है जिसका अस्थान कोई अन्य नहीं ले सकता इतना ही नहीं परवतेश्वर ने कहना जारी रखा वे आप विवाहित हैं इस पश्ठय के वे पिरमा सकते हैं मैं इस बात का जोक्यम नहीं ले सकते कि सती पुना शोक संतप्त हो उन्हें ऐसा करना भी नहीं चाहिए उनसे इस प्रकार की मांग करना हमारे लिए अनुचित है वक्र ने सोचा हाला कि बोलने कि इसकी हिम्मत नहीं थी महादेव हमारे लिए युद्ध करेंगे सेननायक वे हमारी रक्षा के लिए युद्ध करेंगे क्यों? क्योंकि महादेव यही करते हैं वक्र इस बात को नहीं जान रहा था कि प्रभतेशवर अपने من में भी इस प्रकार की सोच की आशा कर रहा था उसकी भी यही इच्छा थी कि शिव स्वयम महादेव बनकर चंदरवन्शियों पर विजय प्राप्त करने में उनका नेद्रत्व करेंगे हाना कि परवतेश्वर ने अपने जीवन के लंबे अनुभवों से जान लिया था कि कई लोगों ने प्रभु श्री राम के स्थर को छूने का प्रयास किया था कि दु कोई भी अब तक सफल नहीं हो पाया था और अंतता उसका भ्रहम तूट ही गया था इस प्रकार वो श्रीव से भी एक अन्य आशा के भंग होने की आशा मही था वो इस सिति में नहीं रहना चाहता था कि यदि शिव ने चंदरवंशियों से युद्ध करने से मना कर दिया तो उसके पास कोई आपात योजना ना हो युद्ध परिशत शांती से बैठा हुआ था जब दक्ष उस पत्र को पढ़ रहा था उसकी मुठी भीची हुई थी उसने वो पत्र कनखला को दिया और वेंग्यात्पक बुसकान के साथ कहा पढ़िये इतने तेज स्वर में पढ़िये कि पूरा विश्व चंदरवंशियों की इस घ्रणा से बीमार हो जाए कनखला ने पत्र लेने से पहले अपनी भौहों को तिर्चा किया और वो पत्र लेकर तीवर स्वर में पढ़ने लगी समराद दक्ष सूरिवन्शी राजा मिलूहा के रक्षक तिरप्या मंदार परवत पर कायरता पूर्ण आकरमण पर मेरी सम्वेदनाएं सुईकार कीजिये शांतिप्री इबराहमणों पर इस प्रकार के सम्वेदना वहीन आकरमण करने की कड़े से कड़े शब्दों में निंदा की जानी चाहिए हम इस बात पर सदमे में हैं कि भारत परश का कोई निवासी इस निचले इस तरका कारे करेगा इसी कारण आश्चर एवं दुक के साथ मैं ये आपका पत्र पढ़ रहा हूँ मैं आपको भरोसा दिलाना चाहता हूँ कि मेरा अत्वा मेरे नियंतर में किसी का इस कपड़ पूर्ण आकरमण से कोई नियना देना नहीं है इसलिए मुझे आपको खेद के साथ सूचित करना पढ़ रहा है कि ऐसा कोई विक्ति नहीं है जिसे हम आपके सुपूर्ण कर सकते हैं मुझे आशा है कि आप इस पत्र की निश्कपटता को समझेंगे और कोई निर्णे उतावले पन में नहीं लेंगे जिसका परिणाम आपके लिए खेद जनक होगा मैं भरोसा दिलाना चाहता हूँ कि इस उपद्रव की वेचना में हम हमारे समराजी का पूरा समर्थन देंगे करपया हमें अवश्य बताईए कि हम किस प्रकार इन अपराधियों को नियाए दिलाने में आपकी साहता कर सकते हैं कनकला ने स्वयम को नियंतरित करने के लिए गहरी सास ली विशिश ट्रूप से चंदरवंशियों के इस दो मोही बात पर क्रोध उसके चेहरे को धो रहा था जो उसके पूर्प के कथन पर खेद प्रकट कर रहा था यह समराड दिलीब दोरा वेक्तिकत रूप से हस्ताक्षर किया है कनकला ने पत्र के पाठ को पूरा करते हुए कहा समराड दिलीब नहीं कृद दक्ष को राया बुराईयों के सामराज्य का त्रासदकारी दिलीब युद्ध परिशत से एकिकरत स्वर गुंजाय मान हुआ दक्ष ने भ्रकटी तने हुए शिव को देखा जिसने सहमती में अतिसूक्षमता से सिरह लाया युद्धी है दक्ष ने गर्जना की हम दो सपता हमें प्रायान करेंगे वो कड़ा जीवित हो उठा था वो शिव को बौना बना कर फोल कर एक बहुत बड़े आकार का बन चुका था उसके किनारे अतिधिक विशाल जौलाओं में निगले जा चुके थे विशाल का एस सर्प जिसने ओम को सुरूप प्रदान किया हुआ था पर एक दूसरे से प्रथक होकर सरकते हुए शिव की और बढ़ रहे थे जो मध्य में था उसने अपने बाएं वाले सर्प को सिर हिला कर फुपकार कर कहा इसने तुम्हारे भाई को निगल लिया और ये दूसरा बहुत शीग रही तुम्हारी पतनी को निगलेगा बाएं और दाएं वाले सर्पों ने भायावह तरीके से फुफकार लगाई शिव ने मध्य वाले सर्प की और उंग्री दिखाते हुए कहा यदि तुम्हारी आत्मा को चीर कर बाहर लेकिन मैं शिव के चेतावनी को माने बिना ही सर्प ने कहना जारी रखा मैं तो स्वैंब की रक्षा कर रहा हूँ मैं अपनी रक्षा तुम्हारे लिए कर रहा हूँ शिव ने एक आसाहाय निर्बल क्रोध से उसको देखा मैं तुम्हें निगल जाऊंगा उस सर्प ने अपना मूँ खोलकर उसे पूरा का पूरा निकल जाने के लिए तैयार होते हुए कहा शिव के आखे आचाना के खुल गई वो पसीने से तर था उसने अपने आसपास देखा उसे कुछ इस पश्चे दिखाई नहीं दे रहा था कुछ अंदकार ही था उसने सती को ढूरना चाहा ये देखने के लिए कि उस रक्षित है या नहीं वो वहाँ नहीं थी वो अत्यान थी तुरेद गती से उड़ बैठा उसका हरदय सर्द था उसने लगभग ये सोच लिया था कि वो सर्प उसकी स्वपने से निकल कर ये थार्त में रुपांतरित हो चुका था शिव उसकी और देखते हुए सती ने कहा वो बिस्तर के एक किनारे पर बैठी हुए थी जिस छोटे सैनेक तंबू में वो सो रहते उसमें कुर्सियों का आराम संभव नहीं था ये तंबू पिछले एक महिने से उनका भ्रमनकारी घर बना हुआ था क्योंकि मिलूह की सैना स्वधीप के लिए प्रयान पर थी किया बात है सती शिव ने पूछा उसकी आँखे उस धीमी रोश्णी में विवस्थित होने के प्रयतन में थी उसने उस अपरादी कड़े को अपने छोटे थेले में सरका दिया जिसे वो हाथ में कसकर पकड़े हुए था मैंने इसे कब बाहर निकाला शिव सती ने कहा पिछले दो सपता से वो इस बारे में बात करना चाह रही थी जब उसे उस समाचार की पुष्टी होई थी लेकिन उसे वे आवसर के छड़ नहीं मिल पाए थे उसने हमेशा अपने आपको ये कहकर मना लिया था कि ये उतना महत्पूर समाचार नहीं था कि जिससे वो कहकर अपने पती को अनवश्चक परिशान करें विशेश कर जब वे अपने जीवन के सबसे बुरे समय का सामना कर रहे थे किन्तो अब बहुत देर हो चुकी थी उन्हें ये समाचार उसी से मिलना चाहिए ना कि कि किसी और से एसे समाचार सैनी खेमों में अधिक समय तक छुपे नहीं रह सकते हैं मुझे आपसे कुछ कहना है हाँ शिव ने कहा यद्देपी उसका स्वपन अभी भी उसे खटक रहा था क्या बात है मुझे नहीं लगता कि मैं युद्ध में लड़ाई कर पाऊंगी क्या क्यों विस्मित शिव ने पूचा वो जानता था कि सती के शब्द कोश में कायरता नामक शब्द नहीं था फिर वो ऐसा क्यों कह रही थी और अभी क्यों जब सेना पिछले एक महिन से बढ़ती हुई मेलूहा एवं स्वधीप को अलग करने वाले सघनवन में पहुच गई थी वे पहले से ही शत्रू के छेत्र में थे अब वापस लोटना संभव नहीं था सती ये तुम्हारे जैसा व्यवहार नहीं है शिव शर्मिंदा होती हुई सती ने कहा ऐसे संभाशन अती संकोची सूर्यवंशियों के लिए हमेशा से कठिन रहे है मेरे पास इसका कारण है कारण शिव ने पूचा क्या जैसे बिजली की कड़क के सामने सब कुछ इस पश्ट हो जाता है ठीक उसी प्रकार अचानक ही शिव को इसका काराण समझ में आ गया हे भगवान क्या तुम सच कह रही हो हाँ सती ने शर्म से लाल होते हुए कहा पवित्र जील के नाम पर बताओ क्या मैं पिता बनने वाला हूँ शिव के मुख पर उस असीम आनन्द को देखकर सती को एक दोशपूर्ण टीस हुई कि उसने उन्हें पहले क्यों नहीं बताया अरि वाह शिव ने चिला कर सती को बाहों में भरकर गोल गोल घुमा दिया बहुत लंबे समय के बाद मैंने इतना सुंदर समचार सुना है सती मधूर्टा से मुस्कुराई और उसने शिव के ठके हुए लेकिन ताकतवर कंधे पर अपना सिर रख दिया हम लोग अपनी पुत्री का नाम उस सिस्त्री के नाम पर रखेंगे जिसने तुम्हें दो महिने तक अपने जीवन से भी अधिक संभाल का रखा जब मैं तुम्हारे किसी काम का नहीं था कट हम उसका नाम रखेंगे कृतिका सती ने आश्चरे से उसे देखा उसे ये विश्वास नहीं था कि वो उन्हें इससे भी अधिक प्रेम कर सकती थी लेकिन ऐसा ही हुआ था वो मुस्कुराई आप जानते हैं कि वो पुत्र भी हो सकता है ना शिव मुस्कुराया वो पुत्री ही होगी मैं उसकी सारी आज़ते बिगार दूँगा सती दिल खोल कर हसी शिव ने भी उसका उतना ही साथ दिया पिछले दो महिनों में ये पहली प्रफुलित कर देने वाली हसी थी उसने सती को आलिंगन बद कर लिया उसे लगा कि उसके शरीर से रिडात्म कूरजाय निकलती चली जा रही हो मैं तुमसे बहुत प्रेम करता हूँ सती मैं भी उतना ही प्रेम करते हूँ सती ने हलके स्वर में कहा शिव उस तंबू का आवरान हटा कर बाहर निकला जिसमें सती को आराम पूरवक रखा गया था कृतिका और आयरुवती उसके साथ थे परिचारक वर्ग उसकी प्रते कावशक्ता का ध्यान रख रहे थे शिव अपने अजन्मे शिशु के स्वास्तिके बारे में कुछ अधिकी चिंतित था पिछले दो महीने से स्वधीब की और प्रयान करते समय वो सती के अच्छे स्वास्तिक के बारे में आयरुवती से लगतार पूच्टाच करता रहा था सूर्वशी बड़ी वीर्टा पुरवक लगभक तीन महीने से चल रहे थे उनका मार्ग आशा से अधिक चुनोती भरा था उस जंगल ने अपना मौलिक एवं प्राकरतिक वास भायानक तेवर्टा से वापस पा लिया था हर मोण पर सेना को जंगली पश्वों एवं बीमारियों के आकरमन के सामना करना करना पड़ा था अब तक 2000 सेनिकों की हानी हो चुके थी और उन में से एक भी शत्रों के हाथों नहीं हुई थी कई सब्ताहों तक शस्त्रों के प्रहार एवं प्रयान के पश्चात अंतता सूर्वंशी सेना को उनके मार्ग दर्शिकों ने चंद्रवंशी सेना के समक्षिला खड़ा कर दी गा था चंद्रवंशी सेना एक व्यापक मैदानी भाग पर डिगरा डाले हुई थी जिसका नाम था धर्मखेत उनका चुनाव चाला की भरा था एक अत्यधिक बड़े एवं सुवेवस्थित मैदान के कारण उन्हें अपनी दस लाग की संख्या वारी ताकतवर सेना के लिए प्रतेक युक्ति लगाने का आवसर मिल रहा था उनके संख्या वाचक स्रेश्चता की इस युद्ध में अहम भोमिका रहेगी सुर्वंशियों की सेना ने कुछ दूरी पर प्रतिक्षा करने की सोची ताकि चंद्रवंशियों की सेना का धैरे तूटे और वे प्रतिकूल एवं अलाबकारी छेतर में उन पर आकरमण कर दे किंतु चंद्रवंशियों ने ऐसा कुछ नहीं किया और वे वहीं अडिग रहे अंद्रता सूरिवंशियों ने एक आसानी से रक्षा योगी घाटी के और प्रस्थान कर दिया जो धर्म खेत के बहुत निकड़ थी शिव ने उपर खुले आसमान की और देखा एक बाज राजशाही खेमे के उपर चक्कर लगाता हुआ उड़ रहा था जबकि पांच कबूतर नीचे बिना डरे होए उड़ रहे थे ये एक विजितर संकेत था यदि उसके गुड कबीले का ओज़ा वहां होता तो वो अवश् पश्रूप से अद्रिष्ट अनुकूल परिस्थितियां थी इसके बारे में मत सुचो वैसे भी ये सब बक्वास की बाते हैं प्राता कालिन शुद्ध वायू को अपने अंदर गहरा खीशते हुए उसने समराट के तंबू के और द्रिष्टी दोड़ाई तो देखा नंद तंबू के और तीवरता से बढ़ गए उन्होंने प्रवेश किया तो देखा दक्ष एवं प्रवतेश्वर एक विचार विवार्श में तल्लीन थे वक्र माय श्रेनिक और द्रप को कुछ दूरी पर बैठे हुए थे ये तो त्रासदी है दक्ष ने कहा महराज शिव ने प हाँ परवतेश्वर ने कहा हमारे गुप्तचर अभी अभी कुछ ही मिनट पहले पहुचे हैं चंदरवंशियों के युद्ध के लिए तयार नहीं होने का कारण था उन्होंने एक लाख सैनिकों को एक व्रत्य के आकार में हमें घेरने के लिए दूसरे मार्ग से प्रस्था अब हम क्या करें जो इस समचार के साथ लोटे हैं विक्या वीरभद्र के गुप्तचर हैं शिव ने पूचा परवतेश्वर ने उससे हिला कर सहमती प्रकट की शिव नंदी की और मुड़ा जो ततकाल ही बाहर निकल गया कुछ छड़ों के बाद ही वीरभद्र उसके सामने में खड़ा था चंदरवंशियों की वो टुकडी किस मार्ग से आ रही है भद्र पूर्व की खड़ी चड़ाई वाले परवत की ओर से हमारी ओर मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि उनकी मंशा उत्तर की ओर से 50 किलोमेटर की दूरी से हमारी घाटी में प्रवेश करने की है जैस उसे संकेत देते हुए वीरभद्र ने कहा इस ओर से शिव ने सहसा कुछ कहना प्रारंब किया जैसे कि उसे सुर्वंशी खेमे के सुदूर उत्तर में रक्षायोग्य इस्थल उसमांचितर पर बिल गया था उसने प्रवतेश्वर को देखा सेना नायक को भी वही विजार कितने वेक्ति आप सोचते हैं प्रवतेश्वर कहना कठिन हैं यह कठिन होगा कि दर्रा रक्षायों के प्रतीत होता है फिर भी एक अच्छी संख्या के सैनिक दल की आवशक्ता होगी कम से कम 30,000 लेकिन हम इतने आदमियों को छोड़ नहीं सकते मेरा निश्यत विचार है कि प्रवतेश्वर ने नहीं देखा था कि द्रपकु मेज के और बढ़कर आ चुका था बहुस दर्रे का परिक्षा कर रहा था जिससे शिव ने अभी अभी संकेत कर दिखाया था इधर देखिए द्रपकु ने कहना जारी रखा तो शिव और प्रवतेश्वर ने गहरी दर्ष्टे से मांचित्र को देखा आगे बढ़ता हुआ परवत बड़ी तीवरिता से संकुचित होता गया है जो आर पार पचास मीटर से अधिक नहीं होगा इससे कोई मतलब नहीं है कि कितनी बड़ी सेना है क्योंकि प्रतेख धावा उस दर्रे में कुछ सो आदमियों से अधिक कर नहीं किया जा सकता है में नहीं है द्रपकु ने कहा ये तो उन्हें एक दिन तक रोके रखने की बात है ताकि हमारी मुख्य से नायुद कर सके मैं इसे करना चाहता हूं परवतेश्वर ने कहा नहीं प्रभू वक्र ने कहा आपके अवशक्ता मुख्य आकर्मन के लिए है शिव ने के लिए स्वयम को तयार कर लिया था फिर भी उसे आशाते कि शिव उसे गलफ सिद्ध करेगा कि तो अपरवतेश्वर को ये स्पष्ट प्रतीत हो रहा था कि अव्लोकन वेदी का जो दक्ष के लिए बनी थी शिव भी उसी पर बैठ कर युद्ध होते हुए देखेगा मु प्रभु द्रपकु ने मध्य मैं ही टोक दिया यही मेरा प्रारपध है कि उन्हें उन्हें एक दिन के लिए रोग दूँँगा जैदी प्रयास कर सकता हूं उस समय तक हमें विज्य दिला दीजिए ग्रभु दक्ष ने अचानक ही कि टोक कर कहा अति सुन्दर द्रपकु आ एक घंटे से ही कम समय में इस विकर्म सैनेदल खेमा छोड़कर उत्तर दिशा की और प्रस्थान करने को तयार हो चुकी थी सूर्य आकाश में उपर चड़ाया था और पूरा का पूरा खेमा जाग रहा था वे लोग सैनिकों को अपने लक्ष के और बढ़ते देख रहे थे सभी लोगों को पता था कि विकर्म को घंगोर कठेनाईयों का सामना करना था वे जानते थे कि उन सैनिकों में से किसी को भी जीवित देखना असंभव ही था किन्तु जब वे सैनिक आगे बढ़ रहे थे तो उनमें हिचकिचाहट या डर कोई लेश मातर भी संकेत दिखाई नहीं दे रहा था सारा का सारा सूरिवन्शी खेमा एक शांतिमय विसमय में था सभी के मन में एक ही विजार गुंजाय मान हो रहा था ये विकर्म इतने तेजस्वी कैसे हो सकते हैं इन्हें तो कथित रूप से दुर्बल होना चाहिए था द्रपको सबसे आगे नितरत्व कर रहा था उसका सुन्दर चहरा युद्ध के रंगों से पुता हुआ था अपने कवच के उपर उसने केसरिया रंग का अंगवस्त्रम पहन रखा था ये रंग परमात्मा का था ये रंग अंतिम यात्रा के लिए पहना जाता था उसने वापस आने की आशा नहीं की थी वो अचानक ही रुका क्योंकि विद्धुमाली जपटा मार कर उसके सामने खड़ा हो गया। द्रपकु ने तेवरी चढ़ा ली। इससे पहले कि कोई प्रतिक्रिया दिखा पाता विद्धुमाली ने अपना चाकु निकाल लिया। द्रपकु उसके हाथ की उर्जपटा लेक इस महत्ता को दर्शाते हुए कि उसका रक्त द्रपकु की रक्षा करेगा। आप मुझसे बहतर हैं द्रपकु। विद्धुमाली ने धीमे स्वर में कहा। द्रपकु चुपचाप खड़ा रहे गया। वो विद्धुमाली के इस अलाक्षणिक व्यवहार पर चकित था। अपनी मुठी बांदे हातों को ऊपर उठाकर विद्धुमाली ने गर्जना की। उन्हें नर्क में पहुचा दो विकर्म। सूरिवंशियों ने बार बार दोहराते हुए अंतरनात किया। द्रपकु और उसके सैनिकों ने पूरे सूरिवंशी खेमे की और द्रिश्टी घ जिससे उन्हें बहुत लंबे समय से वंचित रहना पड़ा था बहुत ही लंबे समय से उन्हें नर्क में पहुचा दो विकर्म। द्रपकु ने सहमती में सेर हिलाया और आगे बढ़ गया इससे पहले कि उसकी भावनाय उस छड़ को नश्ट कर देती उसके सैनिक पीछे थ थी। उन्हेंने तदकार ही आक्रमर कर दिया था। मुख्य सूरची सेना को समय प्रदान करते होएं विकर्मों ने उन्हें रात भर रूक दिया। मुख्य युद्ध का यहीदिन था। शिव तयार था सती आरती की थाली से शिव के आरती उतारते हुए दीप्तिमान लग रही थी साथ बार आरती उतारने के बाद वो रुकी उसने थोड़ा सिंदूर अपने अंगूठे में लिया और शिव के ललाट पर उसका तिलक लगा कर कहा विजई होकर आईएगा या फिर कभी ना आईए शिव ने अपनी भौहों को उपर उठा कर मूँ बनाया युद्ध पर भेजने के लिए ये कौन सा तरीका है क्या नहीं ये तो मैं जानता हूँ सती को बाहों में लेते हुए मुसकान के साथ शिव ने कहा ये युद्ध में प्रस्थान करने से पूर्व सूर्वंशियों का लाच्णिक तरीका है है ना सती ने शिव को देखा उसकी आखें नम थी दशको तक सूर्यवंशी प्रसिक्षन को शिव के लिए उसका प्रेम आच्छादित कर रहा था सुरक्षित और भले चंगे वापस आईये मैं अवश्चे लोट आऊंगा प्रिये शिव ने धीमे सोर में कहा तुम इतनी आसानी से मुझसे छुटकारा नहीं पा सकती सती की दूरबल मुस्कान थी मैं प्रतिक्षा करूंगी सती अपने पाओं के पंजे पर खड़ी हो गई और उसने हलके से शिव के माथे को चुम लिया शिव ने भी उसे चुमा और इससे पहले कि उसका हरदय उसके मन को अनिता सोचने पर विवश्च करे तेजी से मुण गया तंबू के आवरण को उठाते हुए वह तंबू से बाहर निकल गया उसने दृष्टी उठा कर आगाश की ओर देखा कि कहीं कोई पूर्व सूचना देने वाले शकुन अप्शकुन का संकेत मौजूद हो वहां कुछ नहीं था सब कुछ अच्छा प्रतीत हो रहा था दूर से साफ सित्री लेबद बारंबारता से युद्ध के नगाड़े की ध्वनी के साथ-साथ संस्कृत के श्लोकों की गूंज उस रूखी ठंडी हवा में बहती जा रही थी ये विशिष्ट सूरिवन्शी रश्म शिव को अजीब प्रतीत हुई थी किन्तो उन ब्राहमणों में कुछ बात तो अवश्य थी क्योंकि ये एक विशेश प्रकार की पूजा थी इंद्र देव एवं अगनी देव के आहवान के लिए जो भी उन नंगाड़ों एवं श्लोकों को एक साथ सुन रहा था उसमें एक उतेजित योद्धा का उत्सा भरता जा रहा था इनकी थाप एवं तीवरता और शीगरता से बजने लगेगी जब युद्ध शिड़ चुका होगा वो मुड़ा और दक्षे के तंबू के और चल पड़ा प्रणाम महराज शिव ने तंबू का आवरान हटा कर प्रवेश करते हुए कहा जहां परवतेश्वर युद्ध की योजना समराट को बता रहे थे नमस्ते परवतेश्वर परवतेश्वर मुस्कुराया और उसने अपने हाथ जोड़ लिया द्रपकु का क्या समचार है परवतेश्वर शिव ने पूछा जो अंतिम सूचना मैंने सुनी थी वो तीन घंटे पहले की थी विकर्म का युद्धु चल रहा है द्रपकु अभी भी उन्हें रोके हुए है उसने हमें अमूली समय प्रदान किया है प्रभु श्री राम उस पर कृपा करे उसे मात्र आज दिन भर उनको रोके रखना होगा प्रभु दक्ष ने अपचारिक नमस्ते में हाथ जोड़कर एवं सिर नीचे जुका कर कहा ये बहुत ही शुब प्रारंभ है हमारे लिए आज का दिन अच्छा रहेगा हाँ ऐसा ही प्रतीत होता है शिव मुस्कुराया द्रपकु का समचार स्वागत योग्य है लेकिन ये प्रश्न चतुर्त प्रहर में और भी समिचीन होगा महराज मैं निच्चित रूप से कह सकता हूँ कि उत्तर यही रहेगा प्रभू आज के शतुर्त प्रहर तक सम्राड दिलीफ हमारे सामने खड़ा होगा बेडियों में जगड़ा हुआ न्याय की गुहार लगाता हुआ प्रतिक्षा करता हुआ सावधान रहे है महराज शिव ने एक मुसकान के साथ कहा भाग एक उक पर रखने का प्रत नहीं करना चाहिए हमें अभी भी युद्ध जीतना है हमें किसी विपत्ती का सामना नहीं करना पड़ेगा हमारे पास नीलकंठ है हमें मातर आकरमल करना है हमारी विजय निश्चित है मेरे विचार से चंदरवंशिव को पराजित करने में नीले गले के अलावा भी हमें बहुत कुछ करना होगा महराज शिव ने और बड़ी मुस्कान के साथ कहा हमें अपने शत्र को कम नहीं आकना चाहिए हम उन्हें कम नहीं आक रहे हैं प्रभू किन्तु मैं आपको कम आकने की भी भूल नहीं कर सकता शिव ने आत्म समर्पण कर दिया उसने को समय पहले ही इस बात को जान लिया था कि दक्ष के संदेह रही द्रण विश्वास के विरुद्ध तरको को जीतना असंभव था कदाचित मुझे अब चलना चाहिए महराज परवतेश्वर ने कहा समय आ चुका है यदि आपकी आग्या हो तो निसंदेह परवतेश्वर विजय भावा दक्ष ने कहा फिर शिव के और मुड़तेवे उन्होंने कहना जारी रखा परवु पीछे के परवत इन लोगों ने हमारे देखने के लिए एक अवलोकन वेदिका का निर्मार किया है अवलोकन वेदिका? हैरान शिव ने पूछा हाँ क्यों नहीं हम लोग वहाँ से युद्ध का दृष्य देखते हैं वहाँ से अब बहतर इस्थिती में होकर युद्ध के लिए निर्देश दे सकेंगे शिव ने आश्चेरे में आखों को संकुचित किया और कहा महराज मेरा इस्थान सैनिकों के साथ है युद्ध के मैदान में परवतेश्वर चलते हुए अपने मार्ग में रुख गया स्वयम को गलत सिद्ध होता देख वो आश्चेर शकित भी था और प्रसन ने भी प्रभू ये कसायों द्वारा किया जाने वाला कार है नीलकंठ द्वारा नहीं चिंतिद दक्ष ने कहा आपको चंदरवंश्यों के रक्त से अपने हाथ दोशित करने के आवशक्ता नहीं है परवतेश्वर उस नागा को बंदी बना कर आपके चर्णों में रख देगा आप उससे ऐसा प्रतिशोद ले सकते हैं कि उसकी पूरी के पूरी जाते युगो युगो तक आपके न्याय से भैखाती रहेगी ये मेरे प्रतिशोद के बारे में नहीं है महराज ये मेलुहा के प्रतिशोद के बारे में है ये सोचना मेरे लिए छुदर बात होगी कि ये समस्तर युद मात्र मेरे लिए लड़ा गया ये युद अच्छाई और बुराई के मद्ध है ऐसा युद जिसमें एक विक्ति को किसी एक पक्षि के साथ होकर लड़ना होगा धर्म युद में कोई दर्शक नहीं होता ये एक पवित्र युद है परवतेश्वर ने शिव को गौर से देखा उसके आँखे प्रशंसा में खुली की खुली रहे गई मैं शब्द प्रभु श्री राम के थे धर्म युद में कोई दर्शक नहीं होता प्रभु हम आपके जीवन को जोखिम में डालना सहन नहीं कर सकते दक्ष ने आगरह किया आप हमारे लिए बहुत मातपूर है मैं दरण निश्चे से कह सकता हूँ कि हम इस जोखिम के बिना ही युद में विजय प्राप्त कर सकते हैं आपकी उपस्तिती ने हमें प्रिणा दी है बहुत से लोग हैं जो आपके लिए अपना रक्त बहाने के लिए तयार हैं तो मुझे भी उनके लिए अपना रक्त बहाने के लिए तयार रहना चाहिए पर वितेश्वर का हर्दय उस असीम आनंद से सराबोर हो गया जिसे एक विद्या संपन सूरिवन्शी अनुभव कर सकता था ऐसे विक्ति को पाने का आनंद जिससे प्रेरित हुआ जा सकता था जो सुयम प्रभु श्री राम के बोल बोलने का पात्र था चिंतित दक्ष शिव के समीप आ गया उसने अनुभव किया कि यदि उसे नेलकंट को इस उजड़ता से रोकना था तो उनके मन की बात उन्हें बतानी पड़ेगी उसने धीमे से कहा प्रभु आप मेरी पुत्री के पती हैं यदि आपको कुछ हो जाता है तो वो एक ही जीवन में दूसरी बार शोक संतप्त हो जाएगी मैं ये उसके साथ ऐसा नहीं होने दे सकता कुछ नहीं होगा शिवन ने धीमे से कहा और सती तो सहस्तर मृत्य उमर जाएगी यदि वो देखेगी कि उसका पती धर्मयुद नहीं लड़ रहा है वो मेरे लिए अपना आदर खो बैठेगी यदि वो गर्वती नहीं होती और अगर कुछ हो गया तो प्रभू तो फिर इसको याद किया जाएगा कि वो एक अच्छे कारे के लिए हुआ था सती को मुझ पर गर्व होगा दक्ष शिव को लगातार घूरता जा रहा था उसका मुख एक संतप्त दुख का एक छाया चित्र बन चुका था मुझे शमा करे महराज किन्तु मुझे जाना ही होगा शिव ने एक आपचारिक नमस्ते करके कहा और मुणकर जाने लगा परवतेश्वर ने उनका अनुसराण किया अन्य मनस्क ढंग से जैसे किसी असीम शक्ति द्वारा खीचा चला जा रहा हो जियो ही शिव तेजी से तंबू से निकल कर अपने घोड़े की और चल पड़ा तो उसने परवतेश्वर का गरज वाला स्वर सुना प्रभू शिव चलता रहा प्रभू प्रवतेश्वर ने बल लगा कर आगरही होकर पुकारा शिव चलते चलते अचानक रोग गया वो मुड़ा तो उसके चहरे पर एक आश्चरे मिश्रित तेवर था मुझी शमा करे प्रवतेश्वर मुझी लगा कि आप महराज को पुकार रहे थे नहीं प्रवतेश्वर ने शिव के समीप पहुच कर कहा मैं आपको ही पुकार रहा था अब उसकी तेवरी और भी चड़ गई थी क्या बात है वीर सेना नायब प्रवतेश्वर तनकर सैनी के तरह सावधान के मुद्रा में खड़ा हो गया उसने शिव से एक निश्चित दूरी बना ली थी वह उस पवित्र भूमी पर नहीं खड़ा हो सकता था जिसने महादेव को पालने में जूला रखा था जैसे कि वह आधी नींद में हो प्रवतेश्वर ने मुठी बांथ कर एक लहरदार तरीके से अपने सीने से लगाया और उसके बाद उसने मियवा बहुर ऑपचार Quelle कि अभिवादन किया और नीचे जुक गया इतना नीचे जितना कि वह पहले कभी किंतु सीर को अभी भी जुकाए हुए परवतेश्वरन धीमे से कहा आपके साथ रक्त बहाने पर मैं स्वयम को धन्य समझूंगा प्रभू अपना सीर उठा कर उसने पुना कहा स्वयम को धन्य समझूंगा शिव मुस्कुराया और उसने परवतेश्वर के हाथ पकड़ते हुए कहा सश तो ये है कि यदि हमारी योजनाए सही है तो मैं आशा करता हूँ कि हमें बहुत अधिक रक्त बहाने की आवशेक्ता नहीं पढ़ने वाली है अध्याए 23 धार्मियद पवित्रिद सुर्वंशी धनुष के आकार में विवस्थित हो चुके थे शक्तिशाली किंतु अत्यधिक लचीले हाल ही में स्थापित किया गया कच्छवा सैने दल मध में रखा गया था हलके शस्त्रो वाली पैदल सेनाओं से दोनों किनारे बनाए गये थे और अश्वा रोही दल दोनों किनारों पर सीमा बने हुए थे पिछली रातरी बिन मौसम की बरसाथ के कारण रथों को छोड़ दिया गया था पहियों के कीचर में फस जाने का जोखिम वे नहीं उठा सकते थे नए प्रसिक्षित धनुषधारियों का सैन दल पीछे की और रखा गया था बड़ी दक्षिता से उनकी पीट को आराम देने वाले आसन बनाए गये थे जिसके उपर वे आसानी से लेट कर अपने पैरों को यांतरिक धंग से चला कर अपना लक्ष साध सकते थे धनुषध को अपने पैरों की लंबाई तक उंचा किया जा सकता था और डोरी को अपनी ठुड़ी तक लाकर बहुत शक्ती से उन बाणों को चलाया जा सकता था जो एक छोटी बर्ची या भाले की समान थे चुकि वे सूरिवंशी पैदल सेना के पीछे थे इसलिए वे चंदरवंशीों की दर्ष्टी से पूरी तरह से छिपे हुए थे एक मानिकी आकरामक बनावट में चंदरवंशीों ने अपनी सेना को अपनी शक्ती के रुसार विवस्थित कर रखा था उनकी विशाल पैदल सेना पांच हदार सैनिकों के दल में बटी हुई थी ऐसे दल पचास थे जो एक पंग्ती में असंखे जनसमूह की तरह प्रदरशित हो रहे थे जहां तक आखे जा सकती थी वे इतनी दूरी तक पहले हुए थे प्रथम पंग्ती के पीछे वैसे ही तीन और विशाल जनसमूह की पंग्तिया थी जो अपना काम समाप्त करने के लिए तयार बैठे थे संख्या की दृष्टी से इस प्रकार की बनावट कम सेना पर सीधा आक्रमण करने के लिए सटीक थी जिससे आक्रमण को बहुत अधिक शक्ती एवं द्रणता मिलती कि इसके साथ ही ये बहुत ही ठोस बनावट थी जिसमें अल्लाचीला पर नहीं था दलों के मध्य थोड़ी जगहा रखी गई थी ताकि यदि आवशक्ता पड़े तो अश्वारोही दल धावा बोल सके सूरिवंशी बनावट को देखते हुए चंदरवंशियों ने अपने अश्वारोही दलों को किनारों पर लगा दिया था उनके विचार से ये उन्हें सूरिवंशी बनावट के किनारों में जलजला लाने के लिए उप्युक्त अफसर प्रदान करेगा और उनकी पंक्ती को तोड़ देने में सफल होगा चंदरवंशी सेना नायकों ने युद के मैदान में प्राचेन, युद नियम, पुस्तक और मूर्द रूप दे दिया था और उसके एक एक प्रष्ट का निष्ठा पूरवक पालन किया था ये एक आदर्ष तरीका होता, यदि उनके शत्रों ने भी मानकिये युक्तियों का पालन किया होता दुर्भाग इसे वो एक तिबतिय कबीले के मुख्या के विरुद युद कर रहे थे जिसके नव प्रवर्तनों ने सूरेवंशी आकरमण को पूरी तरह से रुपांत्रित कर दिया था युद्ध के मुखे मैदान के किनारे एक छोटी पहाडी की और जियों ही शिव का घोड़ा पहुचा तो ब्राहमणों ने शलोकों के उचारणों की गती बढ़ा दी जब कि युद्ध के नगाड़ों ने भी उच्चिस्तर की उर्जा भर दी संख्य में बहुत कम होने के बाद भी सूरेवंशी ने तने भी घवराहट का संकेत नहीं दिया था उन्होंने अपने डर को गढड़े में गार दिया था प्रतेक टुकडी के जथे ईश्वर की पुकार से युद्ध का घोशनात करने लगे इंद्रदेव की जै अग्रीदेव की जै जै शक्ती देवी की वरुण देव की जै जै पवन देव की ये पुकार छण भर में ही भुला दी गई जब सैनिकों ने देखा कि एक श्वेत अतिसंदर युद्धाश्च एक अत्यन थी बलशाली विक्ति को लेकर कदम ताल करता हुआ चोटी पहाड़ी की ओर से आया था उनके पीछे परवतेश्वर था और उनके पीछे नंदी एवं वीर भग्र कानों को छेत कर देने वाली गरजना ने आसमान को जैसे छिदर युक्त कर दिया हो वो गरजना इतनी विशाल थी कि बादलों में घर बनाने वारे देवताओं को भी बाहर निकल कर नीचे घट र जैसे उसने देखा कि शिव उसकी ओर आ रहे थे इससे पहले कि शिव उसके पास पहुचते परवतेश्वर भी तेजी से घोड़े से उतर गया और वक्र के समीब पहुच गया परभू दाएं किनारे का नेतरत्व करेंगे सेनपती परवतेश्वर ने कहा मेरी आशा है किसम को उसे देने के लिए उसने अपने दोनों हाथ उचे उठा दिये आप लगो को ऐसा करने से सुयम को रोकना होगा शिव ने हसते हुए कहा आप मुझे शर्मिंदा कर रहे हैं वक्र को उसके पेरों पर खड़ा करके शिव ने उसे आलिंगन बद कर लिया मैं आपका मित्र हूं ना कि प्रभू विस्मित वक्र पीछे हड़ गया उसकी आत्मा धनात्मक उर्जा की धारा प्रवाधार के प्रवेश को सुईकार करने में आसमर देती उसने बुदबुदा कर कहा जी हाँ प्रभू अपना सिर्थ धीरे से हिलाते हुए शिव मुस्कुराया उसने वो शिष्टता से वक्र के हातों से ले ली और समस्त सूरिवंशी सेना को दिखाने के लिए उची उठा दी सभी लोगों के मुह से एक ही स्वर गुंज उठा महा देव महा देव महा देव शिव एक ही वक्राकार चाल में कूदगर अपने अश्व पर चड़ गया उस छड़ी क वह से और उठाते हुए उसने सूरिवंशी पंक्ति के साथ एक और से दूसरी और तक घोड़े को दोड़ाया सुर्वमशी गरजणा तीवर अतितीवर होती चली गई महा देव सुर्वंश्यों शिवद ने हाथ उठाकर गरजणा की मिलो हावासिव मुझे सुनो अपने अस्तित्र धारी ईश्वर की बास सुनने के लिए सेना पूरी तरह से शांत हो गई महादेव कौन है शिव ने दहार लगाई सभी भाव विभोर होकर सुनने वालों किस्थिती में आ गए वे एक-एक शब्दों को ध्यान से सुन रहे थे क्या वो एक उदास भरी उचाई पर बैठता है और विर्थ में ही देखता है जबकि साधार लोग वो करते हैं जो उसका कारे है नहीं कुछ सहनिक शब्द रहित प्रातना कर रहे थे क्या वो सुस्ती से आशिरवात प्रदान करता है जबकि अन्य लोग सच्चाई के लिए युद्ध करते है क्या वो उदासींता से चुपचाद देखता रहता है और म्रत को वो गिनता रहता है जबकि जीवित व्यक्ती बुराई को नश्ट करने के लिए बलिदान देता है नहीं उस समय पूर्ण शांती थी और सूरिवंशी निलकंठ के संदेश को अफशोशित कर रहे थे कोई व्यक्ती महादेव तभी बनता है जब वो अच्छाई के लिए युद्ध करता है एक महादेव अपने माता के गर्ब से उत्पन नहीं होता वो युद्ध के ताप से तब कर निकलता है जब वो बुराईयों को नश्ट करने के लिए युद्ध का प्रारंब करता है सेना निस्तब्द खड़ी थी क्योंकि वो धनात्मा कूर्जा का अनुभाव कर रही थी मैं एक महादेव हूँ शिव ने गर्जना की सुरवेंशियों द्वारा एक प्रतनिधी करने वाला गरघना हठ पाला शूर उबरा वे महादेव द्वारा नित्रत्व प्रदान कियے जा रहे थे देवो के देव चंद्रवेंशियों के पास कोई एक अफसर नहीं था लेकिन मैं एक मात्र नहीं हूँ सूर्वंशों पर एक चकित कर देने वाली चुपपी जा गई महादेव का क्या अर्थ होता है वे एक मातर नहीं है क्या चंद्रवंशों के पास भी इश्वर है मैं एक मातर नहीं हूँ क्योंकि मैं अपने समक्ष एक लाख महादेवों को देख रहा हूँ मैं देख रहा हूँ कि एक लाख व्यक्ति अच्छाईयों के पक्ष में युद्ध करने को तयार है मैं देख रहा हूँ कि एक लाख व्यक्ति बुराई से लड़ने के लिए तयार है और मैं देख रहा हूँ कि एक लाख व्यक्ति बुराई को नश्ट करने की छमता रखते हैं सूरिबंशों ने हैरानी से अपने निलकंट को देखा किकले उनके शब्द उनके मन में घुसकर व्याप्त हो गए थे उनकी ऐसी हिम्मत नहीं बची थे कि वे प्रश्ण कर सकें क्या हम इश्वर हैं शिव के पास उत्तर था हर एक महादेव है मेलुहावासी विस्मित से खड़े थे प्रतेख वो व्यक्ति जो वहाँ था वो महादेव था हर हर महादेव शिव ने गरजुना की हम सभी महादेव हैं विश्वर मौली कूर्जा प्रतेख सूरिवन्शियों की नसों में दोड़ गई वे भगवान थे अब इसका कोई आर्थ नहीं था कि चंद्रवन्शी संख्या में एक के मुकाबले दस अधिक थे वे भगवान थे यदि चंद्रवन्शी एक के मुकाबले सो भी होते तो भी विरे सूरिवन्शियों की ही होनी थी वे भगवान थे हर हर महादेव सुर्यवंशी सेना ने पुकार लगाई हर हर महादेव शिव ने चिल्ला कर कहा हम सभी भगवान है भगवान अपने लक्ष के कारे पर हैं अपनी तलवार बाहर निकालते हुए उसने अपने घोड़े की लगाम खीच ली अपने दोनों पिछल करने के लक्ष के लिए कार्या सुर्यवंशी ने अपने प्रभू के कहने के बाद गरजना की हर हर महादेव विजश्री को कोई इंकार नहीं कर सकता हर हर महादेव बुरायों की लंबी अवधिया समाप्त हो जाएगी हर हर महादेव जब सेना भगवान की समान गरजना कर र उसके बाद उसने अपने अश्व को परवतेश्वर की और मोड़ा और कहा सेना नायक मेरे विचार से अब हम अपनी वर्षा प्रारंब कर सकते हैं जैसी प्रभू किया गया परवतेश्वर ने सिर हिला कर सहमती प्रकट की उसके बाद उसने अपने अश्व को मोड़कर ध्व के बल जुग गई शिव पर्वतेश्वर वक्र नंदी और वीरभद्र तेजी से अपने अश्वों से उतर गए और उन्हें खीश कर उनके घुटनों पर बैठा दिया और बार संघारक की भाती उड़ने प्रारम हो गए धनुषधारियों को अर्ध व्रत्ताकार बनावाट मे लक्ष बनते चले गए अनियमित चंद्रवंशी सैनिकों के चमड़े और लकड़ी की बनी ढालों को लगबग भालों के समान तीवर बाड़ों ने चलनी करके रख दिया मात्र नियमित सेना ही लोहे की ढाल लेकर खड़ी थी बाड़ा द्वारा इस प्रकार का निर्दई न सनहार जो प्रथम असंख्य जनसमोहों के दलों पर हुआ था तो कुछ ही मिंटों में उनकी पंक्तिया तूटनी प्रारंब हो गई प्रथम सेना के दलों में मरने वालों एवं घायलों की संख्या इतनी विक्रालती कि वे अपने स्थान पर अडिग नहीं रह सके नियमित से में अपना सिरहिलाकर सहमती प्रकट की पर्वतेश्वर ने सिरहिलाकर अपने धोजवाकों को संकेत दिया जिन्होंने संदेश का प्रसारान आगे कर दिया धनुरधरों ने कुछ छन के लिए बाणों को चलाना बंद कर दिया पहियों को दाहिनी और घुमा कर उन्होंने अ की कारण और दूसरी पंक्ति के दलों पर बाणों की वर्षा ने दूसरी पंक्ति के दलों को चुड़ायल की भातिर डरा दिया इस मद्धिशिव ने देखा कि चंद्रवंशी अश्वा रोही दल आक्रमण करने वाली स्थिती में आ चुका था वो परवतेश्वर की और मुड इसी कारण मैंने दोनों किनारों पर माया श्रेनिक और विद्दुन माली के नित्रत्व में अरिश्टनेमी के दो अश्वारोही दलों को पहले से ही नियुक्त कर दिया था बहुत अच्छे सेननायक लेकिन हमारे अश्वारोही दलों को बहुत अधिक आगे नहीं निकलना ह अनेता हमारे ही बाण उन्हें घायल कर सकते हैं। और उन्हें पीछे भी नहीं भागना है। उन्हें मद्य में एक इस्थान पर डटे रहना है कम से कम अभी और पांच मिन्टों तक। मैं आपसे सहमत हूँ। हमारे धर्लूधरों को इतने और समय की आश्वारोही दल्माय श में चंद्रवंशियों प्रती आक्रमणों को रोकने के लिए बिजली की कड़ा की तेज गती से गर्जना करते हुए आगे बढ़ गए इस मद चंद्रवंशियों की दूसरी पंक्ति के दलों में गड़बड़ी और भी बढ़ चुकी थी क्योंकि निरदई एवं कुरूर संगहार से बचने का प्रयात्न करने लगे थे और लंबी दूरी की मारक्षमता प्रभू प्रवतेश्यों ने शिव की और देखकर कहा जैसे वह उनकी मूब भाशा समद चुका हो शिव ने सहमती में सिरह लाया इस मद्य युद्धिभूमी के पूरवी एवं पश्चिमी ह सूरिवंशी एवं चंद्रवंशी अश्वरोही दलों के मद्य घमासान युद्ध छिडा हुआ था चंद्रवंशियों को पता था कि उन्हें लड़कर आगे निकलना था यदि धनुर्धरों का यह आक्रमण कुछ देर और चलता रहा तो युद्ध में उनकी पराजय लग चंद्रवंशी अपनी पूरी ताकत लगा कर उस पंक्ति को तोड़ना चाहते थे जो धनुर्धरों को सुरक्षा प्रदान किये हुए थी कित्व दुर्भाग इसे वे सूरिवंशियों के दो सबसे भीशन सेनापतियों के विरुद्ध युद्ध कर रहे थे माया श्रेनिक और विद्ध्युन माली ने अत्यदिक उगरता से युद्ध किया और उस विशाल चंद्रवंशियों के अश्वारोही दलों को एक कदम भी आगे बढ़ने से नहीं दिया थे इसमद्ध धनुर्धरों ने चंद्रवंशियों के तीसरी पंक्ति के दलों पर भीशन आक्रमण कर दिया था उनकी सेना के दल तीवर गती से मृति को प्राप्त हो रहे या फिर उन्हें तेजी से बड़ी संख्या में त्याग कर रहे थे कुछ लोग हाला कि अभी भी अत्यंत कठोरता और वीरता से डटे होए थे अब उनकी ढाले इतनी शक्तिशाली नहीं रहे गई थी क प्रवतेश्वर ने कहा नहीं मैं चाहता हूं कि उनकी तीसरी पंक्ति के दलों का भी विद्वन्स हो जाए इसे अभी कुछ और मिंटों तक चलने दीजिए जैसी प्रभू के आग्या हम आधे धनुदरों को और भी अधिक दूरी तक मारक छमता करने को कह देते हैं हम चौ लहर फैल जाएगी आप बिल्कुल सही है प्रवतेश्वर ऐसा ही करते हैं इस मंद्य पश्चिमी सीमा पर चंद्रवंशियों ने अपने आशाहीन आक्रमण का अनुभाव कर लिया था और वे पीछे हड़ गये थे कुछ हरिश्णेमी अश्वारों ही उनके पीछे भागने में जाकर पुना मिल गए तो विद्दिम माली ने अपनी टुकडी को ध्रुष के खिनारे वाले स्थान पर पुना लाकर खड़ा कर दिया चंद्रवंशियों माया श्रेनिक का सामना कर रहे थे थोड़ा कठिन तत्व के बने हुए थे आठीदी घानी पहुशने के बाद भ पीछे हट जाने का अदेश दे दिया उधर माया श्रेनिक ने भी अपने दल को पीछे हट कर पुना अपने मौलिक स्थान पर लाकर खड़ा कर दिया क्योंकि उसे महसूस हो गया था कि युद्दु का मुख्या आकरमण अब कुछ ही छड़ों में प्रारंब होने वाला था प्रारंब कर सकते हैं शिव ने बाए भाग कि और सिर्भ हिला कर पूछा जैसी प्रभु की इच्छा परवतेश्वर ने उत्तर दिया जोहीं प्रवतेश्वर अपने अशुप पर सवार होने को हुआ तो शिव नित्करा परवतेश्वर जी प्रभु चंद्रवश्यों के अंतिम पंक्ति तक घृदोर की प्रचियोगिता हो जाए परवतेश्वर ने आश्चर से अपनी भौहें उठाई उसने बड़ी मुस्कान के साथ कहा मैं जीत जाओंगा प्रभू चलिए देखते हैं शीव मुस्कुराया उसके आखे ठीटोली करने वाली मुद्रा में करने के लिए चल पड़ा शीव अपने अनुगामियों वक्र नंदी एवं वीरभद्र के साथ दाई और चल पड़ा प्रसेन जीते अपने कछवे वाले दलों को मध्य में तैयारी की अवत्वा में रख दिया मेलू हावासियों शीव ने गरजना करते हुए कहा वे आपके स सामने लेटे पड़े हैं वद्ध की प्रतीक्षा में यह आज ही समाप्त होगा बुराईयों का आज ही सर्वनाश होगा हर हर महादेव जोहीं शेंख ध्वनी ने सूरिवंशी आक्रमार की गोशना की तो सैनिकों ने अपने तीवर स्वरों को गुंजाय मान कर दिया कानफो कार बनावट में उनके किनारे केंदर के अधिक तेजी से आगे बढ़ रहा थे अश्वरों ही दर किनारों से प्रवेश कर रहा था अपने पैदल सैनिकों को शत्रू के आकरमार से स्वरक्षा देते हुए इसमदी तीसरी एवं चौती पंक्ती के बचे हुए साहस्ती चंद प्रदान कर पाता और इससे पहले की सूरिवंशी सेना उन पर आकरमन करती वे पतली पंक्ती में एक साथ भीड की तरह ही घटे हो पाए सूरिवंश्यों के लिए वह युद्ध ठीक उसी प्रकार चल रहा था जैसे उनकी योजना बनी जब चंद्रवंशी पंक्ती तक चंद्रवंश्यों के सबसे अच्छे खड़कदारियों से उनकी ढाले रक्षा कर रही थी जबकि उनके त्रशूल स्वधीत वासियों को चीरते हुए आगे बढ़ रहे थे चंद्रवंश्यों के पास मातर दो विकल्प यह तो त्रशूल से मृतिय स्विकार करें या फिर पाहर के और भागे जहां सूर्य वंश्यों दोरा उनपर भयंकर आक्रम उन्की संथ्या को निरंतर क्रता जा रहा था। उस निर्मम आक्रमण के कारण चंद्रवंशियों की सेना का अदमद्य भाग बिखर गया और सोरिवंशियों ने उनके किनारे को धस्त कर दिया था। शिव अत्यतिक उग्रुरूप से अपने भाग का निंतरत्व कर रहा था। वो अपने सामने आने वाले सभी चंद्रवंशियों को पूरी तरह से नश्ट कर रहा था। उसे तब आशर हुआ जो उसने देखा कि शत्रों की पंक्ती छीड होने लग गई थी। उसने अपने सैनिकों को अपने से आगे बढ़कर आक्रमण करने दिया। और स्वयम को उचे उठाकर आसपास हरोर दृष्टी दवडाई ताकि जान सके कि कहां क्या हो रहा था। यदे का स्थब्द रह गया कि चंद्रवंशी पंक्ती जो उसका विरोध कर रही थी वो मध्य भाक्य और अग्रसर थी। देलो कच्छवा टुकडियों के एक मातर खुली हुई उनकी दाहिनी और से उन पर आक्रमण कर रहे थे। चंद्रवंशी सेना में कोई अपनी बुद्धी का प्रियोग कर रहा था। जदी एक भी कच्छुवा बनावाट तूटती है तो चंद्रवंशी मंध्य में पुना एक कसावट भरा जुंड बनाकर एक पंक्ती बना सकते हैं और सूरी वंशी ओपर विध्वन्शकारी प्र यो कुछ समय पूर्व एक विशाल काय चंद्रवंशी सेना थी वो अब कहीं कहीं पर एगाध विक्तियों द्वारा दुसाहाज पूर्ण लड़ाई में परिवर्देत हो चुकी थी। शीव और प्रवतेश्वर दर अपने अपने हिस्से का नेत्रत पर अत्वयन थी वीरत और आयुर्वती थी थोड़ा दीरी चलिये सती आयुर्वती ने दोड़कर चलते हुए उनके पहुचते हुए कहा इस प्रकार के आपकी स्थिति में सती ने खीज के साथ आयुर्वती को देखा लेकिन उसने अपनी चाल कम नहीं की वो तेजी से राजशाही तंबू की और क्रतिका को नहीं मुझे शमा करें देवी आयुर्वती नंदी ने शमाय आचना वाले स्वर में कहा उसका से नीचे जुका हुआ था मुझे यहां कड़ा निर्देश दिया गया है कि किसी को भी अंदर प्रवेश ना करने दिया जाए क्यों आश्यर चिकित आयुर्वती ने करें शर्मातिविक कृतिका ने कहा सती ने आवरण को एक और हटा कर उस तंबू में प्रवेश किया मैं नहीं जानता प्रभू परवतेश्वर ने कहा यह बात समझ में नहीं आ रही है सती चकेत थी कि परवतेश्वर शिव को प्रभू कहकर संबोधित कर रहे थे किन्तों सुरक्षित देखने की खुशी ने उसकी इस सोच को एक और कर दिया शिव सती शिव उसकी और मुड़कर भूद शिव उसकी और मुड़ते हो भूदबुद आया सती जड़वात हो गई थी क्योंकि जब उन्होंने सती को देखा तो वह मुस्कुराय नहीं थे उनके मुख पर विजय मुस्कान नहीं थी उन्होंने अपने घाओ पर मरहम पट्टी भी नहीं करवा रखी थी क्या बात है सती ने पूछा शिव ने सती को गहरी दृष्टी से देखा उसके मुख के भावों ने सती को विशलित कर दिया वह परवतेश्वर की और मुड़ी उसने कुछ परिशान कर रहा है आपको क्या परिशान कर सकता है आ अश्चर चकित सती ने पूछा आपने सूरिवनशियों को अब तक की सबसे महान विजय दिलाई है चंद्रवनशियों को यह घंगोर पराजे मेरे दाध जी द्वारा देने वाली पराजे से भी स्रेष्ट है आपकों तो गर्व होना चाहिए मैंने चंद्रवंशयों के साथ किसी नागा को नहीं देखा शिव ने कहा नागा लोग वहाँ नहीं थे सती ने मुचा ये ये तो समझ के बाहर है हां शिव ने कहा उसके आखे कुछ पूरवा भास के संकेत दे रही थी यदि वे चंदरवंशों के साथ इतने हिले मिले हुए हैं तो उन्हें युद्ध भूमी में होना चाहिए था यदि उन्हें चंदरवंशों द्वारा प्रियोग में लाया जा रह तो उनकी दक्षता युद्ध में उनके लिए और भी उपयोगी होती लेकिन वे कहां थे हो सकता है उनके मद्ध धरार हो गई हो सती ने कहां मैं ऐसा नहीं मानता प्रवतेश्वर ने कहां यह युद्ध ही उन दोनों के मंदार परवत पर सहीप्त आक्रमण के कारण हुआ क्यों वे लोग यहां नहीं होते शिव मुझे पूरा विश्वास से कि आप जान जाएंगे सती ने कहा आप अपने आपको इतना दुखी मत होने दीजे तुम समझती नहीं हो सती शिव ने चिला कर कहा मैं नहीं जान सकता इसी कारार से तो चिंदित हो सती चौक कर पीछे थामकर कहा मुझे शमा कर दो सती असल में ऐसा है कि उनकी बाचीत में विख्ण उत्पन्न हो गया क्योंकि दक्ष अपने सहाइकों के साथ आवरान उठाकर एक अद्भुत अकड़ के साथ तंबू में प्रवेश कर चुका था प्रभू दक्ष के आँखों से आसू निकल आ शिव के मुख से पीड़ा के कारण हलकी सिसकारी निकल गई उसके घाव पीड़ा दे रहे थे दक्ष ने तदक्ष ने चोड़कर एक अदम पीछे ले लिया मुझे शमा करें प्रभू अपने सहायक के और मुड़कर दक्ष ने कहा आयरुवदी बाहर क्यों है उन्हें तो मैं पहले कुछ कहना चाहता हूँ दक्ष ने उस बालक की तरह उत्साहित होकर कहा जिसे अभी अभी बहुत समय से नहीं दी गई मिठाई मिल गई हो आपने जो मेरे लिए किया है जो मेलुहा के लिए किया है उसके लिए मैं आपको धनेवाद ग्यापित करना चाहता था हमने वो किया है जो मेरे पिता भी नहीं कर सके थे ये एक पूर्ण विजय है इसे पहले कि दक्ष उनका ध्यान पुना अपनी और खीच पाता शिव एमुम परवतेश्वर ने कुछ पल के लिए दूसरे को देखा जब हम यहां बात कर रहे हैं तो समराण दिलीप को यहां लाया जा सकता है दक्ष ने कहा क्या परवतेश्वर ने आश्चर से पूछा किन्तों हमने तो अभी कुछ समय पहले ही सैनिकों को उनके खेमे में भीजा था वो इतनी शीगरता से उसे बंदी नहीं बना पाया होंगे नहीं परवतेश्वर दक्ष ने कहा मैंने अपने जिन्दे था कि दिली और शिभाग जाएगा इसलिए मैंने अपने नीजी पहरादारों को उसे बंदी बनाने भेज दिया था किंतु महराज परवतेश्वर ने कहा उसे यहां लाने से पहले हमें आत्मसमरपड की शर्तों के बारे में विचार विमर्श नहीं कर लेना उसकी आखे विजय के परम आनंद से जिल्मिला रही थी सच्चाई से कहें तो यह देखते हुए कि उसकी कैसी घंगोर पराजे हुई हमें किसी प्रस्ताव के अवशकता ही नहीं है उसे यहां एक सामान या पराधी की तरह लाया जा रहा है हालाकि हम उसे दिखाएंगे कि म तंबू के बाहर उपस्तिती की घोशना कर दी उसके साथ राजय अभिशेक हुआ उसका राजकुमार पुत्र भागी रद भी था एक मिनट कोस्तव दक्ष ने कहा और वो घबराहट के मारे उस तंबू कक्ष को विवस्थित करने में जुड़ गया जैसा कि वो अपने शक्ता को समझ लिया उसके बाद वो शिव के पीछे रखी कुर्सी पर जाकर बैठ गई दक्ष ने उसके बाद पकार कर कहा उसे अंदर आने दो शिव बुराई के मुख को देखने के लिए व्याकुल था नागाओ के अनुफस्तिती के बारे में संधे होने के बावजुद वो सचमुच ही ऐसा मान रहा था कि उसने सचाई से एक नया संगत युद किया है। उसने सोचा कि चंदरवैंशियों के उस दुष्ट राजा के पराजित मुख को देखने पर ही पूर्ण विजय होगी। दिलीप अंदर आया। शिव चकित होकर सीधा हो गया। जैसी उसन मानसर शरीक के साथ उसकी तुचा काले रंग की थी। मिलूहा वासियों के साथगी भरे पहनावे की तुलना में उसका पहनावा मौलिक रूप से भिन्न था। एक चमकदार गुलावी धोती चमकदार बैगनी रंग का अंग वस्त्रम और प्रचूर मातरा में स्वर्ण दाड़ी ने उसके चेहरे को पूरता अशक्त सा आकार देते हुए बुद्धी जीवी व्यक्ति का आकार भी दे रखा था अभिशिक्त राजकुमार भागिरत कहा है दक्ष ने पूचा मैंने उसे बाहर प्रतिक्षा करने के लिए कहा है क्योंकि वो थोड़ा क्रोधी स्व हाँ हाँ मुझे पता है अब मस्करी पसंद नहीं करते क्या दिलीब ने वेंग्यात्मक धंग से कहा तो फिर इस बार आप लोग हमसे क्या चाते हैं दक्ष ने दिलीब को प्रश्री सूचक दिश्टी से घूरा आप लोगों ने सौ साल पहले ही यमुना का जल चोरी कर लिय है दिलीब ने कहना जारी रखा अब और क्या चाते हैं शिव ने आश्चर से दक्ष के दूर मुड कर देखा हमने यमुना का जल चुराया नहीं है दक्ष क्रोथ से चिलाया वह हमारा था और हमने वापस ले लिया था हाँ जो भी हो दिलीब अपने हाथों को लहरा कर इस ब दूसरों को नीचा दिखाने वाला व्यवहार कर रहा था और दंभी था दक्ष न दिलीब को अपनी आखें बड़ी करके और मधुर मुस्कान के साथ देखते हुए कहा मैं कुछ लेना नहीं चाहता बलकि आपको कुछ देना चाहता हूं दिलीब ने सावधानी पूरवक अ दक्ष ने कहा उसकी आखें अपनी सुधारता से अचंबेपन में थी उसने कहना जारी रखा हम आप में सुधार लाएंगे दिलीब ने खीकी वाली हसी से पूचा हम में सुधार हां मेरे सेना नायक परवतेश्वर अब आपके सुधीब पर हमारी राज प्रतिनीदी के तो कि और मुड़कर देखा उसे आशा नहीं थी कि उसे सुधीब भीजा जाएगा ऐसा प्रतित हुआ कि दिलीब को अपनी हसी रोकने में बहुत कठिनाई हो रही थी क्या आप सच मुझ में ही ये सोचते हैं कि आपके सीधे साधे लोग सुधीब पर साशन कर सकते हैं मेरे लो आस्थिर हैं वे आपके देशों को कभी नहीं सुनेंगे हाँ वे सुनेंगे दक्ष ने वंग्योक्ति की वे सब को सुनेंगे जो हम कहेंगे क्योंकि आप नहीं जानते कि वास्तों में वो स्वर कहां से आता है क्या सच मुझ में वो कहां से आता है मुझे परकाशित दक्ष ने शिव के और जुकर कहा देखिये हमारे साथ कौन बैठते हैं दिलीब दक्ष के दाही ने मुड़ा और उसने अविश्वासी होकर पूचा ये कौन है इंद्रदेव के नाम पर इसमे क्या विश्य इस बात है शिव कसमसा कर रहे गया वो अत्यधिक असुईधा जनक अनुभाव कर रहा था दक्ष ने और अधिकूचे स्वर में कहा हे चंद्रवन्शी राजन उनके कंठ को देखो दिलीब ने पुना उसी अहंकार से शिव के और देखा अल्प मातरा में रक्त एवं रक्त पिंडो के होने के बावजूद नीला कंठ प्रदीप थो रहा था अचानक दिलीब की वो अहंकारी मुसकान अद्रश हो गई वो सदमे में प्रतीत हुआ उसने कुछ कहने का प्रियास किया लेकि शब्द उसके मुख से बाहर नहीं आ रहे थी हाँ हे भरष्ट चंदरवन्शी दक्ष ने अवग्या वाले बोल में नाटकिये प्रभाव डालने के लिए अपने हाथों को लहरा कर खा हमारे पास निलकंठ है दिलीप के आँखों में इस्तब्द सी दृष्टी थी उस बालक के समान जिसे अभी वह भी पता चला हो जिन हाथों ने कुरूरता से उसकी पीट में चुरा गोपा था ते हाथ उसके प्रिय प्रिताश्री का हो बढ़ती हुई शंकाओं से शिप का हरदय अशांत था ये बैठक इस प्रकार से होनी निर्धारित नहीं थी दक्ष ने अपने धमकी भरे स्वर में बोलना जाली रखा नीलकंठ ने प्रतिग्य ली है कि वे चंदरवन्शी तरीके की दुष्ट प्रकार की जीवनशाली का नाश करेंगे आपको सुनना ही पड़ेगा किम करतवी विमूर दिलीप ने शिव को गहरी दृष्टी से देखा जो सरातन तत्वसा प्रतीत हो रहा था और अंत में उसने स्वयम को इतना सैयत कर लिया था कि वो कह सके आप जो कहें इसे पहले कि दक्ष अपने गरजन वाले स्वर में कुछ और कह पाता जैसे ही दिलीप ने तंबू से बाहर कदम रखे दक्ष उठ खड़ा हुआ और उसने आगे बढ़कर शिक को गले लगा लिया इस बार धीरे से ताकि निलकंट को पीड़ा नहो फिर उसने कहा प्रभू आपने उसके मुख के भाव देखे वे मूलिवान थे परवतेश्वर के ओर मुड़कर उसने कहा परवतेश्वर दिलीप तूटा हुआ है आपको स्वधी पासियों को नियंतर करने में और उन्हें हमारी जैसे जीवनशैली के ओर लाने में कठिनाई नहीं होगी हम लोग इतिहास में इस कारे के लिए जाने जाएंगे कि हमने इस विपत्ती का अस्थाई समाधान किया था शिवन बातों पर ध्यान नहीं दे रहा था उसका परिशान हर्दे उचित उत्तरों की खोच कर रहा था एक संगर्ष को कुछ घंटों पहले तक न्याय संगत प्रतीत हो रहा था अचानक ही वो गलत प्रतीत हो रहा था वो आसहाय सा सती के और मुड़ा सती ने धीमे से कंदे को इसपर्श किया आप क्या सोच रहें प्रभू? दक्ष ने शिव के परिशानी भरी सोच में अनधिकार ही प्रवेश किया शिव ने मातर अपना सिर हिलाया मैंने मातर इतना आग रहे किया है कि आद दिलीब की सावारी में आयुद्धा तक जाना पसंद करेंगे अथवा नहीं दक्ष ने पोचा आप इस सम्मान के योगे हैं प्रभू? आप ने इस सुहावने दिन के लिए हमारा नेतरत्व किया है इस समय ये वारतलाप शिव को अतना महातपूर नहीं प्रतीत हो रहा था उसके पास इतनी उर्जा नहीं बची थी कि वो कोई उत्ता सोच सके उसने खोई-खोई से तरीके से सिर हिलाया आती सुन्दर मैं सारी व्यवस्ताय करता हूँ दक्ष ने कहा अपने सहाय की और मुड कर उसने कहा आयर्वती को अंदर भेजो ताकि वे प्रभू के घावफ और मरहम पट्टी कर सके इससे पहले कि दिलीव के शासंग की पराजय के पस्चात कुछ गरवड़ी फैल जाए कल प्राता काल ही हमें आयोध्या पर नियंतरा करने के लिए प्रस्थान करना होगा शिव के ओर नमस्ते करने के बाद दक्ष मुड़कर जाने को हुआ तो उसने परवतेश्वर से पूछा परवतेश्वर आप नहीं चल रहे हैं परवतेश्वर ने शिव की ओर देखा तो उसके चहरे पर चिंता की रिखाएं उभराई परवतेश्वर दक्ष ने दोहराया एक छड़ सती को देखता हुआ परवतेश्वर मुड़कर चला गया सती आगे बढ़ी शिव के चेहरे को कोमलता से थामे होए शिव के आँखे अत्यदिक ठकान के कारण बोजिल होती जा रही थी उसी समय आयुर्वति ने आवरण को साव अधानी पूरवक उठाया और पूछा आप कैसे हैं प्रभू शिव ने ऊपर क्योड़ देखा उसकी आँखे आधी बंद हो चुके थी एक विच्छित्र प्रकार की नींद में गोता लगाने की और अग्रसर था अचानक वह बहुत उचे स्वर में चिलाया नंदी नंदी अधकाल अंदरा पहुचा नंदी क्या तो मैं गुलूबंद ला सकते हो गुलूबंद प्रभू नंदी ने पूचा हां कि क्यों प्रभू क्योंकि मुझे चाहिए शिव उचे स्वर में चिलाया नंदी अपने प्रभू के इस हिंस प्रकार के उत्तर से सब धोकर तेजी से बाहर भागा सदी और आयुर्वती ने आश्चर में शिव को देखा इससे पहले कि वो कुछ कह पाते शिव अचानक ही गिर पड़ा अचीरत वो तीवर गती से दौड़ रहा था वो डरावना जंगल निरंतर उसकी और बढ़ता हुआ समीत चला रहा था वो हताशा में उस दूर जाना चाता था इससे पहले कि उनके खूखार पंजे उसे पकड़ ले अचानक एक अती तीवर आग रही चिलाहट शान्ती को भंग कर गई सहायता मेरी सहायता करें वो रुख गया नहीं इस बार नहीं भागेगा वो उस राक्षत से लड़ाई करेगा वो महादेव यह उसका कर्तव्य था शिफ धीरे से पीछे मुड़ा उसकी तलवार निकली हुई थी उसकी ढाल उसके हाथों में उची उठी हुई थी जैश्री राम वो चिलाया और वो उस खुले हुए भाग की और दोड़ पड़ा जाड़ियों वाले काटों ने उसके पैरों को छील बैते हुए रक्त और डर के बावजूद वो दोड़ता चला जा रहा था मैं उसके पास समय से पहुच जाओंगा मैं इस बार उसे निराश नहीं करूंगा मेरा रक्त मेरे पापों को धोड़ा लेंगे उसने उस अंतिम झाड़ियों के जुर्मट से उपर चलांग लगाई काटों ने उसके शरीर के मांस को एक लोभी की तरह काट कर रख दिया था किंदू वो उचल कर उस खुले छेतर में पहुच गया उसकी ढ़ाल रक्षात्मक धंग से सामने थी और उसकी तलवार आकरमन के प्रतिकार के नीचे की और जुकी हुई थी किंदू किसी ने आकरमन पर व्यथित पड़ी हुई थी एक छोटी से तलवार उसके वक्षिस्तल में गड़ी हुई थी वो छोटा सा बालक उसके बगल में खड़ा था स्थब्द निशब्द उसका हाथ मृत्युकारित करने के संगर्श से लहू लुभान था वो रोएदार राक्षस एक शिला के क किनारे बैठा हुआ था उस बालकी और संकेत कर रहा था हसता हुआ नहीं शिव बलपूरवक चीखा और एक जटके से उड़ बैठा क्या हुआ शिव सती ने चिंदित होकर पूछा जपटकर उसके हाथ को पकड़ते हुए शिव ने विसमें से कक्ष में चारोर देखा चिं आहिर्वती ने कहा हमारा मानना है कि चंदरवंशी सैनिकों के पास विश्युक्त शस्त रहे होंगे इसके कारण कई अन्य लोगों पर भी इसका प्रभाव पड़ा है शिव ने धीरे धीरे जब अपना मांसिक संतुलन पाया तो वो अपने बिस्तर से उठकर खड़ा हो गय सती ने उसकी सहायता करने का प्रयास किया किन्तु उसने स्वयम ही उठने का हट किया उसका गला अत्यन थी दुखधाई रूप से शुशक था बढगमगाता हुआ घड़े के पास पहुंचा सती उसके साथ थी उसने हाथ बढ़ा कर उसे उठाया और धेर सराचल अपने गल और वह एक आरामदाय कुरसी पर लगभग गिर सा गया उसने अक दरावने आकार के विक्ति को पीछे की और बैठे हुए देखा उसकी आँके पट्टियों से बंदी हुई थी और उसके अंगच्येदन किया हुआ बाया हाथ रस्टी के सहरे लटका हुआ था दिहान से कर बहुत ही अच्छा लग रहा है क्रप्या बैठे रहो आपको देखना स्वरगी अन्भूती है प्रभू तुम्हारी और युद्ध कैसा रहा मैंने बहुत से लोगों को खो दिया प्रभू लगभग आधे आदमें और यहाथ और एक आंक द्रपकुन धीमे स्वर में कहा ले निश्चित रूप से बैठना चाहते हैं शिव आप कुछ दिर के लिए लेट सकते हैं मैंने उस अंजानी मुद्रा में कुछ अधिक ही आराम कर लिया है सती शिव ने दुरबल मुस्कान के साथ कहा आयरुवती ने मुस्कुरा कर कहा लगता है विश्ण निश्चित रूप से आपकी दिल लगी करने की भावना को प्रभावित नहीं किया है प्रभू सच में क्या ये अभी भी उतनी ही बुरी है शिव ने शरारत भरी मुस्कान के साथ कहा परवतेश्वर द्रपकु और आयरुवती के मुह से हलकी हसी फूट पड़ी सती को हसी नहीं आई वो शिव अपने अन्य सोकनों की तुलना में और बुरा था महराज कहां है शिव ने कहा पिताजी आजी प्रता आयद्यय को प्रस्थान कर गए हैं सती ने कहा प्रभू परवतेश्वर ने कहा महराज ने अनुभव किया कि परश्थितियों को देखते हुए स्वदीप को बिना शासक आयरुवती ने कहा, कुछ दिनों के बाद, जब आप पूरी तरह से स्वस्थ और पूर्व की भाते शक्तिशाली हो जाएंगे, लगभग 12,000 सनिक हमारे साथ यहीं रह गए हैं प्रभू, परवतेश्वर ने कहा, हम लोग अयध्यों को प्रयान करेंगे, जब आप तयार महराज ने इस बात पर बल देकर समराण दिलीप के परिवार की एक सदस्य को पीछे छोड़ दिया है, ताकि बंदी साथ में रहने पर हमारी अपेक्षक्रत छोटे सैने दल पर स्वधी बासी भूल कर भी आकर मरना करें, तो इसका अर्थ है कि हमारे खेमे में समराण दिली परवतेश्वर ने तीवर आँखों से आयर्वती को देखा, क्या हुआ? शिव ने पुना पूछा, इतना कुछ भी महतपूर नहीं है प्रभू, परवतेश्वर ने विचित्र तरह संकोच पूरता से कहा, वो ऐसा है कि वो कुछ अधी की दमदार है, तो फिर ठीक है, मैं मैं सुनिश्चित करूँगा कि मैं उसके रास्ते में कभी ना पड़ो, शिव ने मुस्कुराते हुए कहा, ये मार्ग सही प्रतीत होता है, परवतेश्वर ने मांचित्र पर संकीत करते हुए कहा, पिछले पाश दिविसों में शिव और विशाक्त होने वाले सभी सैनिक भ दौरा नाटक कर रहा था, चिंद्रवंशी बुरे लोग हैं, वे किसी भी प्रकार का दोखा देने में माहिर हैं, हमारा युद्ध नियाय संगत था, हम लोग कल प्राता प्रस्थान करने की योजना बना रहे हैं प्रवतेश्वर ने कहा, उसके बाद उसने सती की और मुड ना कर दिया हो, उनकी ये बादचीत एक अत्यंती उच इस तरिये शोर्गुल से बाधित हो गई, प्रवतेश्वर ने गुस्से में अपनी तेवरी चढ़ा कर पूछा, वहां बाहर क्या हो रहा है नंदी, प्रभू, नंदी ने आवरण के दूसरी ओर से कहा, राजकुमार नहीं कर सकती सेननायक, आवरण के पीछे से एक शक्तिशाली स्त्री का स्वर उपरा, शिव ने परवतेश्वर को संकेत किया कि उन्हें आने दिया जाए, परवतेश्वर ने आवरण की ओर मुण कर कहा, नंदी, वीरभद्र, उन्हें अंदर लेकर आओ, किन्तो अस्त्र श रंग करने वालियों की तरह सुंदर थी, अखरोट के गहरे रंग वाला उसका स्वरूप उसके शरीर का संपूरक था, जो प्रचूर मात्रा में कामुक किन्तो स्वस्त था, उसकी हिर्णी जैसी आखे कामो तेजक रूप में अदखुली घूरने वाली दशा में थी, जबक कुटनों से कई इंच ऊपर तक ही थी, जबकि उसे पीड़ा युक्त तरीके से अपने कमनी नितंबो पर कसकर लपेटा हुआ था, वो लंगोर से कुछ ही लंबी थी, जो मेलुहा वास्ती पुरुष अनुष्ठानिक स्नान के समय पहना करते थे, उसकी चोली कुछ-कुछ उसी प्रकार के कपड़े के टुकड़े से बनी हुई थी, जो मेलुहा वास्ती इस्त्रियों दौरा पहनी जाते थी, किन्तु अपबाद रूफ वो उपर से उसके विशाल उरोजों को आकार देते हुए अशलील तरीके से कटी हुई थी, जो उसके उरोजों के मद्य भाग की गहराई को गुदारता पूर्वक दिखा रहा था, वो अपरिपक वासना को बहाते हुए अपने नितंबो को एक और जुका कर खड़ी हुई थी, आप सचमुझ में ये समझते हैं कि मैं इन वस्त्रों में कोई अस्त्र शस्त्र छुपा सकती हुँ, अपने वस्त्रों के आनन्दमई ने एक मोहग मुस्कान फेकते हुए और उसे नीचे से उपर तक निहारते हुए उसने कामोकता से अपनी भौहें उठाई, शिव ने जब परवतेश्वर को थोड़ा शर्माते हुए देखा तो अपनी मुस्कान रोक नहीं पाया, आपकी क्या अभिलाशा है र और भिलाल हो गया, राजकुमारी हमारे पास निरठक बातों के लिए समय नहीं है, हाँ, आनन्दमई ने आह भरते हुए कहा, बहुत दुर्भाग के पूर्ण है, तो फिर आप इस उदासीनता भरे खेमे में मेरे लिए थोड़ा दूद और गुलाब की पंखुड़ियों क के तहट इसकी उनुमती नहीं दी जा सकती है, हाँ, पचास लीटर दूद पीने वाली है, परवतेश्वर चीखा, उसके आँखे आश्यर में फटी रह गई, वो मुझे सौंदर इसनान के लिए चाहिए सेननायक, आनन्दमई ने कुरुद दृष्टी से देखा, आप हम ल चेतामनी वाले स्वर में कहा, शिव अब अपने पर नियंतरन ना रख सका और ठाहा का मार कर हस पड़ा, तुम क्या समझते हो, कि तुम किस बात पर हस रहे हो, शिव के और मुड़ते हुए आनन्दमई ने गुस्से से देखा, आप प्रभू से मर्यादा से बात करें, परें नहीं लगते हो, आप जो कुछ भी बोल रही है, उसके बारे में सावधान रही है, राज कुमारी, परवतेश्वर ने क्रोधित होते हुए समझाया, आप शायद यह नहीं जानती कि आप किस से बात कर रही है, शिव ने परवतेश्वर को अपना हाथ उठा कर शान्त होने के लिए कहा, किन्तु वो तो आनंदमई थी, जिससे शान्त करने के आवशकता थी, तुम चाहे जो भी हो, तुम चाहे जो भी हो, जब हमारे प्रभु पधारेंगे, तो तुम लोग सभी चूर-चूर हो जाओगे, जब वे स्वधीप में उत्राधिकारी बनकर नीचे कर देंगे, क्या, इन्हें अभी बाहर निकालो नंदी, परवतेश्वर ने चीक कर कहा, नहीं रुको, शिव ने कहा, आनंदमई के उर मुड़कर उसने पूछा, आपके कहने का क्यार्त है, कि जब वे स्वधीप में उत्राधिकारी बनकर नीचे आएंगे, तो हम जैसी पूर्ती दिखाते हैं, आनंदमई ने ध्रिष्टता पूर्वक कहा, या फिर आप कभी कबार धीमी गती से भी कुछ काम कर सकते हैं, अपनी तलवार अत्यधिक समीप लाते हुए परवतेश्वर ने कहा, प्रभू को उत्तर दीजिए राज कुमारी, अपना सिर्फ हिलाते अपना स्वरूप प्रकट नहीं किया है, एक अत्यन थी गहरा अनिष्ट दर्शन शिव के हिर्दय में समा गया, वो अपने अगले प्रशन से अत्यन थी भैभीत था, लेकिन उसके अंतरमन ने उससे कहा कि नहीं उसे पूछना ही चाहिए, तुम कैसे जान पाओगी कि वे ह तो सूरिवन्शी होंगे और नहीं चंदरवन्शी, किन्तो वे जब भी आएंगे, हमारे पक्ष में ही आएंगे, शिव ने अंतरमन के स्वर ने उससे कहा, कि अभी बात समाप्त नहीं हुई, और अभी और भी कुछ कहना है, अपनी कुरसी के हथ्थे को बल पूरवक पकड रहा था, इस विचित्र वारतालाप पर आनंदमई और भी क्रोधित हो चुगी थी, पर वे तेश्वर ने आखे तरेर कर दरावनी दृष्टी से आनंदमई को घुरते हुए कहा, हेनारी आप असत्य बोल रही है, सुईकार कीजी, आप असत्य वचन बोल रही है, मैं क्यों आनंदमई बीच में ही रुख गई, क्योंकि उसने शिव के गले में गुलूबंद को देख लिया था, अचाना कि उसके मूग से आहंकार का भाव अद्रश हो गया, उसे प्रतीत हुआ कि घुटने जुक से रहे थे, बड़ी दुरबलता से उंगली उठा कर उसने पूचा, आपका गला क्यों ढखा हुआ है, इन्हें बाहर ले जाओ नंदी, परवतेश्वर ने आप कह की, आप कौन हैं, नंदी और विर्भदर ने आनंदमई को बाहर खीचने का प्रयास किया, आश्यर जनक शक्ती के साथ वो उनसे संघर्ष करने लगी और बोली, अपना गला दि प्रया था, उनके पास इतनी भी शक्ती नहीं बची थी कि वो आनंदमई की और दृष्टी उठा कर भी देख सकें, उसने अपनी कुरसी के हथे को कसकर पकड़ा हुआ था, उसे वही एक मात्र इस्थिर वस्तू प्रतीत हो रही थी क्योंकि पूरा ब्रहमांड ही अन्यंतर स्वर में चिलाई, मुझे उत्तर दीजे भगवान के लिए आप हैं कौन? शिव ने सिर उठा कर छण भर के लिए आनंदमई की संतप्त आखों को देखा, जिस पीडा का उसने संदेश दिया, उसने उसके हिरदे पर सहस्त्र कोड़े बरसा दिये, व्यथा की जौलाओं ने उसकी अंतरात्मा को जला कर रख दिया था, स्थब्द आनंदमई अचानक ही जडवत हो गई, उसकी आँखों की दैनेटा मेलुहा के वीरों से भी वीर युद्धा को भौचक्का कर देती, तूटे हुए स्वर में उसने धीमे से कहा, आप तो कथी तरूप से हमारे पक्ष खड़ों में हो, तो वो उन्हें देखकर लच्जित नहीं कर सकता था, दूसरी और सती, उनके पास सबसे दुरबल च्छड़ों में उनकी और ना देखकर अपने पती को अकेले पीड़ित होते नहीं देख सकते थी, वो उसके बगल में आए और उसके चेहरे को दोनों हाथ जिस्तल में छुपा लिया, उसकी पीड़ा को कम करने के लिए उसके पास कोई शब्द नहीं था, वो मातर उसे पकड़कर सांत्वा ना देख सकती थी, एक अत्यंती संतप्त धीमा स्वर उस तंबू में संताप को गुंजायमान करता हुआ आप लावित हो उठा, मैंने ये क्या किया, अध्याए 25, वेक्तियों का द्वीप, शिव की सवारी को स्वादीप की राजधानी आयोध्या पहुचने में तीन सपताह लग गए थे, उन्होंने गंगा की धारा के साथ साथ एक लंबे घुमावदार जरजर मार्ग पर यात्रा की थी, और उसके बाद वे ना प्रभुश्री राम का जन्मस्थल था, ये अर्थितिक लंबा घुमावदार मार्ग था, किन्तो स्वादीप अर्थात वेक्तियों के द्वेप में अर्थितिक जीण शीण मार्गों को देखते हुई यही सबसे शीगर पहुचने वाला मार्ग था, मिलुहा वासिस सैनिको की उत्सुकता इतनी अधिक थी कि उसकी तुलना नहीं की जा सकते थी, उन्होंने प्रभुश्री राम के नगर का वर्णन मात्र पौरानिक कथाओं में ही सुना था, किसी ने भी कभी भी नहीं देखा था, आयोध्या जिसका शाब्दी कर्थ होता है अजे अथ्वा पूरी तरह से निराश हुए, आयोध्या किसी भी दृष्टी से देवगिरी के समान नहीं थी, वैसे तो पहले दृष्टी में ऐसा प्रतीत हुआ कि वो नगर अब बहुत ही अच्छा होगा, बाहरी दिवारे मोटी थी और आश्चर जनक धंग से शक्तिशाली भी थी, मिलुहा की दिवारों के शालीन भूरे रंग के विप्रीत आयोध्या के बाहरी भाग के अतिवियाई धंग से इस ब्रहमान में जितने भी रंग उपलब्द हो सकते थे, उनसे पुते हुए थे, हाला कि प्रतेह दूसरी एट चंदरवन्शों के राजशाही रंग मौलिक श को सार्साँ घूम कर मुख्य प्रवेशच़्द्वार की ओर चला गया था ताकि हाथीं एम प्रचेपास्त्र आदी को चलाने वाले जिंत्रों आधि को सीध प्रविश्द्वार तक आने से रोगा जा सके मुख्य प्रवेशच्पास्त्र पर सब कृतिका ने उस नगरी व्यवस्था को अत्यतिक गड़बडी से कारशील व्यवस्था कहकर संबोधित किया मेलूहा के नगरों के विप्रीत आयोध्या का निर्मान वेदिका पर नहीं किया गया था तो इस से असपष्च था कि यदि सर्यू नदी भी अनिश्चित सुभाव वाली सिंदू नदी के समान कभी भी बाणगरस्थ हुई तो नगर जलप्लावित हो जाएगा अनेग नगरिये दीवारें जो साथ संकेंद्रित व्रतों में बनाई गई थी वे आश्यर जनक धंग से मोटी एवं ताकतवर थी हाला कि सेननायक की रणनीतिक आखों को देखने पर ये समझने में अधिक समय नहीं लगा कि वे दीवारे सैनिक बुद्धिवालों द्वारा योजनागत नहीं थी असल में बड़े ही अस्त वेस्त धंग से एक के बाद एक जोड़ी गई थी जिब नगर ने अपना आवरण खोला था और पूर्व के घेरे से बाहर निकरकर दूर तक विस्तार कर लिया था इसी काराण से प्रतेग दिवार में अनेक कमिया थी जिनका उप्योग घेरे बंदी करने वाले शत्रु सरलता से कर सकते थे संभवता इसी काराण से चंदरवंशी सुदूर जागर किसी युद्ध भूमी में युद्ध करना पसंद करते थे ना कि अपने नगर को असुरक्षित करना उनकी आधार भूत संरशनाय चंदरवंशीों की विशेश रुचियों के उदासीन कलंके के समान थी ये वाद्विवात करने के कारे को ना करने का भाना हो सकता था सड़के और कुछ नहीं मातर धूल से भरी पगडंडी के समान थी हाला कि एक उलेखनी अपवाद भी था वो था सफाई से खड़ंजे पका किया हुआ राजपत अर्थात राजशाही मार्क जो बाहरी दिवार से वैभापूर्ण राजशाही महल तक सीधा बना हुआ था स्वधीप वासी इस बारे में उपहास करते थे कि सड़क के मध में गड़े ढूने के बज़ए उन्हें गड़ों में सड़क ढूने की आगत पड़ गई थी मेलुहावासियों की उनके अपवाद, स्वरुप, सुवेवस्थित, योजनागत, संकेत, चिन्हो, सहित, खरंजे से पक्के किये हुए और सूक्षम मानकिये विधी से बनाई गई सड़कों के तुलना में ये कहीं नहीं ढहरते थे समस्तलगर में इधर उधर अतिकर्मंण हुए पढ़े थे क्योंकि अवैद आपरवासियों ने उनमें अपने तंबू लगा रखे थे किनारे पर तंबू लगाकर अतिकर्मंण करते हुए आवास हीन लोगों के तंबूओं ने संकुजित सड़कों को और भी संकुजित कर दिया था धनी घरवालों एवं आश्रहीन लोगों के मद्ध हमेशा तनाओ का वातावाराण बना रहता था समराण ने 1910 इश्वी पूर्व से पहले बने सभी अतिक्रमनों को वैद घोशित कर दिया था इसका वारतीय था कि मलिन बस्तियों में रहने वाले लोगों को तब तक विस्थापित नहीं किया जा सकता है जब तक कि प्रशासन उनके लिए अन्यावासों की विवस्ता नहीं करती है एक चोटी समस्य ये भी थी कि चंदरवन्शी प्रशासन इतने विक्राल तरीके से आप्रभावी था कि पिछले 12 वर्षों में मलन बस्ती के निवासियों के लिए एक भी आवास बनवा कर नहीं दे पाया था अब ये वारता हो रही थी कि इसके लिए निर्धारित समय को कुछ और बढ़ा दिया जाए खराब सडको सहिद घटिया निर्माडों ने ये प्रभाव छोड़ा कि नगर अपने अंतिम पतम के और अग्रसर था मिलुहा वासी क्रोध में थे इन लोगों ने प्रभुश्री राम के जर्मस्थल वाले नगर का क्या हाल बना दिया था या फिर हमेशा से ये ऐसा ही था क्या यही कारण था कि प्रभुश्री राम ने सर्यूरंदी को पार कर यहां से दूर सरस्वती नदी के तटपर्ग देवगिरी में अपनी राजधानी बसाने का निर्ने लिया था पर फिर भी जब कुरूपता एवं उन्मत अव्यवस्था का प्रारंभिक सदमा दीरे-दीरे समाप्त हुआ तब मिलूहा वासियों को उस निरंतर अव्यवस्थित नगर में एक विचित्र एवं आसंभावित मनुहरता दिखाई देने लगी मिलूहा के नगरों के विपरेद आयोदय में एक भी हावास समान नहीं था मिलूहा में तो राजमहर भी एक ही आकार प्रकार के बनाए गए थे जहां प्रतेग भवन में अपना एक विक्तिका ताकर्शन था स्वधीप वासियों ने कड़े नियमों एवं भवन नियमावलियों से भारमुक्त होकर भवनों के निर्मार किये थे जो अनुराग एवं भविता के प्रतिक थे कुछ निर्मार तो इतने भवे थे कि मिलूहा वासि भी ये कलपना नहीं कर पाये थे कि किस दिव्य वास्तू विद की प्रतिभा वैसे निर्मार कर सकती थी। स्वधिवीप वासियों पर मिलुहा वासियों की तरह कोई नियंत्रा नहीं था। सब कुछ भड़कीले रंगों से रंगे हुए थे। नारंगी भौनों से लेकर सुग़ा पंखी रंग की छट से लेक मिलुहा वासियों को वैसे तो यह विचित्र लगा कि सालवजनिक भवनों के नाम व्यक्तिगत नहीं होने चाहिए किन्तु वे उनके निर्मान की भवेता से विस्मित थे। एक कंपायमान नगर जहां एक और उतकृष्ट सुंदरता थी वहीं उसके साथ साथ अत्यन्त ही दिरावनी को रूपता भी थी ऐसी अयोध्या ने मिलुहा वासियों में ग्रणात उत्पन की और साथ ही उन्हें आकर्शित भी करिया लोग चंदरवंशी जीवन शैली की अभिवक्ति के रूप में जीवन जी रहे थे इस्त्रियों ने आपरियाप्त कपड़े पहन रखे जो निरलजिता एवं कामुक्ता के प्रती आत्म विश्वास के प्रतीक थे पूरुष भी इस्त्रियों के भात ही सजने धजने एवं सुन्दर्टा के प्रती अत्यधिक जागरुप थे जिसे मेलुहा वासिच्छैल चबीला कहते थे इस्त्रियों एवं पूरुष के एक पराधरित है आयोध्या में कुछ भी छोटे स्तर पर नहीं होता था उनके शब्द कोश में सैयम शब्द ही नहीं था इसलिए कोई आश्चरी की बात नहीं थी कि भावनात्मक आइस्तिर और अन्यंत्रत भीड दक्ष के सुधार देने की घोशित महिशा पर हसी उड़ा गई थी किन्तु उसे जो इतना सर्द स्वागत मिला था इससी वो आश्चरी चकित था चिंद्रवंशी शास को द्वारा बलात ऐसा करवाया गया होगा ऐसी उसकी सूच थी शिव जो एक सबता बात पहुचा था उसे इस प्रकार की कोई भ्रानती नहीं थी उसने एक शानत की थी कि उसके द्वारा तथा कथित अनुचित पक्षि को चैनित करने पर उससे घ्रणा की जाएगी किन्तो अब उसे ये संदे हो रहा था कि चंद्रवंशी उतने भी बुरे नहीं थे फिर भी वो सूर्यवंशियों को अनुचित पक्षि की श्रेणी में रखने को भी तय प्यार नहीं था उसके विचार से मेलुहावासी बिना किसी अपवाद के सच्चे मर्यादित नियमों का पालन करने वाले लोग थे जिनने अपरिवर्ती तरीके से विश्वास किया जा सकता था शीव अपने कर्म एवं हविश्य के करतव्यों के प्रती भ्रहमित था वो ब् शीग रिये उसने अपने विवेक पर काबू पाया सती का हाथ पकड़ा और मुखे राजमहल की वेदिका की और जाने वाली सो सीडियों की और बढ़ गया प्रवतेश्वर धीमे से उनके पीछे हो लिया शीव ने सती से दूर दृष्टी दोड़ाई तो उसने देखा कि आ आदमी आखिर है कौन एक संदेही स्वदीप निवासी बढ़ाई ने पूछा जिससे राजमहल के आंगन के किनारे पर चंदरवनशी सहनी को द्वारा रोक लिया गया था हमारी समराट और वो विशुद पागल वेक्ति राजशाही वेदिका पर क्यों उसके प्रतिक्षा क कर रहे हैं और वो भी पूरी राजशी प्रभुता के साथ विशुद पागल वेक्ति उसके मित्र ने पूछा आरे तुमने सुना नहीं है क्या यह उस मूर्ख दक्ष का नया उपनाम है दोनों मित्र खिलखिला कर हस पड़े शूं उनके बगल में खड़े एक व्रद्वेक के साथ उसकी नमस्ते का उत्तर दिया दिलीब के आंखे नम थी वो नीचे जुका और उसके धीमे से स्वर में कहा मैं दुष्ट नहीं हूं प्रभू हम लोग दुष्ट नहीं है यह क्या था दक्ष ने पूचा उसके कान दिलीब के स्वरों को सुनने को आतुर हो गए जब उन्हें पता चल जाएगा कि नीलकंट उनकी रक्षा करने आ गये हैं तो वे अपने कर्दविकी और प्रेजित हो जाएंगे इससे पूर्व की दुख में शिव को उत्तर दे पाता उसका ध्यान रखने वाले इसके पत्री ने कहा पिता श्री शिव ठके हुए है यात्रा क्यों नहीं कर लेते हम आपका परिशे कल दरबार में करवा सकते हैं शिव ने दिलीप की चिंता अग्रस्त आंखों को देखा उसकी पीड़ा ग्रस्त दृष्टी को सहन नहीं कर पाया और उसने उससे दृष्टी हटा कर उनके दरबारियों पर डाली जो उसके पीछे खड स्पश्ट रूप से दक्ष ने भी यही किया था संभावतावे चाहते थे कि शिव की उपस्तिती में ही उस भवे प्रक्टी करण को किया जाए प्रभू शिव परवतेश्वर की और मुड़ा और पूछा हां उसका स्वर अत्यदिक हलका था कि किसी को सुनाई भी ना दे सक चुकि रैतिक परेट समाप्त हो चुका है मैं सेना को बाहर लेकर जाता हूं परवतेश्वर ने कहा यह पूर में आई सेना की टुकडी के साथ नगर के बाहर रहेंगे मैं आपकी सिवा में दो घंटे में पुना उपस्तित हो जाऊंगा शिव ने बड़ी ही दुरूबलता से हिस्तिर हिला कर सहमती प्रकट की उनके आयोध्या पहुचे हुए कई घंटे बीच चुके थे शिव ने एक शब्द भी किसी से नहीं कहा था वो अपने कक्ष की खड़की पर बाहर की और देखते हुए खड़ा हुआ था बाहर मध्यान का सूरज अपने चमकदार वैभा जा रहा था उस दूरी से वह संचना श्वेट संगमर्मर की बनी हुई प्रतीत हो रही थी एक अथा कारण से उसको देखना उसकी आत्मा को आराम पहुचा रहा था उसे नगर के सबसे उचे स्थान पर निर्मित किया गया था जो एक हलकी ढाल पर बना आयोध्या के हर कोने से दिखाई दे रहा था वो भावन इतना महत्पून क्यों था जिसने राजमहल के स्थान पर नगर के सबसे उचे स्थल को अधिकरत किया हुआ था एक उची एवं आगरही खटकटाहट ने उसकी सोच को मध्य में ही भंग कर दिया कौन है परवतेश्वर उस कक्ष में कर सकता हुं आप श्यांतिय लगिस के बले में उध्यानेख कर सकता हुं आनंदमई ने उसे चढ़ाते हुए कंए यदि आप बार बार प्रश्च पूछने के बदले में अपने उत्तर की सुनेंगे तो निच्चा ही हमारी बात आगे बढ़ सकता हुं थी工作 तहों में शिव के मुख़ पर पहली बार एक दुर्बल मुस्कान उबरी थी। कुछ कारण से इस तथेने की आनंदमई अपने पहले सरूप में वापस आ गए थी। शिव को खुशी प्रदान की थी। आनंदमई शिव के और मुणी और उसने पूरी तरह से जुक कर अभिवादन करते हुए कहा। अब तक ही अनुभव कर लिया है कि आनंदमई ने कहना जारी रखा। पौराणी कथा जूटी नहीं है और हम लोग बुरे नहीं है। इमात रितना है कि आप अत्यधिक सरल मती हैं। आपको इन सूर्यबंशियों ने गुमरहा कर दिया है। मैं सब सही कर दूँगी। मैं आपको हमाने मार्ग की अच्छाई दिखाऊंगी। हम बुरे नहीं हैं। आखे तरेर कर देखते हुए परवतेश्वर ने कहा। परवतेश्वर आनंद मैं ने आहा भरते हुए कहा। मैंने आपसे पहले भी कहा था कि आपके सुन्दर मुक का उपयोग बाचीत के बदले कहीं और अधिक है। मेलुहा के समराट से भी अच्छा जीवन वितीत करते हैं। हमारे मेलुहा में एक आदर्श समाज है। मैं प्रभू की इस बात से सहमत हो सकता हूं कि संभावता आप लोग उतने बुरे नहीं है। कि दो आप लोग निश्चेत रूप से अपने लोगों की देखभाल करना नहीं जानते हैं। मेलुहा में आईए और देखिए कि एक आम आदमी की देखभाल कैसे की जाती है। हमारे प्रशासन से आप लोगों की जीवन बहतर हो जाएंगे। बहतर। उत्तेजित आंदमी ने तर्क दिया। हम लोग आदर्श नहीं हैं मैं सुईकार करती हूं। ऐसी कई चीज़े हैं जो हमारा सामराज और बहतर ढंग से कर सकता हैं मैं सुईकार करती हूं। किंतो कम से काम हम अपने लोगों को स्वतंतरता देते हैं। हम उन पर बलात ऐसे नियम नहीं थोपते हैं जो चंद कुलीन लोग मिलकर बनाते हैं। जिनें आम आदमी के जीवन का ज्यान भी नहीं होता। उन्हें स्वतंतरता देते हैं। क्या करने की स्वतंतरता देते हैं। मुझे अपनी संस्कृति के बारे में आपसे बहस करने के आवशक्ता नहीं है। आपका ये अधना सा मस्तिश्क हमारी जीवन शैली के लाभों को नहीं समझ पाएगा। मैं समझना भी नहीं चाता। जिस प्रकार से इस सामराजी का प्रवंधन किया गया है उससे मुझे घिन आती है। आपके पास कोई मानक नहीं है, कोई नियंतर नहीं है, कोई विधी नहीं है। इसलिए इसमें आश्यरी की बात नहीं है। कि दुष्ट नहीं होते हुए भी आप लोगोंने नागाओं से समझाता करके अपने हाथ दुष्षित कर लिये हैं। कायर तरासद कारियों की तरह छिप कर युद्ध करते हैं, ना कि वीर छत्रियों की तरह। हो सकता है कि आप दुष्ट नहीं हो। कि तो आपके कर्म निश्चित रूप से हैं। नागा या आप क्या बकवास कर रहे हैं। आप ये समझते हैं कि हम इतने पागल हैं कि हम नागाओं से समझोता करेंगे। आप ये समझते हैं कि हमें ये नहीं पता कि ऐसा करने से अगले साथ जन्मों तक हमारी आत्माई दूशित हो जाएंगी और आतंगवाद हमने आतंगवाद का कभी भी सहरा नहीं लिया है हमने पिछले सो वर्षों तक अपनी प्राकरतिक सहज प्रवर्ति को दबाया ताकि आपके शापित लोगों से युद्ध ना करना पड़े इसी कारार से हम अपने सीमांत राज्यों से पीछे हड़ गए हमने आप से सभी संबंद तोड़ लिये चुकि आप लोगों ने हमारी जमना को चुरा लिया तो हमने गंगा की मिछली धारा से ही अपने जीवन को संचालित करना सीख लिया मेरे पिता श्री ने आपको बताया था कि मंदार पर आकरमण से हमारा कुछ भी लेना देना नहीं था किन्तो आप लोगों ने हम पर विश्वास नहीं किया और आप ऐसा करते भी क्यों आपको तो हम पर आकरमण करने का बहाना चाहिए था मुझसे जूट मत बोलिये कम से कम महादेव के सामने तो नहीं नागाओं के साथ चंदरवंशी त्रासदकारियों को देखा गया है मेरे पिता श्री ने आप से कहा था कि हमारे नियंतरण में ऐसा कोई नहीं है जिसका मंदार पर वरत पर आकरमण से कोई लेना देना है हमारा नागाओं से भी कुछ लेना देना नहीं है यह संभाव है कि सूर्वंशी तरह ये कुछ चंदरवंशीयों ने तरासदकारियों की सहायتा की हो यदि आपने हमारे साथ मिलकर काम किяла होता तो हम अपरादियों को ढून भी सकते थे ये क्या बकवास है कोई सूर्वंशी उन राक्षसों से कभी भी कोई मित्रता नहीं करेगा और जहां तक चंद्रवंशी उतरा उन्हें सहायता करने की बात है तो आप लोगों को उसका उत्तर देना होगा स्वधीप आपके नियंत्रण में है यदि आपने स्वधीप के साथ कूटमीतिक संबंद रखे होते तो आपको ये पता होता कि हम राज संग है ना कि आपकी तरह एक अधिकारवादी आयोध्या मात्र अधिपती है स्वधीप के अन्य राजा युद के दौरान सुरक्षा करने के लिए हमें शुल्क देते हैं अन्य था उन्हें अपने शासित प्रदेश को अपने मनमर्जी से चलाने की स्वसंत्रता है ये कैसे संबव है आप ये कही हैं कि स्वधीप के समराड अपने सामराज पर साशन नहीं करते प्रदेश शान्त हो जाएए शिवे ने उनके विवाद को समाप्त करने का अनुरोत किया ये विवाद उनके मन में चल रहे विवाद को प्रतिविम्मित कर रहा था वो ऐसे प्रश्णों से परिशान होना नहीं चाहता था, जिनके उत्तर उनके पास नहीं थे, कम से कम इस समय तो नहीं, प्रवतेश्वर और आनंदमई तकाल मौन हो गए, खिड़की के और पुना धीमे से मुर्तेवर शिव ने पूछा, वो भवन क्या है आनंदमई, वो प् पुरिवन्शी थे, आपके कट्रशत्रू, हमने उस मंदिर का निर्माण नहीं किया है, आनंदमई ने रोश में आखों को उचा उठा कर कहा, किन्तु हमने उसका नवीकरण अवश्य किया है, और बड़े ही प्रेम पूर्वक इसका रख रखाओ किया है, और साथ ही साथ य पुरिवन्शी के लिए बहुत से अच्छे काम किये है, आयोध्या में उन्हें भगवान की संस मांदिया जाता है, पर विश्वास था कि हम लोग अ doorway है, और हमारे जीवन जीने का तरीका इस जगत में रहने का पात रह Is एक्चत्त अक्रृ दो बड़े है, पर विश्य कैक् आपको पता है प्रभुश्री राम का पूरा अनुष्थानिक नाम क्या है। आनंद मैई ने अपनी पक्षमें बात करने के उद्देश से कहा। निसंदे मुझे पता है परवतेश्वों ने ताना मारते हुए कहा। प्रभुश्री राम इक्ष्वाकु वंश के सूरिवंशी छत्रिय, दश्रत एवं कौशल्य के पुत्र, सीता के पती परमेश्वर, सात्वे विश्ण की उपाद्धी से सम्मानित एवं आदर्णी है, बहुत अच्छे, आनंद मही मुस्कुराई, केवल एक छोटी भूल को छ उनके नाम का अर्थ था चंद्रमा का मुख, वे चंद्रवंशी अधिक थे जितना की आपको पता है, ये चंद्रवंश्यों की लाक्षनिक दो मुही बात है, पर वतेश्वर ने अपने विवेक का संचैन कर कहा, आप शब्दों और नावों में खो चुकी हैं, ना कि उनके प्रभुश्री राम ने कहा था कि किसी विक्ति की पहचान मातर उसके कर्मों द्वारा ही होती है, ये तथ्थे है कि उनके नाम में चंद्रवंशी ध्ता, का कोई अर्थ नहीं होता है, उनके ककर्थ वे सूरी के समान योग्य थे, वे सूरी वंशी thy पूरी तरह से, क्या ऐस इसे मात्र आपको असंभव प्रतीत होता है क्योंकि आपका छुद दूर्मन इससे समझ ही नहीं सकता विरोधा भास तो प्रकृति का अंग है नहीं ऐसा नहीं कि एक वस्तु तो तो सच है और उसका विरोधी जूट नहीं ब्रह्मान इसे स्विकार नहीं करता एक म्यान में केवल एक ही तलवा रह सकती है यह तब ही संभव है जब म्यान छोटी हो आप यह कहना चाहते हैं कि प्रभुश्री राम इतने महान नहीं थे कि उनकी दो पहचान हो आप केवल शब्दों के साथ खेल रही है परवतेश्वर तीक्ष्र दृष्टी से देखते हुए कहा शेव ने सुना चोड़ दिया था वो खिड़की के और मुड़ चूका था उस मंदिल के और वो अपने शरीर के रोम कूपों में अनुभव कर रहा था, वो अपनी आत्मा में अनुभव कर रहा था, वो अपने अंतरमन का हलका दबा हुआ स्वर सुन सकता था, प्रभु श्री राम तुम्हारी सहायता करेंगे, वे तुम्हारा मार्ग दर्शन करेंगे, वे तुम्हें आराम पहुचाएंगे, उनके पास ज चाहिए था गुलूबंद पहने हुए और सुरक्षा हेतु एक दुशाला ओड़े हुए एक तलवार और ढाल के साथ अत्यधिक सावधानी बरत्ते हुए शिव मंथर गती से ब्रह्मन करता हुआ चंद्रवंशी राजधानी के विच्चितर द्रश्यों इमंगंधों को गरहन करता जा रहा था किसी ने भी उसे नहीं पहचाना था उसे इस प्रकार चलना पसंद था ऐसा प्रतीत हो रहा था कि आयोध्यावासी किसी भी प्रकार के आत्म नियंत्रन का हलका सा भी संकेत दिये बिना ही अपना जीवन जी रहे थे अत्यधिक उची धुनी वाले भावगता पूर्ण स्वर उसके कानों पर स्वर्वता आक्रमन कर रहे थे जैसे किसी अत्यधिक तीवर वाद धियंत्रों का एक समूह उसकी इंद्रियों पर काबू पाने का प्रत्न कर रहा हो आम आदमी या तो ठाहका लगा कर हस रहते जैसे कि एक बोतल मदिरा पी रही हो या फिर ऐसे लड़ाई कर रहे थे जैसे उनका संपूर्ण जीवन उसी पर निर भर हो शिव को चलते समय कई बार धका लगा क्योंकि लोग भागम भाग में लगे हुए थे और उपर से अशलीलता फेकते हुए और अंधा कहकर संबोधित भी किये जा रहे थे बाजार में कई उनमादी खरीदार उत्तेजित दुकानदारों से मोलतोल कर रहे थे और ऐसा प्रतीत हो रहा था जैसे कि वो थोड़े से पैसो के लिए एक दूसरे से लड़ पड़ेंगे दुकानदार एवं खरीदार दोनों के लिए परिशान करने वाला मोलतोल मात्र पैसो के लिए नहीं था वो एक अच्छे सौदे के लिए सम्मान के लिए था शिव ने देखा कि बड़ी संख्या में यूगल जोड़े सड़क के किनारे एक बाग में अवर्नी हरकते करते हुए भीर लगाये हुए थे ऐसा प्रतीत हो रहा था कि वे धिठाई से द्रश्यरतिक आखों के अवहिलना कर रहे थे जो गलियों से उन्हें घूर रही थी वो तेजी से मुड़ा तो उसने देखा कि एक यूटी उसकी और मुस्कुरा कर देख रही थी और शिव को आख भी मारी जैसे ही शिव की दृष्टी उस पर पड़े इससे पहले कि शिव कुछ प्रतिक्रिया कर पाता उसने एक अधेर इस्त्री को उसके पीछे चलते हुए देख लिया था उसस्त्री को यूटी की माता जी समझकर शिव ने निर्णे लिया कि उस आसावधानी को लज्जित ना करने की रादे से भूल जाए जैसे ही वो मुड़ा तो उसने पुना अपने पार्श भाग पर एक हाथ कानुभाव किया इस बर वो अत्यन्त ही आग रह इवम आकरामत था वो पीछे मुड़ा तो देखकर स्थब्द रह गया कि माता जी कामुपता से उसे मुस्कुरा कर देख रही थी पूरी तरह से भोचक का हुआ शिव तेजी से सड़क पर भाग निकला और इससे पहले कि वो अपना सहियम खो बैठे तेजी से मंडी से बाह दाहिने मुड़ने के बाद वो उस सड़क पर था जो उसके गंतवे तक जाती थी वो सड़क एक शांदार घुमाओं को लेते हुए पहाड़ी के और घूम गई थी संभवता आयोद्या में राजपत के बाद यहीं एक मात्र सड़क थी जिसमें जलज गरतिका नहीं थी सु शिव ने अपनी आखे बंद कर ली और एक गहरी सांस ली तो चिंता ने उसके हरदय को कुतरना प्रारंब कर दिया उसे क्या पता होगा क्या उसे शांती प्राप्त होगी क्या उसे उत्तर प्राप्त होगा जैसे उसके आशा थी क्या उसे कुछ मिलेगा क्या उसने कुछ अ जिरे चल पड़ा जैश्री राम श्री राम श्री राम श्री राम कुछ दूरी चड़ने के बाद शिव का जब बाधित हो गया एक वक्राकार मोड पर उसने जुरीदार ब्रद प्रुश को देखा उसे देखर ऐसा प्रतीत हो रहा था कि उसने कई सप्ता से कुछ भी भोजन नहीं किया था उसके टकने पर एक घाव था जिसमें आदरता एवं लापरवाही के कारण मवाद भर गया था उसने पटसन से बना हुआ बोरा पहन रखा था जो अजीब ढ़ंग से उसके कमर में बंधा हुआ था और सन की रसी के सहारे उसके कंधी से लटका हुआ कभी भी पशनायू जैसे दाहीने हाथ से जूओं के काम में बाधा डालता हुआ अपना सिर बड़ी प्रबलता से खुजला रहा था अपने बाए हाथ से बहुत ही आसाफधानी पुरवक एक केले के पत्ते को संतुलित किये हुए था जिस पर एक रोटी का टुकड़ा और दलिया प दौर पड़ी यह व्रद्वेक्ति प्रभू श्री राम के घर के दौर पर भिक्षा मांग रहा था नहीं पीडित था और ऐसा प्रतीत हो रहा था कि किसी को उसकी सुद्ध नहीं थी वो किस प्रकार का प्रशासन होगा जो लोगों को इस प्रकार रखता होगा मेलुहा में परिश्रम से सभी नागरिकों का लालन पालन करता है वहाँ सब के लिए परियापत भोजन था कोई बिना घर का नहीं था प्रशासन ने वास्तों में काम किया था अगर वो वरद्द देवगरी में निवास करता हो था तो उसे इस प्रकार का अपमां नहीं सहना पड़ता महसूस हो चुका था कि उसने उत्तर पा लिया था अब वो जान चुका था कि प्रवतेश्वर सही था संभवता चंदरवंशी दुष्ट नहीं थे किन्तु उन्होंने एक घ्रणित अस्तित्व का नेत्रत्व किया हुआ था सूर्वंशी विवस्था इनके जीवन को नाट के इनक से बहतर बना सकती थी चारों और प्रचुरता एवं सम्रद्धी होगी जब परवतेश्वर चंदरवंशी के मरना सन्न प्रशासन को प्रखर करेगा इस युद्ध से कुछ अच्छा ही निकल कर आएगी संभव है कि उसने इतनी भी भैंकर भूल नहीं की थी उसने प्र भिखारी के सूखे हुए गालों में भी जीवन भर दिया और प्रतियुत्तर में मुस्कुराया लेकिन उसकी मुस्कान भिक्षा के लिए भिखारी की तूटी हुए मुस्कान नहीं थी यह कैसे विक्ति की स्वागत करने वाली गर्मजोशी भरी मुस्कान थी जो अपने रहे गया अत्यंत दैनिये विक्ति के बारे में जो उसने सोचा था कि दया एम करपा के योगे था उसकी इस विशाल हरदयता पर वह स्वेम को बहुत छोटा अनुभाव कर रहा था शिव का आमंत्रर पूर देखकर उस व्रद विक्ति ने पुना कहा क्या तुम मेरे साथ भ भोजन बाटने की बात कर रहा है जो इतना कम है यह समझ से बाहर है यह सोचते हुए कि शिव को ऊचा सुनाई देता है उस व्रद विक्ति ने ऊचे स्वर में कहा पुत्र मेरे साथ बैठो भोजन करो शिव को सिर्ख हिलाने के लिए शक्ति पाने के लिए भी संगर्श करना पड़ रहा था उसने कहा बहुत बहुत धन्यवाद महोदे उस व्रद विक्ति का मुख उदास हो गया उसने कहा यह अच्छा भोजन है जूटा नहीं है उसके आखे बता रही थी कि उसके हरदा में कितनी चुबन होई थी अन्यथा मैं तुम्हें बोजन कर लेंगे कहता ही नहीं शिव ने तबकाल अनुभाव कर लिया कि उसने उस व्रद विक्ति के स्वापिमान को चोड़ पहुचा दी थी उसने उसके साथ एक भिकारी की दरे वहार कर दिया था उसने जहेप के साथ कहा नहीं नहीं मेरे कहने का यह अर्थ नहीं था बोजन ठीक है मैं तो बस त पतले दलिया को देखा जो अब तक उसे मनुश्य के भोजन योगी प्रतीत नहीं हो रहा था उस वेक्ति ने अपना सिर उठाकर शिव की और देखा जिसकी आधी अंधी आखे चमक रही थी उसने मुसकान के साथ कहा भोजन ग्रहन करो शिव ने रोटी का एक छोटा कौर उ स्तित्व कोई निचोड कर बाहर निकालता जा रहा था अच्छी तरह से भोजन करो पुत्र यदि तुम इतना कम खाओगे तो अपना ये विशाल मानसर शरीर कैसे ठीक रख पाओगे थोड़ा चौकते हुए शिव ने उस वरद्ध को छण भर के लिए देखा उस वरद्ध जो उस वरद्ध ने दिया था बोजन समाप्त होने में कुछ समय नहीं लगा सुतंतर था एक दैनिये के लिए प्रतिष्ठा की सुतंतर था ऐसा कुछ जो मिलूहा विवस्था के प्रशासन में असंभव था तुम्हारा पेड भर गया पुत्र शिव ने सहमती में से नहिला किन्तु वो अभी उस व्रद्ध वेक्ति की आँखों में देखने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहा था बहुत अच्छा जाओ तुम्हें मंदिर तक की लंबी यात्रा करनी है शिव ने उपर क्योड़ देखा यह आश्चर जनक रूप से प्रभावशाली उदारता जो उस दिखाई गई थी वो उस पर किम करतवी मूर था वो व्रद्ध वेक्ति जब इसने से मुस्कुराया तो उसके पिछके हुए गाल चौड़े होकर खुल गए वो लगबख भुकमरी की कगार पर था और उसके बाद भी उसने लगबख सारा बोजन एक अंजान वेक्ति को दे अपने हाथों को आगे बढ़ा कर उस व्रद्ध के चरण सपर्श कर लिये उस व्रद्ध वेक्ति ने अपना हाथ उठाया और शिव के सिर पर कोमलता से सपर्श करके आशिरवात दिया तुम जो ढूंड रहे हो उसे प्राप्त करो पुत्र शिव उठ खड़ा हुआ उसका ह 26 प्रश्णों का प्रश्ण राम जन्भूमी को जाती हुई सड़क प्रभु श्री राम के निवास तक की यात्रा कर समाप्त होने से पहले किनारों पर परवत की ढाल पर चिपकी हुई थी वहाँ से नीचे बसे नगर का एक आसाधरान द्रश्ण दिखाई दे रहा था किन्तु शिव ने वो नहीं देखा ना तो उसने उस विशाल का एं मंदिर की शोभाय मान सनचना को देखा और ना उसके चारों और भवे भूदरश्च्यों के निर्माण वाले उस उद्यान को ही देखा वो मंदिर श्वेत संगमरमर से लिखी हुई ईश्वर के वास्तुकार द्वारा रचित एक विशुद कविता थी वास्तुकार ने मंदिर की मुख्य वेदिका तक एक भवेव सीड़ी का निर्माण किया था जो विसमेकारी प्रेड़ना प्रद और आमंत्रित करने वाली प्रतीत हो रही थी विशाल एवं आलंकारिक संगमरमर की शांत नीले एवं भूरे रंगों में रंगाई गई मूर्तिया उस वेदिका पर उतकीर्ण की हुई थी भड़केली फिर भी रुचिकर नीले संगमरमर की छट को विस्तार पूर्वक नकाशी की एक खंबे थामे हुए थे वास्तुकार को इस पश्ट रूप से पता था कि प्रभुश्री राम का सबसे पसंदीदा समय प्राताकाल था इसी कारण से छट पर प्राताकाल का आस्मान पुता हुआ था जो उस छट के अनुपस्थिती में देखा जा सकता था छट के उपरी भाग पर मंदिर का परवत लगभग सौ मेटर उचाई तक खड़ा होता हुआ चला गया था जैसे इश्वरों को एक विशालकाय नमस्ते कर रहा हूँ सौधी पासियों को ये श्रे जाता था कि उन्होंने अपनी भड़कीली चैतनेता उस मंदिर पर नहीं थोपी थी उसकी संयमित सुंदरता उसी प्रकार के थी जिस प्रकार शांत प्रबुश्री राम को पसंद आता शिवर ने इन में से किसी पर भी ध्यान नहीं दिया था नाही उसने आंतरिक एकांत कक्षमे जटिलता से नकाशी की हुई मूर्तियों को ही देखा प्रबुश्री राम की मूर्ति मध्य में अपने प्रिये पातरों के साथ घीरी हुई थी उनके दाहिनी और उनके प्रिये भार्या सीता थी और उनके बाई और उनके प्रिये ब्राता लक्षमन थे उनके चरणों में घुटनों के बल प्रभुशी राम के सबसे उत्सुक एवं प्रिये शिश्य वायू पुत्र जाती वर्ग के वायू देवता के पुत्र हनुमान बैठे हुए थे शिव में इतनी शक्ती नहीं बची थी कि वो प्रभुशी राम से आखें मिला सके वो उस निर्णे से डर गया था जो से प्राप्त होने वाला था वो एक खंबे के पीछे उसका सहारा लेते हुए शोप मनाते हुए दुबक कर बैठ गया जब वो अपने अपराद बोध की प्रचंड अनुभूती को अब और नियंतरत नहीं कर पाया तो उसने अपने आस्वों को बहने दिया धारा प्रवाह शिव ने मायूसी में अपने आस्वों को नियंतरत करने के बहुत प्रत्न किया किन्तों वो बहते ही चले जा रहे थे जैसे की बांध तूड गया हो अपने प्रैशित पर काबू पाने के लिए उसने अपनी गोल मुठी को काट खाया उसने अपने पाउं को मोड़कर सीने से लगा लिया और अपने घुटनों पर सिर रख दिया अपने दुख में डूबे हुए शिव को उसके कंधों पर रखे करुणा में हाथ के सपर्ष के अनुभूती नहीं हुई कोई प्रतिक्रिया ना देखकर उस हाथ ने हलिके से दबाया शिव ने उस हाथ के सपर्ष को पहचान लिया था किन्तों उसने अपना सिर जुकाय रखा वो अपनी आखों में आसुलिये स्वयम को दुर्बल दिखाना नहीं चाहता था आयू से व्रध एवं जीन्ड वो विनमर हाथ धीरे से हटा लिया गया जबकि उसके स्वामी ने तब तक प्रतिक्षा की जब तक कि शुयम ने सुयम को सयमित नहीं कर लिया जब उचित समय हुआ तो वो वेक्ती आगे बढ़ा और उसके सामने आकर बैठ गया उदाश शिव ने उस पंडित को अपचारिकता पूर्ण नमस्ते किया जो लगभग वैसा ही दिख रहा था जिससे वो पहली बार मेरु में ब्रह्मा मंदिर में और मोहन जोदारों के मोहन मंदिर में मिला था उसकी भी वैसी ही लंबी प्रवाह में श्वेत दाड़ी और घने श्वेत बाल थे उसने भी अन्य पंडितों की तरह ही गुलाबी रंग की धोती और अंगवस्त्रम पहन रखे थे उस बुद्धी जीवी मुख पर वही स्वागत करने वाली मुस्कान फैली हुई थी पुना जुका लिया पंडित ने धैर पूरवक शिव के उत्तर के प्रतीक्षा की आप नहीं जानते हैं कि मैंने क्या किया है मैं जानता हूँ शिव ने सिर उठा कर पंडित के और देखा उसकी आँखों में आश्चर और शर्म के मिश्रित भाव थे मैं जानता हूँ कि आपने क्या किया है ये निलकंट पंडित ने कहा और मैं पुना पूछता हूँ क्या ये सच मुछ ही इतना बुरा है मुझे निलकंट मत पुकारिये शिव ने तीक्ष्वन दृष्टी से देख कर कहा मैं इस उपादी के लायक नहीं हूँ मेरे हाथ हजारो लोगों के रक्त से सने हुए हैं हजारों से बहुत अधिक लोग मारे गए हैं पंडित ने कहा संभवता लाख हो किन्तो आप क्या सोचते हैं कि यदि आप वहां नहीं होते तो क्या वे नहीं मरते कि आपके हाथ सच मुछ ही रक्त से सने हैं निसंदेवे सने हैं ये मेरे मू अपनी मुठी भीची और अपने ललाट पर हलकी चोट की इस हताशा भरे प्रयास में कि वो अपने ललाट पर इस पंदन शिल ताप को शांत कर सके पंडित ने हलके आश्चरे में शिव के ललाट पर दोनों आखों के मध्य में एक गहरे लाल रंग के च्छाले को देखा वो आखे पुनह नम थी यह सब मेरा ही दोश था सैनिक छत्री होते हैं मित्र पंडित में शांत चित्त होकर कहा कोई उन्हें बलात मरने के लिए नहीं कहता विजोखिम को जानते हुए और उस संभव कीरती के लिए जो उन्हें उसके परिडाम सोरोक मिलती है उनके लिए ही उस ऐसा प्रदीत हुआ कि उसकी आखे पूच रही थी जन्म हुआ था पंडित ने शिव की आखों के प्रश्न को भुलाते हुए कहा जो कुछ भी होता है उसका कारण होता है यदि आप इस प्रकार की बेचैनी के मध्य से गुजर रहे हैं तो इसके पीछे भी कोई दैवी यो अलग है अलग होना बुरा होना नहीं होता है पंडित का मुख लाक्षणिक रूप से एक गूर मुस्कान में परिवर्तित हो गया और उसने कहा बिलकुल सही ये लोग बुरे नहीं है ये लोग अलग है आपने इसका अनुभा बहुत शीगरता से कर लिया है मित्र इससे का सर्वनाश किया था और किसने कहा कि असुर बुरे थे मैंने पढ़ा शीव वाक्य के मध्य में ही रुख गया अंतता वो समझ गया था हां पंडित मुस्कुरा कर बोला आपने बिल्गुल सही अलुमान लगाया उसी तरह से जिस तरह सूर्यवंशी एवं चंद्रवंशी दीव करते हैं तो फिर यदी आप उस पुस्ठक को पढ़ेंगे जो देव ने लिखी है तो आप क्या सोचते हैं कि वे असुरो का चित्रन किस प्रकार करेंगे आपके कहने का अर्थ ये है कि वे वर्तमान के सूरिवन्शियों एवं चंदरवन्शियों के जैसे थे जितनी आप करपना कर सकते हैं उससे भी अधिक देव एवं असुरवी सूर्वंशियों एवं चंद्रवंशियों की तरह ही दो जीवन की शक्तियों के संत्रुण को प्रतिविम्बित करते हैं एक दोयतवाद को दोयतवाद? हाँ एक दोयतवाद जो इस ब्रह्मान्ड के कई दृष्टिकोड़ों में से एक है पुलिंग एवं इस्त्रिलिंग असुर एवं सूर्वंशी पुलिंग के प्रतीक है देव एवं चंद्रवंशी इस्त्रिलिंग के प्रतीक है उनके नाम परिवर्तित हो गए हैं कि तो जीवन शक्ति जिनको वो साकार करते हैं वे सर्वता वही रहे हैं वे हमेशा अस्तितु में रहेंगे ऐसा कोई भी उपाय नहीं है कि उनमें कोई एक नश्ट हो सके अनेथा ब्रहमांड में अन्ता स्पोर्ट हो जाएगा और वी सोचते हैं कि उनका एक दूसरे से संगर्ष अच्छाई इवं बुराई के मद्य एक शास्वत संगर्ष है बिल्कुल सही पंडित के मुख पर दमक थी ऐसी व्यवस्था के समय में भी शीव की तीवर बुद्धी पर पंडित अचंबे में था और उसने कहा किन्तु वे हमेशा ही लड़ते ही रहे हैं ऐसा भी नहीं है कई बार उनके मद्य लंबे समय तक परसपर सहयोग भी रहा है जब कभी भी संगर्ष का समय होता है तो उस समय जो भी बुरा होता है तो बहुदा एक दूसरे को दोश देना सबसे सरल लुपाय होता है क्योंकि चंदरवन्शी सूरेवन्शियों से अलग है तो इसका ये अर्थ नहीं कि वे बुरे हैं आप क्या सोचते हैं कि निलकंट को बाहर वाला क्यों होना चाहिए क्योंकि वो किसी एक दश्टिकोर का पक्षपाती नहीं होगा शिव ने कहा तो उसके सामने चाया हुआ आवरण हट गया बिलकुल सही निलकंट को इन सबसे परे होना होगा उसे किसी भी पक्षपात से रहित रहना होगा लिकिन मैं पक्षपात रहित नहीं था मैं द्रण निश्चई था कि चंदरवन्शी बुरे थे संभव है कि जो आनंदमें कहती है वही सही है संभव है कि मैं बहुत ही सरल हिरदे हूँ और आसानी से बहकाया जा सकता हूँ आप अपने आप पर इतने कठोर मत होई है मित्र सभी कुछ जानकर आप आसमान से नहीं टपक सकते नहीं ना आपको किसी एक पक्ष्ष से प्रवेश करना था इस समीकरंगे जिस भी पक्ष्ष से आपने प्रवेश किया उस पक्षी के दर्श्टिकोंट से आपको रंगना ही था और दूसरे पक्ष की बुराई के समान ही देखना था आपने अपनी भूल को बहुत शीगरी अनभूत कर लिया प्रभुरुद्र इसे तब तक अनभूत नहीं कर सके थे जब तक ही बहुत देर हो चुकी थे इससे पहले कि वे इस बात को अनभूत करते कि वे बुरे नहीं थे बलकि मातर अलग थे, तब तक वे असुरों का लगभख सर्वनाश कर चुके थे लगभख सर्वनाश कर चुके थे? आपके कहने का क्या तात पर है? कि कुछ असुर अभी भी अस्तित्तु में है पंडित रहस्तिमाई ढंग से मुस्कुराया और बोला ये समबाद किसी और समय के लिए है मित्र, आपको इस बिंदु को समझने के आशकता है कि आप वो पहले महादेव नहीं है जो भटकाए गए हैं और आप अंतिम भी नहीं होगे कल्पना कीजिए यदि आपको इतना अपराद बोध अन्भूत हो रहा है तो प्रफुरुद्र के अपराद बोध के अन्भूती कैसी रही होगी शिव ने मौन धारन किये रखा उसके आँखे जुकी हुई थी प्रफुरुद्र के दोश का ग्यान उसकी शर्म को कम नहीं कर पाया जिसने उसकी आत्मा को व्यथित कर रखा था उसकी सोच को पढ़ते वे पंडित ने पुना कहा आपने उन परिस्थितियों में सर्वोत्तम निर्णे लिया था जो आप ले सकते थे मैं जानता हूँ कि ये आपके लिए अत्यदिक सांतवना देने वाली बात नहीं होगी किन्तु निलकंट होना सरल नहीं है आपको इस अपराद बोध के बोज को ढोना ही पड़ेगा मैं जानता हूँ कि आप किस प्रकार के विक्ति है आपके लिए ये बोज बहुत ही भारी होगा आपकी चुनौती ये है कि आपको अपराद बोध या पीड़ा को भूलाना होगा आपका हरदा इतना अच्छा है कि आपके लिए ये करना कठेन होगा व्यथा के बाद भी आपको अपने कर्म एवं कर्तवे के प्रती सचा रहना होगा यही आपके लिए चुनाओती है यही महादेव का भाग यह और कर्तवे है लेकिन मैं किस प्रकार का महादेव हूँ मैं क्यों आवश्यक हूँ मैं कैसे बुराई का नाश करूँगा यदि मुझे ये भी नहीं पता कि बुराई क्या है किसने कहा कि आपका कारे बुराई को नश्ट करना है चकित शिव ने हैरानी से पंडित को घूरा वो शब्दों के इस खेल से घ्रणा करता था जो ऐसा प्रतीत होता था कि ये पंडित लोग बहुत पसंद करते थे शिव के आँखों में क्रोध की जलक देखकर पंडित ने तुरंत ही स्पष्टी करन दिया बुराईों के पास जो शक्ती है वो अधी मूल्यांक के थैमित्र उसके अस्तित्व को मिटाना कठिन है इसके लिए इतना ही अधिक है कि कुछ अच्छे लोगों को ये निर्णे लेना है कि उन से संगर्श करना है यथार्थ में हर समय जब जब भी बुराई ने सिर उठाया है उसका यही हल हुआ है उसे नश्ट कर दिया गया है तो फिर मेरी क्या आवशक्ता है आपकी आवशक्ता सबसे महात्पूर्ण कारे के लिए है उस सबसे महात्पूर्ण प्रश्ने का उत्तर देने के लिए है क्या बुराई क्या है हाँ मानवों के मद्ध में अनेक युद्ध लड़े गए है पंडित ने कहा और भविश्य में भी अनेक और युद्ध लड़े जाएंगे यही जगत का व्यावहार है कि दो मात्र एक महादेव ही ऐसे होते है जो उन युद्धों को अच्छाई और बुराई के मद्ध के युद्ध में परिलत करते है वे एक मात्र महादेव ही है जो बुराई की पहचान कर लोगों को उनके विरुद्ध नेतर तो प्रदान करते है इससे पहले कि बुराई अपना कुरूप सीर उठाए और अपना समस्त जीवन को नश्ट कर दे लेकिन मैं बुराई को कैसे पहचानूगा यहां मैं आपकी सहायता नहीं कर सकता मित्र मैं महादेव नहीं हूँ यह एक प्रश्ण है जिसका उत्तर आपको प्राप्त करना ही होगा किन्तु इतना कह सकता हूँ कि आपके पास हरदय है आपके पास मस्तिश्क है उन्हें खुला रखिये और बुराई स्वयमेव आपके समक्ष प्रकट हो जाएगी प्रकट? हाँ पंडित ने व्याक्या की बुराई का आपसे संबंध है वो आपके पास आएगी आपको अपने मन एवं हरदय को खुला रखना होगा ताकि जब भी बुराई प्रकट हो तो आप उसे पहचान सके मेरे पास मातर एक सुझाओ है बुराई की पहचान करने के प्रियास में आपको कोई शीग्रता नहीं करनी चाहिए उसके लिए प्रतीक्षा करनी चाहिए वो आपके पास आईगी शीव की तेवरी चड़ गई उस विजितर वारता लाप को आत्मसात करने के लिए उसने नीचे की और देखा कोई दिशा प्राप्त करने के लिए वो प्रभू श्री राम की मूर्ती की और मुणा उसने वहाँ उनकी निरनायात्मक दृष्टी नहीं देखी जिसके उसने आशा की थी इसके बदले में उसने गर्मजोशी भरी उत्साहित करने वाली एक मुस्कान देखी आपकी यात्र अभी समाप्त नहीं हुई है मित्र यादिक लंबी नहीं हुई है ये तो अभी प्रारम भी हुई है आपको निरन्तर चलना पड़ेगा अने था बुराई की विजय हो जाएगी शिव के आँखे थोड़ी सूखने लग गई थी उसका बोज अभी भी थोड़ा भी हलका नहीं हुआ था किन्तों वो स्वयम में इतनी शक्ति कानुभा अवश्य कर रहा था कि उसे ढोकर चल सके उसे उस असीम अंतर तक चलना था शिव ने पंडित की और देखा और इस दुरबल मुस्कान के साथ पूछा आप कौन है पंडित मुस्कुराया मैं जानता हूँ कि इसके उत्तर का आपको वचन दिया गया था हम में से किसी भी एक द्वारा दिया गया वचन हमारा सामोहिक वचन होता है मैं इस वचन को तोड़ नहीं सकता शिव ने उत्तर के प्रतिक्षय में निरंतर देखता जा रहा था हमारा पहरा लक्ष है अगले महादेव की सहायता करना वे जब कभी भी आते हैं और दूसरा दूसरा लक्ष ये है कि जब कभी भी आशकता होगी तो हम में से कोई एक अगला विश्णू बन जाएगा सात्वे विश्णू प्रभु श्री राम ने अपने विश्वास प्राप्त प्रतिनिधी प्रभु वासुदेव को ये कारे सौबा था हम उनके अनुयाई हैं हम लोग वासुदेव के जाति वर्ग के हैं इस सूचना के नहितार्थ को आत्मसाथ करते हुए शिव ने पंडित को गहरी द्रश्टी से देखा उसकी तेवरी चड़ गई जब उसे इसका एक अनुपरिणाम अचानक ही सूजा क्या महादेव ने भी कोई जाति वर्ग अपने पीछे रख छोड़ा था क्या प्रभुरुद्र ने पंडित मुस्कुराया वो शिव की तेक्ष्न बुद्धी से प्रभावित था महंजुदारों के सचिव ने सही कहा था ये विक्ति महादेव बनने की योगिता रखता है हाँ प्रभुरुद्र ने अपने पीछे एक जाति वर्ग को छोड़ा था वाईव पुत्र का जाति वर्ग वाईव पुत्र? शिव ने पूछा उसी ये नाम आश्यर जनेक रूप से सुना हुआ रगा पंडित ने शिव के कंधे पर अपना हाथ रखा इसे अगली बार के लिए रहने दो मित्र मेरे विचार से हमने आज के लिए परियाप्त वारतालाप कर लिया है घर जाईए आपको अपनी अच्छी पत्नी के विश्राम प्रद आलिंगन क्या शकता है कल का दिन भी है और आपका लक्ष तब तक प्रतीक्षा कर सकता है अब के लिए आप घर जाईए शिव मुस्कुराया एक गूर्ण मुस्कान उसके अपने सरल तिबबती चरितर से पूर्टा भिन किन्तो अब वो भारती बन चुका था वो आगे की और जुका और पंडित के चरर रस परश किये पंडित ने अपना हाथ उसे आशीश देने के लिए उसके सिर पर रखा और कोमलता से बोला विजैई भव जै गुरु विश्वामित्र जै गुरु विशिष्ट शिव ने शिष्टता से आशीश को सुईकार करते हुए सहमदी में सिर हिलाया वो उठा मुड़ा और मंदिर की सिर्डियों के और चल पड़ा वेदिका की किनारे पर पहुँचकर वो पंडित को एक बर पुना देखने के लिए पीछे मुड़ा पंडित अपनी जंगाओं पर बैठा हुआ भगतिभाओं से अपने सिर से उस भूमी को नमन कर रहा था जहां से अभी अभी शिव उठकर आया था शिव मस्कुराया और उसने अपना सिर हलके से हिलाया पंडित से दृष्टी हटा कर उसने आगे की और प्रभुश्री राम की मूर्ती की और ध्यान पूरवक टक्टकी लगा कर देखा उसने नमस्ती की मुद्रा में अपने दोनों हाथ जोड़कर आदर से प्रभु को प्रणाम किया उसका बोज हलका नहीं हो पाया था किंतो उसमें इतनी शक्ती थी कि वो उसे ढो सकता था वो मुड़ा और सीड़ियां उतरने लगा नीचे पहुशने पर वो अचंबे में रह गया जब उसने देखा कि उस प्रांगण में एक अपसरा की मूर्ती पर जुकी हुई सती खड़ी थी वो मुस्कुराया इस समय पुरे जगत में ऐसा कोई नहीं था उसके सिवा जिसे वो इस समय देखें पसंद करता उसकी और चलते हैं वो इसने चुड़ाया क्या तुम हमेशा ही मेरे पीछे पीछे आओगी मैं जानती हूँ कि कब आपको एकांत की आवशकता होती है सती ने कहा और कब आपको मेरी आवशकता है शिव अचानक ही जड़वत हो गया जब उसने देखा कि सती से कुछ ही दूरी पर एक पेड़ के पीछे एक लबादा लहरा रहा था संध्या काल की मंदपवन ने उस घात में बैठे विक्ति को दिखा दिया था सती ने शिव की उस टक्टकी लगाई दृष्टी का अनुसरान करते हुए पीछे मुण कर देखा वो लबादा वाला आकार होली उत्सव का नकाब पहने पेड़ के पीछे से प्रकट होकर निकलाया ये वही है शिव के हिर्दे के धरकन तीवरगती से चलने लगी वो अभी भी सती से एक अच्छी दूरी पर था वो नागा उसकी तुलना में सती के अधिक समीब था वे तीनों अपने इस्थान को समय तक जमे रहे वे परस्थिती का आंकलन कर रहे थे अगली चाल का मुल्यांकन कर रहे थे वो सती थी जिसने पहला दाओ खेला उसने फुर्ती से अलग हटकर अपनी बगल से चाको निकाला और उस नागा की और फेक दिया वो नागा हलका साहिला चाको उसके बहुत पास से लगभग उससे छूता हुआ निकला और पूरे बल के साथ पेड़े के तने में जा लगा वो बहुत ही अंदर तक तने में समा चुका था शिव ने धीरे से अपना हाथ तलवार की और बढ़ाया नागा पीछे मुणकर उस चाको तक पहुचा उसने चाको उस पेड़े से बाहर निकाल लिया और विचित्र कारे करते हुए उसने उस चाको को अपनी कलाई में एक कपड़े के कड़े से बांध लिया उसके बाहर वो तेजी से आगे बढ़ा सती शिव चिल लाया इसके साथ ही उसने अपनी तलवार निकाली और अपने पत्नी की और दौर लगा दी दौरते हुए ही उसने अपनी ढ़ाल आगे की और कर ली थी क्रमशा पुस्तक के अध्या पठन की यात्रा में साथ देने के लिए आप सभी का धन्यवार यदि आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए अपने मित्रों के साथ शेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अलविदा